Hello everyone, so this is Ashish Kumar and I hope you all are doing good. Students, जैसा कि हमने आप सभी से प्रॉमिस किया था, आप सभी के इस सपोर्ट और इस प्यार की वजह से हम आप सभी के लिए लेके आ गए हैं कंप्लीट Ethical Hacking का बिगिनर्स टू एडवांस कोर्स। इस कंप्लीट वीडियो में स्टूडेंट्स आपको बहुत सारे मॉड्यूल्स मिलने वाले हैं जो आपके Ethical Hacking के बेसिक और एडवांस कंसेप्ट्स को स्ट्रॉन्ग करने वाले हैं। बट बिफोर स्टार्टिंग स्टूडेंट्स, हम ये जरूर जानना चाहेंगे Ethical Hacking एग्जैक्टली है क्या। जैसा कि हमें पता है, हैकिंग का मतलब तो सर सिस्टम्स को कॉम्प्रोमाइज करना, सिस्टम को हैक करना, उनका डेटा चुराना होता है। और एथिकल का मतलब होता है लीगल एक्टिविटीज, यानी हमारे लॉ के जरिए डिफाइन करे गए सारे रूल्स और रेगुलेशंस को जब हम फॉलो करते हैं तो वो सारी एक्टिविटी एथिकल काउंट करी जाती है। अब सवाल ये है कि सर हमारा लॉ Ethical Hacking को लेकर या हैकिंग को लेकर क्या कहता है। हमारे लॉ का बस इतना कहना है स्टूडेंट्स कि अगर आप किसी भी सिस्टम में, किसी भी डिवाइस में टेस्टिंग करते हैं तो आपके पास उसके ओनर की रिटर्न परमिशन होनी चाहिए, और अगर आपके पास उस सिस्टम, उस डिवाइस, उस वेबसाइट में टेस्टिंग करने की रिटर्न परमिशन है, देन आप लीगल एक्टिविटी कर रहे हैं, बिकॉज आपका मोटिव है उस सिस्टम को सिक्योर करना। एंड इसी फील्ड स्टूडेंट्स Ethical Hacking यानी साइबर सिक्योरिटी की जो डिमांड है वो मार्केट में कंटिन्यूसली बढ़ती जा रही है। इसके पीछे एक रीजन है, बिकॉज सर जो साइबर क्राइम है वो रैपिडली ग्रो करता जा रहा है, और उसके इतने कंटिन्यूसली ग्रो करने की वजह से या इतना फास्टली ग्रो करने की वजह से हमारे नोन्स, हमारे फैमिली मेंबर्स, हमारी गवर्नमेंट, हमारे कॉर्पोरेट सेक्टर्स को बहुत ज़्यादा लॉस एंड प्राइवेसी इशू को फेस करना पड़ रहा है। बट अगेन स्टूडेंट्स, बिकॉज हम जानते हैं कि हमारी डिमांड बढ़ती जा रही है तो हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज भी उतनी ही बढ़ती जा रही है। तो ये बहुत ज़रूरी है कि हम अपनी स्किल्स को इस लेवल पे शार्प करें कि जो बुरे हैकर्स है, ब्लैक हैट हैकर्स है, उनको हम पकड़ पाएँ और साइबर क्राइम को जितना ज़्यादा हो सके हम रोके और कम कर पाएँ। एंड आई बिलीव आप सब भी इसी मोटिव से इस नॉलेज को गेन करना चाहेंगे और साइबर सिक्योरिटी को एज अ पैशन आप लोग जरूर जीना चाहेंगे। So enjoy your playlist. आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं नेटवर्किंग कंसेप्ट्स को। बेसिकली हम ये समझने वाले हैं कि Ethical Hacking में नेटवर्किंग क्या इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है एंड यहाँ पे हम इन चीज़ों को क्यों सीखने वाले हैं। बिकॉज हमें पता है कि सर जब दो सिस्टम्स आपस में बात करते हैं तो एक जगह से दूसरी जगह पे शेयरिंग ऑफ डेटा या इंफॉर्मेशन तो हो रहा है। जैसे अगर आज हम कम्युनिकेट कर पा रहे हैं या मैं आपको कोई मैसेज सेंड करता हूँ तो वो मैसेज आप तक पहुँच तो रहा है, बट हमें ये समझना है कि एक सिस्टम से दूसरे सिस्टम तक वो मैसेज डिलीवर कैसे होता है, क्या प्रोसेस है, कौन-कौन चीज़ें यूज हो रही होती है, कौन-कौन सी ऐसी एंटिटीज है जो उसके काम आ रही होती है ताकि वो मैसेज यहाँ से यहाँ तक ट्रांसफर हो सके। तो हम इस कंसेप्ट को अच्छे से समझेंगे ताकि हम देख सके कि यहाँ कहीं कोई कमियाँ तो नहीं है, लूपहोल तो नहीं है जिसकी वजह से शायद इस मैसेज को कोई अटैकर या कोई मिलिशियस हैकर रीड कर सके। तो बस इसीलिए हम समझेंगे नेटवर्किंग कंसेप्ट्स को ताकि हमारे लिए Ethical Hacking में ऑपरेशंस को परफॉर्म करना और भी आसान हो जाए। सो स्टूडेंट्स, एक बहुत कॉमन टर्म है नेटवर्किंग कंसेप्ट, है ना। इससे रिलेटेड हम क्या-क्या सीखने वाले हैं तो हम देखेंगे कि कंप्यूटर नेटवर्किंग क्या होती है, कितने टाइप्स के नेटवर्क्स होते हैं, दूसरा कि लैन मैन वैन जो है ये काम करते कैसे हैं, एंड then हम देखेंगे कुछ इंपॉर्टेंट एंटिटीज इनके अलावा जो एक जगह से दूसरी जगह में कम्युनिकेशन में यानी बातचीत करने में हमारे काम आती है। अब पहले पॉइंटर की तरफ बढ़ते हैं स्टूडेंट्स के what is computer networking. आप लोगों ने कॉमन टर्म है बहुत कंप्यूटर नेटवर्किंग बहुत बार सुनी होगी, शायद आपको आइडिया होगा, शायद ना भी हो, it's okay. But basically computer networking क्या है तो कुछ पॉइंटर्स के जरिए समझते हैं। सबसे पहला पॉइंटर कह रहा है कि सर ये कम्युनिकेशन हो रहा है इसके अंदर, है ना। दूसरा पॉइंटर कह रहा है कि शायद शेयरिंग ऑफ सॉफ्टवेयर हो रहा है, शेयरिंग ऑफ फाइल्स हो रही है, शेयरिंग ऑफ इंफॉर्मेशन हो रही है, और कुछ और भी पॉइंटर्स है, पहले उनको भी देख लेते हैं फिर एक साथ समझेंगे। यहाँ पे से इंफॉर्मेशन प्रिजर्वेशन भी हो रहा है, सिक्योरिटी शायद मैनेज करने की कोशिश करी जा रही होगी, शेयरिंग ऑफ हार्डवेयर भी हो रहा है और शेयरिंग ऑफ डेटा भी हो रहा है। अब सर ये सारे पॉइंटर्स का मतलब क्या है, यानी हमें क्या समझाना चाह रहा है। एक बहुत नॉर्मल सी चीज़ है कि अगर आज मैं और आप आपस में बातचीत कर रहे हैं तो उस बातचीत का यानी कम्युनिकेशन का एक बहुत सिंपल सा रूल है कि मैं जो बोल रहा हूँ आप तक पहुंचना चाहिए और आपको समझ में आना चाहिए, और आप जो उसके अगेंस्ट में रिप्लाई दे रहे हैं वो मुझ तक पहुंचना चाहिए, मुझे समझ आना चाहिए। कम्युनिकेशन का बहुत बेसिक रूल है। कम्युनिकेशन का मतलब है कि आपकी बोली गई बात सामने वाले यूजर तक पहुंच जानी चाहिए, अपनी डेस्टिनेशन तक पहुंच जानी चाहिए और उसको समझ आनी चाहिए। अब यही कम्युनिकेशन कंप्यूटर्स भी फॉलो कर रहे हैं, यानी जब कंप्यूटर्स में कम्युनिकेशन हो रहा है तो क्या हो रहा है कि सर एक सिस्टम से दूसरे सिस्टम तक कोई भी डेटा सेंड करा जा रहा है और उस डेटा का कोई ना कोई मीनिंग जरूर है, कोई ना कोई यूज जरूर है, वो डेटा दूसरा सिस्टम समझ पा रहा है। अब सर किस तरीके का डेटा भेजा जा सकता है दो सिस्टम्स के बीच में, तो अगर हम नॉर्मली देखें तो आप अपने किसी भी दोस्त को अपने किसी दूसरे सिस्टम पे डेटा शेयरिंग तो करते ही है, फाइल शेयरिंग तो करते ही है। क्या क्या करते हैं कि सर कभी कभार हम कोई सॉफ्टवेयर शेयर कर देते हैं, जैसे जूम शेयर कर दिया, एनी डैश शेयर कर दिया, कोई भी एक टूल, गेम का कोई टूल शेयर कर दिया, तो हम क्या कर रहे हैं, सॉफ्टवेयर को शेयर कर रहे हैं। दूसरा सर फाइल्स को शेयर कर सकते हैं, है ना, स्टडी मटेरियल जो है हमारा वो शेयर कर रहे हैं, पीडीएफ शेयर कर रहे हैं, ये क्या है, फाइल शेयरिंग हो गया। तीसरा है शेयरिंग ऑफ इंफॉर्मेशन। अब शेयरिंग ऑफ इंफॉर्मेशन में क्या हो रहा है सर, हम नॉर्मल कम्युनिकेशन कर रहे हैं, बातचीत कर रहे हैं, उस बातचीत के अंदर हम कोई ना कोई बात बता रहे हैं कि आज ऐसा हुआ या ऐसा हुआ, तो ये क्या है, शेयरिंग ऑफ इंफॉर्मेशन है। इसके अलावा सर इंफॉर्मेशन प्रिजर्वेशन बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है ये, क्योंकि प्रिजर्व करने का मतलब होता है चीज़ों को बचा के रखना, और यहाँ पे भी सेम चीज़ परफॉर्म करी जा रही है। इसका मतलब कि सर अगर आज मैं आपको, यानी आज अगर मैं यूज़र ए यूज़र बी को कोई फाइल शेयर करता है, मान लो मैंने एक पीडीएफ शेयर करी, है ना, मैंने एग्जाम की एक पीडीएफ शेयर करी और ये पीडीएफ गलती से अगर मुझसे डिलीट हो जाए तो, तो क्या मेरे पास कोई दूसरा रास्ता है इस पीडीएफ को लेने का? बिल्कुल सर, आपने दूसरे सिस्टम में जिस यूजर को भेजी थी उसके पास तो पड़ी होगी, आप उससे मांग सकते हैं। यानी आपकी इन्फॉर्मेशन, आपका डेटा, आपकी फाइल कहीं पे प्रिजर्व हो रखी है। तो जब आप शेयरिंग करते हो तो इनडायरेक्टली देखा जाए तो आप एक बैकअप बना रहे हो, कॉपी रख रहे हो किसी और के पास। फ्यूचर में अगर आपको उस फाइल की रिक्वायरमेंट होगी, जरूरत पड़ेगी, तो आप वो उससे वापस मांग सकते हैं। तो इन्फॉर्मेशन प्रिजर्वेशन तो डेफिनेटली हो रहा है। उसके अलावा सर सिक्योरिटी क्या स्टार्टिंग से मिलती है हमें? सिक्योरिटी का मतलब क्या है कि दो सिस्टम जब बात कर रहे हैं तो उनकी बात कोई और ना पढ़ पाए, सेफ्टी और सिक्योरिटी के साथ डेटा दूसरे यूजर तक ही पहुंचे, थर्ड यूजर के पास ना जाए, है ना। हमारी क्रेडेंशियल्स, इन्फॉर्मेशन, कुछ खास प्राइवेट डेटा कोई और एक्सेस ना कर सके, ये सिक्योरिटी का काम होता है। तो डेटा को सिक्योर रखना सिक्योरिटी का काम है, लेकिन सिक्योरिटी असल में हंड्रेड परसेंट अप्लाई नहीं करी जा सकती, लेकिन ये कोशिश जरूर करी जाती है, ऐसी ट्राई जरूर करा जाता है कि हमारी जो कम्युनिकेशन है वो बेस्ट से बेस्ट लेवल पे सिक्योर हो सके। तो ये एक प्रोसेस है जो हम मेंटेन करने की कोशिश कर रहे हैं, यानी हम मेंटेन करने की कोशिश कर रहे हैं सिस्टम्स के अंदर सिक्योरिटी। ऑल्दो शायद सिस्टम सिक्योर नहीं है, अभी जो बातचीत हो रही है वो कंप्लीट सिक्योर नहीं है। समझेंगे ऐसा क्यों कह रहे हैं। Then sharing of hardware, definitely sharing of hardware तो पॉसिबल है सर। हम वाईफाई शेयर करते हैं, हॉटस्पॉट शेयर करते हैं, इसमें हम हार्डवेयर सर्विसेज को शेयर कर रहे हैं, ब्लूटूथ सर्विस शेयर करते हैं, हम एचडीएमआई केबल के जरिए अपने लैपटॉप को अपनी टीवी से, एलईडी से कनेक्ट करते हैं, तो वहाँ क्या हो रहा है, शेयरिंग ऑफ हार्डवेयर हो रहा है। उसके अलावा सर एट द एंड जो पूरा हम इसको कंक्लूड करें तो कंप्यूटर नेटवर्किंग का मतलब है शेयरिंग ऑफ डेटा या इंफॉर्मेशन, है ना, बिकॉज डेटा इंफॉर्मेशन का ही एक पार्ट है। तो आई होप स्टूडेंट्स आप सभी को बहुत अच्छे से क्लियर हुआ होगा कि कंप्यूटर नेटवर्किंग क्या है। कुछ सिस्टम्स आपस में बातचीत कर रहे हैं, उसको हम कंप्यूटर नेटवर्किंग कहते हैं। अब इसको आगे कंटिन्यू करते हैं कि सर हमारे पास कितने टाइप्स हैं नेटवर्किंग के। क्या हमारे पास यहाँ जो टाइप्स लिखे हैं इतने ही टाइप्स हैं? नहीं, ऐसा नहीं है, हमारे पास और भी टाइप्स है, लेकिन ethical Hacking को समझने के लिए, साइबर सिक्योरिटी को समझने के लिए हमें ये तीन टाइप्स अभी पता होने चाहिए, इसलिए हम अभी इन तीन टाइप्स को ही पढ़ेंगे। तो यहाँ पे हमारे पास पहला टाइप है लैन, जिसका फुल फॉर्म है लोकल एरिया नेटवर्क। इसका नाम अपने बारे में काफी सारी चीजें बता रहा है वैसे। Then MAN, metropolitan area network, and then WAN, wide area network. अब इन तीनों नेटवर्क्स का यूज क्या है, तो इसको इजी करने के लिए स्टूडेंट्स एक चीज मैं आपको क्लियर कर दूं, ये कोई बहुत बड़ी चीज नहीं है, ये बस एक कैटेगरी है जो बता रही है कि आप किस रेंज के अंदर बातचीत कर रहे हैं। यानी आप जब किसी से कम्युनिकेट कर रहे हैं तो किस दायरे में रहकर, किस रेंज में रहकर बातचीत कर रहे हैं, वो कैटेगरीज यहाँ पे बना रखी है लैन, मैन और वैन। और भी है लेकिन अभी हम नहीं पढ़ेंगे क्योंकि Ethical Hacking Cyber Security में हमारे लिए यही काम की है। अब लैन क्या कहता है, किस रेंज में काम कर रहा है, है ना, हमें ये तो पता है कैटेगरी रेंज में बातचीत कर रहा है। लैन का कहना है कि सर जब पांच से दस सिस्टम्स आपस में जुड़े हैं बातचीत करने के लिए, है ना, वो एक दूसरे से ही डेटा शेयरिंग कर सकते हैं, आपस में ही कम्युनिकेशन यानी बातचीत कर सकते हैं। इन तीन से बाहर कोई भी डेटा शेयर नहीं हो सकता, इस छोटी सी रेंज से बाहर कोई भी कम्युनिकेशन या बातचीत नहीं हो सकती, उसको लैन कहते हैं, लोकल एरिया नेटवर्क कहते हैं। जो एक छोटी सी रेंज में एक लोकल एरिया में फैला हुआ नेटवर्क होता है उसको हम लैन कहते हैं। इसका एग्जाम्पल क्या हो सकता है? तो सर इसका बेस्ट एग्जाम्पल दो तीन हो सकते हैं। पहला हम एग्जाम्पल लेते हैं हमारी एक लैब का। कौन सी लैब? वो लैब जो हम हमारी फोर्थ, फिफ्थ या सिक्स्थ क्लास में एक्सेस करते थे। बेसिकली तब हम क्या करते थे सर, तब हमें जो माइक्रोसॉफ्ट के टूल्स हैं, है ना, माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस के टूल्स हैं, जैसे पावर पॉइंट हो गया, वर्ड हो गया, या फिर नोटपैड हो गया, ऐसे टूल्स को एक्सेस कराया जाता था ताकि हम क्या कर सके, बेसिक प्रैक्टिस कर सके। वहाँ पे उन सिस्टम्स में इंटरनेट कनेक्शन नहीं हुआ करता था। वो सारे सिस्टम्स आपस में कनेक्टेड होते थे किसी केबल के ज़रिए, है ना, जैसे लैन केबल के ज़रिए, और ये आपस में डेटा शेयरिंग कर सकते थे, लेकिन बाहर इंटरनेट पे कोई भी कम्युनिकेशन नहीं कर सकते थे। तो ये एक बेस्ट एग्जांपल है लैन का। 10-15 सिस्टम्स है, आपस में जुड़े हुए हैं, आपस में बातचीत कर सकते हैं, डेटा शेयरिंग हो रहा है, यहाँ पे बातचीत हो रही है, लेकिन केवल एक छोटी सी रेंज में हो रहा है, इसको हम लैन कहते हैं। आई होप आप सभी को क्लियर होगा लैन क्या है। सर कुछ नहीं है, एक छोटी सी रेंज में जब आप बातचीत करते हैं तो उसे लैन कहा जाता है। एक और एग्जांपल क्या हो सकता है कि सर जब हम हमारे किसी डिवाइस का हॉटस्पॉट एक्टिवेट करते हैं, उस डिवाइस से जितने भी यूजर्स जुड़ते हैं, उस हॉटस्पॉट से जितने भी लोग अपना वाईफाई ऑन करके कनेक्ट करते हैं, इनका जो नेटवर्क बनता है, इनका पर्सनल नेटवर्क, इन चार पांच सिस्टम्स जो आपस में बातचीत करते हैं, वो भी सर लैन ही कहलाता है। कब तक? जब तक ये इंटरनेट का यूज ना ले। तो जब तक ये आपस में बातचीत कर रहे हैं तब तक वो लैन कहलाएगा, लोकल एरिया नेटवर्क कहलाएगा। आई होप सभी को लैन अच्छे से क्लियर होगा। अब हम आगे बढ़ते हैं और देखते हैं मैन क्या है। मैन जिसका फुल फॉर्म था मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क, ये क्या कहना चाह रहा है, ये किस तरीके से वर्क करता है? तो कुछ नहीं सर, लैन से बड़ी रेंज को, जब लैन की रेंज को हम और बड़ी एरिया में फैला देते हैं तब उसे हम मैन कहते हैं, मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क कहते हैं। इसका मतलब लैन में सर 10-15 सिस्टम यूज हो रहे थे, यहाँ पे 100 या 200 सिस्टम यूज हो रहे हैं, 100 से 200 सिस्टम यूज हो रहे हैं, इसको हम मैन कहते हैं, मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क। अब ये एग्जाम्पल क्या हो सकता है, हमें ये तो पता है रेंज बड़ी हो गई है ना, 100-200 सिस्टम्स आपस में कम्युनिकेट कर पा रहे हैं, 100-200 सिस्टम्स के बीच में कनेक्शन बन गया है ताकि वो डेटा शेयरिंग कर सके, बातचीत कर सके। इसका एग्जाम्पल हो सकता है यूनिवर्सिटी या फिर कोई कॉर्पोरेट सेक्टर, कोई कंपनी। अब यूनिवर्सिटीज़ की अगर हम बात करें तो वहाँ क्या होता है सर, वहाँ पे लैब्स हैं हर एक डिपार्टमेंट की, वहाँ पे लाइब्रेरी है, है ना, लाइब्रेरी में बेसिकली हमारे पास एक नेटवर्क है। उसके अलावा सर हॉस्टल होगा और उसके अलावा कॉलेज की क्लासेस होगी। अब इन सभी जगहों पे अलग-अलग नेटवर्क कनेक्शंस तो नहीं ले रखे होंगे, लेकिन जिस एक नेटवर्क को यहाँ पे सभी जगह इंस्टॉल कर रखा है, भले ही हार्डवेयर डिफरेंट लगाए गए हों, लेकिन एक ही नेटवर्क को जब शेयर करा गया है, इसका मतलब ये सब आपस में कनेक्टेड है, ये सब आपस में कहीं ना कहीं कम्युनिकेट या बातचीत कर सकते हैं, चाहे बूस्टर्स के जरिए इनको शेयर करा गया हो या किसी भी सोर्स से। लेकिन ये पूरा का पूरा जो नेटवर्क क्रिएट हो रहा है ये एक नेटवर्क है, ये आपस में सब लोग कम्युनिकेट कर सकते हैं, तो इसको हम कहते हैं मैन यानी मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क। उसके अलावा सर हमारी लोकल सिटीज़ में कुछ I S Ps होते हैं, इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर्स होते हैं, यानी वो कंपनियां जो हमें इंटरनेट सर्विस प्रोवाइड करती है। तो अभी जो लोकल सर्विस प्रोवाइडर है, जैसे मान लेते हैं कि हमारे यहाँ पे हमारे लोकल या नेटवर्क में आप कह सकते हैं कि सर जोधपुर में जो नेटवर्क प्रोवाइडर है वो है सिटी केबल।
एग्जाम्पल के तौर पे, ठीक है। तो अभी जो सिटी केबल है क्या कर रहा है कि सर ये पूरे के पूरे जोधपुर को नेटवर्क सर्विसेज दे रहा है। हालांकि जोधपुर के जितने भी सिस्टम है वो इंटरनेट चला रहे हैं, लेकिन इसके अलावा ये जो सिस्टम सब आपस में जुड़ चुके हैं, इसकी मदद से इसका जो नेटवर्क क्रिएट हो रहा है इसको हम मैन कहते हैं, मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क कहते हैं। आई होप सभी को अच्छे से क्लियर होगा। अब हम आगे बढ़ते हैं वैन की तरफ। वैन जिसका फुल फॉर्म है वाइड एरिया नेटवर्क, और ये नाम ही अपने बारे में सब कुछ बता रहा है। इसका मतलब सर जब आप बहुत बड़ी रेंज में, वाइड एरिया का मतलब है एक बहुत बड़ी रेंज में कम्युनिकेशन करते हो, बातचीत करते हो, तो उसको वैन कहा जाता है। अब सर बहुत बड़ी रेंज मतलब क्या, पूरे वर्ल्ड में जो कम्युनिकेशन हो रहा है वो एक बहुत बड़ी रेंज है। अगर मैं सबसे बड़ी रेंज मानूं तो क्या होगी सर, पूरे वर्ल्ड में जो कम्युनिकेशन हो रहा है। अब ऐसी कौन सी सर्विस है जिसकी मदद से सर हम पूरे वर्ल्ड में बात कर सकते हैं? W W W world wide web यानी इंटरनेट। तो सर इंटरनेट वो इकलौती सर्विस है जिसकी मदद से हम यहाँ बैठे हुए किसी से भी कम्युनिकेट कर सकते हैं। मैं जोधपुर से जयपुर, दिल्ली, यूके, यूएस कहीं भी कम्युनिकेशन कर सकता हूँ। इसका मतलब एक बहुत बड़ी रेंज में ये बातचीत हो सकती है, कम्युनिकेशन हो सकता है, तो इसको हम कहते हैं वैन यानी वाइड एरिया नेटवर्क, जिसका बेस्ट एग्जांपल हमारे लिए है डब्ल्यू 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 यानी इंटरनेट। सो आई होप आप सभी को क्लियर होगा कि लैन, मैन और वैन क्या है। अब नेटवर्किंग का बेसिक सा आइडिया तो हमें लग गया कि सर किस रेंज में कम्युनिकेशन हो रहा है, वो अभी तक हमने समझा है, जिसमें हमारे पास लैन, मैन और वैन था। अब हम एक और इंपॉर्टेंट पार्ट देखने वाले हैं जो कि है कुछ इंपॉर्टेंट एंटिटीज। यानी सर नेटवर्किंग में बातचीत करने के लिए चाहे लोकल एरिया में करो, चाहे वाइड एरिया नेटवर्क में करो, चाहे मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क यानी मैन में करो, किसी भी रेंज में आप बातचीत कर रहे हो तो ऐसा तो नहीं है कि डायरेक्ट मैसेज चला जाएगा। एक मैसेज को एक जगह से दूसरी जगह ले जाने में, यानी एक जगह से दूसरी जगह पहुंचने के लिए इस मैसेज को बहुत सारे लोग सपोर्ट कर रहे होंगे, उसकी हेल्प कर रहे होंगे। कोई मैसेज को फॉर्मेट करेगा, कोई सेंड करेगा, कोई रिसीव करेगा, अलग-अलग टूल्स या सर्विसेज या आप कह सकते हो एंटिटीज यहाँ पे यूज हो रही है बातचीत करने के लिए। वो एंटिटीज क्या है? हर वो एंटिटी जो हैकिंग में हमारे लिए काम किया हमें पढ़नी पड़ेगी, हमारे लिए यूजफुल रहेगी वो चीज़। तो उनमें सबसे पहली एंटिटी का नाम है आईएसपी, जिसके बारे में एक बेसिक आइडिया आप सभी को लग गया है। आईएसपी का फुल फॉर्म है इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर, यानी सर वो कंपनी, वो एंटिटी जो हमें इंटरनेट प्रोवाइड करती है। क्या आप में से कोई मुझे एग्जांपल बता सकते हैं किसी आईएसपी सर्विस का, यानी आपको इंटरनेट आज के टाइम पे कौन प्रोवाइड कर रहा है? सर हमें आज के टाइम पे इंटरनेट प्रोवाइड कर रहा है जियो, एयरटेल, है ना, ये सारी कंपनीज हमें इंटरनेट प्रोवाइड कर रही है। तो ऐसी ही जो हर वो कंपनी जो आपको नेटवर्क यानी इंटरनेट प्रोवाइड करती है उसको हम आईएसपी कहते हैं, इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर कहते हैं। देन हमारे पास आईपी एड्रेस एक बहुत ही इंपॉर्टेंट एंटिटी है, क्या है, कैसे काम करती है, ये हम नेक्स्ट वीडियो में बहुत अच्छे से समझने वाले हैं। देन मैक एड्रेस क्या होता है, जिसको हम मीडिया एक्सेस कंट्रोल एड्रेस कहते हैं। पोर्ट्स क्या है और प्रोटोकॉल्स क्या है, ये कुछ एंटिटीज है।
आईपी एड्रेस असल में क्या है, हमारे लिए क्यों इंपॉर्टेंट है, इस ethical hacking cyber security field में ये क्या रोल प्ले कर रहा है, कितना ज़्यादा ज़रूरी है हमारे लिए भी। सो स्टूडेंट्स, हो सकता है आप में से काफ़ी लोगों ने इस टर्म के बारे में, आईपी एड्रेस के बारे में ज़रूर सुना होगा और काफ़ियों ने नहीं सुना होगा। It's totally fine. हम देखने वाले हैं कि ये है क्या, क्यों हमारे लिए ज़रूरी है और इसकी इंपॉर्टेंस कितनी है। हम देखने वाले हैं कि सर एग्जैक्टली एक आईपी एड्रेस होता क्या है, ठीक है। इसके अंदर हमारे पास कुछ कैटेगरीज आती है, जैसे I P V four और I P V six या टाइप्स आते हैं। तो ये दोनों में क्या डिफरेंस है, दोनों क्या है। देन हम देखेंगे type of IP addresses, IP addresses कितने टाइप्स के होते हैं। उसके बाद सबसे पहले उनमें से जो दो टाइप है, पब्लिक और प्राइवेट, उनको हम डिफाइन करेंगे, दोनों में क्या डिफरेंस है, क्या चीज़ें कॉमन है और किस तरीके से काम करते हैं। और फिर हम देखेंगे बाकी के दो टाइप जो कि है स्टैटिक और डायनेमिक आईपी एड्रेसेस। तो ये हमारा पूरा फ्लो रहने वाला है, हम ये सारी चीज़ें सीखने वाले हैं और बिना देरी करते हुए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि सर आईपी एड्रेस जिस टर्म से शायद हम फैमिलियर हो शायद ना हो, ये है क्या। पहले इसका फुल फॉर्म देखते हैं स्टूडेंट्स। आईपी का फुल फॉर्म है इंटरनेट प्रोटोकॉल एड्रेस। और ताकि आप सब लोग अच्छे से समझ जाएं तो मैंने यहाँ पे एक डेमो आईपी आप कह सकते हैं या फिर आप कह सकते हैं कि एक रैंडम आईपी एड्रेस लिख दिया है, ठीक है। इस आईपी एड्रेस को आपने कहीं ना कहीं तो ज़रूर देखा होगा और नहीं देखा होगा तो हम देखेंगे कि क्या काम कर रहा था आज तक हमारी कम्युनिकेशन में, नेटवर्किंग के अंदर। सो असल में ये है क्या, इन शॉर्ट अगर हम समझें तो सर अगर आज यूज़र ए अपने घर से कोई भी एक चीज़ कुरियर करना चाहता है यूज़र बी के घर में, है ना, यानी यूज़र ए यूज़र बी को कोई चीज़ भेजना चाह रहा है, कोई चीज़ कुरियर करना चाह रहा है, तो यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है सर, अगर ये किसी कंपनी के पास भी जाए या खुद भी एक सामान को लेकर जाए तो दो चीज़ें बहुत ज़रूरी होती है। पहला कि ये जो सामान है, ये जो पैकेट है या ये जो चीज़ है, ये किसने भेजी, और दूसरा है कहाँ भेजी या किसको भेजी। अब किसने में नाम के साथ साथ एड्रेस आना बहुत ज़रूरी है, तभी पता पड़ेगा कि भाई किस एड्रेस से ये चीज़ भेजी गई है, किस एड्रेस से पैकेट सेंड करा गया है। और जब ये पैकेट कहीं रिसीव होगा तो रिसीव तो तभी होगा सर जब इसके पास डेस्टिनेशन एड्रेस होगा, यानी जहाँ पे ये पैकेट भेजा जा रहा है। तो एड्रेस होना तो बहुत ज़रूरी है। इसका मतलब सर अगर आप किसी से भी बातचीत करना चाहते हैं, कोई चीज़ शेयर करना चाहते हैं, कोई चीज़ सेंड करना चाहते हैं, तो वहाँ पे हर वो डिवाइस जिससे आप बात करना चाहते हैं उसका एक एड्रेस होना ज़रूरी है, वरना आप उसे डिफाइन कैसे करेंगे, है ना, उसे पॉइंट कैसे करेंगे कि कहाँ पे जाना है। तो इस एड्रेस को जब हम कंप्यूटर फील्ड में देखते हैं या जब हम नेटवर्किंग फील्ड में देखते हैं तो एक सिस्टम दूसरे सिस्टम से बात जब करता है तो उनको भी एड्रेस की ज़रूरत है और वो एड्रेस आईपी एड्रेस कहलाता है। इसका मतलब सर नेटवर्किंग में जब भी हम बातचीत करेंगे, कोई भी पैकेट किसी को भी भेजेंगे, कोई भी कम्युनिकेशन करेंगे, तो आईपी एड्रेस वो एड्रेस है जिसकी मदद से हमें पता पड़ जाएगा कि पैकेट किसने भेजा है और किसको भेजा है। तो सोर्स और डेस्टिनेशन एड्रेस जो है वो आईपी है नेटवर्किंग में बातचीत करने के लिए। आई होप आप सभी को समझ आ गया होगा। सर जैसे घर के एड्रेस होते हैं वैसे सिस्टम के एड्रेस को आईपी एड्रेस कहा जाता है। और ये एड्रेस यूज कहाँ पे होते हैं? तो सर ये एड्रेस नेटवर्किंग में बातचीत करने के लिए यूज होते हैं। अब ये दिख कैसा रहा है और ये कितना काम का, ये हम समझते हैं। तो यहाँ पे आपको दिख रहे होंगे टोटल चार pairs, pair number one, pair number two, pair number three and pair number four, जिसमें क्योंकि मैंने एक रैंडम आईपी लिखी है तो यहाँ पे लिखा हुआ है seventeen dot one seven two dot two two four dot forty seven. अब अगर इन चारों पेयर्स के बारे में कुछ बेसिक चीजें देखें तो सर हर एक पेयर की जो साइज है वो है एट बिट्स यानी एक बाइट। तो टोटल हमारी आईपी की साइज हो गई थर्टी टू बिट्स यानी फोर बाइट्स। चार बाइट का एक आईपी एड्रेस होता है। और ये आईपी एड्रेस ऐसे ही नहीं होता। सबसे खास बात अब मैं आप सभी को बताने जा रहा हूँ कि ये आईपी एड्रेस हमारी काफी सारी इंफॉर्मेशन अपने पास रखता है। देखो हर एक सिस्टम का एक आईपी एड्रेस है। अब अगर हम ऐसा समझे कि अगर एक यूजर, एक ब्लैक हैट हैकर, जिसका मतलब एक बुरा हैकर है, वो किसी भी दूसरे यूजर को हैक कर लेता है, उसकी वेबसाइट को हैक कर लेता है, किसी सिस्टम को खराब कर देता है, तो फिर ये पकड़ा कैसे जाता है? कैसे हमारा साइबर सेल इन क्रिमिनल्स को पकड़ता है, इन ब्लैक हैट हैकर्स या बुरे हैकर्स को पकड़ता है? तो सर इनको पकड़ने के लिए जो चीज़ हमारे काम आती है वो है इनका एड्रेस, जो कि आईपी एड्रेस है। तो इसका मतलब ये आईपी एड्रेस अपने साथ कोई तो ऐसी इंफॉर्मेशन लेके चल रहा है जिससे हमें पकड़ा जा सकता है, जिससे हमारी लोकेशन या जिससे हमारा एग्जैक्ट एड्रेस डिफाइन करा जा सकता है। अभी क्या-क्या डिटेल लेके चल रहा है ये आई थिंक इंटरेस्टिंग होने वाला है, तो उसको अच्छे से समझते हैं और देखते हैं। तो होता स्टूडेंट्स ये है, चाहे हम आईपी की बात करें या चाहे हम किसी भी एड्रेस की बात करें, मैं आपको एक बहुत कॉमन सी चीज़ सिखा देता हूँ जो आप लोगों के हमेशा काम आएगी कि आपको कभी भी किसी भी तरीके का एड्रेस दिया जाए, वो एड्रेस अपने साथ कोई इन्फॉर्मेशन लेके चलता है, वो ऐसे ही रैंडम नंबर्स का एड्रेस नहीं होता। एग्जाम्पल के तौर पर हम सबके पास एक आधार कार्ड जरूर होगा, है ना। आधार कार्ड में भी नंबर्स होंगे। अगर आप देखेंगे आधार कार्ड नंबर तो कुछ ऐसा होगा zero two one four one two one two one zero one two and two one two one. मैंने ऐसे एक रैंडम एड्रेस लिखा है, लेकिन ये भी तो एक एड्रेस है, आधार कार्ड का नंबर जो है ये भी तो अपने साथ कुछ इन्फॉर्मेशन लेके चल रहा है। ऐसे ही हमारे ATM cards, credit cards, debit cards जो होते हैं उन पे भी एक नंबर लिखा होता है। अब क्या ये जितने भी नंबर्स हैं, चाहे हमारी बैंक अकाउंट नंबर्स हो, डेबिट क्रेडिट कार्ड नंबर्स हो, आधार कार्ड नंबर हो या पैन कार्ड नंबर हो, क्या ये रैंडम नंबर्स हैं या इनके पीछे कोई मीनिंग है? सर आई थिंक मीनिंग होना चाहिए। ऐसे रैंडम नंबर से इतनी सारी चीज़ों को मैनेज करना तो पॉसिबल नहीं होगा। तो कभी भी आपको कोई भी एड्रेस दिखे तो इस चीज़ को याद रखना कि सर जब भी एक डिवाइस को एक एड्रेस अलॉट करा जाता है, इसको और अच्छे से क्लियर करता हूँ आप सभी को कि हमारे पास मान लेते हैं आधार कार्ड है या फिर हम मान लेते हैं कोई क्रेडिट कार्ड है और क्रेडिट कार्ड के नंबर्स हैं, ठीक है। सो ये हमारे क्रेडिट कार्ड के नंबर्स हैं, एग्जाम्पल के तौर पे हमने नंबर्स लिए हैं।
अब क्या ये नंबर्स ऐसे रैंडम नंबर्स है? तो नहीं सर, जब भी किसी चीज़ को कोई एड्रेस अलॉट करा जाता है, नंबर्स या लेटर्स या अल्फ़ाबेट्स किसी भी फॉर्म में कोई आइडेंटिटी अलॉट करी जाती है, तो ये देखा जाता है कि वो डिवाइस, वो पर्टिकुलर चीज़ किस रेंज में काम आने वाली है। तो आज अगर मैं बात करूं हमारे किसी भी क्रेडिट कार्ड की, है ना, जैसे मान लेते हैं हमने बात करी आईसीआईसीआई के क्रेडिट कार्ड की, तो अब ये जो आईसीआईसीआई का हमारा क्रेडिट कार्ड है, पहले हमें इस क्वेश्चन का आंसर ढूंढना होगा कि इसका जो यूज़ है वो किस रेंज में है। तो मुझे बताओ आईसीआईसीआई का क्रेडिट कार्ड क्या पूरे वर्ल्ड में यूज़ होता है या एक कंट्री में यूज़ होता है या केवल एक स्टेट में यूज़ होता है? सर क्रेडिट कार्ड नॉर्मली देखा जाए तो एक कंट्री के लिए ही बनाए जाते हैं, कंट्री के लिए डिफाइन करे जाते हैं, इंस्टेड ऑफ के वो इंटरनेशनल कार्ड्स हो, है ना। तो यहाँ पे अब अगर हमें पता है कि इसका यूज़ केवल और केवल इंडिया यानी एक कंट्री के अंदर हो रहा है, तो हमारे पास पहले क्वेश्चन का आंसर आ चुका है। अब बस इस एंट्री को, इस एंटिटी को जो हमें पता है कि भाई इंडिया में यूज हो रहा है, हमें इसे छोटे-छोटे पार्ट्स में कैटेगराइज करना है। जैसे सबसे पहले अगर मैं इंडिया को डिवाइड करना चाहूँ, जो कि जिसका मतलब कि सर अगर हम इंडिया को डिवाइड या डिवाइड सही वर्ड नहीं रहेगा, हम कहेंगे कैटेगराइज करना चाहें, इसको कुछ कुछ पार्ट्स में डिफाइन करना चाहें तो कैसे कर सकते हैं? तो सर कंट्री के बाद अगर डिफाइन करा जाता है तो दूसरी एंटिटी हमारे पास हमेशा क्या आती है, स्टेट आती है। इसका मतलब कि सेकेंड एंटिटी से स्टेट हो सकती है, है ना। और उसके बाद स्टेट को और छोटा डिफाइन कर दिया जाता है, यानी स्टेट के बाद से सिटी आता होगा। अब इन सारी चीज़ों का रोल क्या है? तो रोल यही है कि पहले देखा जाता है कि कोई भी आइडेंटिटी किस रेंज में यूज होगी, फिर उसको कुछ पार्ट्स में डिवाइड करा जाता है और उसी के बिहाफ पे स्पेशल आईडीज यानी यूनिक आईडीज बनाई जाती है और वो हमें दी जाती है। यानी कि सर हमारी इस पूरी रेंज में ये जो नंबर्स हमने दिए गए थे, ये जो नंबर्स हमने लिए हैं हमारे क्रेडिट कार्ड के, इसका जो पहला पेयर है, हो सकता है ये पहला पेयर ये बताए कि सर ये कौन से स्टेट के लिए बनाया गया पेयर है, कौन से स्टेट को डिफाइन कर रहा है। तो मान लेते हैं सर ये राजस्थान को डिफाइन कर रहा है। तो अब अगर पहला पेयर राजस्थान को डिफाइन कर रहा है तो सेकंड पेयर किस चीज़ को डिफाइन कर रहा होगा? राजस्थान को अगर हम कुछ पार्ट्स में डिवाइड करने की कोशिश करें या कैटेगराइज करने की कोशिश करें तो क्या बनेगा? एक स्टेट के बाद हमारे पास क्या एंटिटीज आती है? सर सिटीज आती है। तो इसका मतलब सेकंड पे ये बता रहा होगा कि कौन सी सिटी के लिए बनाया गया पेयर है, है ना। यानी सर ये हमें बता रहा है कि सर ये जयपुर के लिए बनाया गया पेयर है। अब जब हमें स्टेट और सिटी पता पड़ चुका है तो थर्ड पेयर नॉर्मली क्या बताएगा? सर अब सिटी के अंदर जाने के बाद तो थर्ड पेयर एग्जैक्ट ब्रांच का डिटेल बता देगा भाई कौन से ब्रांच ने एड्रेस अलॉट करा था। तो हो सकता है हमें पता पड़ जाए कि सर आईसीआईसीआई का जयपुर के अंदर जो भी एड्रेस था, है ना, जैसे मान लेते हैं हम टोंक रोड हो गया एग्जाम्पल के तौर पे, ठीक है, कि सर टोंक रोड में जो आईसीआईसीआई बैंक का ब्रांच है वो हमारा थर्ड पेयर डिफाइन कर रहा है, तो फोर्थ पेयर क्या डिफाइन करेगा? फोर्थ पेयर बताएगा यूजर कौन सा है। ये मैंने एक एग्जांपल लिया है ताकि आपको ये समझ आ जाए कि जब भी आपको नंबर्स के फॉर्म में या किसी भी फॉर्म में कोई आइडेंटिटी अलॉट करी जाती है तो वो रैंडम नहीं होती, वो अपने साथ एक इन्फॉर्मेशन, एक मीनिंग लेके चल रही होती है।
इसका बेस्ट एग्जांपल ये भी है कि सर हम अक्सर जब कोई ऑनलाइन ट्रांजैक्शन करते हैं, आप सभी ने देखा होगा, उस ऑनलाइन ट्रांजैक्शन में जब आप अपनी डिटेल्स डालते हैं, अपने नंबर्स डालते हैं क्रेडिट कार्ड के, तो स्टार्टिंग का पहला पेयर फिल करने के बाद ही वो आपके कार्ड का टाइप या आपके बैंक का जो नाम है वो डिफाइन कर देता है। इसका मतलब कि सर हमारा जो पेयर था वो ऐसे ही नहीं था, वो एक मीनिंग लेके चल रहा था, बिना पूरा नंबर लिखे उसने बता दिया कि कौन सी ब्रांच का आपका कौन सा कार्ड है। तो एग्जैक्टली सेम चीज हर एड्रेस के साथ होगी और आईपी एड्रेस के साथ भी वही चीज होगी। आई होप आप सभी को ये समझ आया होगा और अगर ये क्लियर हो गया है तो आप लोग मुझे बताएंगे कि इस हिसाब से आईपी एड्रेस अपने साथ क्या इंफॉर्मेशन लेके चल रहा होगा। सबसे पहला सवाल हमें ये पूछना है कि सर आईपी एड्रेस यूज किस रेंज में हो रही है, है ना, किस रेंज में आईपी एड्रेस यूज होता है। तो सर आईपी एड्रेस की मदद से तो हम पूरे वर्ल्ड में किसी से भी बात कर सकते हैं। इसका मतलब कि आईपी एड्रेस का यूज क्या हो रहा है, पूरे के पूरे वर्ल्ड में हो रहा है, W W W world wide web में हो रहा है, ठीक है। अब पूरे वर्ल्ड में अगर मैं कुछ एंटिटीज डिफाइन करना चाहूँ, वर्ड्स को कैटेगराइज करना चाहूँ, कुछ सब कैटेगराइज पार्ट में डिवाइड करना चाहूँ, तो क्या आएगा हमारे पास? वर्ल्ड के बाद क्या आता है सर? वर्ल्ड के बाद तो हमेशा कंट्रीज आती है। वर्ल्ड्स को कुछ पार्ट्स में अगर हम कैटेगराइज करते हैं तो हमेशा कंट्री आती है हमारे पास। इसका मतलब सर ये जो हमारा पूरा आईपी एड्रेस है, इसका जो पहला पेयर है वो शायद यही डिफाइन करेगा कि ये कौन सी कंट्री के लिए या कौन सी कंट्री को अलॉट करा गया है, कौन सी कंट्री के लिए बनाया गया है या कौन सी कंट्री को अलॉट करा गया है। तो एग्जाम्पल के तौर पे मान लेते हैं कि सर ये इंडिया को अलॉट करा गया आईपी एड्रेस है। इस हिसाब से कंट्री के बाद अगर मैं उसको कुछ सब कैटेगरीज में डिवाइड करना चाहूँ तो सेकंड कैटेगरी क्या होगी? वेरी गुड, सेकंड कैटेगरी होगी सर स्टेट। और स्टेट को कुछ कैटेगरीज में डिवाइड करना चाहूँ तो, तो सर वैसे तो हमारे पास सिटी आता है, लेकिन केवल सिटी की इंफॉर्मेशन थर्ड पे लेके नहीं चलेगा। यानी पहले पेयर ने बताया कि इंडिया की आईपी है, दूसरे पेयर ने बताया स्टेट, जैसे कि राजस्थान कह सकते हैं कि राजस्थान को ये एड्रेस अलॉट करा गया था। थर्ड पेयर वैसे तो सिटी बताना चाहिए सर, लेकिन केवल सिटी नहीं बताएगा। जिस तरीके से हमारे क्रेडिट कार्ड का जो थर्ड पेयर था वो बैंक का नाम और उसका एड्रेस बता रहा था, वैसे ही ये हमारे पास सिटी के साथ साथ एक एड्रेस और बताएगा, एक और इंफॉर्मेशन देगा, वो है आईएसपी की। एग्जाम्पल के तौर पे कि सर ये बताएगा कि जयपुर में जो जियो का ऑफिस है उसको हमने ये आईपी एड्रेस अलॉट करा था। इसका मतलब थर्ड पेयर ने क्या बता दिया, सिटी प्लस हमारा आईएसपी का नाम। तो हमें पता पड़ गया कि सर जो हमारा इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर है वो जियो है, इस आईपी का जो इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर है वो जियो है, और इस जियो का जो ऑफिस है वो जयपुर में है। तो अब अगर हमें कुछ भी इंफॉर्मेशन लेनी है तो हम जयपुर के जियो ऑफिस के पास जाएंगे और बात आएगी कि सर फोर्थ पेयर अपने साथ क्या इंफॉर्मेशन लेके चल रहा है, तो फोर्थ पेयर अपने साथ इंफॉर्मेशन लेके चलता है डिवाइस की, यानी सर डिवाइस आईडी, जिस डिवाइस को यह आईपी एड्रेस अलॉट करा गया था उसकी इंफॉर्मेशन, उसकी सारी डेटा जो है वो फोर्थ पेयर अपने पास लेकर चलता है।
तो अगर कोई भी यूजर का आईपी एड्रेस आपको मिलता है तो उसको ट्रैक कैसे करा जाता है कि सर जो एक लॉजिकल प्रोसेस कहता है वो ये कहता है कि आपको थर्ड पेयर तक आते आते ये पता पड़ जाएगा कि वो कौन सी आईएसपी है और उसका ऑफिस कहाँ पे है। तो हमें पता पड़ गया सर आईएसपी जियो है और उसका ऑफिस जयपुर में है। तो जयपुर के उस जियो ऑफिस में जाकर हम कहेंगे कि एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड पे, जैसे मान लो हमने देखा कि भाई बारह बज के दस मिनट पे क्राइम हुआ है ना, बारह बज के दस पी एम पे क्राइम हुआ, तो हम क्या करेंगे, आईएसपी के पास जाएंगे, उनको कहेंगे कि बारह बज के दस मिनट पे ये जो आईपी एड्रेस है, ये आईपी एड्रेस किस यूजर को दे रखा था, उसने क्या क्या एक्टिविटीज करी है, उसके लॉग्स यानी उसके डेटा हमें दे दो, ताकि हम उसको ट्रैक कर सके और पता लगा पाए कि वो कहाँ पे है एग्जैक्टली। ये प्रोसेस होता है और इसी की मदद से ज़्यादातर जो क्रिमिनल्स होते हैं या साइबर क्रिमिनल्स होते हैं उन्हें ट्रैक करा जाता है। आई होप आपको क्लियर होगा कि आईपी अपने साथ कितनी इन्फॉर्मेशन लेके चल रहा है। आईपी में एक बात और खास है, वो ये है कि सर जो आईपी के पेयर्स हैं ये कितने होंगे, ये जो नंबर्स है कुछ भी आ सकते हैं यहाँ पे नहीं, केवल जीरो से लेकर 255 की रेंज के अंदर ही आईपी एड्रेसेस बनाए जाते हैं और यूज लिए जाते हैं, ये इनकी लिमिटेशंस है। आई होप आप सभी को आईपी के बारे में इतना तो क्लियर होगा। अब सर आईपी में हमारे पास दो टाइप्स हैं आईपी के, एक IPv4 और IPv6। क्यों इन आईपीएस की जरूरत है, v6 क्या है, क्या दोनों में डिफरेंस है, समझते हैं। सबसे पहले हमारे पास हुआ ये कि IPv4 को इंट्रोड्यूस करा गया। v4 का मतलब है वर्जन 4। V4 को इंट्रोड्यूस करने से क्या हुआ कि सर इसके अंदर जो एक आईपी का एड्रेस होता था टोटल 32 बिट होता था, ठीक है। इसका जो एड्रेस का फॉर्मेट है वो डॉटेड डेसिमल नोटेशन होता था, यानी आप देख सकते हो हर एक पेयर के बाद डॉट के जरिए उसको डिफाइन करा जा रहा है। टोटल चार पेयर्स हैं इसके अंदर हमारे पास। इसमें सर हमें एक चीज का ध्यान रखना चाहता था कि जीरो से 255 की रेंज के अंदर का ही आईपी एड्रेस हो सकता है। इसकी जो प्रीफिक्स नोटेशन यानी जो उसकी स्टार्टिंग हुआ करती थी लिखने की वो होती थी 192168 और उसके बाद 00 जो होस्ट है उसको डिफाइन करा जाता था, यानी यहाँ पे अलग अलग नंबर्स आ सकते हैं। अब यहाँ पे जो ध्यान देने लायक पॉइंट है वो ये है कि सर IPv4 के जरिए हमें पता है 0 से 255 के अंदर के नंबर्स ही हम यूज ले सकते हैं और हमारे पास चार पेयर है। अब अगर आप इनके कॉम्बिनेशंस देखें है ना कि हमारे पास कितने आईपी एड्रेसेस हैं यूज करने के लिए, किसी को भी नेटवर्किंग में बातचीत करनी है तो आईपी एड्रेस तो उसके पास होना पड़ेगा। तो यहाँ पे यह हमें बताता है कि 2 की पावर 32 यानी 4.7 बिलियन एड्रेसेस IPv4 आपको दे सकता है। इसका मतलब 4.7 बिलियन लोग एक ही टाइम पे इंटरनेट एक्सेस कर सकते हैं, इतने आईपी एड्रेसेस हमारे पास है। लेकिन अगर आप आज का डेटा देखें, मैं चाहूंगा आप सब लोग सर्च करें और ये देखें कि आज के टाइम पे इंटरनेट पे एक्टिव यूजर्स कितने हैं। चलो हम एक काम करते हैं, हम साथ में सर्च करते हैं। तो हम चलेंगे अपने ब्राउजर पे और वहां पे जाके देखेंगे एक्टिव इंटरनेट users in world. तो यहाँ पे आप ये फिगर देख सकते हो जो कि कह रहा है 5.3 बिलियन इंटरनेट पे यूजर्स आज के टाइम पे एक्टिव हैं, और ये हमें जो पेयर दे रहा है वो 4.7 है। तो इसका मतलब इंटरनेट पे यूजर्स ज़्यादा है और आईपी एड्रेसेस कम है। ऑल्दो इसके भी कुछ तरीके हैं जिसकी मदद से ये आज तक मैनेज हो रहा था, वो क्या है मैं आपको अभी समझाने वाला हूँ। टाइप ऑफ आईपी एड्रेस में बहुत अच्छे से देखेंगे, लेकिन आईपी एड्रेस के कॉम्बिनेशंस तो कम है ना यूजर्स के हिसाब से, तो इसीलिए IPv6 को इंट्रोड्यूस करा गया ताकि हर कोई इंटरनेट बहुत अच्छे से एक्सेस कर सके। IPv6 और कुछ नहीं है, क्योंकि आईपी एड्रेस के पास जो पेयर्स थे वो कम पड़ रहे थे, इंटरनेट पे यूजर्स बढ़ चुके हैं, डिजिटल इंडिया हो चुका है और पूरे वर्ल्ड में इंटरनेट पे यूजर्स बढ़ते जा रहे हैं। उस वजह से हमें और आईपीस की जरूरत है और, और आईपी हमें मिल रही है IPv6 की मदद से। तो IPv6 में क्या हुआ कि सर IPv6 की जो साइज है, जो IPv4 का अपडेटेड वर्जन है ताकि ज़्यादा आईपी एड्रेसेस अलॉट करे जा सके, उसकी साइज है 128 बिट, जो कि 32 बिट से बहुत ज़्यादा है। यहाँ पे हेक्साडेसिमल नोटेशंस होते हैं, जिसका मतलब यहाँ पे नंबर्स प्लस जीरो से लेकर, जिसका मतलब यहाँ पे number zero to nine and alphabets A से लेकर एफ तक के जो कॉम्बिनेशंस है वो बनाए जाते हैं। और ये पेयर जो है वो बहुत बड़ा है, इसका मतलब हमारे पास बहुत सारे कॉम्बिनेशंस हैं। कितने हो सकते हैं तो आप देख सकते हैं 2 की पावर 128 यानी 340 ट्रिलियन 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 एड्रेसेस हमारे पास IPv6 दे सकता है। इसका मतलब आने वाले कई सालों तक आईपी कम नहीं पड़ेगी, है ना। तो यहाँ पे इसका प्रीफिक्स नोटेशन बता रहा है। प्रीफिक्स नोटेशन का मतलब और कुछ नहीं है कि आईपी के स्टार्टिंग में आपको क्या पेयर्स नॉर्मली देखने को मिलते हैं, क्या फॉर्मेट देखने को मिलता है। तो ये बता रहा है कि सर आपको कुछ ऐसा फॉर्मेट देखने को मिलता है। आई होप इतनी चीज़ें आपको क्लियर होगी। बहुत डिटेल में अभी नहीं जाना है, धीरे धीरे जरूर जाएंगे। अभी हमें इतना क्लियर करना था कि IPv4 के जो नंबर ऑफ पेयर्स कॉम्बिनेशंस बन रहे थे वो थे हमारे 4.7 बिलियन, जबकि इंटरनेट पे एक्टिव यूजर्स 5.3 या 5.4 बिलियंस के अप्रॉक्स है। तो इसमें हमारे आईपी एड्रेस कम पड़ रही थी, इसलिए आईपी के एक नए वर्जन को इंट्रोड्यूस करा गया जो कि IPv6। ऑल्दो अभी IPv6 complete use में नहीं आया, स्टार्ट हो गया है, लेकिन हर कोई IPv6 को पूरा अडॉप्ट नहीं कर पाया। अभी चीजें चल रही है, इन प्रोसेस है, काफी हद तक इसका अडॉप्शन स्टार्ट हो चुका है। तो आई होप आप सभी को IPv4 और IPv6 बहुत अच्छे से क्लियर होगा। अब सवाल यह है कि हमारे पास कितने टाइप्स हैं आईपी एड्रेसेस के। अभी जो हमने देखा वो IPv4 IPv6 versions थे आईपी के, पहले पुराना वर्जन आया फिर नया वर्जन आया, लेकिन कोई भी वर्जन हो इनके अंदर कुछ टाइप्स होते हैं, इनके काम के हिसाब से, इनके यूज के हिसाब से। वो टाइप है public, private, static and dynamic. अब इन चारों टाइप्स का मतलब क्या है, कौन क्या काम कर रहा है, क्या इनके अंदर डिफरेंस है, ये समझने के लिए हम दो दो टाइप्स को उठाएंगे। जैसा हमने देखा था, सबसे पहले हम समझेंगे कि पब्लिक और प्राइवेट आईपी एड्रेस क्या है, कैसे काम करते हैं और दोनों में डिफरेंस क्या है। इसको और अच्छे से क्लियर करने के लिए स्टूडेंट्स नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं और देखते हैं कि पब्लिक एंड प्राइवेट दोनों में डिफरेंस क्या है, दोनों के काम करने के तरीके में क्या डिफरेंस है। हमने अभी तक टाइप्स ऑफ नेटवर्क पढ़े थे, आई होप सभी को याद होगा, लैन, मैन और वैन, करेक्ट। तो पहले ये देखते हैं कि कौन सा आईपी कौन सी रेंज में काम आता है, यानी कौन सा टाइप कहाँ पे काम आता है, यूज क्या है। कि सर जो प्राइवेट आईपी एड्रेस है वो आपके लिए यूजफुल होता है केवल और केवल लोकल एरिया नेटवर्क में। अब लोकल एरिया नेटवर्क क्या कह रहा था कि सर जब 10-15 सिस्टम बात करते हैं उसको हम लोकल एरिया नेटवर्क कहते हैं। तो शायद ये हमें ये कहना चाह रहा है कि सर ये जो आपके 10-15 या 3-4 सिस्टम्स आपस में बातचीत कर रहे हैं, जब इनको इस छोटी सी रेंज में बातचीत करनी है तब इनके पास प्राइवेट आईपी एड्रेस होना चाहिए। कौन सा आईपी एड्रेस होना चाहिए? Private IP address. क्यों? क्योंकि प्राइवेट आईपी बोल रहा है कि मेरा काम है लोकल एरिया नेटवर्क में बातचीत करने में मदद करना। तो जब छोटी सी रेंज में बातचीत हम करते हैं तब हमारे पास कौन सा आईपी एड्रेस होना चाहिए सर? प्राइवेट आईपी एड्रेस होना चाहिए। हमने कहा ठीक है। तो पब्लिक कहाँ काम आता होगा सर? पब्लिक यूज होता है वैन में, वैन यानी वाइड एरिया नेटवर्क में। इसका मतलब पूरे वर्ल्ड में। तो ये कह रहा है पूरे वर्ल्ड में अगर आपको किसी से भी बातचीत करनी है या किसी को आपसे बातचीत करनी है तो कौन सा आईपी काम आएगा सर? पब्लिक आईपी एड्रेस काम आएगा वहां पे। कौन सा आईपी एड्रेस काम आएगा? Public IP address, wide area network, पूरे वर्ल्ड में कम्युनिकेशन करने के लिए। तो हमने कहा ठीक है, ये तो समझ आया कि कौन सा आईपी कौन सी रेंज में काम आ रहा है। Private IP local area network में काम आ रहा है और public IP wide area network में बात करने के काम आ रहा है। लेकिन इसको और अच्छे से समझने के लिए मैं यहाँ पे एक एग्जाम्पल नॉर्मली लेता हूँ, वो ये है कि पब्लिक आईपी को मैं मानता हूँ मैं रियल नेम की तरह, अपने रियल नेम की तरह, और प्राइवेट आईपी को मानता हूँ मैं अपने निक नेम की तरह, एग्जाम्पल के तौर पे। अब अगर एक यूज़र है, है ना, इस यूज़र का जो निक नेम है वो कुछ भी हम रख देते हैं, आप लोग सजेस्ट कर सकते हैं क्या निक नेम हम रख सकते हैं यहाँ पे। तो मैं यहाँ पे फिलहाल इसका नाम रख देता हूँ निक, ठीक है, निक ही इसका निक नेम है। इस नाम से इस यूज़र को कौन जानता है, कौन बुलाता है कि सर इसके जो घर में दो तीन जने हैं, है ना, या चार पांच जने जो इसके फैमिली मेंबर्स हैं या क्लोज फ्रेंड्स हैं, केवल ये लोग इसे इस नाम से एड्रेस कर सकते हैं, इससे बात कर सकते हैं और इसे जानते हैं। हमारे निक नेम से हमें कौन जानता है? हमारे घर के कुछ लोग। क्या ऐसा पॉसिबल है कि अगर आप अपनी कंपनी किसी कॉर्पोरेट सेक्टर में जाएं, कहीं बाहर जाएं, अपने घर से दूर कहीं जाएं, आउट ऑफ कंट्री कहीं जाएं, तो क्या ये पॉसिबल है कि आपके निक नेम से आपको कोई आइडेंटिफाई कर पाए, आपको कोई डिफाइन कर पाए, आपसे कोई कम्युनिकेशन यानी बातचीत कर पाए? पॉसिबल नहीं है। बिकॉज सर हमारा वो जो नाम था वो वैलिड या उसका यूज़ केवल और केवल उस छोटी सी रेंज में था, हमारी लोकल एरिया नेटवर्क की ही रेंज में था। जो हमारे क्लोज वन थे हम वो ही हमें उस नाम से जानते थे और वो ही हमें उस नाम से बुलाते थे, एड्रेस करते थे। यानी इस नाम के जरिए हमसे कौन बातचीत कर सकता था? केवल हमारे क्लोज वन, जो हमारी लोकल एरिया नेटवर्क की रेंज में, हमारी छोटी सी रेंज में। लेकिन अगर मैं बात करूं रियल नेम की, तो मैं वर्ल्ड के किसी भी हिस्से में चला जाऊं, किसी भी कोने में चला जाऊं, मुझे एड्रेस कैसे करा जाएगा? मुझे अगर कोई बुलाएगा, मुझसे अगर कोई बातचीत करेगा तो कैसे करा जाएगा? सर मेरे गवर्नमेंट डॉक्यूमेंट्स में जो मेरा नाम लिखा है, जो मेरा रियल नेम, ऑफिशियल नेम है, उसी से मुझे एड्रेस करा जाएगा, उसी के जरिए मुझसे बातचीत करी जाएगी, कम्युनिकेशन करा जाएगा। तो ये एग्जैक्टली पब्लिक आईपी एड्रेस है। सर ये आपके रियल नेम की तरह होता है, पूरे वर्ल्ड में किसी को भी आपसे बातचीत करनी है तो यही एड्रेस काम आएगा। और जो प्राइवेट आईपी एड्रेस है वो सर आपके निक नेम की तरह होता है, जिसका मतलब इसकी मदद से, इस एड्रेस की मदद से आपसे केवल आपकी रेंज में, छोटी सी रेंज में, लोकल एरिया नेटवर्क की रेंज में जो लोग जुड़े हैं वो ही बात कर सकते हैं। आई होप इतना सभी को क्लियर होगा। और इस चीज़ को और अच्छे से क्लियर करने के लिए एक रूल हम यहाँ पे डिफाइन कर रहे हैं जिससे हमें कंफर्म हो जाए इनके काम और आगे चल के हैकिंग हमारे लिए और भी आसान हो जाए, साइबर सिक्योरिटी हमारे लिए और भी आसान हो जाए। तो वो रूल बहुत ईजी है। पहला रूल कहता है कि सर एक प्राइवेट आईपी कभी भी पब्लिक आईपी से डायरेक्ट कम्युनिकेशन नहीं कर सकती। एक प्राइवेट आईपी अपनी रेंज के बाहर बात कर सकती है? बिल्कुल नहीं कर सकती। तो प्राइवेट आईपी की रेंज लोकल एरिया नेटवर्क है और पब्लिक आईपी की रेंज वाइड एरिया नेटवर्क है। पहला रूल तो यही है कि प्राइवेट आईपी पब्लिक आईपी से डायरेक्ट बात नहीं कर सकती और पब्लिक आईपी प्राइवेट आईपी से डायरेक्ट बात नहीं कर सकती, यानी दोनों आपस में डायरेक्ट कम्युनिकेशन नहीं कर सकते। तो सर क्या करेंगे? प्राइवेट आईपी केवल और केवल बात कर सकती है प्राइवेट आईपी एड्रेस से। बट यहाँ पे सेकंड रूल आता है जो कहता है कि रेंज जो है वो सेम होनी चाहिए। अब रेंज क्या बता रही है कि सर प्राइवेट आईपी तो लोकल एरिया नेटवर्क में काम करता है, इसका मतलब प्राइवेट आईपी किसी भी दूसरे प्राइवेट आईपी से बात कर सकता है, लेकिन तब जब वो उसके लोकल एरिया नेटवर्क के अंदर है, अदरवाइज नहीं। और सेम पब्लिक आईपी के लिए भी है, बस डिफरेंस ये है कि पब्लिक आईपी किसी भी दूसरे पब्लिक आईपी से बात कर सकती है, वो उसकी रेंज में होनी चाहिए और उसकी रेंज वाइड एरिया नेटवर्क है, यानी पूरा वर्ल्ड है। इसका मतलब ये किसी से भी बात कर सकती है। दोनों रूल्स आप सभी को याद रखने हैं अच्छे से ताकि आगे आपके काम आ सके। एंड आई होप अच्छे से क्लियर होगा आपको। प्राइवेट कभी भी पब्लिक से डायरेक्ट बात नहीं कर सकती, पब्लिक कभी भी प्राइवेट से डायरेक्ट बात नहीं कर सकती, और प्राइवेट किसी से बात करेगी तो दूसरी प्राइवेट से करेगी, वो भी अपनी रेंज में लोकल एरिया नेटवर्क में। पब्लिक किसी से बात करेगी तो पब्लिक से ही करेगी, वो भी अपनी रेंज वाइड एरिया नेटवर्क में। सो ये तो था प्राइवेट और पब्लिक आईपी एड्रेस। अब सर दो और टर्म्स थी, आप सभी को याद हो तो ये दो टर्म्स बाकी है, स्टैटिक और डायनामिक। ये दोनों हमें क्या कहती है, इन दोनों का काम क्या है, तो समझते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं स्टैटिक की। ये वर्ड आपने पहले कहीं ना कहीं जरूर सुना होगा, क्या कोई मुझे बता सकता है स्टैटिक मतलब क्या होगा? सर स्टैटिक का मतलब जैसा इसका नाम डिफाइन कर रहा है, फिक्स, कोई ऐसी चीज जो बिल्कुल फिक्स हो, चेंज ना होती हो टाइम के साथ में। और डायनामिक का मतलब कि सर टाइम पीरियड के गैप से चेंज होती है, उसे डायनामिक कहते हैं हम नॉर्मली। तो अब यहाँ पे स्टैटिक और डायनामिक में फर्क क्या है, उनका यूज क्या है, ये इनको क्यों बनाया गया, इन टाइप्स को क्यों डिफाइन करा गया। आप सभी को याद होगा कि I P V four address जो था सर, उससे हमारे पास केवल 4.7 बिलियन एड्रेसेस ही बनाए जा सकते थे, पेयर्स ही बनाए जा सकते थे, जबकि इंटरनेट पे एक्टिव यूजर्स कितने हैं सर, मोर देन 5.3 बिलियन।
अब यहाँ पे ये आईपी और इस आईपी की जो डिफरेंस है ये ज़्यादा है, मतलब नंबर ऑफ यूजर्स और आईपी की हमारे पास जो अब रेंज है, जो लिमिटेशन है, उनके बीच में डिफरेंस ज़्यादा है। तो ये आज तक मैनेज कैसे करा जा रहा था, मतलब अभी तक I P V four address जो है वो यूज़ कैसे आ रहा था? तो यहाँ पे इन दोनों का रोल प्ले होता है। इनका कहना बहुत नॉर्मल सी बात यह है कि सर एक सिस्टम है, इसको इंटरनेट पे बातचीत करनी थी, तो इसको हमने एक आईपी एड्रेस दिया। एग्जाम्पल के तौर पे मैं मान लेता हूँ कि four dot four dot four dot four, इसको हमने एक आईपी एड्रेस दिया, कोई भी दिया हो, पब्लिक प्राइवेट कोई भी हो, ठीक है, फिलहाल पब्लिक मान लेना। इसको एक एड्रेस अलॉट कर दिया। इस एड्रेस की मदद से सबसे बात कर सकता है, बिल्कुल कर सकता है, लेकिन कैसा हो अगर ये स्विच ऑफ हो जाए, अगर इसका कनेक्शन बंद हो जाए, अगर ये पावर ऑफ हो जाए, है ना, यानी ये अभी एक्टिव नहीं है, ये डिवाइस बंद पड़ा है। तो सवाल ये है कि क्या ये आईपी एड्रेस अभी इसके काम आ रहा है? बिल्कुल नहीं आ रहा, क्योंकि आईपी एड्रेस का काम तो सर इंटरनेट पे बातचीत करने का है, और जब वो डिवाइस ही बंद पड़ा है, वो इंटरनेट पे बात नहीं कर रहा, तो आईपी एड्रेस इसके यूज आ रहा है क्या? नहीं आ रहा। हो सकता है इस यूजर का जो नेट पैक है, जो नेट का बैलेंस ये कराता है, इंटरनेट का जो रिचार्ज ये कराता है, हो सकता है वो खत्म हो गया हो, तो क्या अभी इंटरनेट चला सकता है? नहीं चला सकता। ऐसे ही किसी भी रीजन की वजह से अगर ये यूजर इंटरनेट एक्सेस कर ही नहीं रहा है तो इसको आईपी की क्या जरूरत है? ये डायनामिक आईपी का कहना है। तो डायनामिक आईपी और स्टैटिक आईपी कह रहे हैं कि सर इसको इस आईपी की जरूरत नहीं है, तो क्यों ना ये आईपी तब तक के लिए किसी दूसरे यूजर को दे दी जाए ताकि वो इंटरनेट पे अच्छे से बात कर सके। अब हमें पता है कि इंटरनेट पे आज के टाइम पे 5.3 बिलियन एक्टिव यूजर्स हैं, लेकिन क्या वो एक ही टाइम पे एक्टिव है? मतलब क्या 5.3 बिलियन यूजर्स एक ही टाइम पे इंटरनेट चला रहे हैं? सर ये तो पॉसिबल ही नहीं है। अगर हम हमारा टाइम शेड्यूल भी देखें तो अभी काफ़ी सारी ऐसी कंट्रीज है जहाँ पे रात हो रही है, लोग सो रहे हैं, इंटरनेट नहीं चला रहे, कोई कुछ काम कर रहा है, किसी का मोबाइल बंद है, अलग अलग रीजंस है। क्या सब लोग एक टाइम पे इंटरनेट पे एक्टिव हो सकते हैं? ये तो नहीं हो रहा अभी यहाँ पे। तो एग्जैक्टली वो सेम चीज़ यहाँ पे फॉलो करी जा रही है कि सब एक टाइम पे एक्टिव नहीं है, भले 5.3 बिलियन यूजर्स है पर 5.3 बिलियन यूजर्स एक टाइम पे एक्टिव नहीं है। तो क्यों ना जब एक आईपी किसी के काम नहीं आ रहा तो दूसरे यूजर को दे दिया जाए। और ये सेम चीज़ हमारा डायनामिक आईपी करता है। डायनामिक आईपी क्या रहा है कि आपको एक एड्रेस दिया, जब तक आपके काम आ रहा है आपके पास है, लेकिन जब आप उसको यूज़ नहीं ले रहे तो मैं वो किसी और को अलॉट कर दूंगा, इससे आपको कभी कोई फर्क नहीं पड़ेगा। और आज तक ऐसा ही होता है। इसका मतलब कि सर हम हमारे मोबाइल में, हमारे कंप्यूटर में जो भी नेट चला रहे हैं, हम सबके पास कौन सा आईपी एड्रेस है? हम सबके पास है डायनामिक आईपी एड्रेस। अब ये बात हम क्या चेक कर सकते हैं, क्या ये चीज़ कंफर्म कर सकते हैं? तो एक छोटा सा एक्सपेरिमेंट करते हैं इसके लिए। हम क्या करेंगे सर, हम सब अपने अपने सिस्टम से अपने ब्राउजर पे जाएंगे। एक्सपेरिमेंट आप सभी को ट्राई करना है और मुझे कमेंट सेक्शन में बताना है कि क्या आपके पास स्टैटिक आईपी एड्रेस था या डायनामिक था। एक्सपेरिमेंट क्या है मैं बता देता हूँ। आप सब लोग अपने अपने मोबाइल से ब्राउजर पे जाएंगे और वहां पे जाके लिखेंगे व्हाट्स माय आईपी My IP space V four. आपको ये लिख के एंटर प्रेस करना है, जो सबसे पहला एड्रेस आपके पास आए आप वहां पे क्लिक कर देंगे। क्लिक करते ही आपके पास आप देख सकते हो कि आपका जो I P V four address है वो आपको दिखा रहा है। इस एड्रेस को हम क्या करेंगे, कॉपी करके कहीं पे नोट कर लेंगे, कहीं पे सेव कर लेंगे। ये टास्क आपको करना है। क्या करना है, वॉच माई आईपी की वेबसाइट पे जाना है। अभी आपके पास जो आईपी एड्रेस है आपको उसको देखना है और अपने किसी भी टैब में रख लेना है, या फिर इसके जो लास्ट के नंबर है जैसे 233 और 235 इसको याद रखना है। एक चीज़ का ध्यान रखना है, जितने भी लोग मोबाइल से इस ब्राउज़र पे आए हैं वो अपने मोबाइल डेटा से ही ब्राउज़र को एक्सेस करें, यानी सिम के नेट से ही ब्राउज़र को एक्सेस करें, किसी हॉटस्पॉट या वाईफाई से ना जुड़े हुए हो। आपको बस इतना ही ध्यान रखना है। मोबाइल में जो मोबाइल का पर्सनल नेट होता है सिम के जरिए जो हम चलाते हैं वो एक्टिव हो। आप वेबसाइट पे जाओ, उसे रिफ्रेश करो, देखो आपका आईपी एड्रेस क्या है, उसे कहीं पे नोट कर लो। ये करने के बाद क्या करना है कि सर हम सभी के मोबाइल्स में एयरप्लेन मोड होता है, सबने देखा होगा। तो मोबाइल को जो उसका नेविगेशन बार होता है उसे स्क्रॉल डाउन करेंगे, एयरप्लेन मोड को एक्टिवेट कर देंगे, जिसका मतलब है कि वो मेरे कंप्लीट नेटवर्क को बंद कर देगा। यानी अब मैं आईपी एड्रेस को यूज नहीं ले रहा हूँ। और अगर ऐसा है तो ऐसे केस में आईपी एड्रेस चेंज हो जाना चाहिए अगर मेरे पास डायनेमिक आईपी एड्रेस है तो। तो हम कुछ देर के लिए आईपी एड्रेस को बंद रखेंगे, यानी हम एयरप्लेन मोड को ऑन रखेंगे और अब हम एयरप्लेन मोड को ऑफ कर देंगे, जिसका मतलब हमारा सिस्टम फिर से स्टार्ट हो जाएगा, हमारा सिस्टम का नेटवर्क फिर से स्टार्ट हो जाएगा। अब आपको करना बस इतना है कि आप जिस वेबसाइट पे थे उसको रिफ्रेश करना है, उसे रीलोड करना है और देखना है कि क्या आपका आईपी एड्रेस चेंज हुआ या नहीं हुआ। अगर आपका आईपी एड्रेस चेंज हो चुका है, इसका मतलब आपके पास डायनेमिक आईपी एड्रेस है। मैंने अभी ऐसा क्यों नहीं किया, बिकॉज मैं अभी किसी राउटर से, हॉटस्पॉट से जुड़ा हुआ हूँ। अगर मोबाइल नेट से जुड़ा होता तो मेरा भी आईपी एड्रेस चेंज हो चुका होता। तो आई होप आप सभी को क्लियर होगा कि हम सबके पास आज तक डायनेमिक आईपी एड्रेस था, आगे भी रहेगा और इससे हमें कोई डिफिकल्टी नहीं होती। ठीक है, हम इजीली नेटवर्किंग में बातचीत कर पाते हैं। स्टैटिक आईपी क्या कहता है, तो सर स्टैटिक आईपी एड्रेस का कहना है, एक बार यहाँ पे फिर से डिफाइन कर देते हैं स्टैटिक को। स्टैटिक का कहना यह है कि अगर एक बार किसी सिस्टम को मैंने कोई एड्रेस अलॉट कर दिया, एग्जाम्पल के तौर पे 4.4.4.4, तो चाहे वो सिस्टम उस एड्रेस को यूज ले या ना ले, वो एड्रेस उसी के पास रहेगा। इसका मतलब इस यूजर को कुछ एक्स्ट्रा पे करके इस एड्रेस को खुद के लिए रजिस्टर करना पड़ेगा, जो कि आज के टाइम पे सर्वर्स करते हैं। आप अगर किसी भी वेबसाइट को देखो, WsCube Tech की वेबसाइट भी किसी सिस्टम पे चल रही है, है ना, हर वेबसाइट एक सिस्टम पे चल रही होती है। तो इन सिस्टम का जो आईपी एड्रेस होता है वो फिक्स रहता है, वो टाइम के साथ चेंज नहीं होता। तो ये स्टैटिक एड्रेसेस किसको दिया जा रहा है सर, वो सिस्टम्स जिनको इसकी ज़रूरत है, जो एक्स्ट्रा पे करके इन सर्विसेज को परचेस करते हैं, यानी सर्वर्स को। आई होप आप सभी को प्राइवेट, पब्लिक, स्टैटिक और डायनामिक ये चारों टाइप्स के आईपी एड्रेसेस बहुत अच्छे से क्लियर होंगे। अब खास बात यह है कि पब्लिक के अंदर भी स्टैटिक और डायनामिक होता है, प्राइवेट के अंदर भी स्टैटिक और डायनामिक होता है, बस रेंज ही तो डिफरेंट है, बाकी कंसेप्ट तो सेम है। जिसको आईपी की जरूरत नहीं हो चेंज होती जाएगी या फिर उसको फिक्स आईपी दे दी जाएगी।
मैक एड्रेस के बारे में काफ़ी सारी चीज़ें आज हम समझने वाले हैं, क्या-क्या देखेंगे। तो सर देखेंगे सबसे पहले कि मैक एड्रेस होता क्या है, फिर हम देखेंगे कि हम किस तरीके से चेक कर सकते हैं कि इस डिवाइस के पास क्या मैक एड्रेस है, और ये देखने के लिए हम यूज़ लेंगे मैक लुकअप नाम के एक प्लेटफॉर्म का। इन शॉर्ट अगर मैं आपको समझाऊं तो स्टूडेंट्स, हर वो डिवाइस जो नेटवर्किंग में, कम्युनिकेशन में काम आता है, उस हर हार्डवेयर डिवाइस को एक एड्रेस दिया जाता है जिसको हम मैक एड्रेस कहते हैं। कैसा दिखता है, इसका मतलब क्या है, ये देखने के लिए हम चलते हैं हमारी नेक्स्ट स्लाइड पे। तो यहाँ पे अगर आप देखें तो हमारे मैक का फुल फॉर्म है मीडिया एक्सेस कंट्रोल एड्रेस। अब जैसा कि इसका नाम है, डिवाइसेस को कंट्रोल करने का या आप कह सकते हो आइडेंटिफाई करने का ये एक एड्रेस है। ये एड्रेस हर एक हार्डवेयर का होता है, ये मैं आपको बता चुका हूँ। और ये दिखता कैसा है, तो सर ये एड्रेस कुछ ऐसा दिखता है जिसमें हमारे पास टोटल 1 2 3 4 5 एंड 6 यानी टोटल 6 पेयर्स हैं। हर एक पेयर में हमारे पास यहाँ पे दो नंबर्स या अल्फाबेट्स के कॉम्बिनेशन हम कह सकते हैं देखने को मिल रहे हैं। हमारे पास दो डिजिट्स है यहाँ पे हमारे पास, जिसकी साइज जो है यानी एक पेयर की जो साइज है वो होती है 8 बिट्स यानी एक बाइट। तो इसका मतलब हमारे टोटल मैक एड्रेस की साइज होगी 6 बाइट्स यानी 48 बिट्स। अब ये जो एड्रेस है हमें स्टार्टिंग से ही पता पड़ चुका है, यानी जब हमने आईपी एड्रेस देखा था लास्ट क्लास में तब हमें आइडिया लग गया था कि कोई भी एड्रेस ऐसे ही रैंडम एड्रेस नहीं होता है, वो अपने साथ एक इन्फॉर्मेशन लेके चलता है। हर एक पेयर का एक मोटिव है, है ना, वो अपने साथ कुछ डिटेल लेके चल रहा है, कुछ डेटा लेके चल रहा है। तो उस हिसाब से तो मैक एड्रेस भी अपने साथ कुछ इन्फॉर्मेशन लेके चल रहा होगा, और वो इन्फॉर्मेशन क्या होगी, तो हम एक काम करेंगे, मैक एड्रेस को दो पेयर्स में डिवाइड कर देते हैं। पहला पेयर जो है उसमें तीन पेयर्स आ गए और ये हो गया हमारा दूसरा पेयर, है ना, यानी हमने तीन तीन पेयर्स में मैक एड्रेस को डिवाइड कर दिया। ये जो हमारा पहला पेयर है जो तीन पेयर्स के कॉम्बिनेशन से बना है, इस पर्टिकुलर पेयर को हम कहते हैं ऑर्गेनाइजेशनल यूनिट आइडेंटिफायर। और अगर मैं इसको और इजी करूं आप लोगों के लिए तो ये जो पहला पेयर है अपने साथ क्या इन्फॉर्मेशन लेके चलता है, तो सर ये अपने साथ इन्फॉर्मेशन लेके चलता है ऑर्गेनाइजेशन की, या फिर आप कह सकते हो मैन्युफैक्चरर की। इसका मतलब वो कंपनी जिसने हार्डवेयर डिवाइसेस बनाए हैं उस कंपनी का नाम ये तीन पेयर्स बता देते हैं, यानी ये मैक एड्रेस किस कंपनी को दे रखा था, किस मैन्युफैक्चरर को दे रखा था, वो हमें बता दी जाती है, जिसको आप वेंडर भी कह सकते हो, मैन्युफैक्चरर भी कह सकते हो, या फिर कोई ऑर्गेनाइजेशन भी कह सकते हो। लेकिन सर हमारा जो सेकंड पेयर है वो अपने साथ क्या इन्फॉर्मेशन लेके चल रहा होगा, तो हमारा सेकंड पेयर हमारे साथ इन्फॉर्मेशन लेके चलता है। आप देख सकते हो एनआईसी लिखा हुआ है, नेटवर्क इंटरफेस कंट्रोलर लिखा हुआ है, जिसका मतलब और कुछ नहीं डिवाइस आईडी है। यानी सर ये बताता है कि ये मैक एड्रेस असल में किस डिवाइस को डिफाइन कर रहा है। डिवाइस को यूनिकली आइडेंटिफाई करने के लिए लास्ट के तीन पेयर्स काम में आते हैं, बिकॉज हार्डवेयर की जो क्वांटिटी है वो बहुत ज़्यादा है, है ना, बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में हार्डवेयर बनाए जाते हैं, तो केवल एक पेयर से हार्डवेयर को यूनिकली आइडेंटिफाई करना मुश्किल हो जाएगा, तो हमें एटलीस्ट तीन पेयर्स तो चाहिए, है ना। तो लास्ट के तीन पेयर्स डिवाइस आईडी है, स्टार्टिंग के तीन pairs vendor ID, manufacturer ID या ऑर्गेनाइजेशनल आईडी आप कह सकते हैं।
अब ये जो स्टार्टिंग के तीन पेयर्स हैं, यानी हमारे पहले पेयर के अंदर जो ये तीन पेयर्स हैं, ये ऐसे ही तो नहीं हो सकते, रैंडम नंबर्स तो नहीं हो सकते, ये भी अपने साथ कुछ इन्फॉर्मेशन लेके चल रहे होंगे। अब वो इन्फॉर्मेशन क्या है, तो जैसा हमने हमारे लास्ट वीडियोस में देखा है कि सर कभी भी आपको कोई भी यूनिक एड्रेस देखने को मिलता है नंबर्स के फॉर्म में, किसी भी फॉर्म में, तो हमें पहले क्वेश्चन का आंसर ढूंढना पड़ेगा। वो ये है कि इसका यूज कहाँ पे है, ये किस रेंज में यूज हो रही थी, हमें ये समझना पड़ेगा। अब मैक का एड्रेस एक हार्डवेयर का एड्रेस है, वो हार्डवेयर पूरे वर्ल्ड में यूज लिया जा सकता है। तो हमें पता पड़ गया कि सर इसका जो यूज है वो पूरे के पूरे वर्ल्ड में है, और वर्ल्ड को अब हमें कुछ कैटेगरीज में डिवाइड करना है। सबसे पहले अगर हम कैटेगरी देखें तो हमें कंट्री डिवाइड होगी। इसका मतलब पहला पेयर अपने साथ ये इन्फॉर्मेशन लेके चलेगा कि ये मैक एड्रेस कौन सी कंट्री का है। एग्जाम्पल के तौर पे कि जो पहला पेयर है हमारा वो हमारी कंट्री इंडिया को अलॉट करा गया है। तो इस हिसाब से सेकंड पेयर का इन्फॉर्मेशन लेके चलेगा। सर कंट्री की कुछ कैटेगरीज ढूंढनी पड़ेगी, जैसे कि स्टेट, तो स्टेट पता पड़ गया कि सर राजस्थान को दे रखा होगा, है ना। सर थर्ड पेयर नॉर्मली तो सिटी आना चाहिए, जैसे हमने जब आईपी के बारे में देखा था तो सिटी प्लस आईएसपी बता रहा था, तो बस माइनस एक चेंज है यहाँ पे कि जो थर्ड पेयर है वो सिटी प्लस वेंडर का एड्रेस बताएगा। इसका मतलब उस मैन्युफैक्चरर का, है ना, सिटी प्लस वेंडर डिटेल, यानी वो ये बता देगा कि भाई राजस्थान के अंदर जयपुर सिटी में ये जो नोकिया का ऑफिस है इसको हमने ये एड्रेस अलॉट कर रखा था और उसने जितने भी हार्डवेयर बनाए हैं ये तीन पेयर्स के कॉम्बिनेशंस में उनने उन हार्डवेयर्स को एड्रेस दिया होगा, एक एक आइडेंटिटी अलॉट करी गई होगी। तो आई होप आप सभी को क्लियर हुआ होगा कि मैक एड्रेस अपने साथ क्या इन्फॉर्मेशन लेके चलता है, और इसी चीज़ को हम प्रैक्टिकली भी देखेंगे कि क्या रियलिटी में मैक एड्रेस ये तीन इन्फॉर्मेशन लेके चल रहा है कि नहीं। बट बिफोर दैट मैं आपको एक और चीज़ बताना चाहूँगा कि मैक एड्रेस किस हिसाब से बनता है, यानी मैक एड्रेस जब क्रिएट करा जाता है तो किस बात का ध्यान रखा जाता है कि सर हमारा मैक एड्रेस बनाया जाता है जीरो से नाइन नंबर्स तक के कॉम्बिनेशन से, एंड अल्फ़ाबेट्स में बात करें तो ए से एफ तक। अगर जीरो और नाइन और ए से एफ के अलावा कोई भी लेटर या नंबर यूज हो रहा है, ऑल्दो जीरो से नाइन में तो कुछ बात नहीं आएगी क्योंकि सारे नंबर्स इसी रेंज के अंदर आएंगे, लेकिन अगर ए से एफ अल्फ़ाबेट के अलावा कोई भी अल्फ़ाबेट यहाँ यूज होता है देन इस मैक एड्रेस को करेक्ट नहीं माना जाएगा। तो उस हिसाब से क्या ये मैक एड्रेस करेक्ट लगता है आप सभी को, यानी क्या ये मैक एड्रेस बिल्कुल सही है या इसमें कुछ गलती है। अगर हम देखें तो सर पहला पेयर बिल्कुल सही है, सेकंड भी सही है, थर्ड भी सही है, फोर्थ भी सही है, फिफ्थ भी सही है, लेकिन सिक्स्थ पेयर में सर गड़बड़ है कि यहाँ पे जो भी हमारा लेटर है उसका यूज ले रखा है और, और मैक एड्रेस कहता है कि वो ए से एफ तक के कॉम्बिनेशन से ही बनाया जा सकता है। आई होप आप सभी को मैक एड्रेस क्या है, कैसा दिख रहा है और क्या इन्फॉर्मेशन अपने साथ लेके चलता है ये क्लियर होगा। अब सवाल ये है कि सर हर एक हार्डवेयर के पास ये मैक एड्रेस है तो क्या हम चेक कर सकते हैं कि किस हार्डवेयर को क्या मैक एड्रेस दे रखा है? तो बिल्कुल करा जा सकता है। अगर आप एक विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम यूज लेना है तो हम अपने कमांड प्रॉम्प्ट सीएमडी में इस कमांड का यूज लेंगे गेट मैक का। अगर आप टर्मिनल यूज ले रहे हैं लिनक्स या फिर आप एक आईओएस यूजर हैं तो उस केस में हम ifconfig command के जरिए अपना मैक एड्रेस देख सकते हैं। तो अब इसी चीज को प्रैक्टिकल करके देखते हैं हम क्या करेंगे।
हम सर्च में जाएंगे और यहाँ पे लिखेंगे CMD। फिलहाल मैं अपने विंडोज़ के कमांड प्रॉम्प्ट का यूज़ ले रहा हूँ। हमने एंटर प्रेस करा और हमें पता है क्या कमांड लिखना है। हमें यहाँ पे कमांड लिखना है गेट मैक। फिर भी मैं इसको जूम कर देता हूँ ताकि आप सबको क्लियर विजिबल हो। तो यहाँ पे हमने गेट मैक लिख के जूम कर दिया। अब मैं एंटर प्रेस करूंगा तो आप देखोगे मेरे पास जितने भी हार्डवेयर डिवाइसेस हैं सबके मैक एड्रेसेस ये मुझे यहाँ पे शो कर देगा। तो ये रहा सबके मैक एड्रेस। अब सर क्या ये मैक एड्रेस अपने साथ कुछ इन्फॉर्मेशन लेके चल रहा है, क्या ये मुझे कुछ खास डेटा या डिटेल देगा? तो हम क्या करते हैं, इसको कॉपी कर लेते हैं। तो हमने यहाँ पे ऐसे इस एड्रेस को कॉपी किया और अगर आपके सामने कभी भी कोई भी मैक एड्रेस आए तो आप उस मैक एड्रेस से उस डिवाइस की कुछ इन्फॉर्मेशन कलेक्ट कर सकते हैं जो आपके काम आएगी। कैसे करेंगे तो सर उसके लिए हम जाएंगे हमारे ब्राउजर पे एंड ब्राउजर पे जाके हम यहाँ पे लिखेंगे मैक लुकअप। मैक लुकअप लिखते ही जैसे आप एंटर प्रेस करेंगे तो आपके सामने डिफरेंट डिफरेंट वेबसाइट आ जाएगी। मैं यहाँ पे तीनों वेबसाइट्स को ओपन कर देता हूँ। फर्स्ट थ्री वेबसाइट्स को मैंने डीएनएस चेकर को ओपन करा, मैक वेंडर्स को ओपन करा और एक यूआरएल को छोड़ने के बाद मैक लुकअप डॉट ऐप नाम की वेबसाइट को ओपन कर दिया। आप और भी वेबसाइट्स को यूज लेकर देख सकते हैं। अब हम क्या करेंगे सर, सबसे पहले वेबसाइट पे चलते हैं, मैक एड्रेस को पेस्ट करते हैं और देखते हैं इससे रिलेटेड ये मुझे क्या और कितनी इन्फॉर्मेशन देगा। तो हमने सर्च पे क्लिक करा, आप देख सकते हैं इसके स्टार्टिंग के तीन पेज के हिसाब से इसने इन्फॉर्मेशन निकाली। इसने हमें बताया कि आपका वेंडर इंटेल है और आपका एड्रेस क्या है वो भी बता दिया बहुत ही डिटेल में। तो हमें अच्छी इन्फॉर्मेशन दे दी इसने। अगर हम दूसरे वेबसाइट पे जाएं, हम डिफरेंट डिफरेंट सोर्सेज यानी डिफरेंट डिफरेंट वेबसाइट इसलिए यूज़ ले रहे हैं, कई वेबसाइट हमें बहुत अच्छा आउटपुट दे देती है। तो हमने आप एंटर प्रेस करा, आप देख सकते हैं इसने केवल और केवल कंपनी का नाम बताया, उससे ज़्यादा इन्फॉर्मेशन नहीं दी। थर्ड वेबसाइट पे चल के देखते हैं ये कितनी इन्फॉर्मेशन देगा। पेस्ट एंड एंटर। तो सर इसने पहले से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन दी और ज़्यादा अच्छे से दी है। इसने हमें वेंडर का नाम बताया, एड्रेस बताया, ठीक है, और उसके अलावा उसकी लोकेशन भी यहाँ पे मार्क करके बता दी, जितनी डिटेल्स इसके पास थी वो बता दिया, इनिशियल रजिस्ट्रेशन इस डिवाइस का कब हुआ था वो भी बता दिया। इतनी डिटेल हमें केवल वेबसाइट के जरिए मिल गई एक मैक एड्रेस की। हम देखने वाले हैं पोर्ट्स इन नेटवर्किंग, यानी हम ये समझने वाले हैं कि इस नेटवर्किंग के पूरे कंसेप्ट में जहाँ पे अभी तक हमने देखा आईपी क्या है, टाइप्स ऑफ नेटवर्क्स क्या होते हैं, मैक एड्रेस क्या होता है, वहाँ अब हम समझने वाले हैं कि पोर्ट्स असल में है क्या और इसका यूज़ क्या है, मतलब क्यों हमारे लिए काम किए। तो स्टूडेंट्स अब इस पूरे कंसेप्ट को समझने के लिए हम देखेंगे सबसे पहले what is port, then देखेंगे काम कैसे करती है, देन देखेंगे हमारे पास कितने टाइप्स होते हैं पोर्ट्स के अंदर, और फिर देखेंगे कुछ डिफॉल्ट पोर्ट्स और उनकी सर्विस। तो बिना देरी करते हुए बढ़ते हैं पहले टॉपिक की तरफ जो कि है व्हाट इज पोर्ट। पोर्ट असल में है क्या, तो उसको इजीएस्ट तरीके से समझने के लिए पहले इसके जो पॉइंटर्स हैं उनको देख लेते हैं। जैसे कि यहाँ पे सर लिखा है पाथ और लिखा है कम्युनिकेशन, देन लिखा है ओनली ऑन ओपन पोर्ट्स, एक नंबर लिखा है जो कि वन से है six double five three five तक का, और उसके बाद लिखा हुआ है one port at a time. अभी हमसे कहना क्या चाह रहा है, तो स्टूडेंट्स ये हमें पता है कि अगर नेटवर्किंग में एक सिस्टम को दूसरे सिस्टम से बातचीत करनी है यानी कम्युनिकेशन करना है तो दोनों के पास एड्रेस होना जरूरी है, और वो एड्रेस कौन सा होता है सर? वो एड्रेस होता है आईपी एड्रेस, करेक्ट। तो यहाँ पे हम मान लेते हैं हमारे पास आईपी एड्रेस है four dot four dot four dot four, और इसके पास भी एक आईपी एड्रेस होगा, मान लेते हैं one dot one dot one dot one. अब दोनों को आपस में कम्युनिकेशन करना है, यानी बातचीत करनी है, डेटा शेयरिंग करनी है, दोनों के पास अपने अपने एड्रेस है। लेकिन सवाल ये है कि जब सिस्टम ए सिस्टम बी को कोई पैकेट भेजेगा तो किसी ना किसी रास्ते के जरिए तो भेजेगा। यानी अगर हम दो घरों का एग्जाम्पल लें यहाँ पे, तो हमारे पास यूजर ए है और यूजर बी है। एंड आई होप आप सभी ने बचपन में कार्टून्स देखेंगे और शायद आप लोग रिमाइंड कर पाए, याद कर पाए, रिकॉल कर पाए कि ये घर किसके हैं। तो यहाँ पे ये शिजुका और नोबिता का घर है। अब इसको हम रीनेम कर देते हैं, हम एक काम करते हैं, शिजुका को नोबिता से कम्युनिकेशन करना है, बातचीत करनी है, या फिर कोई बुक या फिर कोई डिश जो उसने बनाई है वो सेंड करनी है, शेयर करनी है, है ना। तो अब यहाँ पे क्या होगा कि सर दोनों के पास एक एक एड्रेस होगा, दोनों के घर का एक एक एड्रेस होगा, है ना। लेकिन जब शिजुका नोबिता को कोई भी चीज कुरियर करेगी, एग्जाम्पल के तौर पे कोई बुक कुरियर कर रही है, तो ये बुक को यहाँ तक पहुंचने के लिए क्या एक ही रास्ता मिलेगा? क्या एक जगह से दूसरी जगह, एक सोर्स से दूसरे डेस्टिनेशन पे जाने का एक ही रास्ता होता है? अगर आप भी आज WsCube Tech आना चाहे या मेरे घर आना चाहे तो क्या उसका एक ही रास्ता है? ऐसा तो पॉसिबल नहीं है सर, बहुत सारे रास्ते होंगे। इसका मतलब एक सोर्स से डेस्टिनेशन पे जाने के काफी सारे रास्ते हो सकते हैं, और इन रास्तों को नेटवर्किंग में हम पोर्ट्स कहते हैं। यानी सर जिस रास्ते के जरिए डेटा सेंड करा जा रहा है, रिसीव करा जा रहा है, उस रास्ते को नेटवर्किंग में पोर्ट कहा जाता है। तो पोर्ट का मतलब और कुछ नहीं सर, वो रास्ता है जिसके जरिए डेटा शेयरिंग हो रहा है। तो अब यहाँ पे हमें ये तो समझ आया कि पोर्ट्स क्या है और इसके जरिए डेटा शेयरिंग हो रही है। इन पोर्ट्स के रूल्स को हमें समझना पड़ेगा ताकि हमें अच्छे से पता पड़ जाए कि काम कैसे करते हैं। जैसे आईपी के हमने रूल्स को देखा तो हमें आईपी के बारे में काफी चीजें क्लियर हो गई, वैसे ही पोर्ट्स के भी खुद के कुछ रूल्स है। क्या क्या रूल्स है देखते हैं। सबसे पहला पार्ट ये है कि सर एक एग्जाम्पल लेते हैं कि शिजुका ने जो बुक कुरियर करी वो मान लेते हैं डीटीडीसी कंपनी के जरिए कुरियर करी। तो अब डीटीडीसी कंपनी क्या कर रही है, एक सर्विस प्रोवाइड कर रही है। तो इस कंपनी ने, या आप कह सकते हो इस सॉफ्टवेयर ने क्या करा कि इस बुक को लिया, इस कंपनी ने इस बुक को लिया और यहाँ से नोबिता के घर तक पहुंच गए। अब नोबिता के घर तक जाने के चार रास्ते हैं फिलहाल यहाँ पे, गली नंबर वन, गली नंबर टू, गली नंबर थ्री एंड गली नंबर फोर। तो ये जो कंपनी थी ये कौन सी गली पे वेट कर रही है, कौन से रास्ते पे वेट कर रही है, कौन से रास्ते पे पैकेट लेके पहुंची है सर, गली नंबर फोर पे। अब कैसा हो अगर नोबिता जो है वो गली नंबर वन पे वेट कर रहा हो और नोबिता से कम्युनिकेट करने का कोई दूसरा साधन नहीं है, कोई मोबाइल या मैसेज करके नहीं बता जा, बताया जा सकता कि हम गली नंबर फोर पे वेट करें, तो उस केस में क्या होगा? यानी अगर आपके घर पे कोई कुरियर आया है और जिस जगह पे कुरियर बॉय खड़ा है आपको नहीं पता कि कुरियर बॉय कहाँ है और आप उस कुरियर बॉय तक नहीं पहुंच पा रहे, तो उस केस में क्या होगा?
सर अगर हम कुछ देर तक कुरियर बॉय के पास नहीं पहुंचते हैं तो वो कुरियर वापस रिटर्न हो जाएगा या फिर वो अपने ऑफिस में ले जाके उसको रख दिया जाएगा। बेसिकली हम तक तो वो कुरियर नहीं पहुंचेगा। तो वही चीज यहाँ पे होगी। पोर्ट का एक रूल है, पोर्ट कह रहा है कि सर जिस रास्ते पे हमने पैकेज सेंड करा है, जिस रास्ते पे बातचीत करने के लिए हमने पैकेज सेंड करा है, वहां पे एक रिसीवर होना जरूरी है। ऑब्वियसली बात है, अगर रिसीवर नहीं होगा तो पैकेट रिसीव कौन करेगा? इसका मतलब उस रास्ते का ओपन होना जरूरी है, वहां पे एक पर्सन होना जरूरी है जो उस पैकेट को रिसीव कर सके, और अगर ऐसा नहीं होगा तो आपका पैकेट आप तक नहीं पहुंचेगा। यही चीज हमें पोर्ट ने समझाई। तो ये था इसका पहला रूल। पहला रूल क्या कह रहा है कि सर जिस रास्ते पे पैकेट भेजा है वहां पे एक रिसीवर होना जरूरी है, यानी उस पोर्ट का ओपन होना जरूरी है कि उस पैकेट को कोई एक्सेप्ट करे। ये पहला रूल था। अब दूसरा रूल क्या कहता है सर, जैसा आप देख सकते हैं हमने जो गलियां बनाई हैं, जो रास्ते बनाए हैं, ये बहुत पतले बनाए हैं, है ना, मतलब बहुत बड़ी सड़कें नहीं है, ये बहुत पतले रास्ते हैं। तो एक रूल ये भी है कि मान लेते हैं यानी इस रास्ते से जो पैकेज सेंड हो रहा था वो डीटीडीसी सेंड कर रहा था, यानी इस रास्ते को कौन यूज ले रहा है, फिलहाल डीटीडीसी यूज ले रहा है पैकेट भेजने के लिए, है ना। तो अगर इस रास्ते को कोई एक सॉफ्टवेयर यूज ले रहा है तो पोर्ट का रूल ये कहता है कि एक रास्ते को एक बार में केवल एक ही पर्सन यूज ले सकता है। यानी जब तक डीटीडीसी गली नंबर फोर को यूज ले रहा है तब तक कोई दूसरा यूजर इस रास्ते को यूज नहीं ले सकता। ये रास्ता फिलहाल इन यूज है और कोई भी दूसरा सॉफ्टवेयर या कोई भी दूसरा पर्सन इस रास्ते को यूज नहीं ले पाएगा। ये पोर्ट का दूसरा रूल है कि एक रास्ते को एक बार में एक ही जना यूज लेगा। हाँ, लेकिन अगर इसका काम कंप्लीट हो जाए और इस रास्ते को अब यूज नहीं ले रहा है तो कोई भी दूसरा सॉफ्टवेयर यानी कोई भी दूसरा पर्सन इस रास्ते को यूज ले सकता है। ये हमारे पोर्ट का दूसरा रूल है नेटवर्किंग के अंदर। ऑल्दो रियल वर्ल्ड एग्जांपल्स में हमारे साथ ऐसा रेयरली होता है, मतलब इतनी पतली गलियां रेयरली होती है, बट फिर भी ऐसा हो सकता है कि कोई गली और वहां से सामने से कोई ट्रक आ रहा है, आपके पास रास्ता नहीं है आसपास से जाने का, तो आपको उस रास्ते से हटना पड़ेगा, यानी उस रास्ते को कोई दूसरा पर्सन यूज नहीं ले सकता जब तक वो ट्रक उस रास्ते पे। जब वो ट्रक अपना उस रास्ते को यूज ले लेगा, उसका काम कंप्लीट हो जाएगा, तो उस रास्ते पे कोई भी आ सकता है। आई होप आपको पोर्ट के दोनों रूल क्लियर हो गए होंगे। अब सवाल ये है कि सर नेटवर्किंग में बात करने के लिए हमारे पास रास्ते हैं कितने? क्या केवल चार रास्ते हैं? नहीं, नेटवर्किंग में कम्युनिकेशन करने के लिए हमारे पास वन से six double five three five sixty five thousand five hundred thirty five रास्ते हैं। इनके जरिए हम सारा कम्युनिकेशन यानी बातचीत परफॉर्म कर सकते हैं। आई होप सभी को बहुत अच्छे से क्लियर हो गया होगा। एक बार हम रिकॉल कर लेते हैं पॉइंटर्स के जरिए। तो पोस्ट कुछ नहीं है, पाथ है यानी रास्ता है जिसके जरिए कम्युनिकेशन करा जा सकता है, ठीक है। पोर्ट के कुछ रूल है कि एक बार में एक पोर्ट को एक ही पर्सन यूज लेगा और पोर्ट के जरिए जिस पे कम्युनिकेशन करा जा रहा है वो पोर्ट का ओपन होना जरूरी है, यानी वहां पे रिसीवर होना जरूरी है। तो दोनों रूल्स हो गए। नंबर ऑफ पोर्ट्स है हमारे पास sixty five thousand five hundred thirty five.
आई होप आप सभी को पोर्ट्स का कंसेप्ट क्या कहता है क्लियर हो गया होगा कि सर पैकेज सेंड करने के लिए हमारे पास एक रिसीवर होना ज़रूरी है और हमारे पास 65,535 रास्ते हैं जिसके ज़रिए हम कम्युनिकेशन कर सकते हैं। प्लस एक बार अगर एक रास्ते को कोई यूज़ ले ले तो दूसरा पर्सन उसे यूज़ नहीं ले सकता। अब क्योंकि हमें ये सारे पॉइंटर्स क्लियर हैं तो हम एक काम करते हैं, एक छोटा सा टेस्ट ले लेते हैं, इसको रिकॉल कर लेते हैं। यहाँ पे हमारे पास एक रियल सिस्टम है जिसके पास उसका एक आईपी एड्रेस होगा, एग्जांपल के तौर पे 4.4.4.4, ये इसका आईपी एड्रेस है, ऐसा एग्जांपल के तौर पे हमने माना है। और हमारे पास एक और है सिस्टम बी जिसका आईपी एड्रेस है 1.1.1.1। अब सिस्टम ए को सिस्टम बी से बात करनी है, कम्युनिकेशन करना है, लेकिन ये ऑब्वियस है कि वो बातचीत किसी ना किसी सॉफ्टवेयर के जरिए होगी, करेक्ट। तो यहाँ पे क्या हुआ कि सर हमने जूम सॉफ्टवेयर को स्टार्ट करा। अब जूम सॉफ्टवेयर मेरे सिस्टम से बाहर पैकेट भेजेगा। मुझे अभी तक इतना पता पड़ा है कि सिस्टम के पास बात करने के लिए टोटल 65,535 रास्ते हैं, किसी भी रास्ते के जरिए हम पैकेज सेंड कर सकते हैं, कम्युनिकेशन कर सकते हैं। तो जब हमने जूम को स्टार्ट करा तो जूम ने बोला कि मैं तो पोर्ट नंबर 8080 के जरिए बातचीत करूंगा। तो यहाँ पे हमारी जो पोर्ट 8080 थी उसके जरिए जूम ने एक पैकेज सेंड करा गली नंबर बी को। कौन से पोर्ट पे करा सर? 8080 पे ही करा। अब मेरा क्वेश्चन आप सभी से ये है कि, कि हम इस यूजर को यानी सिस्टम बी को जिसका आईपी 1.1.1.1 है उसे कैसे बताएं कि उसकी पोर्ट 8080 पे हमने एक पैकेज सेंड करा है, क्योंकि पोर्ट का पहला रूल आप सभी को याद होगा, जिस रास्ते पे पैकेट भेजा है वहां पे एक रिसीवर होना जरूरी है। तो अब ये जो यूजर बी है ये पोर्ट 8080 पे डेटा रिसीव करेगा कैसे? 65,535 पोर्ट्स में से इसको कैसे पता पड़ेगा कि हमने कौन से रास्ते पे पैकेज सेंड करा है? क्या सर इसके लिए हम एक और पैकेट भेजेंगे ताकि उसको अवेयर कर सके कि हम किस पोर्ट पे पैकेट भेजने वाले हैं? तो अगेन ये क्वेश्चन होगा कि अगर आपने कोई भी पैकेट भेजा तो आप किसी रास्ते पे भेजोगे, आप जिस भी रास्ते पे भेजोगे आप यूजर बी को बताओगे कैसे कि उस रास्ते पे एक पैकेट आया है, यानी वो उस रास्ते को ओपन करके वहां पे लिसनिंग क्यों ऑन रखेगा या फिर एक रिसीवर क्यों बैठाएगा? तो सर ये तो पॉसिबल नहीं होगा। इस चीज को सॉल्व कैसे करा जाए? हम यूजर को नहीं बता सकते कि हमने किस रास्ते पे पैकेट भेजा है कम्युनिकेशन के लिए। और ये जो प्रॉब्लम है इसको सॉल्व करने के लिए जूम कंपनी ने क्या करा कि जब जूम के डेवलपर्स यानी जूम कंपनी इस सॉफ्टवेयर को बना रही थी तो उसने सॉफ्टवेयर की सेटिंग्स में पहले ही ये कॉन्फ़िगर कर दिया कि आपको पोर्ट 8080 पे ही बातचीत करनी है। अब ऐसा करने पे जितने भी लोग पूरे वर्ल्ड में जूम को डाउनलोड करेंगे, कहाँ से करेंगे? जूम के ऑफिशियल वेबसाइट पे। तो सबके जूम सॉफ्टवेयर क्या कह रहे हैं कि हम इसी रास्ते पे बात करेंगे। तो जब हमने हमारे जूम को स्टार्ट करा और इसने अपने जूम को स्टार्ट करा तो दोनों ही 8080 पे ही कम्युनिकेशन कर रहे हैं, तो हमें उसे नहीं बताना पड़ेगा कि कौन सी पोर्ट पे रिसीविंग करनी है, क्योंकि उसे पता है इसी पोर्ट पे रिसीविंग करनी है। तो इस तरीके से हमारा कम्युनिकेशन अच्छे से हो पाया। पहला रूल जो था इस तरीके से सॉल्व हो पाया। आई होप सभी को क्लियर हो गया होगा। अब बात आती है दूसरे रूल की, यानी सर अगर हम यहाँ पे मान लेते हैं स्काइप को ओपन करें।
और बाय कॉन्सिडेंस ऐसा हो कि स्काइप भी बोले कि मेरे को बाय डिफॉल्ट पोर्ट 8080 का ही कॉन्फ़िगरेशन दे रखा है, क्योंकि डेवलपर्स ऐसे आपस में बात करके तो सॉफ्टवेयर बनाएंगे नहीं, है ना। तो अब यहाँ पे अगर ऐसा हो, एक कॉन्सिडेंस ऐसा आ जाए कि स्काइप भी बोले कि मुझे बाय डिफॉल्ट 8080 पोर्ट ही दे रखी है बात करने के लिए, तो उस केस में क्या होगा सर? उस केस में या तो हमें वेट करना पड़ेगा कि जूम अपना काम कंप्लीट करे, या फिर हमें जूम को फोर्सफुली बंद करना पड़ेगा, फिर जो स्काइप है उसे स्टार्ट करना पड़ेगा, या फिर सर हमें स्काइप की पोर्ट चेंज करनी पड़ेगी, जो कहीं से भी एक सही ऑप्शन नहीं माना जाएगा, बिकॉज जब हम किसी को पैकेट भेजेंगे हमें उसे भी कॉन्फ़िगर करना पड़ेगा कि भाई आपको भी पोर्ट 8181 पे सुनना पड़ेगा अगर स्काइप से बात करनी है तो, यानी जो भी पोर्ट हम चेंज करेंगे वहां भी कॉन्फ़िगर करनी पड़ेगी। तो नॉर्मली हम यही प्रेफर करते हैं कि सर पहला सॉफ्टवेयर जो है वो अपना टास्क कंप्लीट कर दे, फिर हम दूसरे सॉफ्टवेयर को स्टार्ट करें। जो हमारी प्रायोरिटीज है उसके हिसाब से हम सॉफ्टवेयर को यूज लेते हैं। आई होप स्टूडेंट्स आप सभी को पोस्ट के बारे में अभी तक जो भी हमने समझा वो क्लियर होगा। बात करते हैं टाइप्स ऑफ पोस्ट की, कि हमारे पास कितने टाइप्स हैं पोस्ट के। सबसे पहला देखा जाए तो वेल नोन पोस्ट, ये बेसिकली कैटेगरीज डिवाइड कर रखी है, कुछ ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। हमारे पास 65,535 पोस्ट थी, उनके काम के हिसाब से, उनके यूज़ के हिसाब से उनको अलग अलग कैटेगरीज दे दी गई है। जैसे कि 0 से लेकर 1023 तक की जो पोर्ट्स हैं उन्हें वेल नोन पोस्ट क्यों कहा जाता है? क्योंकि सर ये वो पोस्ट है जो बहुत ही कॉमन है। कॉमन से मेरा मतलब है ये पोस्ट वो पोस्ट है जो सबसे ज़्यादा यूज हो रही होती है, ज़्यादातर यूज हो रही होती है। एग्जाम्पल के तौर पर अगर मैं आप लोगों से पूछूं कि एच टी टी पी सर्विस जो है वो कौन सी पोर्ट पर वर्क करती है, तो आप में से काफ़ी लोगों को पता होगा कि सर बाय डिफॉल्ट ये पोर्ट नंबर 80 पे काम करती है। अब आपको ये क्यों पता है? क्योंकि ये सर्विस बहुत कॉमन है, बहुत ज़्यादा यूज होती है और बाय डिफॉल्ट इस रास्ते को यूज लेती है। तो ऐसे ही वो सॉफ्टवेयर जो ज़्यादातर हम लोग यूज़ लेते हैं, चाहे एच टी टी पी हो, एच टी टी पी एस हो, एफ टी पी हो, एस एम टी पी हो, इनमें से कुछ के बारे में आपको पता होगा, कुछ के बारे में नहीं। वो कॉमन सॉफ्टवेयर जो हम ज़्यादा यूज़ लेते हैं वो बाय डिफॉल्ट इन्हीं पोस्ट को यूज़ ले रहे होते हैं, तो इनको वेल नोन पोस्ट कहा जाता है कि भाई ये बहुत कॉमन पोस्ट है, सबको पता है कि कौन कौन से सॉफ्टवेयर इन पोस्ट को यूज़ ले रहे हैं। हमारे लिए क्यों काम किया? क्योंकि सर जब भी एक साइबर सिक्योरिटी एक्सपर्ट, एक एथिकल हैकर या ब्लैक हैट हैकर कोई सॉफ्टवेयर बनाता है तो वो ये ध्यान रखता है कि उस सॉफ्टवेयर को ऐसी पोर्ट ना दी जाए, बिकॉज अगर उसने इनमें से कोई भी एक पोर्ट दी, मान लेते हैं हमने हमारे सॉफ्टवेयर को पोर्ट 80 दी और सॉफ्टवेयर गया विक्टिम सिस्टम में ताकि उस विक्टिम सिस्टम को कंट्रोल कर सके, तो जब ये सॉफ्टवेयर विक्टिम सिस्टम में जाके रन होगा तो उसको एरर आ सकती है कि सर पोर्ट 80 तो ऑलरेडी एच टी टी पी use ले रहा है, आप यूज नहीं ले सकते, तो सॉफ्टवेयर का सारा काम खराब हो जाएगा। तो ऐसे केसेस में हम ये डिफाइन करते हैं कि सर हम जो सॉफ्टवेयर यूज ले रहे हैं उसकी पोर्ट इतनी यूनिक तो हो कि पहले से इन यूज ना आए, क्योंकि पोर्ट का रूल कह रहा है एक बार में एक रास्ते को एक ही जना यूज लेगा, तो हमें थोड़ी यूनिकनेस रखनी होती है जिसके लिए हम उसको रजिस्टर्ड पोस्ट अलॉट करते हैं, वो पोस्ट जो हम लोग यूज ले सकते हैं। रजिस्टर्ड का मतलब ये नहीं है कि फिक्स हो चुकी है कि यही पर्सन इसे यूज लेगा, तो इसका मतलब ये नहीं है कि ये पोस्ट ऑलरेडी किसी ने रख ली है, इसका मतलब ये है कि आप लोग अपने टास्क के लिए इन पोस्ट को यूज ले सकते हैं। तो हम लोग प्रीफर करते हैं कभी भी कोई टूल बनाए, कोई भी ऐसी सर्विस बनाए या ओपन करे तो ऐसी पोर्ट यूज ले जो ऑलरेडी इन यूज ना हो, ताकि हम एरर से बच सकें।
उसके अलावा डायनामिक पोर्ट है जो रैंडम यूज होता रहता है, हम लोग इन्हें कम प्रेफर करते हैं। इन डायनामिक पोर्ट्स को नॉर्मली टेस्टिंग्स में ज़्यादातर यूज़ लिया जाता है, तो हम कम प्रेफर करते हैं कि इनमें से किसी पोर्ट को हम लोग यूज़ लें। आई होप आप सभी को ये क्लियर हो गया होगा कि पोर्ट्स की कैटेगरीज क्या है और हमारे लिए किस तरीके से काम आ रही है। एक बार इस चीज़ को और अच्छे से क्लियर करने के लिए हमने यहाँ पे कुछ डिफॉल्ट पोर्ट्स और उनकी सर्विसेज बता रखी है, यानी कौन सी पोर्ट को बाय डिफॉल्ट कौन यूज लेता है। इससे आपको और अच्छी चीज़ें आइडिया लग जाएगा। तो यहाँ पे अगर आप देखें तो पोर्ट 20 को कौन यूज ले रहा है सर, एफटीपी यूज ले रहा है। 21 को कौन यूज ले रहा है, एफटीपी कंट्रोल। 22 को एसएसएच, 25 को SMTP, then DNS, then HTTP use ले रहा है पोर्ट 80 को। और इसी तरीके से 110 को POP3 use ले रहा है और एसएसएल यानी HTTPS जो आप देखते हो वो HTTPS कौन सी पोर्ट को यूज ले रहा होता है, 443। तो अभी तक हमने आईपी, पोर्ट्स, मैक एड्रेस या हमारे टाइप ऑफ नेटवर्क्स के बारे में काफी सारी चीजें समझी। अब हम देखने वाले हैं कि हमारे पास नेटवर्किंग में प्रोटोकॉल्स क्या रोल प्ले कर रहे हैं, इनकी क्या जरूरत है। तो इसके लिए हम क्या-क्या समझेंगे। सबसे पहले हम देखेंगे प्रोटोकॉल्स होते क्या है, नेटवर्किंग प्रोटोकॉल्स है क्या असल में। देन हम देखेंगे हमारे पास कितने टाइप्स के प्रोटोकॉल्स हैं और उसके अंदर हम देखेंगे टीसीपी जो कि एक बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रोटोकॉल है वो कैसे काम करता है, और फिर हम देखेंगे टीसीपी वर्सेस यूडीपी। तो बिना देरी करते हुए स्टूडेंट स्टार्ट करते हैं और समझते हैं कि जिस तरीके से हमने लास्ट एग्जांपल लिया था कि दो सिस्टम्स अगर आपस में बातचीत करना चाहते हैं या फिर एक घर से अगर दूसरे घर में हम कुछ सेंड करना चाहते हैं, कुछ कुरियर करना चाहते हैं, तो पहले तो दोनों के पास एक एक एड्रेस होना चाहिए, है ना। अब मान लेते हैं कि घर ना हो के अगर कोई सिस्टम होते तो उनके पास एड्रेस आईपी एड्रेस होता, जैसे 4.4.4.4, और इस सिस्टम के पास होता आईपी एड्रेस 1.1.1.1। अब यहाँ पे अगर एक जगह से दूसरी जगह पे हमें कुछ कुरियर करना है तो उसके लिए हम रस्तों का यूज लेते हैं और रस्तों का मतलब है पोर्ट्स। आप सभी को आइडिया होगा कि हमारे पास नेटवर्किंग में 65,535 पोर्ट्स हैं बात करने के लिए। लेकिन सवाल ये है कि जब हम एक रास्ते पे कोई भी चीज कुरियर कर रहे हैं, या फिर अगर आज मैं अपने घर से मेरे ऑफिस जाना चाहूँ या ऑफिस में कोई सामान लेकर जाना चाहूँ, तो जब मैं सोर्स टू डेस्टिनेशन यानी एक जगह से दूसरी जगह जा रहा हूँ, तो जिस रास्ते पे मैं ट्रैवल करता हूँ मैं वहाँ के रूल्स और रेगुलेशंस डेफिनेटली फॉलो करता हूँ। अगर नहीं करूँगा तो क्या होगा, तो सर उससे हमें नुकसान हो सकता है। यानी अगर हम एक रास्ते से जा रहे हैं और हमने यहाँ पे जो ट्रैफिक रूल्स की भी अगर हम बात करें फॉलो ना करें, जैसे कि रेड लाइट पे हम नहीं रुके या हमने सीट बेल्ट नहीं लगाया या हमने हेलमेट नहीं पहना, ऐसे कोई भी अगर हम रूल्स को फॉलो नहीं करते हैं तो इससे हमें नुकसान हो सकता है। हो सकता है कि सर यहाँ पे अगर गलती से कोई एक्सीडेंट हो गया तो हम आगे ना पहुंच सके। तो इसका मतलब रूल्स और रेगुलेशंस को अगर हम फॉलो करेंगे तो हम जो है सेफली अपनी डेस्टिनेशन तक पहुंच सकेंगे। और सेम नेटवर्किंग में भी अप्लाई होता है। नेटवर्किंग कह रही है कि सर अगर आप एक सिस्टम से दूसरे सिस्टम में कोई पैकेज सेंड कर रहे हो बात करने के लिए, तो अगर वो पैकेट रूल्स और रेगुलेशंस अच्छे से फॉलो करेगा तो वो सेफ्टी और सिक्योरिटी के साथ सामने वाले सिस्टम तक पहुंच पाएगा, यानी कम्युनिकेशन कर पाएगा।
लेकिन सर अगर आपने सेफ्टी और सिक्योरिटी का ध्यान नहीं रखा तो हो सकता है पैकेट ड्रॉप हो जाएगा, हो सकता है पैकेट वापस चला जाएगा या खराब हो जाए, करप्ट हो जाए, या फिर कोई ब्लैक हैट हैकर उस पैकेट को रीड कर ले, उसे बीच में एक्सेस कर ले। तो हमें रूल्स रेगुलेशंस को फॉलो करना पड़ता है और इन्हीं रूल्स रेगुलेशंस को हम प्रोटोकॉल्स कहते हैं। तो यहाँ पे डेफिनेशंस के जरिए समझने की कोशिश करते हैं, कुछ पॉइंटर्स के जरिए प्रोटोकॉल को समझने की कोशिश करते हैं। सबसे पहला पॉइंटर बोल रहा है सर ये सेट ऑफ रूल्स है। अगर मैं बात करूं स्कूल कॉलेजेस की तो आपने वर्ड सुना होगा प्रोटोकॉल्स, है ना। स्कूल के प्रोटोकॉल्स है, कॉलेज के प्रोटोकॉल्स हैं, लॉ के कुछ प्रोटोकॉल्स हैं, हमें उन्हें फॉलो करना होता है। तो यहाँ पे प्रोटोकॉल्स का मतलब सेट ऑफ रूल्स है और नेटवर्किंग में ये हमें बता रहे हैं कि डेटा किस तरीके से ट्रांसमिट करा जाएगा, यानी डेटा का जो ट्रांजैक्शंस है, चाहे रिसीव हो रहा हो चाहे सेंड हो रहा हो, वो किस तरीके से होगा और इसकी मदद से हमारा जो डिवाइस कम्युनिकेशन है वो और भी अच्छा हो पाता है। ये हमारे प्रोटोकॉल्स का मतलब है, यानी कुछ सेट ऑफ रूल्स जिसकी मदद से हम अच्छे से कम्युनिकेशन कर सकते हैं, यानी हम बताते हैं कि पैकेट किस तरीके से सेंड या रिसीव करे जाएंगे। I hope आप सभी को क्लियर हो गया होगा कि प्रोटोकॉल्स असल में है क्या। अब सर यहाँ पे हमने क्या करा, हमारा जो टीसीपी आईपी मॉडल होता है क्या होता है, इसको और भी डिटेल में आगे चल के जरूर समझेंगे, बट फिलहाल हमने यहाँ पे हमारा जो ओएसआई मॉडल का एक अपडेटेड वर्जन है टीसीपी आईपी मॉडल, उसको रखा है और उसके आगे या उसके अंदर यूज होने वाले हमने सारे प्रोटोकॉल्स जो है वो मेंशन कर दिए हैं। ऐसा हमने इसीलिए करा है ताकि आप कुछ प्रोटोकॉल्स के नाम से केवल और केवल फैमिलियर हो सके। अभी आपको इसको पूरा नहीं समझना है, धीरे धीरे आगे की वीडियोस में, आगे के हमारे सेशंस में आप लोग अच्छे से समझ जाएंगे। फिलहाल अगर हम यहाँ पे देखें तो एप्लीकेशन लेयर जो है वहां पे हमारे पास telnet, S M T P, P O P three, F T P, N T P, H T T P जो आपने डेफिनेटली सुना होगा, S N M P, D N S और एस एस एच जैसे प्रोटोकॉल्स यूज होते हैं। ये सब प्रोटोकॉल्स हैं, सब अपना अपना एक रोल प्ले कर रहे हैं कुछ रूल्स रेगुलेशंस के जरिए डेटा को सेफ्टी और सिक्योरिटी के साथ ट्रांसफर करने के लिए। देन हमारे पास है ट्रांसपोर्ट लेयर। ट्रांसपोर्ट लेयर में सर टीसीपी और यूडीपी। एक बात आप सभी को बता दूं कि ये दोनों प्रोटोकॉल्स जो हैं वो कोर कम्युनिकेशन प्रोटोकॉल्स माने जाते हैं। कोर कम्युनिकेशन प्रोटोकॉल का मतलब है कि किसी भी सिस्टम को अगर किसी भी सिस्टम से बात करनी है, कोई भी दो सिस्टम्स को आपस में कम्युनिकेट करना है, तो वहां पे ये प्रोटोकॉल्स पक्का यूज होंगे, हंड्रेड परसेंट यूज होंगे नेटवर्किंग में बात करने के लिए। उसके अलावा सर इंटरनेट लेयर है जहां पे हमारे पास आईपी, आईसीएमपी, एआरपी और डीएचसीपी जैसे प्रोटोकॉल्स यूज होते हैं। क्या है धीरे धीरे समझ जाएंगे हम। और हमारी नेटवर्क एक्सेस लेयर जिसमें हम नॉर्मली हार्डवेयर डिवाइसेस को यूज लेते हैं जैसे इथरनेट, ट्रिपल पी या ईडीएसएल। तो यहाँ पे हमने ये क्यों पढ़ा, तो सर हमने केवल कुछ प्रोटोकॉल्स के नाम से फैमिलियर होना था ताकि धीरे धीरे जब हम इनको पढ़ते जाएं, इनके बारे में, इन पे हैकिंग परफॉर्म कर पाए, तो हमें बहुत क्लियर हो कि हम असल में किन पे और किस लेयर पे अटैक कर रहे हैं। अब बात करते हैं टीसीपी की। जैसा मैंने आपको कहा कोर कम्युनिकेशन प्रोटोकॉल यानी सबसे ज्यादा यूज होने वाला प्रोटोकॉल टीसीपी है, जिसकी मदद से हम नेटवर्किंग में बातचीत करते हैं। तो हम चाहेंगे कि सर हम टीसीपी की जो वर्किंग है वो अच्छे से समझ जाएं और उसकी वर्किंग को समझने के लिए टीसीपी के पास उसके छह फ्रेंड्स हैं। अब इन छह फ्रेंड्स के काम क्या है, ये क्या यूजफुल है इस टीसीपी के, ये हमें समझना है। यानी टीसीपी के पास उसके छह फ्रेंड्स हैं जिनको हम फ्लैग्स कहते हैं, यानी कुछ फंक्शंस हैं, उनका काम हमें समझना है कि वो टीसीपी के लिए कैसे यूजफुल है।
तो यहाँ पे जो सबसे पहला फ्लैग हमारे सामने लिखा हुआ है, जो सबसे इसका पहला फ्रेंड है, उसका नाम है URG, जिसका फुल फॉर्म है अर्जेंट। फ्लैग का नाम क्या है सर? URG है और उसका फुल फॉर्म है अर्जेंट। और उसकी डेफिनेशन इसके बारे में कह रही है, data contained in the packet should be process immediately. यानी सर ये कह रहा है कि अगर सिस्टम ए ने सिस्टम बी को कोई पैकेट सेंड करा है तो इस पैकेट में जो भी डेटा लिखा हुआ है उसकी जो प्रोसेसिंग है, उसकी जो वर्किंग है, वो अर्जेंट बेसिस पे होनी चाहिए, यानी अभी के अभी होनी चाहिए। इसका मतलब अगर मैं आप सभी को कहूँ कि अभी के अभी वीडियो को लाइक करें तो आप लोग क्या करेंगे, अपना काम जो भी आप कर रहे थे, वीडियो देख रहे थे, आप उसको दो मिनट के लिए रोक के या फिर उसको वहां पे स्किप करके पहले वीडियो को लाइक करेंगे। यानी आपको पता है जब मैंने आपके सामने एक वर्ड यूज दिया कि अभी के अभी लाइक करें, तो उस टास्क की जो मैंने आपको एक टास्क दिया है लाइक करना, उसकी प्रायोरिटीज हाई हो गई। आपको समझ आ गया कि भाई इस काम को पहले करना है। तो मैंने उसके साथ जो वर्ड यूज दिया अभी के अभी, ये क्या कर रहा है, अर्जेंसी बता रहा है टास्क की, प्रायोरिटी बता रहा है कि ये अभी होना चाहिए। सो वैसे ही यहाँ पे भी URG flag काम आ रहा है। यानी सर दो सिस्टम जब कम्युनिकेट कर रहे हैं और आपने कोई पैकेट भेजा है, आप चाहते हैं कोई काम हो लेकिन अर्जेंट हो, बाकी सारे काम रोक के पहले ये काम करा जाए, तो उसके साथ हम URG flag को यूज लेते हैं, URG friend को यूज लेते हैं। I hope सभी को क्लियर होगा कि URG का काम क्या है। किसी भी टास्क को अर्जेंट बेसिस पे एग्जीक्यूट कराना, प्रोसेस कराना URG का काम है। Then हमारे पास आता है इसका सेकंड फ्रेंड, जिसका नाम है FIN। फिन का फुल फॉर्म है फिनिश, और फिनिश अपने बारे में क्या कह रहा है, ये कह रहा है there will be no further transmission. यानी ये कह रहा है कि आगे कोई भी कम्युनिकेशन नहीं होगा, कोई भी ट्रांजेक्शन्स नहीं होंगे। ऐसा क्यों? तो एक बहुत बेसिक एग्जांपल हम लेते हैं। I hope आप सभी ने डिफरेंट डिफरेंट सॉफ्टवेयर यूज लिए होंगे फाइल शेयरिंग के लिए, जैसे जेंडर, शेयर इट, ऐसे मल्टीपल सॉफ्टवेयर यूज लिए होंगे जिसके जरिए आप क्या करते हैं, कोई मूवी, कोई गेम या कोई फाइल शेयर करते हैं, करेक्ट। अब हम एग्जाम्पल के तौर पे मान लेते हैं कि सर सिस्टम ए जो था और सिस्टम बी जो था, दोनों को कोई फाइल शेयर करनी थी, यानी सिस्टम ए के पास एक बहुत ही अच्छी मूवी पड़ी थी, ठीक है। तो सिस्टम ए ने क्या करा सर, जेंडर की मदद से मदद से एक फाइल सेंड करी। सिस्टम ए ने सिस्टम बी को एक फाइल सेंड करी। अब यहाँ पे ये जो फाइल थी ये हंड्रेड परसेंट सेंड हो चुकी है। इसको और अच्छे से समझना है तो मान लेते हैं आप और आपका एक फ्रेंड दोनों मूवी ट्रांसफर कर रहे हैं, तो आपने जो मूवी सेंड करना स्टार्ट करा था वो हंड्रेड परसेंट कंप्लीट हो चुका है। तो क्या ये फाइल शेयर होने के बाद भी आप इन दोनों सिस्टम्स के बीच में जो कनेक्शन बना था जेंडर की मदद से उसे एक्टिव रखेंगे? नहीं सर, हम तो उसे तोड़ देंगे। उस कनेक्शन को एक्टिव रखने का क्या सेंस है? अगर फाइल ट्रांसफर हो चुकी है तो कनेक्शन को बना के रखने का क्या सेंस है, हम उस कनेक्शन को तोड़ देंगे। तो वो सेम चीज फिन करता है कि सर जब आपका डेटा ट्रांसफर हो चुका है, अब आपको कनेक्शन बना के रखने की जरूरत नहीं है, तो आप फिन फ्लैग की मदद से, फिन नाम के दोस्त की मदद से उस कनेक्शन को तोड़ सकते हैं। I hope सभी को क्लियर हो गया होगा कि फिन का यूज कहाँ पे है। डेटा ट्रांसफर होने के बाद हमें कनेक्शन तोड़ना होता है, वहां पे फिन यूज आता है।
देन हमारे पास है आर एस टी फ्लैग। अब आर एस टी नाम का जो फ्लैग है या फ्रेंड है टीसीपी का, इसकी फुल फॉर्म है रीसेट और इसकी डेफिनेशन कह रही है रीसेट अ कनेक्शन। यानी सर अक्सर ऐसा होता है कि जब दो सिस्टम्स के बीच में डेटा ट्रांसफर हो रहा होता है तो हो सकता है वो स्लो हो, हो सकता है सही से ना हो रहा हो, हो सकता है कोई प्रॉब्लम आ रही हो, कोई दिक्कत आ रही हो, तो उसको रिजॉल्व करने के लिए क्या करा जाता है सर, कनेक्शन को रीस्टार्ट कर दिया जाता है। आधी से ज़्यादा प्रॉब्लम्स हम जानते हैं किसी सिस्टम को या किसी कनेक्शन को रीस्टार्ट करने से सॉल्व हो जाती है। तो वही चीज़ यहाँ परफॉर्म करी जा रही है आरएसटी फ्लैग के जरिए। तो जब हम आरएसटी फ्लैग को यूज लेते हैं तो वह कनेक्शन को बंद करके फिर से स्टार्ट कर देता है, तो जो बेसिक इश्यूज आ रहे थे, प्रॉब्लम आ रही थी, वो सॉल्व हो जाती है। आई होप सभी को क्लियर होगा आरएसटी क्या काम कर रहा है। देन हमारे पास आता है पीएसएच फ्लैग। पीएसएच का फुल फॉर्म है पुश। ये भी एक इंटरेस्टिंग फ्लैग है, क्या काम कर रहा है, यहाँ पे लिखा है sends all buffer data immediately. ये कह रहा है कि जितना भी बफर डेटा बचा हुआ है पहले वो सेंड करो। इसके कहने का मकसद क्या है, तो एक बार फिर से हम हमारे इस एग्जाम्पल पे चलते हैं जहाँ पे यूजर ए और यूजर बी कुछ ट्रांजेक्शन्स कर देते हैं। हम एक काम करते हैं, इसे क्लियर करते हैं और फिर से यहाँ पे डिवाइस वन और डिवाइस टू यानी डिवाइस ए और डिवाइस बी को यहाँ पे ऐड कर देते हैं। दोनों ने जेंडर की मदद से कनेक्शन बनाया, लेकिन जब कनेक्शन बनाया और यूजर ए ने एक फाइल सेंड करना स्टार्ट करा, मान लेते हैं मूवी सेंड करना स्टार्ट करा। अब हुआ ये कि मूवी सर 95% ट्रांसफर हो चुकी थी, 5% बाकी थी। ऐसे केस में अगर यूजर बी डिस्कनेक्ट हो जाए किसी भी रीजन से, हो सकता है उसके घर से उसको किसी ने बुला लिया हो, पापा का कॉल आ गया हो और इस वजह से वो जल्दी से वहां से चला गया, कनेक्शन टूट गया। अब ऐसे केस में क्या होगा, क्या ये मूवी अब यूजर बी के काम की है जो केवल 95% ट्रांसफर हुई है या 95% ट्रांसफर हुई है, क्या ये मूवी काम की है? नहीं। क्यों? क्योंकि सर ये फाइल करप्ट हो जाएगी। जब तक 100% ट्रांसफर नहीं होगी, उसकी कुछ इंपॉर्टेंट फाइल उस तक नहीं पहुंचेगी, तब तक ये फाइल काम के नहीं है, इसके करप्ट होने के चांसेस ज्यादा है। तो इसी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए क्या करा गया, पुश फ्लैग का यूज लिया जाता है। पुश क्या करता है, जैसे जैसे आप कनेक्शन तोड़ना चाहते हैं, आप देखेंगे एक नोटिफिकेशन आएगा, एक पॉपअप आएगा। तो यहाँ पे होगा ये कि सर आधी फाइल तो काम नहीं आएगी। तो ऐसे ही जब दो सिस्टम्स कनेक्ट करते हो, कनेक्शन तोड़ा जाता है, जब फाइल पूरा ट्रांसफर नहीं हुआ जाता, तब यहाँ पे पुश फ्लैग भेजा जाता है। इसका मतलब दो सिस्टम फाइल ट्रांसफर कर रहे थे, जो सेकंड सिस्टम था उसको फाइल पूरी रिसीव नहीं हुई, तो वो क्या करेगा, पुश फ्लैग भेजेगा, जिसका मतलब है वो सिस्टम ए को कहेगा कि अभी सारा डेटा ट्रांसफर नहीं हुआ है, पहले जितना भी बचा हुआ डेटा है, जितना भी बफर्ड डेटा है, आप वो मुझे सेंड करो। जब 100% डेटा मेरे पास रिसीव होगा तो ही कनेक्शन टूटेगा। तो कनेक्शन तोड़ने से पहले अगर आपके पास डेटा रिसीव नहीं हुआ है, वहां पे पुश फ्लैग काम आता है जो यूजर को कहता है कि आप पहले सारा डेटा सेंड करो, देन हम कनेक्शन को तोड़ने के प्रोसेस में आगे बढ़ेंगे। आई होप आप सभी को समझ आ गया होगा पुश फ्लैग क्या काम कर रहा है। उसके बाद सर हमारे पास आता है ए सी के। ए सी के का फुल फॉर्म है एक्नॉलेजमेंट फ्लैग। अब एक्नॉलेजमेंट फ्लैग का मतलब क्या है, तो इसकी डेफिनेशन क्या रही है, acknowledges the receipt of a packet.
अब इसका बहुत बेसिक सा मतलब है कि सर आपने अगर कोई पैकेज सेंड करा है तो आपको उसका एक्नॉलेजमेंट मिलना चाहिए, आपको पता पड़ना चाहिए कि आपका वो पैकेट के साथ क्या हुआ, वो पहुंचा कि नहीं पहुंचा। एग्जाम्पल के तौर पे हम सब व्हाट्सएप काफी यूज लेते हैं, तो अब ये जो व्हाट्सएप हम यूज ले रहे हैं, अगर यूजर ए यूजर बी को कोई मैसेज भेजता है और उसको सिंगल टिक दिखता है, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है सर हमारा मैसेज यहाँ से सेंड हो चुका है, यानी विक्टिम सिस्टम से या फिर यूजर ए से सेंड हो चुका है। सिंगल टिक का मतलब यही है। अगर सर दो टिक्स आ जाए तो इसका मतलब है कि सामने वाले सिस्टम पे, विक्टिम यूजर पे या फिर क्लाइंट के पास वो मैसेज पहुंच चुका है। और अगर ये दोनों टिक्स ब्लू हो जाए, इसका मतलब उसने रीड भी कर दिया है, मैसेज को पढ़ लिया है। तो ये क्या हो रहा है, हमारे भेजे हुए एक मैसेज के हमें एक्नॉलेजमेंट मिल रहा है। हालांकि व्हाट्सएप तो हमें मल्टीपल एक्नॉलेजमेंट दे रहा है। नॉर्मली जब हम कम्युनिकेशन करते हैं नेटवर्किंग में, जो डायरेक्ट बातचीत होती है वहां पे यही एक्नॉलेजमेंट हमें मिलता है कि आपका पैकेट रिसीव हुआ है या नहीं। तो ये ACK का काम है। इसका मतलब अगर आपका पैकेट पहुंच चुका है कहीं पे तो आपको ACK flag आ जाएगा जो बोलेगा कि हाँ भाई आपका पैकेट हमें मिल चुका है, ये हमें एक्नॉलेज कर रहा है कि आपका पैकेट रिसीव हो चुका है। देन हमारे पास आता है SYN flag. Last but not least, SYN flag असल में एक ऐसा फ्लैग है जो सबसे पहले यूज होता है। ऐसा क्यों? बिकॉज सिन का फुल फॉर्म है सिंक्रोनाइज, और अगर इसकी डेफिनेशन हम देखें तो वो हमें कह रही है initiates a connection between host, यानी दो सिस्टम में जब कनेक्शन बनाया जाता है या कनेक्शन बनाने की रिक्वेस्ट भेजी जाती है तो सबसे पहला फ्लैग सिन ही यूज होता है जो कहता है कि सर मैं आपसे कनेक्शन बनाना चाहूंगा। इसका एक और एग्जांपल ले लेते हैं। अगर आज हम मान लेते हैं कि हम अनजान हैं, हम एक दूसरे को नहीं जानते, और मैं आप में से किसी भी एक पर्सन के पास हूँ और मैं आपसे कहूँ कि क्या मुझे आपके कॉन्टैक्ट डिटेल्स मिल सकते हैं, तो क्या आप लोग मुझे कॉन्टैक्ट डिटेल शेयर करेंगे? डेफिनेटली नहीं। क्यों? बिकॉज हम हमारे बीच में कोई कनेक्शन नहीं है, हम एक दूसरे को नहीं जानते। लेकिन अगर ऐसा ना करके मैं आपके पास वापस आऊँ और इस बार मैं आपसे हाथ मिलाऊं, अपना इंट्रोडक्शन दूं, यानी हम हैंडशेक करें, मैं अपना इंट्रोडक्शन दूं, आपके बारे में कुछ जानूं, थोड़ा बहुत कम्युनिकेशन करके कनेक्शन क्रिएट कर दूं, और उसके बाद आपको अगर मैं कहूं कि क्या मुझे आपके कॉन्टैक्ट डिटेल मिल सकती है, तो क्या अब आप मुझे अपने कॉन्टैक्ट डिटेल देंगे? सर चांसेस हैं। सो बेसिकली ये सेम चीज यहाँ पे अप्लाई हो रही है। नेटवर्किंग में भी जब दो सिस्टम्स को आपस में बात करनी है तो उनके बीच में कनेक्शन क्रिएट होना जरूरी है, उसके बाद ही डेटा ट्रांसफर होगा। तो यहाँ पे कनेक्शन बनाने की शुरुआत कौन कर रहा है? सिन फ्लैग कर रहा है। यानी जब मैंने आपके पास आके अपना हाथ आगे बढ़ाया ताकि हम हैंडशेक कर सके, तो ये जो प्रोसेस था ये सिन फ्लैग है नेटवर्किंग के अंदर। आई होप आप सभी को क्लियर हो गया होगा। तो ये है हमारे सिक्स फ्लैग्स टीसीपी के, और उम्मीद है इन सभी फ्लैग्स का काम आपको बहुत अच्छे से क्लियर होगा। अब हम ये देखेंगे कि असल में ये टीसीपी के काम आते कैसे हैं, किसका क्या काम है वो तो समझ आ गया, लेकिन टीसीपी कैसे बात करता है और ये लोग कहाँ पे और कब यूज हो रहे होते हैं, तो इनको समझने के लिए हम चलते हैं दो दोस्तों के पास। एक का नाम है बिल और एक का नाम है शीला। दोनों को एक दूसरे से बात करनी है, यानी एक कनेक्शन क्रिएट करना है नेटवर्किंग के अंदर, कंप्यूटर नेटवर्किंग के अंदर। सो यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखें तो सबसे पहले बिल ने क्या करा, एक फ्लैग सेंड करा। कौन सा flag sir? SYN flag. SYN का मतलब था कनेक्शन बनाने की रिक्वेस्ट। तो जब बिल ने शीला को सिन फ्लैग भेजा, और ऑब्वियसली बात है किसी रास्ते पे भेजा होगा, कौन सा रास्ता यूज हो रहा है देखते हैं। यहाँ पे लिखा हुआ है I would like to talk to you Sheila on port 21, are you open? कि मैं आपसे पोर्ट 21 पे बात करना चाहता हूँ। इसका मतलब ये जो गली है, जो रास्ता है, ये कौन सा था? 21। 21 रास्ते पे, 21 नंबर पोर्ट पे बिल ने एक सिन फ्लैग भेजा, जिसका मतलब बिल शीला को कह रहा है कि क्या आप इस रास्ते पे अवेलेबल हो, क्या इस रास्ते पे हम कम्युनिकेशन कर सकते हैं, कनेक्शन बना सकते हैं, बात कर सकते हैं। अगर ये रास्ता ओपन हुआ, क्योंकि पोर्ट का रूल था जिस रास्ते पे आप पैकेट भेज रहे हो उसका ओपन होना जरूरी है, वहां पे एक रिसीवर होना जरूरी है। तो अगर यहाँ पे एक रिसीवर है यानी शीला इस पोर्ट पे एक्टिव है, तो वो क्या करेगी, रिप्लाई देगी। तो देखते हैं इसके बाद क्या हुआ। शीला ने एक पैकेट रिप्लाई के तौर पे सेंड करा जिसमें हमारे पास दो फ्लैग्स हैं, एक तो है सिन फ्लैग, दूसरा है एक्नॉलेजमेंट फ्लैग। अगर आप इसे ध्यान से देखें तो ये जो एक्नॉलेजमेंट फ्लैग है ये क्या बोल रहा है, ये कह रहा है कि आपका पैकेट मुझे रिसीव हो चुका है, आपने जो सिन फ्लैग भेजा था उसका रिप्लाई जो है, उसकी रिसीप्ट जो है हमें एक्नॉलेजमेंट के जरिए मिली, तो हमें पता पड़ गया कि हमारा पैकेट तो वहां पहुंच चुका है। साथ ही साथ शीला ने भी सिन फ्लैग भेजा, जिसका मतलब शीला कह रही है कि हाँ हम कनेक्शन बना सकते हैं। आप देख सकते हो यहाँ मैसेज के फॉर्म में हमने समझाने की कोशिश करी है। तो शीला कह रही है okay let's talk Bill, I am open on port 21। तो ये कह रही है कि पोर्ट 21 पे मैं ओपन हूँ और हम बात कर सकते हैं। तो सिन के जरिए शीला ने भी कनेक्शन इनिशिएट करने का कंफर्मेशन भेज दिया और एक्नॉलेजमेंट के जरिए ये कंफर्म कर दिया कि आपका पैकेट मुझे मिल चुका था। तो यहाँ तक की प्रोसेस में बिल को पता पड़ गया कि पोर्ट 21 ओपन है और शीला इस रास्ते पे बात करने को रेडी है। तो फाइनली बिल ने क्या करा सर, एक एक्नॉलेजमेंट फ्लैग भेजा, जिसका मतलब है बिल ने शीला को बोला ओके thanks Sheila, सो अब हमारे बीच में कनेक्शन क्रिएट हो चुका है और अब इसके बाद क्योंकि दोनों में कनेक्शन बन चुका है, एक रास्ता बन चुका है जिसके अंदर ये डेटा शेयर करेंगे, तो अब ये जो भी डेटा ट्रांसफर करना चाहे यहाँ पे ट्रांसफर कर सकते हैं, सारा डेटा यहाँ पे ट्रांसफर पॉसिबल है कनेक्शन बनने के बाद। आई होप आप सभी को समझ आया होगा कि टीसीपी ने किस तरीके से कनेक्शन बनाया। और अगर आप इसे ध्यान से देखें तो सबसे पहले यहाँ पे स्टेप नंबर वन परफॉर्म हुआ जिसमें हमने सिन फ्लैग भेजा, देन स्टेप नंबर टू परफॉर्म हुआ जिसमें हमें सिन और उसका एक्नॉलेजमेंट मिल गया, है ना। देन स्टेप नंबर थ्री परफॉर्म हुआ जिसमें हमने एक्नॉलेजमेंट फ्लैग भेज के कनेक्शन बना दिया। तो यानी टीसीपी जो है वो थ्री वे हैंडशेक को यूज लेता है। टीसीपी के बारे में ये कहा जाता है कि सर ये थ्री वे हैंडशेक को फॉलो कर रहा है, इसका मतलब हैंडशेक जो है वो डिफाइन करता है कनेक्शन बनाने को। तो तीन स्टेप्स के जरिए हैंडशेक हुआ, इसलिए इसको थ्री वे हैंडशेक कहा जाता है। तो हमेशा याद रखिएगा टीसीपी कम्युनिकेशन के लिए थ्री वे हैंडशेक को फॉलो करता है, जिसमें सबसे पहले सिन फ्लैग जाता है, देन सिन एक्नॉलेजमेंट आता है और उसके बाद एक्नॉलेजमेंट फ्लैग जाता है, तब जाके कनेक्शन क्रिएट होता है। और ये हर बार होता है, आप नेटवर्किंग में जिससे भी बात करते हैं ऐसे ही काम होता है। आई होप आप सभी को टीसीपी का काम क्लियर हो गया होगा। सो स्टूडेंट्स, अभी तक के प्रोसेस में ये तो समझ आया कि टीसीपी ने कनेक्शन बनाया कैसे। अब कनेक्शन बनाने के बाद डेटा ट्रांसफर होगा और डेटा ट्रांसफर जब कंप्लीट हो जाएगा तब क्या होगा, कनेक्शन तोड़ा जाएगा। तो अब हम ये देखेंगे कि टीसीपी के अंदर सेशन टर्मिनेशन, जब एक कनेक्शन क्रिएट हो जाता है तो उसे हम सेशन कहते हैं। उस सेशन को तोड़ा कैसे जाए देखते हैं।
तो यहाँ पे जब बिल का काम और शीला का काम कंप्लीट हो चुका था, बिल ने क्या करा, सबसे पहले एक फिन फ्लैग भेजा, जिसका मतलब ये है कि बिल शीला से ये कह रहा है I am done with the data transfer. तो फिन फ्लैग भेज के बिल ने शीला को क्या कहा कि मेरी तरफ से जो डेटा ट्रांसफर करना था मैंने वो कर दिया है। उसने उसे कंफर्मेशन दे दिया कि अब हम कनेक्शन तोड़ सकते हैं। लेकिन यहाँ पे बहुत ध्यान से समझेगा, बिल ने शीला को कहा कि मैं कनेक्शन तोड़ना चाहता हूँ, मेरी तरफ से मेरा काम हो चुका है। शीला ने क्या करा, जैसे ही फिन फ्लैग आया शीला ने केवल एक रिप्लाई दिया। शीला ने रिप्लाई दिया एसी के फ्लैग, यानी एक एक्नॉलेजमेंट फ्लैग का ही रिप्लाई दिया, जिसका मतलब शीला ने कहा कि okay I received your termination request, यानी आपके सेशन को तोड़ने की रिक्वेस्ट, कनेक्शन को तोड़ने की रिक्वेस्ट मुझे मिल चुकी है। उसने ये नहीं कहा कि हाँ हम कनेक्शन तोड़ देते हैं, उसने ये नहीं कहा कि नहीं कनेक्शन नहीं तोड़ सकते, उसने कोई रिप्लाई नहीं दिया। उसने बस एक एक्नॉलेजमेंट भेजा, जिसका मतलब उसने कहा कि आपकी रिक्वेस्ट मुझ तक पहुंच चुकी है, आपकी रिक्वेस्ट मुझे मिल गई है। इसके बाद क्या हुआ, तो शीला ने यहाँ पे प्रोसेसिंग करी, यानी शीला ने देखा कि भाई जितना भी डेटा था वो हंड्रेड परसेंट ट्रांसफर जो है वो कंप्लीट हुआ है या नहीं हुआ है। जब शीला ने देखा सब कुछ सही है, ट्रांसफर कंप्लीट हो चुका है सारा, तो शीला ने फाइनली एक फिन फ्लैग भेजा, जिसका मतलब शीला ने बिल को कहा कि okay I have received all the data send, यानी मेरी तरफ से भी अब हम कनेक्शन तोड़ सकते हैं, मुझे सारा डेटा रिसीव हो चुका है। इस ड्यूरेशन में इसने गैप लिया जिसमें इसने प्रोसेस करा कि डेटा सारा रिसीव हुआ है कि नहीं। जब फाइनली इसने फिन फ्लैग भेजा तो बिल ने इस फिन का रिप्लाई दिया एक्नॉलेजमेंट फ्लैग के जरिए, जिसका मतलब कि ठीक है आपकी तरफ से भी मुझे रिक्वेस्ट मिल चुकी है कनेक्शन तोड़ने की, तो क्योंकि अब दोनों ने फिन फ्लैग भेज के कंफर्म कर दिया है कनेक्शन टूटना चाहिए, तो अब यहाँ पे कनेक्शन तोड़ दिया जाएगा। सो आई होप लर्नर्स आप सभी को टीसीपी का सेशन टर्मिनेशन समझ आ गया होगा कि वो कनेक्शन को तोड़ता कैसे है। अब अगर क्लियर है तो एक मेरा डाउट है, उम्मीद है आप सब लोग उस डाउट को जरूर क्लियर करेंगे। तो डाउट यहाँ पे कुछ ऐसा है, मैं इसको क्लियर कर देता हूँ। मान लेते हैं बिल ने फिन रिक्वेस्ट भेजी, उसने बोला मेरा काम कंप्लीट हो चुका है, मैं चाहता हूँ कनेक्शन तोड़ दिया जाए। शीला ने एक्नॉलेजमेंट फ्लैग भेजा, जिसका मतलब उसने कहा कि आपकी रिक्वेस्ट मुझे मिल चुकी है। लेकिन जब यहाँ पे शीला ने प्रोसेसिंग करी तो उसने देखा कि उसके पास केवल 99% डेटा ट्रांसफर हुआ है, 1% डेटा अभी भी बाकी है। तो ऐसे केस में शीला क्या करेगी? मैं चाहता हूँ आप सब लोग देखिए इसका सॉल्यूशन क्या हो सकता है, इंटरनेट पर सर्च ना करें, आप लोग समझे अभी तक हमने जो पढ़ा और कमेंट में रिप्लाई दें कि क्या सॉल्यूशन होगा अगर एक परसेंट डेटा अभी भी रह गया है तो शीला क्या करेगी। सो देखते हैं आप में से कितने लोग अच्छे से समझे और करेक्ट आंसर दे पाते हैं। उम्मीद है आप सभी को टीसीपी का काम कनेक्शन बनाने का और तोड़ने का समझ आ गया होगा। अब बात करते हैं टीसीपी वर्सेस यूडीपी की। तो जैसा मैंने कहा टीसीपी थ्री वे हैंडशेक को फॉलो करता है सर। पहले एक सिन फ्लैग जाता है, देन सिन एक्नॉलेजमेंट आता है, देन एक्नॉलेजमेंट जाता है, तब जाके कनेक्शन बनता है और डेटा ट्रांसफर चालू होता है। लेकिन यूडीपी, जिसका full form user datagram protocol है, टीसीपी का फुल फॉर्म है ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल। यूडीपी जो है वो कैसे काम करता है, तो यूडीपी का बहुत सिंपल सा फॉर्मेट है। ये कहता है कि आपको कुछ डेटा चाहिए, आप रिक्वेस्ट करो, उसके बदले में मैं आपको उसका रिप्लाई दे दूंगा, रिस्पॉन्स। तो यहाँ पे कोई भी हैंडशेक प्रोसेस नहीं हो रहा, आपको डेटा चाहिए, आपने मांगा, आपको वो डेटा इमीडिएटली प्रोवाइड कर दिया जाएगा। तो ये रिक्वेस्ट और रिस्पॉन्स पे वर्क करता है, जिसकी वजह से यूडीपी सर देखा जाए तो टीसीपी के कंपैरिजन में काफी फास्ट है, लेकिन ज्यादा रिलायबल नहीं है।
क्यों नहीं है? क्योंकि सर यहाँ पे प्रॉपर प्रोटोकॉल जो है वो फॉलो नहीं करे जा रहे, प्रॉपर स्टेप्स फॉलो नहीं करे जा रहे, चेक नहीं करा जा रहा पोर्ट ओपन है कि नहीं है। जैसे थ्री वे स्टेप्स के जरिए ये सब कुछ कंफर्म कर रहा था, यहाँ पे वो कंफर्मेशन नहीं हो रही है, जिसकी मदद से हम ज़्यादा इसको रिलायबल डेटा सेफ्टी और सिक्योरिटी के मामले में नहीं मान सकते। टीसीपी इस मामले में काफ़ी ज़्यादा रिलायबल। देखने वाले हैं वर्किंग ऑफ राउटर्स, यानी अब हम ये समझने वाले हैं कि जितनी भी एंटिटीज को हमने पढ़ा, हमने आईपी को पढ़ा, पोर्ट्स को पढ़ा, मैक एड्रेस को पढ़ा, प्रोटोकॉल्स को पढ़ा और आईएसपी को पढ़ा, अब ये सारी चीज़ें साथ मिलकर काम करती कैसे हैं, वो भी हमारे राउटर की मदद से। तो ये सारी चीज़ें हम समझने वाले हैं ताकि हमें ये कंसेप्ट क्लियर हो जाए कि असल में नेटवर्किंग में अब बातचीत हो कैसे रही है, क्योंकि हमने सारी एंटिटीज़ को पढ़ लिया है तो उन्हें बस कंबाइन करने की ज़रूरत है। तो उसके स्टार्टिंग करते हैं स्टूडेंट। सबसे पहली एंटिटी हमने क्या पढ़ी थी? सबसे पहले हमने पढ़ा था आईएसपी। आईएसपी का फुल फॉर्म था इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर। तो अगर हम इसका कोई एग्जांपल देखना चाहें, क्या आप मुझे बता सकते हैं आईएसपी का क्या एग्जांपल हो सकता है, यानी आज के टाइम पे हमें इंटरनेट सर्विस कौन प्रोवाइड करता है? वेरी गुड सर, यहाँ पे जियो, एयरटेल, रिलायंस, ये जितनी भी कंपनीज है, नॉट रिलायंस, बीएसएनएल, इनको हम इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर मानते हैं और कहते हैं। तो ये वो कंपनियां हैं जो हमें इंटरनेट सर्विस प्रोवाइड कर रही है। अब जियो को पता है कि उसका क्लाइंट बेस बहुत बड़ा है, यानी बहुत सारे लोग जियो की सर्विसेज यूज़ लेते हैं, जियो की सिम परचेस करते हैं, जियो के ब्रॉडबैंड अपने घर में लगवाते हैं, उनमें रिचार्ज कराते हैं ताकि इंटरनेट एक्सेस कर सके। लेकिन सर इंटरनेट को एक्सेस करने के लिए तो एक एड्रेस होना चाहिए, एक आईपी एड्रेस होना चाहिए जिसकी मदद से हम वाइड एरिया नेटवर्क में कम्युनिकेशन कर सके। कौन से टाइप का आईपी एड्रेस होना चाहिए? तो सर उसके लिए हमारे पास होना चाहिए पब्लिक आईपी एड्रेस। तो यहाँ पे जियो ने क्या करा, जियो को पता है कि सर उसकी जो ऑडियंस है उन्हें पब्लिक आईपी की जरूरत पड़ेगी कम्युनिकेशन करने के लिए, बातचीत करने के लिए। तो उसने एक range of public IP address अपने पास रख ली। एग्जाम्पल के तौर पे मैंने यहाँ पे 10.10.10 से लेकर 110.10.10.10 की पूरी रेंज ले ली, है ना। हमने एग्जाम्पल के तौर पे एक रेंज ली, ये रेंज जियो ने अपने पास रखी ताकि इसके जितने भी क्लाइंट्स हैं उन्हें ये एक एक पब्लिक आईपी अलॉट कर सके और वो लोग इंटरनेट चला सके। अब सर हुआ ये कि हमने हमारे घर में ब्रॉडबैंड लगवाया। जब हमने ब्रॉडबैंड लगवाया हमारे घर में तो जियो ने क्या करा, अपनी रेंज में से कोई भी एक रैंडम आईपी हमें अलॉट कर दी ताकि हम इंटरनेट पे बात कर सकें। तो ब्रॉडबैंड के इंस्टॉलेशन होने के बाद, घर में हमारे ब्रॉडबैंड लगने के बाद, हमारे ब्रॉडबैंड के पास उसकी एक आइडेंटिटी, उसकी एक पहचान आ चुकी है जो कि है सर पब्लिक आईपी। और वो पब्लिक आईपी एड्रेस एग्जांपल के तौर पे मान लेते हैं 20.20.20.20 है। तो अब मेरे राउटर के पास एक एड्रेस तो आ चुका है, उसकी एक पहचान तो आ चुकी है जो कि पब्लिक आईपी एड्रेस है। क्या सर इसके अलावा भी इस डिवाइस के पास कुछ और आइडेंटिटीज होती है, खुद की खुद की कुछ और पहचान होती है। तो बिल्कुल होती है स्टूडेंट्स, हमें पता है एक ऐसा एड्रेस है जो हर हार्डवेयर डिवाइस के पास होता है। वेरी गुड, उस एड्रेस का नाम है MAC address, media access control address. तो सर हमारे राउटर के पास अभी तक हम जितना देख पाए इसके पास खुद की दो आइडेंटिटीज हैं, जिसमें एक है पब्लिक आईपी एड्रेस और दूसरा है मैक एड्रेस। अब हमने यहाँ क्या करा, ऑब्वियस सी बात है अगर आज आपके घर में कोई ब्रॉडबैंड लगेगा या आप अपने घर में ब्रॉडबैंड लगवाएंगे तो क्या करेंगे सर, उससे हमारे जितने भी सिस्टम्स हैं उनको जोड़ेंगे, या तो केबल के जरिए या बिना केबल के, यानी वायरलेस। लेकिन at the end systems connect तो करेंगे, तभी तो इंटरनेट सर्विस एक्सेस कर पाएंगे, तभी तो ब्रॉडबैंड लगवाए हमने, है ना। तो यहाँ पे हमने दो सिस्टम जोड़े, सिस्टम ए और सिस्टम बी। एक केबल से जोड़ा, एक विदाउट केबल जोड़ा है, बट एट द एंड दोनों ही सिस्टम ब्रॉडबैंड से जुड़े हुए हैं, राउटर से कनेक्ट कर दिए हमने। अब यहाँ पे एक इशू है, प्रॉब्लम है। प्रॉब्लम ये है कि सर अगर ये सिस्टम्स आपस में कम्युनिकेशन करना चाहे, यानी अगर मेरा ब्रॉडबैंड सिस्टम ए और सिस्टम बी आपस में बात करना चाहे तो कैसे करेंगे? बिकॉज विदाउट एड्रेस, बिना आइडेंटिटी के ये एक दूसरे को कम्युनिकेट ही नहीं कर पाएंगे, एड्रेस ही नहीं कर पाएंगे, बातचीत कैसे करेंगे? तो सर उसके लिए राउटर को भी पता था कि उससे कुछ लोग जुड़ने वाले हैं जिससे आगे चल के कम्युनिकेशन करने की जरूरत पड़ेगी। तो राउटर ने क्या करा, राउटर ने अपने पास सर एक रेंज रखी, वो भी प्राइवेट आईपी एड्रेस की। तो यहाँ पे हमने लिख दिया ये प्राइवेट। अब प्राइवेट आईपी की रेंज क्यों रखी, क्योंकि उसको पता है सर इससे जो लोग जुड़ रहे हैं वो लोकल एरिया नेटवर्क में जुड़ रहे हैं और उससे इनको बात करने की जरूरत पड़ेगी। तो अब ये रेंज हम मान लेते हैं one nine two dot one six eight dot zero dot zero से लेकर two five five dot two five five dot two five five dot two five five के बीच की ही होती है, के अंदर की होती है, है ना। अब इनमें से राउटर ने क्या करा कि सर जो सबसे पहला आईपी एड्रेस होता है वो खुद को अलॉट कर दिया, यानी खुद के लिए भी एक आईपी एड्रेस रख दिया। कौन सा IP sir? Private IP address. क्यों रखा? क्योंकि सर ऑब्वियसली बात है अगर इसको इन सबसे बात करनी है तो इसके पास सेम टाइप का आईपी एड्रेस होना चाहिए। तो अब इस रेंज का सबसे पहला आईपी एड्रेस क्या होगा सर? इस रेंज का सबसे पहला आईपी एड्रेस होगा one nine two dot one six eight dot zero dot one. ये है हमारा राउटर का प्राइवेट आईपी एड्रेस, ताकि वो अपनी रेंज यानी लोकल एरिया नेटवर्क में सबसे कम्युनिकेशन यानी बातचीत कर सके। तो अब यहाँ पे जितने भी सिस्टम इससे जुड़े हैं उनके पास भी एक एड्रेस होना कंपलसरी एड्रेस होना चाहिए। तो हुआ ये कि इसने सिस्टम ए को एक एड्रेस दे दिया one nine two dot one six eight dot zero dot ten और सिस्टम बी को भी आईपी एड्रेस दे दिया जो कि है one nine two dot one six eight dot zero dot eleven. अब दोनों ही सिस्टम्स के पास अपना अपना प्राइवेट आईपी एड्रेस आ चुका है। लेकिन इसके अलावा भी इन सिस्टम के पास खुद की कुछ आइडेंटिटी यानी पहचान होती है। क्या क्या होती है? तो सर क्योंकि ये एक हार्डवेयर है तो एक आइडेंटिटी तो पक्का होगी जो कि है मैक एड्रेस, दूसरी आइडेंटिटी प्राइवेट आईपी एड्रेस हो गई। कि जो तीसरी आइडेंटिटी है वो थोड़ी स्पेशल है, यानी इसके बारे में अभी तक हमने नहीं पढ़ा है, वो है लोकल होस्ट, जिसका आईपी एड्रेस है one two seven dot zero dot zero dot one.
तो यहाँ पे इसका जो नाम है वो है लोकल होस्ट। अब ये है क्या, मतलब इसके बारे में अभी तक तो हमने नहीं देखा। इसके आईपी है one two seven dot zero dot zero dot one और इसका जो नाम है वो है लोकल होस्ट। ये और कुछ नहीं है, जैसे हमने प्राइवेट आईपी और पब्लिक आईपी को जब समझा था तो हमने देखा था कि सर जो प्राइवेट आईपी है वो होता है हमारे निक नेम की तरह, करेक्ट, और यूज होता है लोकल एरिया नेटवर्क में, लैन में, है ना। और जो हमारा पब्लिक आईपी एड्रेस है वो यूज होता है वाइड एरिया नेटवर्क में, एंड ये होता है हमारे रियल नेम की तरह। ये हमने कुछ एग्जाम्पल्स लेके प्राइवेट और पब्लिक को समझा था। अब लोकल होस्ट का एग्जाम्पल कैसे लिया जाए, इसको कैसे समझा जाए, तो लोकल होस्ट एक ऐसा नेटवर्क है जो हमारे मन की तरह है। इसका मतलब मेरे निक नेम से मुझे घर वाले जानते हैं, मेरे क्लोज वंस जानते हैं, मुझे इस नाम से केवल वो ही एड्रेस कर सकते हैं। लेकिन मेरे मन में जो चल रहा है वो किसी को नहीं पता, मेरे जस्ट पास में खड़े हुए मेरे क्लोजेस्ट से क्लोजेस्ट पर्सन को भी नहीं पता कि इंटरनल प्रोसेसिंग क्या चल रही है, अंदर मेरे मन में क्या चल रहा है ये कोई नहीं जानता। तो ये जो मन है जिसमें मैं खुद ही टास्क एग्जीक्यूट कर रहा हूँ, प्रोसेस कर रहा हूँ, देख रहा हूँ क्या हो रहा है, कैसे काम कर रहा है, ये जो इंटरनली सिस्टम मेरे अंदर वर्क कर रहा है प्रोसेसिंग का, वो लोकल होस्ट है। यानी हर एक सिस्टम को उसका एक इंटरनल नेटवर्क दिया जाता है ताकि वो अपने अंदर ही सारी चीजें टेस्ट कर सके, और इस इंटरनल नेटवर्क को लोकल होस्ट कहा जाता है। इसका आईपी एड्रेस one two seven dot zero dot zero dot one होता है। ये हर सिस्टम के पास होता है और सेम होता है, क्योंकि इसकी मदद से बातचीत नहीं करी जा सकती। मतलब मेरे मन से कोई और बात नहीं कर सकता, है ना, मेरे मन से मैं ही कम्युनिकेशन कर सकता हूँ। तो सबको एक एड्रेस दिया जाता है ताकि वो खुद के अंदर सॉफ्टवेयर को रन कर सके और टेस्ट कर सके। आई होप आपको एक आइडिया लग गया होगा। धीरे धीरे जब हम प्रैक्टिकल करेंगे तो और भी क्लियर हो जाएगा। फिलहाल हमारे सिस्टम के पास भी तीन आइडेंटिटीज आ चुकी है। पहला है सर मैक एड्रेस, दूसरा है प्राइवेट आईपी एड्रेस और तीसरा है लोकल होस्ट। आई बिलीव अब आपको ये कंसेप्ट तो क्लियर होगा, बट क्वेश्चन यहाँ पे ये अराइज होता है कि सर ये जो हमारा राउटर था, इस राउटर ने इन सभी सिस्टम्स को आईपी अलॉट करी कैसे? तो आईपी अलॉटमेंट की अगर हम बात करें तो सो स्टूडेंट्स किसी भी सिस्टम को आईपी अलॉट करने के दो तरीके हैं। पहला है सर मैनुअल और दूसरा है ऑटोमेशन में, है ना। अब ये दोनों ही प्रोसेस कैसे वर्क करे, यानी मैनुअल वर्क हो चाहे ऑटोमेशन हो, ये वर्क कैसे करेगा? तो देखो जब बात आती है मैनुअल की तो इसमें हम क्या करते हैं, सिस्टम की सेटिंग्स में जाते हैं, वहाँ आईपी से रिलेटेड सारी डिटेल्स फिल करते हैं, तब जाके एक सिस्टम को एक आईपी एड्रेस अलॉट होता है। ठीक है, हम राउटर के हिसाब से उस वो कॉन्फ़िगरेशन जो है, वो सेटिंग्स जो है एक सिस्टम के अंदर जाके करते हैं। इसका मतलब एक राउटर से जितने भी सिस्टम जुड़ेंगे हम सबकी सेटिंग्स में जाएंगे और वहां पे जाके आईपी एड्रेस ऐड करेंगे। लेकिन क्वेश्चन ये है कि क्या आप लोग भी ऐसे ही करते हो? लाइक आप लोगों के घर में जब ब्रॉडबैंड लगे हैं या जब आप अपने मोबाइल का हॉटस्पॉट एक्टिवेट करते हो तो उससे जितने भी यूजर्स जुड़े हैं क्या उन्हें एक एक करके जाके आईपी देना पड़ता है?
हमने तो नहीं दिया पहले कभी आईपी, है ना। इसका मतलब कि अभी जो प्रोसेस है वो चलता है ऑटोमेशन में, और इस ऑटोमेशन प्रोसेस में हो क्या रहा है तो सर यहाँ पे हमारे काम आता है DHCP, जिसका फुल फॉर्म है डायनामिक होस्ट कॉन्फ़िगरेशन प्रोटोकॉल। ये हमारे काम आता है ऑटोमेशन आईपी अलॉट करने में। तो यहाँ पे DHCP अपना आप हमारा काम कर देता है और सभी सिस्टम्स को ऑटोमेशन में आईपी अलॉट कर देता है, जिसमें इसकी मदद ARP भी करता है। ये क्या है और कैसे काम कर रहा है हम आगे और अच्छे से समझेंगे। ARP का फुल फॉर्म होता है एड्रेस रिजोल्यूशन प्रोटोकॉल, जो ये पता लगाने में मदद करता है कि किस सिस्टम के पास क्या एड्रेस है। आई होप इतना सभी को क्लियर होगा। और अब हमने अभी तक जो पढ़ा है उसको एक बार रिकॉल कर लेते हैं कि सर सबसे पहले आया ISP, एग्जाम्पल के तौर पे जियो, जिसके पास एक रेंज ऑफ आईपी एड्रेस उसने रखी। कौन सी रेंज रखी सर? पब्लिक आईपी की रखी। और क्यों रखी? ताकि जितने भी सिस्टम हमारे ब्रॉडबैंड की सर्विसेज या जियो की सर्विसेज को यूज ले रही है उन्हें एक एक पब्लिक आईपी अलॉट कर सके। फिर हमारा राउटर आया जिसके पास खुद की एक आइडेंटिटी तो उसकी पब्लिक आईपी होगी, दूसरी आइडेंटिटी मैक एड्रेस हो गई और तीसरी आइडेंटिटी प्राइवेट आईपी हो गई। जितने भी सिस्टम्स उससे जुड़े उसने सबको एक एक प्राइवेट आईपी एड्रेस अलॉट करा ताकि वो उनसे बातचीत कर सके। अब ये सबका जो रेंज एक कनेक्ट हुआ है, ये सबका जो एक नेटवर्क क्रिएट हुआ है, ये पूरी जो रेंज बनी है ये लोकल एरिया नेटवर्क है। लेकिन जब हम इंटरनेट चलाते हैं या हम किसी भी वेबसाइट से जाके बात करते हैं तो ये होता है वाइड एरिया नेटवर्क, जिसमें काम आती है हमारी पब्लिक आईपी एड्रेस। अब इस बात का मतलब क्या है इसको और अच्छे से हम समझते हैं यहाँ पे। सो स्टूडेंट्स, इसको समझने के लिए हमें समझना होगा source IP and destination IP को। इसका मतलब क्या है? सोर्स का मतलब होता है सर जहां से कोई पैकेट रिलीज हुआ है, और डेस्टिनेशन का मतलब जहां पे पहुंचने वाला है, है ना, वो उसकी डेस्टिनेशन होती है। तो आईपी जब ऐड हो जाता है इसका मतलब जिस सिस्टम से पैकेट भेजा गया है उसकी आईपी सोर्स आईपी होगी, और जिस सिस्टम पे पैकेट पहुंचा है वो आईपी डेस्टिनेशन आईपी होगी। ठीक है, मैं एंड गोल की बात नहीं कर रहा कि एंड में कहाँ पहुंचना चाहता है वो भी डेस्टिनेशन कहलाएगा, लेकिन फिलहाल जिन जिन सिस्टम्स के पास वो जाएगा वो भी उसके छोटे डेस्टिनेशंस ही है। तो हम सोर्स और डेस्टिनेशन आईपी के बारे में कुछ डिस्कशन करने वाले हैं। मान लेते हैं हमारे यूजर ए को फेसबुक एक्सेस करना था, तो उसने क्या करा, अपने ब्राउजर पे जाके लिखा फेसबुक और एंटर प्रेस करा। इसका मतलब उसके सिस्टम से एक पैकेज जनरेट हुआ जो कह रहा है कि मुझे फेसबुक एक्सेस करना है। अब मेरा सवाल यह है कि आईपी के रूल्स के हिसाब से क्या ये पैकेज सीधा इंटरनेट तक पहुंच जाएगा? नहीं जा सकता। क्यों नहीं जा सकता? क्योंकि सर इंटरनेट पे जो फेसबुक का सर्वर है उसका आईपी है 4.4.4.4 और ये आईपी एक पब्लिक आईपी है। लेकिन हमारे पास जो आईपी है वो तो सर प्राइवेट आईपी एड्रेस है जो कि हमें राउटर ने अलॉट करा था। तो क्या प्राइवेट आईपी की मदद से मैं डायरेक्ट पब्लिक आईपी से बात कर सकता हूँ? ये तो आईपी के रूल्स के खिलाफ है, यानी नहीं कर सकते। तो यहाँ होगा क्या सर, यहाँ पे हमारा ये पैकेट डायरेक्ट ना जाकर ये सीधा जाएगा हमारे राउटर के पास, जिसके पास एक प्राइवेट आईपी थी जो कि थी 0.1। तो हमने अपनी प्राइवेट आईपी से पैकेट राउटर तक भेजा। इसका मतलब जब पहला केस हमारा पैकेट राउटर तक पहुंचा तो सोर्स आईपी थी 192.168.0.102, जो कि हमारी प्राइवेट आईपी थी, है ना, और डेस्टिनेशन आईपी थी 192.168.0.1, जो कि राउटर की प्राइवेट आईपी थी। जब राउटर के पास ये पैकेट पहुंचा तो राउटर ने कहा ठीक है आपका काम कंप्लीट हो गया। सिस्टम ए को बोला कि आपका टास्क पूरा हो गया, पैकेट मुझ तक आ गया है, अब मैं इस पैकेट को अपने हिसाब से आगे भेज दूंगा। राउटर ने क्या करा, यहाँ पे आईपी स्विचिंग करी, यानी राउटर ने अब अपनी पब्लिक आईपी के जरिए ये पैकेट इंटरनेट पे भेजा। क्योंकि राउटर के पास भी पब्लिक आईपी एड्रेस है और सर्वर के पास भी पब्लिक आईपी एड्रेस है, तो ये तो आपस में बात कर सकते हैं, कम्युनिकेशन कर सकते हैं। तो अब ये पैकेट यहाँ से यहाँ तक पहुंचा ताकि ये आपस में बात कर सके, और जैसे ही ये पैकेट हमारे फेसबुक के सर्वर तक पहुंचा, फेसबुक ने देखा ठीक है सब कुछ जेन्युइन है, रिक्वेस्ट जेन्युइन है, उसने क्या करा, रिप्लाई करा। लेकिन किसको करा, रिप्लाई राउटर को करा। इसका मतलब कि सर जो हमारी सेकंड कंडीशन थी जिसमें राउटर ने वो पैकेट फेसबुक को भेजा, तब सोर्स आईपी और डेस्टिनेशन आईपी क्या होगी? तब सर सोर्स आईपी होगी 82.10.250.19। यही है हमारी पब्लिक आईपी और यही हमारी सोर्स आईपी, क्योंकि इसके जरिए हमने पैकेट फेसबुक तक भेजा था। तो भेजा किसको था, फेसबुक को, जिसका आईपी था 4.4.4, तो डेस्टिनेशन आईपी एड्रेस हो गया। अब फेसबुक ने जब रिप्लाई दिया तो मैं आप सभी से जानना चाहूंगा सोर्स आईपी क्या होगा, डेस्टिनेशन आईपी क्या होगा। वेरी गुड। तो सर यहाँ पे जब फेसबुक ने रिप्लाई दिया तो सोर्स आईपी हो गया 4.4.4.4 और डेस्टिनेशन आईपी एड्रेस हो गया 82.10.240.19, जो कि हमारा पब्लिक आईपी एड्रेस था। राउटर के पास पैकेट आया, राउटर ने आईपी स्विचिंग करी, अपने प्राइवेट आईपी के पास उस पैकेट को भेजा और पूछा कि भाई 102 किसके पास है, इसने बोला मेरे पास है। तो राउटर क्या करेगा, इस पैकेट को इसको भेज देगा, यानी राउटर ने उस पैकेट को वापस उस यूजर को सेंड कर दिया, यानी फेसबुक ने जो रिप्लाई दिया है उस रिप्लाई को राउटर ने सेंड कर दिया उस यूजर को जिसने वो फेसबुक को एक्सेस करने की रिक्वेस्ट करी थी। तो लास्ट केस में जब पैकेट इस यूजर तक पहुंच चुका है तब क्या होगा, तब सोर्स आईपी होगी 192.168.0.1 और डेस्टिनेशन आईपी होगी 192.168.0.102। इस चीज को याद रखना कि आईपी के रूल्स अगर आपको क्लियर है, पब्लिक पब्लिक से बात कर सकता है, प्राइवेट प्राइवेट से, प्राइवेट पब्लिक से बात नहीं कर सकता। तो अगर ये रूल याद रखोगे तो आप लोगों के लिए इजी रहेगा पूरी नेटवर्किंग को समझना। आई होप आपको क्लियर हो गया होगा कि अब हम इंटरनेट अभी तक एक्सेस कैसे कर रहे थे। यानी अगर इनमें से कोई अटैकर है, कोई हैकर है और वो कोई क्राइम करता है तो आईपी किसका जाएगा सर, आईपी जाएगा राउटर का, क्योंकि पब्लिक आईपी इसी के पास है। फेसबुक को किसका आईपी दिखेगा, ब्रॉडबैंड का दिखेगा। तो इस हिसाब से हमें ध्यान रखना है कि कभी भी हमारे नेटवर्क में कोई भी मलिशियस हैकर ना जुड़ सके।
इस वीडियो में हम देखने वाले हैं रिक्वेस्ट वर्सेस रिस्पॉन्स। असल में जैसा हमने लास्ट क्लासेस में देखा था कि सर जब हम राउटर की मदद से कम्युनिकेशन करते हैं, किसी यूजर को इंटरनेट चलाना होता है तो उसके सिस्टम से एक पैकेट जनरेट होता है जो सर्वर तक पहुंचता है। यानी जैसा कि मुझे फेसबुक चलाना है तो मैं अपने सिस्टम में जाके जब फेसबुक लिखता हूँ ब्राउजर पे जाकर, है ना, तो मेरे सिस्टम से एक पैकेज जनरेट होता है जो मेरे राउटर की मदद से सीधा पहुंचता है फेसबुक के सर्वर तक और फेसबुक उसके बदले में रिप्लाई देता है। अब सवाल ये है कि इस पैकेट को क्या कहा जाता है। ये पैकेट जो फेसबुक के सर्वर तक जा रहा है और उसे बता रहा है कि यूजर है जो आपको एक्सेस करना चाहता है, आपकी वेबसाइट चलाना चाहता है, इस पैकेट को क्या कहा जाता है और इसके बदले में फेसबुक जो रिप्लाई देता है उसको क्या कहा जाता है। तो यही पार्ट आज हम समझने वाले हैं। बिना देरी करते हुए स्टार्ट करते हैं स्टूडेंट्स। सबसे पहले हम यहाँ पे देखेंगे कि एक रिक्वेस्ट क्या होती है, देन देखेंगे रिस्पॉन्स क्या होती है, उसके बाद देखेंगे कि रिक्वेस्ट एंड रिस्पॉन्स में क्या टाइप्स है, यानी यहाँ पे सर हम इनके जो मेथड्स होते हैं उसके बारे में समझने की कोशिश करेंगे। रिक्वेस्ट रिस्पॉन्स पर अलग अलग तरीके के मेथड यूज लिए जाते हैं वो हम देखेंगे और उसे समझने की कोशिश करेंगे कि वो हमसे क्या क्या डिटेल्स लेके जा रही थी या हमें लाके दे रही थी, यानी रिक्वेस्ट रिस्पॉन्स में क्या इन्फॉर्मेशन जा रही थी, ये एनालाइज करेंगे। अब स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि सर असल में एक रिक्वेस्ट होती क्या है। पहली बात तो सबसे पहली टर्म जो हमारे पास यहाँ पे लिखी है वो है H T T P request. H T T P यानी हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल, एक ऐसा प्रोटोकॉल जो कि आपके काम आता है वेबसाइट पे जब आप बात करते हैं तब, यानी अगर आप किसी भी वेबसाइट को एक्सेस कर रहे हैं, किसी भी वेबसाइट से बातचीत कर रहे हैं, तो वहां पे एच टी टी पी प्रोटोकॉल ही यूज होता है। अब वो एच टी टी पी प्रोटोकॉल का खुद का फॉर्मेट है, यानी एच टी टी पी खुद के रूल्स रेगुलेशंस के हिसाब से पैकेज सेंड करेगा। तो एच टी टी पी जब एक पैकेज सेंड करता है किसी सर्वर को तो वो रिक्वेस्ट कहलाता है। तो अब हम पढ़ने वाले हैं एच टी टी पी रिक्वेस्ट के बारे में। क्या है एच टी टी पी रिक्वेस्ट? जैसा मैंने कहा कि सर जब एक क्लाइंट अपने ब्राउजर में जाके कुछ लिखता है कि मुझे फेसबुक एक्सेस करना है, मुझे इंस्टाग्राम एक्सेस करना है, मुझे WsCube Tech की वेबसाइट एक्सेस करनी है, तो जैसे ही कोई भी डोमेन नेम लिख के एंटर प्रेस करता है, यानी एक नाम लिख के एंटर प्रेस करता है ब्राउजर पे, तो एक पैकेज जनरेट होगा जो सीधा सर्वर तक जाएगा। हो सकता है बीच में राउटर यूज हो, बट अभी हम इतना डीप में नहीं जा रहे, अभी हम ये समझ रहे हैं कि हमारे सिस्टम से एक पैकेट निकलेगा और सर्वर पे जाएगा और सर्वर से पूछेगा कि मैं आपकी वेबसाइट एक्सेस करना चाहता हूँ, चलाना चाहता हूँ। इस पैकेट को हम रिक्वेस्ट कहते हैं। एक बार डेफिनेशन के जरिए और अच्छे से क्लियर कर देते हैं। तो यहाँ पे इसकी डेफिनेशन जो है वो मैं बता रही है, a packet asking to load a website. एक ऐसा पैकेट जो पूछ रहा है सर्वर से कि क्या मैं आपकी वेबसाइट चला सकता हूँ, क्या मैं आपका कोई पेज, कोई फोटो, कोई वीडियो या कोई भी रिसोर्स एक्सेस कर सकता हूँ। तो जब हम परमिशन मांग रहे हैं, कुछ पूछ रहे हैं कि क्या हम इस काम को कर सकते हैं, वो परमिशन मांगने के लिए सर हमने जो पैकेज सेंड करा है, क्लाइंट ने जो पैकेज सेंड करा है, इस पैकेट को हम रिक्वेस्ट कहते हैं। आई होप सभी को समझ आ गया होगा एक रिक्वेस्ट क्या है।
अब रिक्वेस्ट दिखता कैसा है और उसके अंदर क्या-क्या तरीके का डेटा यूज होता है या किस तरीके से डेटा सेंड होता है, तो आप यहाँ देख सकते हो एक रिक्वेस्ट में सर गेट और पोस्ट यानी मेथड्स आ सकते हैं और उसके अलावा हेडर और बॉडी पार्ट आता है। एंड क्या ये हम देख सकते हैं, तो अगर आप यहाँ पे देखो तो आप सभी के लिए एक डेमो रिक्वेस्ट यहाँ पे रखी हुई है जो हमें बता दे कि एक रिक्वेस्ट में क्या-क्या डेटा जा रहा होता है और कैसे जा रहा होता है। तो इसका अगर आप सबसे पहला वर्ड देखें तो ये हमें बता रहा है कि कौन सा मेथड यूज लिया जा रहा है डेटा सेंड करने के लिए। बेसिकली जब आप रिक्वेस्ट के जरिए डेटा शेयर कर रहे हो तो उस डेटा को शेयर करने के लिए या अलग-अलग ऑपरेशंस परफॉर्म करने के लिए कुछ मेथड्स डिफाइन करे गए हैं, जिसमें अभी आप दो मेथड्स के नाम यहाँ पे देख पा रहे हैं, गेट और पोस्ट। इसके अलावा भी मेथड्स होते हैं जो नेक्स्ट स्लाइड में हम अच्छे से समझने वाले हैं। फिलहाल यहाँ पे गेट लिखा हुआ है, जिसका मतलब नॉर्मली होता है कि आप यूआरएल के जरिए सारा कंटेंट एक्सेस कर रहे हो या सारा डेटा शेयर कर रहे हो या रिक्वेस्ट सेंड कर रहे हो। तो यहाँ पे हमारे सामने जो यूआरएल है यानी एड्रेस है, अगर आप देखो तो हमारे पास एक फोल्डर है डॉक, जिसके अंदर टेस्ट डॉट एच टी एम एल नाम की एक फाइल है। यानी हम सर्वर को कह रहे हैं कि आपके डॉक फोल्डर के अंदर टेस्ट डॉट एच टी एम एल नाम की एक फाइल है, हमें वो एक्सेस करनी है। तो हम क्या मांग रहे हैं सर्वर से, टेस्ट डॉट एच टी एम एल नाम की फाइल मांग रहे हैं। और उसके आगे ये लिखा हुआ है कि ये जो रिक्वेस्ट पूरा पैकेज जनरेट हुआ है ये एच टी टी पी के कौन से वर्जन के जरिए जनरेट हुआ है। तो यहाँ पे लिखा है कि sir H T T P one point one version के जरिए ये पैकेट बनाया गया। इस पहली लाइन को हम रिक्वेस्ट लाइन कहते हैं और जब ये पहली लाइन एंड हो जाती है, यानी इस पहली लाइन के बाद का जितना भी हिस्सा है जिसमें आप कुछ वर्ड्स देख पा रहे होंगे यहाँ पे, जैसा आप यहाँ देख सकते हैं host, accept, accept language, accept encoding, user agent और कंटेंट लेंथ, ये आपको जितने भी वर्ड्स दिख रहे हैं स्टूडेंट्स यहाँ पे, इन सब वर्ड्स को हम हेडर्स कहते हैं। ध्यान से देखिएगा, यहाँ पे जो होस्ट कॉलन लिखा हुआ है, एक्सेप्ट कॉलन लिखा हुआ है, एक्सेप्ट लैंग्वेज कॉलन लिखा हुआ है, है ना, user agent, then content length और या एक्सेप्ट इनकोडिंग, ये जितने भी आपको वर्ड्स दिख रहे हैं ये सब हेडर्स कहलाते हैं। हेडर्स क्या है? तो सर हेडर्स कुछ ऐसे फिक्स पैरामीटर्स हैं, कुछ ऐसे फिक्स नाम हैं जिनका काम फिक्स है कि इनके अंदर यही डेटा आएगा, इसके अलावा और कुछ भी डेटा नहीं आ सकता। इनको हम हेडर्स कहते हैं। ये एच टी टी पी के पैकेट भेजने में एक फॉर्मेट है कि सर कुछ ऐसा डेटा है जो इनके अंदर हंड्रेड परसेंट आएगा ही आएगा, ताकि पैकेट को पता पड़ जाए उसको कहाँ जाना है और कैसे काम करना है, और सर्वर को कुछ डिटेल्स मिल जाए कि उसको रिप्लाई किस तरीके से करना है। इसको समझते हैं अच्छे से। सबसे पहले हेडर को अगर आप देखें तो इसका नाम है होस्ट हेडर, जिसके आगे क्या लिखा हुआ है सर, इसके आगे उस डोमेन का नाम लिखा हुआ है जिसको हम पैकेट भेज रहे थे। इसका मतलब ये जो हमारा क्लाइंट था इसने फेसबुक डॉट कॉम नहीं लिखा था, इसने लिखा था test one zero one dot com. तो यानी ये जो सर्वर है ये क्या है सर, ये test one zero one dot com नाम की एक वेबसाइट थी जिसको हमने पैकेट भेजा। तो वो हमें होस्ट हेडर के आगे क्या लिखा हुआ मिलता है सर, होस्ट हेडर के आगे उस डोमेन का नाम या वो एड्रेस देखने को मिलता है जहां पे ये पैकेट जा रहा है, जिसको हम ये पैकेट भेज रहे हैं।
उसके जस्ट बाद अगर आप देखें तो एक्सेप्ट नाम का एक हेडर है। ये क्या बता रहा है? तो इससे पहले कि आप बाकी के हेडर्स को समझे, एक बहुत बेसिक सी चीज हमें समझनी है कि सर जब क्लाइंट ने facebook.com लिखा तो ऑब्वियस सी बात है ये वर्ड facebook.com उसने किसी ब्राउजर में लिखा होगा। हो सकता है उसने गूगल क्रोम में लिखा हो, हो सकता है उसने फायरफॉक्स में लिखा हो, हो सकता है उसने ओपेरा मिनी में लिखा हो, यानी किसी ना किसी ब्राउजर या टूल के जरिए हम इंटरनेट चलाते हैं, करेक्ट। तो यहाँ पे अगर आप किसी भी ब्राउजर में जाके, हो सकता है इंटरनेट एक्सप्लोरर भी यूज लिया हो, अगर आप किसी भी ब्राउजर में जाके वहां पे लिखते हो, जैसे मैंने लिखा facebook.com, तो ये ब्राउजर पैकेट जनरेट करके सर्वर को भेजेगा। लेकिन इस ब्राउजर की कुछ लिमिटेशंस है। लिमिटेशंस मतलब सर ये ब्राउजर हर प्रोग्रामिंग लैंग्वेज को रीड नहीं कर सकता, हर तरीके की फाइल को नहीं समझ सकता, कहीं ना कहीं कुछ तो लिमिटेशंस होगी। तो ये ब्राउजर क्या करता है, सर्वर को बता देता है। सर्वर को ये बताता है कि सर मैं क्या-क्या चीजें सपोर्ट करता हूँ, ताकि सर्वर जब रिप्लाई दे तो वो ही रिप्लाई दे जो हम पढ़ सकते हैं, जो हम समझ सकते हैं या जो हम रीड कर सकते हैं, हमारे लिए काम का है। अगर कोई ऐसा रिप्लाई आ जाए जो हमारे लिए काम का ही नहीं है तो फिर उसका सेंस क्या बनेगा। एग्जाम्पल के तौर पे एक बहुत छोटा एग्जाम्पल हम यहाँ पे लेते हैं। मान लेते हैं क्लाइंट जो था वो इंडिया से वेबसाइट एक्सेस कर रहा था, जिसमें उस क्लाइंट को इंग्लिश लैंग्वेज समझ में आती है और हिंदी लैंग्वेज समझ में आती है, ठीक है। तो जब ब्राउजर ने पैकेट भेजा, ब्राउजर ने ये नहीं बताया कि ये कौन सी लैंग्वेज सपोर्ट करता है। एग्जाम्पल के तौर पर अगर ब्राउजर ना बताए कि हम कौन सी लैंग्वेज सपोर्ट करते हैं, हमें पता है हम तो बस इंग्लिश और हिंदी पढ़ सकते हैं, लेकिन ब्राउजर अगर ये चीज़ डिफाइन ना करे और एक पैकेज सीधा सर्वर पे भेज दे और सर्वर क्या करे कि सर्वर से जापानीज, चाइनीज या किसी भी ऐसी लैंग्वेज में, है ना, हमें रिप्लाई भेज दे, तो क्या वो रिप्लाई हमारे काम का है? यानी अगर आपके सामने एक वेबसाइट ओपन हो जिसमें कोई भी ऐसी लैंग्वेज लिखी हुई है जो आप नहीं समझ सकते, तो वो वेबसाइट हमारे काम की ही कहाँ हुई। ट्रांसलेट का ऑप्शन भी नहीं आ रहा है फिलहाल, ऐसा मान के चलना। तो सर वो वेबसाइट हमारे काम के नहीं है। इसका मतलब कि सर हम जो चीज़ें सपोर्ट करते हैं, हमारा ब्राउजर वो पहले ही सर्वर को बता देता है हेडर्स के जरिए कि सर हम ये ये फाइल्स, ये ये तरीके का डेटा सपोर्ट करते हैं, आप वैसा ही डेटा भेजोगे तो हम रीड कर पाएंगे। तो यहाँ पे अगर आप अब एक्सेप्ट हेडर को देखो, हमारे सेकंड हेडर को देखो, मैं इसको क्लियर कर देता हूँ ताकि और अच्छे से समझ आए। अब अगर हम एक्सेप्ट हेडर को देखें तो इसके आगे लिखा हुआ है इमेज स्लैश जी I F, यानी इमेज का एक्सटेंशन है ना, या आप कह सकते हो type of image, image slash J P G, यानी ये कह रहा है हमारे सर्वर को कि सर अगर आप कोई भी इमेज भेजते हो तो केवल जी I F और जे पी जी एक्सटेंशन की ही भेजना। आपने देखा होगा इमेज के एक्सटेंशन होते हैं, जैसे मान लो लोगो डॉट जे पी जी, है ना, ये क्या है, एक्सटेंशन है, इसका एंडिंग पार्ट है। लोगो डॉट पी एन जी भी हो सकता है, लोगो डॉट जी I F भी हो सकता है, है ना। तो ऐसे अलग-अलग एक्सटेंशंस यहाँ पे हो सकते हैं। हम ये कह रहे हैं कि सर हम तो केवल जी I F और जे पी जी ही सपोर्ट करते हैं। तो अब सर्वर इस बात का ध्यान रखेगा कि वो जो मुझे रिप्लाई भेजेगा उसमें जो भी इमेजेस हैं या जो भी टाइप का डेटा है वो वो ही भेजेगा जो मैं सपोर्ट करता हूँ, जी I F और जे पी जी।
आई होप सभी को एक्सेप्ट हेडर का काम समझ आया होगा। ये सर्वर को बता रहे हैं कि सर हम किस तरीके की फाइल्स या एक्सटेंशन सपोर्ट करते हैं, रीड कर सकते हैं। लेकिन इसके बाद एक और लाइन है, एक और वर्ड है जो हमसे यहाँ पे मिस हो रहा है, वो वर्ड है एस्ट्रिक स्लैश एस्ट्रिक। ये हमें क्या समझा रहा है? तो देखो एस्ट्रिक का मतलब क्या होता है? एस्ट्रिक का मतलब होता है कि यहाँ पे कुछ भी आ सकता है, एनीथिंग, कुछ भी यहाँ पे ऐड करा जा सकता है, या फिर आप कह सकते हो सब कुछ, है ना। तो इसका मतलब इस लास्ट वर्ड के जरिए हमारी एक्सेप्ट हेडर ने क्या बोला कि सर मैं किसी भी टाइप की फाइल, क्या किसी भी टाइप की फाइल या कोई भी एक्सटेंशन की फाइल सपोर्ट करता हूं। तो इसका मतलब हमने बोल दिया कि सर आप कोई भी फाइल भेज सकते हो, हम आपको बिल्कुल फ्री करते हैं उस चीज़ के लिए, आप किसी भी एक्सटेंशन का कोई भी फाइल भेजोगे तो हम रीड कर लेंगे। तो सर ये स्टार्टिंग में हमने क्यों डिफाइन करा इमेज और ये जेपीजी, ये बस एक डेमो रिक्वेस्ट है जो मैं समझा रही थी कि चीज़ें कैसे वर्क करती है। तो यहाँ पे ये चीज़ लिखी हुई थी, नहीं भी लिखते तो भी चलता क्योंकि हमने सब कुछ अलाउ कर दिया है एस्ट्रिक स्लैश एस्ट्रिक लिख कर। आई होप समझ आ गया होगा कि सर हमारा एक्सेप्ट हेडर क्या काम कर रहा है। देन हमारे पास आता है एक्सेप्ट लैंग्वेज, जिसके आगे आप साफ साफ देखोगे तो यहाँ पे ई एन यू एस यानी यू एस इंग्लिश लिखा हुआ है। इसका मतलब कि सर आप जो रिप्लाई दे रहे हो वो यूएस इंग्लिश के ही फॉर्मेट में देना है, तो हम उसको बता रहे हैं कि हम कौन सी लैंग्वेज सपोर्ट करते हैं। अगर वो किसी दूसरी लैंग्वेज में आउटपुट देता है तो ऑब्वियसली बात है सर वो हमारे लिए काम का नहीं होगा, जैसे अभी हमने एग्जाम्पल देखा था। देन हमारे पास आता है एक्सेप्ट इनकोडिंग। इनकोडिंग मतलब डेटा सिक्योरिटी है बेसिकली। डेटा को अलग अलग तरीके से लिखना, उसे कंप्रेस करना, उसे जिप करना, वो सब इनकोडिंग टेक्निक्स में काउंट करा जाता है। तो फिलहाल ये कह रहा है कि अगर आप किसी भी तरीके की डेटा सिक्योरिटी अप्लाई करके भेज रहे हो तो मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि जीजिप और डेफलेट फॉर्मेट में ही भेजी जाए ताकि मैं उसे रीड कर सकूं। ये फॉर्मेट्स क्या है, ज़्यादा डिटेल में मत जाइएगा फिलहाल। हमें बस ये समझना है कि सर अगर हमारा सर्वर किसी भी तरीके की डेटा सिक्योरिटी अप्लाई कर रहा है तो हमने उसे पहले ही बता दिया कि हम तो ये दो डेटा सिक्योरिटीज को, डेटा कंप्रेशंस को रीड कर पाते हैं, आप ऐसा ही डेटा भेजोगे तो हम समझ पाएंगे। अगर आपने कोई ऐसी हाई इंक्रिप्शन लगा दिया है जो हम डिक्रिप्ट ही नहीं कर सकते, जो हम देख ही नहीं सकते, जो हम समझ ही नहीं सकते, तो फिर वो वेबसाइट रन नहीं होगी। तो ऑब्वियस सी बात है वो हमारे लिए काम का तो नहीं माना जाएगा। देन इसके बाद हमारे पास आता है यूजर एजेंट। अब यूजर एजेंट एक बहुत ही इंपॉर्टेंट हेडर है। ट्रस्ट मी, जब मैं कह रहा हूँ इंपॉर्टेंट हेडर है तो बहुत काम आने वाला है। ये हेडर इंपॉर्टेंट क्यों है? अगर आप इसके आगे देखो तो यहाँ पे मोजिला 4.0 लिखा है। अब इसका काम क्या है मैं अच्छे से समझाता हूँ आप लोगों को कि सर जब एक ब्राउजर के जरिए, मान लेते हैं गूगल क्रोम के जरिए, आप ब्राउजर में जाके लिखते हैं Facebook dot com, Google dot com या test one zero one dot com, किसी भी डोमेन का नाम, किसी भी वेबसाइट का नाम जब आप लिखते हैं तो आपके सिस्टम से पैकेज जनरेट हो रहा है। इस पैकेट में एच टी टी पी की रिक्वेस्ट पैकेट में बहुत सारा डेटा है और एक यूजर एजेंट नाम का हेडर भी है। ये यूजर एजेंट नाम का हेडर क्या करता है कि सर ये जिस सॉफ्टवेयर के जरिए ये रिक्वेस्ट बनाई गई है उस सॉफ्टवेयर की बहुत सारी इंफॉर्मेशन लेकर सर्वर तक चला जाता है। यानी यूजर एजेंट क्या क्या इंफॉर्मेशन ले जाता है, यहाँ तो आपको काफी कम डेटा दिख रहा है, अभी मैं लाइव रिक्वेस्ट दिखाऊंगा तब आप देखोगे कि यूजर एजेंट सर हमारी क्या क्या इंफॉर्मेशन ले जाता है। ये ये बताता है कि आप कौन सा ब्राउजर यूज ले रहे हो। फॉर एग्जाम्पल सर आप गूगल क्रोम यूज ले रहे हो तो ये बताएगा कि आप गूगल क्रोम यूज ले रहे हो, उसका वर्जन क्या है कि सर 10.1.1 एग्जाम्पल के तौर पे। तो ये ये डिटेल तो बता ही रहा है, साथ ही साथ ये ये भी बता रहा है कि सर आप ऑपरेटिंग सिस्टम कौन सा यूज ले रहे हो। एग्जाम्पल के तौर पे विंडोज 10.1, ये भी बताएगा कि वो कितने बिट का ऑपरेटिंग सिस्टम है। तो इतनी सारी डिटेल्स यूजर एजेंट हर रिक्वेस्ट पैकेट में सर्वर को ले जाकर बता देता है। यानी हम जितने भी रिक्वेस्ट पैकेट सेंड करते हैं उसमें यूजर एजेंट नाम का ये हेडर, वो सॉफ्टवेयर जिसके जरिए रिक्वेस्ट बनाई गई है, वो ऑपरेटिंग सिस्टम जिसके अंदर ये रिक्वेस्ट बनाई गई है और वो कितने बिट का है, ये सारी डिटेल ले जाकर सर्वर को बता देता है। इसका मतलब हमारी इतनी इन्फॉर्मेशन तो ऐसे ही लीक हो जाती है। तो ये जो हेडर बहुत काम का है, आगे अनोनिमस रहने के लिए हम इसको चेंज करना भी सीखेंगे। देन इसके बाद हमारे पास आता है कंटेंट लेंथ, जो ये बताता है कि इस पूरे पैकेट में या बॉडी में कितना डेटा सेंड करा जा रहा है। अब बॉडी क्या है, तो सर जैसे ही ये हेडर पार्ट कंप्लीट होता है उसके बाद हमें एक छोटा सा गैप देखने को मिलेगा। ये गैप और इस गैप के जस्ट बाद आपको कुछ कंटेंट देखने को मिल सकता है, क्योंकि ये जो जगह है इसको हम कहते हैं रिक्वेस्ट बॉडी। रिक्वेस्ट बॉडी मतलब इस रिक्वेस्ट पैकेट का बॉडी पार्ट जहां पे आप जो भी कंटेंट लिखते हैं, आप फॉर्म फिल करते हैं, आप अपना डेटा सेंड करना चाहते हैं, वो यहाँ पे नॉर्मली सेंड करा जाता है। तो कुछ ऐसा दिखता है हमारा रिक्वेस्ट पैकेट। आई होप आप सभी को एक आइडिया लग गया होगा कि रिक्वेस्ट पैकेट क्या है और कैसा दिख रहा है। धीरे धीरे आप लोग इससे और फेमिलियर हो जाएंगे और जब हम इस पर टेस्टिंग परफॉर्म करेंगे, कमियां ढूंढेंगे, तो और भी आप लोगों के लिए ईजी बन जाएगा। अब यहाँ पे क्वेश्चन ये अराइज होता है कि सर हमने एक रिक्वेस्ट भेजी, यानी क्लाइंट ने कहा कि सर मुझे आपकी वेबसाइट एक्सेस करनी है या कोई पेज एक्सेस करना है या कोई भी हिस्सा, कोई भी रिसोर्स आप कह सकते हो, हमने कहा कि हमें चाहिए। इसका मतलब हमने सर्वर से कहा कि सर क्या हम आपका कंटेंट एक्सेस कर सकते हैं, तो सर्वर इसके बदले में कुछ तो रिप्लाई देगा। अब उस रिप्लाई को हम कहते हैं रिस्पॉन्स। तो एच टी टी पी रिस्पॉन्स क्या है कि सर क्लाइंट ने कोई भी चीज का रिक्वेस्ट करा हो, कुछ भी मांगा हो, है ना। एग्जाम्पल के तौर पर अगर मैं आज आपसे कहता हूं कि प्लीज सब्सक्राइब कर दीजिए, तो मैं आपसे क्या कह रहा हूँ, कुछ मांग रहा हूँ कि सब्सक्राइब कर दीजिए, है ना। जब मैं आपको ऐसा कह रहा हूँ तो आपकी मर्जी है, आप हो सकता है सब्सक्राइब करें, आप हो सकता है अभी नहीं कुछ देर बाद करें, आप हो सकता है कि नहीं करें, मतलब कुछ भी पॉसिबिलिटीज हो, आप हो सकता है अभी कर दें। इन चारों ही कंडीशंस में आप कुछ ना कुछ तो रिप्लाई देंगे, है ना। यस, नो, अभी नहीं, बाद में, नेक्स्ट टाइम, कुछ भी रिप्लाई दे सकते हैं। तो बेसिकली ये जो रिप्लाई है ये रिस्पॉन्स कहलाता है। कहने का मतलब कि हमने कोई चीज़ रिक्वेस्ट करी है, उसके बदले में कुछ भी रिप्लाई आ सकता है। हो सकता है वो काम अभी हो जाए, हो सकता है अभी ना हो, बाद में हो, हो सकता है कभी ना हो, हो सकता है कि हम ये काम कराने के ऑथोराइज ना हो, लेकिन ऐसा कोई भी रिप्लाई अगर हमें मिलता है, सर्वर कुछ भी कहता है, तो वो कहलाएगा रिस्पॉन्स ही। तो रिस्पॉन्स क्या है, इसकी डेफिनेशन देख लेते हैं। A packet providing permission to access website and content. इसको और थोड़ा मॉडिफाई और सही कर देते हैं, इस डेफिनेशन में छोटी सी गड़बड़ है, वो ये है ये कह रहा है कि एक पैकेट जो परमिशन देता है नॉर्मली आपको किसी भी वेबसाइट के कंटेंट या डेटा को एक्सेस करने की, है ना। बस सवाल ये है, कई बार ऐसा होता है कि डेटा वहां पे है ही नहीं, तो परमिशन का तो सवाल उठता ही नहीं है, दिए या नहीं दिए। तो इसकी बेस्ट डेफिनेशन क्या हो सकती है? इसकी बेस्ट डेफिनेशन होगी कि आपकी रिक्वेस्ट का जो रिप्लाई है उसको रिस्पॉन्स कहा जाता है, वो कुछ भी हो सकता है, ठीक है। I hope सभी को समझ आ गया होगा एक एचटीटीपी रिस्पॉन्स क्या होता है, आपकी भेजी हुई रिक्वेस्ट का रिप्लाई। अब सर इसके अंदर भी हमें मेथड्स देखने को मिल सकते हैं और हेडर्स एंड बॉडी पार्ट जरूर होता है, जिसके अंदर हमारे पास कंप्लीट प्रोग्राम होता है हमारी वेबसाइट का, जो हमारी डिस्प्ले पे हमें दिखता है एग्जीक्यूट होता हुआ, जो हमें अच्छी खासी ग्राफिकल वेबसाइट दिखती है, वो ग्राफिकल वेबसाइट के पीछे प्रोग्रामिंग होती है, वो प्रोग्राम हमें रिस्पॉन्स के जरिए हमारे ब्राउजर को मिलता है और वो उसे रन करता है। I hope आप सभी को रिक्वेस्ट और रिस्पॉन्स समझ आ गया होगा। अब सवाल यह है कि मेथड्स क्या है, जिसके बारे में हमने देखा था, है ना, कि गेट और पोस्ट के बारे में हमने दो वर्ड्स सुने थे, ये है क्या और ऐसे कितने मेथड्स हो सकते हैं। तो हमारे पास अब आता है टाइप ऑफ रिक्वेस्ट मेथड्स क्या क्या है। सबसे पहले हम देखते हैं यहाँ पे गेट लिखा हुआ है, जो हमने भी हमारी रिक्वेस्ट पैकेट में देखा था। इसकी डेफिनेशन कह रही है data transfer through URL easily visible and not secure, यानी सर जितना भी डेटा आप गेट के जरिए सेंड करते हैं रिक्वेस्ट में, वो सारा डेटा यूआरएल में क्लियर विजिबल होता है, जिसको हम सिक्योर नहीं मानते। तो जब भी आप अपना प्राइवेट इंफॉर्मेशन, क्रेडेंशियल्स, कुछ भी खास डेटा लिखते हैं तो आपको हमेशा रिकमेंड करा जाता है कि गेट मेथड को यूज ना लिया जाए। अब ऐसा क्यों, ये यूआरएल क्या है? तो इस चीज़ को समझने के लिए हम एक काम करते हैं, हम चलते हैं हमारे ब्राउजर पे और देखते हैं यूआरएल असल में है क्या। तो आज अगर मैं ब्राउजर पे जाऊं और मैंने लिखा WsCube Tech या फिर WsCube Tech ethical hacking page, तो ये जो आपको पूरा कंटेंट दिख रहा है, ये H T T P colon slash slash W W W dot W S cube tech dot com slash online ethical hacking course dot H T M L, ये जो पूरा कंटेंट आपको दिख रहा है, ये पूरा जो लिखा हुआ दिख रहा है, इसको हम यूआरएल कहते हैं, यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर। हर एक चीज़ का एक एड्रेस होता है और ये इस पेज का एड्रेस है, इसी को हम यूआरएल कहते हैं। अब होता यह है कि आपको गेट यूज लेने के लिए मना इस वजह से करा जाता है कि सर अगर आप कुछ ऐसा करें कि मान लेते हैं हमारे पास एक लॉगिन पेज है, ठीक है, उस लॉगिन पेज में हमारे पास यूजर नेम मांगा गया, हमसे पासवर्ड मांगा गया और एक सबमिट बटन है, ठीक है। तो आप नॉर्मली क्या करते हैं सर, यूजर नेम में अपना नाम लिखते हैं, पासवर्ड में अपना पासवर्ड लिखते हैं, लेकिन जब आप यहाँ पासवर्ड भी लिखते हैं तो आपका पासवर्ड नहीं दिखाता, वो यहाँ पे एस्ट्रिक्स लगे हुए दिखाता है, जिसका मतलब कि कुछ भी हो सकता है, करेक्ट। इसका मतलब हमें सिक्योरिटी दिखाता है, हमें लगता है यार ये तो अच्छा सेफ है, सिक्योर है, हमारा पासवर्ड लिखा हुआ शो भी नहीं कर रहा है। हम सबमिट बटन पर क्लिक करते हैं तो हमारे सिस्टम से रिक्वेस्ट पैकेज जनरेट होकर सर्वर तक जाएगा और जाके चेक करेगा ये यूजर नेम और पासवर्ड सही है कि नहीं है। लेकिन सोचो कैसा हो अगर आपको यहाँ पे ये जो ऊपर यूआरएल का टैब होता है, इस यूआरएल टैब में कुछ ऐसा लिखा हुआ दिखे, H T T P colon slash slash W W W dot W S dot com slash U equals to Ashish and p equals to one two three four. अब सोचो यहाँ पे भी आपको आपका लिखा हुआ पासवर्ड नहीं दिख रहा था, लेकिन जब आपने यूआरएल को देखा तो आपने देखा कि आपका पासवर्ड तो क्लियर टेक्स्ट में सबको विजिबल है, तो ये सेफ और सिक्योर कैसे हो सकता है? यानी ये डेटा तो किसी को भी दिख सकता है सामने, यूआरएल में तो साफ साफ दिख रहा है हमें। ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि सर ये जो पैकेट रिक्वेस्ट के जरिए सेंड करा जा रहा था सर्वर को, ये पैकेट गेट मेथड के जरिए सेंड करा जा रहा था, जो कहता है कि सारा डेटा यूआरएल में क्लियर विजिबल होगा। तो हमें इसी वजह से रिकमेंड करा जाता है कि सर कभी भी गेट मेथड के जरिए कुछ खास इंफॉर्मेशन जो होती है, क्रेडेंशियल्स जो होते हैं, जो प्राइवेट इंफॉर्मेशन, प्राइवेट डेटा होता है, वो कभी भी गेट के जरिए ना भेजा जाए। बाकी जो नॉर्मल पैकेज है वो भेजे जाए गेट के, कोई दिक्कत नहीं है। जब मैं नॉर्मली एक पेज एक्सेस कर रहा हूँ, उस पेज का एड्रेस जाएगा, मुझे कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर उस पेज में मैंने अपनी कुछ इन्फॉर्मेशन लिखी है, कोई फॉर्म फिल करा है, कोई प्राइवेट डेटा लिखा है, क्रेडेंशियल्स लिखे हैं, वो कभी भी गेट मेथड के जरिए सेंड नहीं करा जाना चाहिए। ये डेवलपर्स को भी गाइड करा जाता है और हमें भी समझाया जाता है। I hope सभी को क्लियर हुआ होगा गेट मेथड क्या है। अब बात करते हैं कि सर गेट मेथड यूज नहीं लेंगे तो क्या यूज लेंगे। तो सर जब हम गेट यूज नहीं लेते तो हमें रिकमेंड करा जाता है पोस्ट मेथड। पोस्ट में क्या हो रहा है समझते हैं। Sends user information and file in body to server using HTML forms। इसका मतलब कि सर अब आप जितनी भी डिटेल्स फिल कर रहे हो, ये सारी डिटेल्स हमारे रिक्वेस्ट का जो बॉडी पार्ट था उसमें ट्रांसफर हो रही है, जो किसी को विजिबल नहीं होती। नॉर्मली आप अगर कोई फॉर्म फिल करते हो तो क्या यूआरएल में उस फॉर्म की सारी डिटेल्स लिखी हुई दिखती है आपको? इसका मतलब कि सर अगर हम फिर से किसी वेबसाइट पे जाएं, है ना, किसी भी वेबसाइट पे जाए, अगर हम कोई फॉर्म फिल करें, जैसे हम एक काम करते हैं WsCube Tech की नॉर्मल सा एक फॉर्म फिल कर देते हैं कोई भी, हम चलते हैं यहाँ पे कॉन्टैक्ट अस में। अब अगर मैं इस फॉर्म को फिल करता हूँ, मैं यहाँ पे कुछ भी डिटेल लिख देता हूँ, ठीक है, मैंने ऐसे ही कुछ भी रैंडम डिटेल्स लिख दी है यहाँ पे। ईमेल में T at T dot com लिख देता हूँ और पर्पज़ में कुछ भी लिख देते हैं, मैसेज कुछ भी लिख देते हैं। लेकिन जब मैं सेंड मैसेज पे क्लिक करूंगा, आप ऊपर यूआरएल देख सकते हैं, फिलहाल केवल contact us dot H T M L file तक का ही एड्रेस आ रहा है। जब मैं सेंड मैसेज पे क्लिक कर रहा हूँ तो क्या हमें यहाँ पे डेटा लिखा हुआ दिख रहा है? क्या जो पैकेज सेंड हुआ हमें विजिबल है? नहीं है। तो ये गेट से ज़्यादा सेफ है। क्यों? क्योंकि ये जितना भी डेटा है ये पोस्ट के जरिए सेंड करा गया है। अब क्या इस चीज़ को हम देख सकते हैं? तो बिल्कुल देख सकते हैं। अगर मैं यहाँ पे राइट क्लिक करता हूँ और इंस्पेक्ट में जाता हूँ, एंड इंस्पेक्ट में जाने के बाद हमें इंस्पेक्ट से फिलहाल कुछ नहीं करना है। यहाँ पे आपको नेटवर्क का एक ऑप्शन दिखेगा जो नेटवर्क ट्रैफिक को एनालाइज करता है, नेटवर्क ट्रैफिक को रोक लेता है और यहाँ पे रिकॉर्ड करता है, मॉनिटर करता है, आप कह सकते हो। और अगर मैं इस पेज को फिर से सेंड करूँ, यानी मैं फिर से डिटेल्स लिखूँ यहाँ पे, ठीक है, तो हमने यहाँ कुछ डिटेल लिखी और अब अगर मैं सेंड मैसेज बटन पर क्लिक करूँगा तो आप देखेंगे यहाँ पे कि इसने कुछ डेटा रिकॉर्ड करा है, है ना। और अगर आप इस डेटा पे क्लिक करते हैं तो आप देखेंगे कि ये मेथड कौन सा यूज हुआ है, पोस्ट मेथड यूज हुआ है। रिक्वेस्ट मेथड में साफ दिखा रहा है कि पोस्ट मेथड के जरिए पैकेट भेजा गया है और उस पोस्ट में आपका जितना भी डेटा है वो सारा का सारा डेटा बॉडी पार्ट के जरिए ट्रांसफर करा गया। ये सब क्या है सर, ये सारे हमारे हेडर्स हैं, है ना। और एक खास चीज, अगर आप यूजर एजेंट हेडर को देखो तो आपको ये भी क्लियर हो जाएगा जो मैंने बताया था अभी अभी कि यूजर एजेंट हमारी डिटेल लेके जाता है। आप देख सकते हो यहाँ पे विंडोज एन टी 10.0 मेरे ऑपरेटिंग सिस्टम का वर्जन वो कितने बिट का है और मैं कौन सा ब्राउजर यूज ले रहा था, क्रोम 120.0.0, ये सारी डिटेल ये ले जाकर हमारे सर्वर को बता रहा है, जो कि हम नहीं चाहेंगे ऑब्वियसली इतनी डिटेल सर्वर को ले जाके बता दे। कैसे चेंज होगी आगे चल के देखेंगे, बट आई होप आपको समझ आ गया होगा कि रिक्वेस्ट और रिस्पॉन्स क्या है, कैसा दिखता है। ये रहे रिस्पॉन्स के हेडर्स और ये रहे सारे रिक्वेस्ट के headers, accept, accept language, accept encoding और कुछ और भी हेडर्स है जिसके बारे में अभी आपको आइडिया नहीं और जानने की जरूरत भी नहीं पड़ेगी। और अगर मैं ऊपर ajax dot P H P में आऊँ जहाँ पे हमारा डेटा में देखने को मिल सकता है, तो मेथड तो पोस्ट बता ही रहा है, लेकिन यहाँ पे अगर आप आए तो आप देख सकते हैं आपने जो डिटेल लिखी थी वो सारी दिखा रहा है। लेकिन क्यों दिखा रहा है, क्योंकि मेरा ही ब्राउजर है और पोस्ट का डेटा वो यहाँ पे शो कर रहा है। ये डेटा यूआरएल में देखने को नहीं मिलेगा तो नॉर्मल से ज्यादा सेफ है, ठीक है। ऐसा नहीं है 100% सेफ है, गेट के कंपैरिजन में पोस्ट ज्यादा सेफ है। तो आई होप आप सभी को ये पार्ट तो समझ आ गया होगा। तो अब हम कुछ बाकी के मेथड्स को भी देख लेते हैं, क्योंकि हमने रिक्वेस्ट को रोकना और एनालाइज करना ये भी साथ साथ समझ लिया है। अब बात आती है हमारे पुट मेथड की, और पुट मेथड में एक चीज हमें समझनी पड़ेगी कि सर साइबर सिक्योरिटी में दो ऐसे मेथड्स हैं जिनको मोस्ट डेंजरस मेथड कहा जाता है। अब डेंजरस मेथड क्यों कहा जाता है, बिकॉज इस, ये मेथड्स किसी भी यूजर को, किसी भी हैकर को अगर दिख गए या मिल गए तो उसकी मदद से वो हमारे सिस्टम का यानी सर्वर का बहुत नुकसान कर सकता है। तो इन डेंजरस मेथड्स को यूज लेने से या परमिशन देने से, लोगों को इसको एक्सेस करने की परमिशन देने से मना करा जाता है डेवलपर्स को। कौन कौन से मेथड है, तो सर उसमें सबसे पहला मेथड है पुट। याद रखिएगा कई एग्जाम्स में भी, साइबर सिक्योरिटी एग्जाम्स में पूछा जाता है कि मोस्ट डेंजरस मेथड्स कौन कौन से माने जाते हैं, तो उनमें सबसे पहला मेथड है पुट। पुट डेंजरस क्यों है, इसकी डेफिनेशन के जरिए देखते हैं। यहाँ पे लिखा हुआ है replaces all current representations of the target resources with the uploaded content. यानी ये क्या कर रहा है, अगर इजी लैंग्वेज में आपको समझाऊं तो सर पुट मेथड के जरिए हमें परमिशन मिल जाती है कि एक सर्वर पे उस पर्टिकुलर हिस्से में जिस एड्रेस को हम एक्सेस कर रहे थे वहां पे हम कुछ कंटेंट अपडेट कर सकते हैं, या आप कह सकते हो अपलोड कर सकते हैं। और अगर मेरे पास ऐसी पावर्स आ गई कि मैं सर्वर सिस्टम पे, यानी जिसकी वेबसाइट है उसके सिस्टम पे कुछ भी कंटेंट अपडेट कर सकता हूँ, अपलोड कर सकता हूँ, ओवरराइट कर सकता हूँ बेसिकली, तो मैं वहाँ पे कोई मिलिशियस प्रोग्राम भेज दूंगा, कोई वायरस, जो आप अभी समझ पाएंगे फिलहाल, ऑल्दो मिलिशियस प्रोग्राम कहते हैं उन्हें, लेकिन अगर मैं कोई ऐसा प्रोग्राम जो सिस्टम का नुकसान कर सकता है सिस्टम पे भेज देता हूँ पुट मेथड की वजह से, तो ये तो लॉस है क्योंकि पूरा सिस्टम हैक हो जाएगा, फिर पूरा सिस्टम खराब हो सकता है। इसी वजह से पुट मेथड को मोस्ट डेंजरस मेथड कहा जाता है, क्योंकि इसकी मदद से एक अटैकर को कंटेंट अपलोड करने की परमिशन मिल जाती है, अपडेट करने की परमिशन मिल जाती है सर्वर पे।
आई होप सभी को समझ आ गया होगा। देन इसके बाद हमारे पास जो सेकंड मोस्ट डेंजरस मेथड आता है वो है डिलीट। डिलीट क्या है? सेकंड मोस्ट डेंजरस मेथड है। क्यों है? तो इसकी डेफिनेशन देखते हैं। Remove all current representations of the target resources given by a URI. इसका नाम काफी हद तक खुद ही डिफाइन कर रहा है। डिलीट मेथड का काम है कि सर इसके आगे आप जो भी एड्रेस दोगे, जिस भी रिसोर्स का, जिस भी फाइल का, जिस भी कंटेंट का आप एड्रेस दोगे, ये उसको डिलीट करने की ताकत रखता है, हटाने की ताकत रखता है। इसका मतलब मैं सर्वर का कोई भी कंटेंट डिलीट कर सकता हूँ, मैं उसके सिक्योरिटी प्रोग्राम डिलीट कर सकता हूँ, जो कि बहुत ज़्यादा डेंजरस साबित होगा सर्वर के लिए। तो इस मेथड को सेकंड मोस्ट डेंजरस मेथड कहा जाता है। एंड आई होप आप सभी को पुट एंड डिलीट अच्छे से क्लियर हो गए होंगे। अब बात करते हैं ऑप्शंस मेथड की कि सर ये ऑप्शंस मेथड क्या है। तो इसकी डेफिनेशन क्या रही है, describes the communication options for the target resources. यानी सर जब आप कम्युनिकेट कर रहे हो तो उससे रिलेटेड कुछ ऑप्शंस आपको शो करता है ऑप्शंस नाम का मेथड। क्या आप इस कनेक्शन में क्या क्या कर सकते हैं, एक्टिव है कि नहीं है, क्लोज हो चुका है कि नहीं हो चुका है, एक्टिव रखना है कि नहीं रखना है, ऐसे कुछ फंक्शंस आपको ऑप्शंस मेथड प्रोवाइड करता है। देन इसके बाद हमारे पास आता है ट्रेस मेथड, जो कि मोस्ट डेंजरस मेथड तो नहीं कहा जाता, पर यह मेथड भी हैकर्स की काफी काम का है। क्यों काम का है, इसकी डेफिनेशन देखते हैं। Performs a message loop back test along the path to the target resources. यानी ये कह रहा है कि सर आपको अगर कोई फाइल डिलीट करनी है तो आपके पास उसका एड्रेस होना चाहिए, अगर आपको कोई कंटेंट अपडेट करना है तो आपको उस जगह का एड्रेस पता होना चाहिए जहां आप कंटेंट अपडेट कर रहे हो। यानी दोनों ही केसेस में हमारे पास यूआरएल जिसका मतलब एड्रेस होता है वो होना जरूरी है। तो अक्सर कई चीज़ों का एड्रेस हमें नहीं मिलता, मुझे नहीं पता कि ये पेज कहाँ पड़ा है, ये पेज कहाँ पड़ा है सर्वर पे, क्योंकि मैं तो सर्वर को भी हैक नहीं किया है। लेकिन ट्रेस मेथड की मदद से सर हमें किसी भी रिसोर्स का एड्रेस मिलने में मदद मिल जाती है। एक तरीके से जब हम कोई फाइल को फाइंड करते हैं, सर्च करते हैं, कुछ वैसा है, तो ट्रेस की मदद से हमें यूआरएल्स मिल जाते हैं और फिर हम यूआरएल की मदद से डिलीट भी कर सकते हैं, अपडेट भी कर सकते हैं, अगर वो मेथड्स हमें दिए गए हैं तो। तो ट्रेस हमें इन्फॉर्मेशन गैदरिंग में काफी हेल्प कर रहा है। आई होप क्लियर हुआ होगा आपको। देन इसके बाद हमारे पास आता है कनेक्ट मेथड। इसकी डेफिनेशन कहती है establish a tunnel to the server identify by a given URI. यानी सर जो भी यूआरएल दी गई है उससे कनेक्शन बनाना है कि नहीं बनाना है, टीसीपी को ये चीज गाइड करनी है कि नहीं करनी है, ये काम कनेक्ट मेथड करता है। कि इस वीडियो में हम देखने वाले हैं डोमेन नेम एंड डीएनएस के बारे में। अभी तक हमने जितना भी नेटवर्किंग पढ़ा उसमें हमें इतना समझ आया कि हम एचटीटीपी रिक्वेस्ट रिस्पॉन्स के जरिए कम्युनिकेशन करते हैं, जिसमें आईपी, पोर्ट्स, प्रोटोकॉल्स हर कोई अपना रोल प्ले करता है। अब हम ये समझने वाले हैं कि जब हम एक नाम लिखते हैं, डोमेन नेम लिखते हैं, तो हम सर्वर तक पहुंचते कैसे हैं एंड डोमेन नेम होता क्या है। सबसे पहले हम देखेंगे डोमेन नेम क्या है, फिर देखेंगे डीएनएस क्या होता है, देन हम देखेंगे रिकॉर्ड्स डीएनएस के अंदर क्या होते हैं और क्या काम आते हैं, और हम फाइनली देखेंगे जोन फाइल नाम की एक बहुत ही इंपॉर्टेंट और काम की फाइल को। अब पहले पार्ट पे अगर हम बढ़ें कि एक डोमेन क्या है, तो हम बहुत इजीली समझ सकते हैं कि सर जब हम एक वेबसाइट को एक्सेस करते हैं तो हमें उसका नाम लिखना होता है।
और ऐसा इसलिए करना होता है क्योंकि हमें उसका आईपी एड्रेस याद नहीं रह सकता। और इसी कंसेप्ट को अच्छे से क्लियर करेंगे, पहले इस पॉइंटर को समझ लेते हैं कि डोमेन सर और कुछ नहीं है, एक आईपी का नाम है। क्यों रखा गया? ताकि आपको इजीली याद रह सके। एग्जाम्पल के तौर पे Google dot com, Facebook dot com, W S cube tech dot com, ये सब क्या है? ये सब डोमेन नेम्स है। अब इसकी जरूरत क्यों पड़ी है, स्टार्ट कहाँ से हुआ? तो हुआ यहाँ पे कुछ ऐसा स्टूडेंट्स कि एक डेवलपर था, है ना, डेवलपर ए मान लेते हैं, हमने इसको एक नाम दिया ए। ये जो डेवलपर है इसने क्या करा सर, इसने ग्रुप ऑफ वेब पेजेस बनाए। अब आप सभी से मेरा क्वेश्चन है, ग्रुप ऑफ वेब पेजेस को हम क्या कहते हैं? यानी खूब सारे वेब पेजेस को कंबाइन करेंगे तो क्या बनेगा? एक वेबसाइट। वेरी गुड। तो सर इसने एक वेबसाइट बनाई और ये वेबसाइट इसने अपने सिस्टम पे ले जाकर रख दी। अब सवाल ये है कि इसके सिस्टम पे ये वेबसाइट पड़ी है, इसके सिस्टम के पास खुद की जो आइडेंटिटी है, मैं थोड़ी और डिटेल दे देता हूँ, इसके सिस्टम के पास खुद की जो पहचान है वो है प्राइवेट आईपी एड्रेस। एग्जाम्पल के तौर पे मान लो one nine two one six eight dot zero dot ten, उसके अलावा सर उसके पास है मैक एड्रेस और उसके अलावा उसके पास है लोकल होस्ट, है ना, जिसका आईपी होता है one two seven dot zero dot zero dot one. Question मेरा आप सभी से ये है कि क्या बीइंग अ नॉर्मल यूजर, आप जो अपने घरों पे बैठे हैं, अलग-अलग स्टेट्स में बैठे हैं, अलग-अलग कंट्रीज में बैठे हैं, क्या आप लोग इस वेबसाइट को एक्सेस कर सकते हैं डायरेक्ट? क्या आप लोग ये वेबसाइट जो इस डेवलपर ने, डेवलपर ए ने बनाई है, क्या आप उसे एक्सेस कर पाएंगे? नहीं कर पाएंगे। क्यों नहीं कर पाएंगे? क्योंकि सर हमें आईपी का रूल याद रखना पड़ेगा। आईपी का रूल ये कहता है कि आप प्राइवेट आईपी से केवल और केवल प्राइवेट आईपी की ही बात करा सकते हो, वो भी उसकी रेंज में, यानी लोकल एरिया नेटवर्क में, और आप लोग तो वाइड एरिया नेटवर्क में बैठे हैं। तो क्या ये पॉसिबल है कि हम इस सिस्टम से किसी भी तरीके से कम्युनिकेट कर सके डायरेक्ट? डायरेक्ट तो पॉसिबल बिल्कुल नहीं है। आईपी का रूल तो नहीं ब्रेक होगा, इसका मतलब हमारे पास पब्लिक आईपी होनी चाहिए, तब हम कम्युनिकेशन कर सकते हैं। तो हमारे इस डेवलपर को जब ये बात समझ आई तो उसने क्या करा, उसने एक सिस्टम परचेज करा। तो यहाँ पे एक बार इसको क्लियर करते हैं, कैसा सिस्टम परचेज करा। तो सर उसने एक सिस्टम परचेज करा जिसके पास एक पब्लिक स्टैटिक आईपी एड्रेस है। स्टैटिक मतलब जो चेंज नहीं होती, है ना। Public static IP address example के तौर पे हम मान लेते हैं four dot four dot four dot four. अब इस सिस्टम के पास एक पब्लिक आईपी एड्रेस है four dot four dot four dot four. इसने अपनी वेबसाइट को ले जाकर यहाँ पे अपडेट कर दिया, अपलोड कर दिया। ये यहाँ पे इसकी वेबसाइट अपलोड हो चुकी है। अब मेरा क्वेश्चन ये है कि बीइंग अ नॉर्मल यूजर फिर से क्या आप चाहे किसी भी कंट्री में हो, किसी भी स्टेट में हो, कितना भी दूर हो या पास हो, इंटरनेट की मदद से क्या इस सिस्टम से बात कर सकते हो? सर डेफिनेटली कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि हमारे ब्रॉडबैंड के पास पब्लिक आईपी है और इनके पास भी पब्लिक आईपी है। अब बस इशू यहाँ पे ये हुआ कि मैंने तो फिलहाल बहुत ईजी आईपी एड्रेस रखा है, लेकिन अगर कोई ऐसा आईपी एड्रेस होता तो one two eight dot two one one.
dot two one zero dot one twenty one. तो क्या हमें ये आईपी एड्रेस याद रहता? एक याद रह भी जाता तो बाकी के आईपी एड्रेस याद रखना पॉसिबल नहीं होता। इसी काम को आसान करने के लिए इन आईपी को नाम दे दिया गया, डोमेन नेम दे दिया गया, जैसे Google dot com, Facebook dot com या जो भी आपको डोमेन नेम पता है, ताकि हमें आईपी याद ना रखनी पड़े। बट यहाँ पे एक और क्वेश्चन क्रिएट होता है, सर ये नाम खरीदा कैसे गया, ये जो नाम है ये कैसे रखा गया? तो इस पार्ट को बहुत अच्छे से समझिएगा, मैं यहाँ पे इसको एक्सप्लेन कर रहा हूँ। तो हमें पता है हमें आईपी याद नहीं रहेगा, डेवलपर को पता है कि उसको अब एक नाम खरीदने की जरूरत है ताकि लोग उसकी वेबसाइट तक इजीली पहुंच सके, आईपी याद रखने का इशू ना हो, लोगों को ऐसा ना करना पड़े। तो डेवलपर ने क्या करा, वो किसी वेबसाइट पर गया, जैसे मान लो वो गोडैडी पे गया, है ना, गोडैडी वेबसाइट पर गया और वहां पे जाके उसने बोला कि मुझे एक नाम परचेस करना है अपनी वेबसाइट के लिए, डोमेन नेम परचेस करना है। तो गोडैडी ने इससे कुछ डिटेल्स मांगी, जैसे रजिस्ट्रेशन कराया डेवलपर से, और उसके बाद उसको कुछ अकाउंट क्रेडेंशियल्स दे दिए, यानी यूजर नेम और पासवर्ड दे दिया, साथ ही साथ एक नाम भी दे दिया, एक डोमेन नेम भी दे दिया। एग्जाम्पल के तौर पे मान लेते हैं डब्ल्यू एस डॉट कॉम, ये डोमेन नेम परचेज करा इस यूजर ने यानी डेवलपर ए ने अपने सर्वर के लिए। अब इसको ध्यान से देख के बताओ, क्या इस डोमेन नेम में इस डेवलपर के अलावा क्या कुछ भी कॉमन है? यानी क्या इन दोनों के बीच में कोई भी कनेक्शन बना हुआ है? फिलहाल कोई भी कनेक्शन नहीं है। उसने जो सर्वर है यानी सिस्टम जिसके पास पब्लिक आईपी एड्रेस है वो अलग जगह से खरीदा, उसने जो नाम है वो गोडैडी से खरीदा, तो दोनों के बीच में कोई कनेक्शन नहीं है। लेकिन सर इस यूजर को क्रेडेंशियल्स दे रखे थे, उसका यूजर नेम और पासवर्ड, जिसकी मदद से वो क्या करता है, डोमेन के जो सेटिंग्स का पेज है, ये जो डोमेन नेम है इसकी सेटिंग्स के पेज में पहुंच जाता है, जिस सेटिंग का नाम है डोमेन मैनेजर। क्या नाम है सर? Domain manager. और इस डोमेन मैनेजर सेटिंग के जरिए ये क्या कर सकता है, अपने डोमेन से रिलेटेड सारी कॉन्फ़िगरेशंस यानी सारी सेटिंग्स कर सकता है, बता सकता है डोमेन को उसको किसके साथ और कैसे काम करना है। तो यहाँ पे जितनी भी सेटिंग्स है उन सबको हम कहते हैं रिकॉर्ड्स। क्या कहते हैं? रिकॉर्ड्स कहते हैं सर। जैसे A record, M X record, T X T record. अब ये सब है क्या और इनका काम क्या है, ये अब हम डिटेल में समझेंगे कि रिकॉर्ड्स क्या होते हैं और किस रिकॉर्ड में किस तरीके का डेटा आता है। फिर भी अगर इन शॉर्ट आपको समझाऊं तो आपके सामने आज अगर मैं एक फॉर्म ओपन करता हूं जहां पे नेम इक्वल्स टू लिखा हुआ है, कॉन्टैक्ट नंबर इक्वल्स टू लिखा हुआ है और एड्रेस इक्वल्स टू लिखा हुआ है, तो आप क्या करेंगे सर? नेम में अपना नेम फिल करेंगे, कॉन्टैक्ट नंबर में कॉन्टैक्ट नंबर और एड्रेस में एड्रेस। ऐसा तो नहीं करेंगे ना कि नेम में एड्रेस लिख दिया, कॉन्टैक्ट नंबर में एड्रेस लिख दिया या अपना नाम लिख दिया, ऐसी हम गलती तो नहीं करेंगे यहाँ पे। तो वैसा ही सर यहाँ पे भी कुछ कॉलम्स हैं जिनको हम रिकॉर्ड्स कहेंगे, जिनके अंदर कुछ फिक्स टाइप का डेटा आना चाहिए और जो डेटा वो सपोर्ट करते हैं वही डेटा मेंशन करेंगे। सो आइए देखते हैं records in DNS and their use. सबसे पहले रिकॉर्ड का नाम है ए रिकॉर्ड। ए रिकॉर्ड क्या है सर? ए के आगे लिखा हुआ है आईपी ऑफ डोमेन नेम। इसका मतलब आपने एक डोमेन खरीदा था, उससे रिलेटेड आप सेटिंग्स में गए जहां पे ए इक्वल्स टू लिखा हुआ है और ए रिकॉर्ड क्या रहा है कि मेरे अंदर आपको आईपी एड्रेस लिखना है, यानी इस कॉलम में हमें क्या लिखना है, यहाँ पे हमें आईपी लिखना है और किसका लिखना है, सर्वर का लिखना है। इसका मतलब आप इस डब्ल्यू एस डॉट कॉम नाम के डोमेन को जिस भी सर्वर के साथ कनेक्ट करना चाहते हैं, जिस भी सिस्टम के साथ जोड़ना चाहते हैं, आप उसका आईपी एड्रेस ए रिकॉर्ड में जाके लिख दोगे तो उससे उसको पता पड़ जाएगा कि उसको किस सर्वर के साथ जुड़ के काम करना है। यानी जब भी हम डब्ल्यू एस डॉट कॉम लिखेंगे तो हमें किस सर्वर पर जाना है, ये ए रिकॉर्ड को आइडिया रहेगा, या डी एन एस को पता पड़ जाएगा। डी एन एस क्या है ये अभी और अच्छे से समझेंगे, ठीक है। आई होप ए रिकॉर्ड समझ आ गया होगा। ए रिकॉर्ड के अंदर क्या आता है, आईपी ऑफ डोमेन नेम। आपके डोमेन को आप जिस सिस्टम से जोड़ना चाहते हैं उसका आईपी आप लिख देते हैं। देन आता है सी नेम। एक बहुत ही इंटरेस्टिंग रिकॉर्ड है सी नेम। इसकी डेफिनेशन क्या है, forwards domains and sub domains to another domain. यानी ये क्या करता है, हमारे साथ अक्सर ऐसा हुआ होगा जब हम किसी वेबसाइट पे विजिट करते हैं तो मान लेते हैं हम WsCube Tech की वेबसाइट पे गए और उस वेबसाइट पे कोई मेंटेनेंस का वर्क चल रहा था, कुछ काम चल रहा था, तो वो वेबसाइट जो है वो अच्छे से काम नहीं कर रही थी, है ना, अपनी फंक्शनिंग अच्छे से नहीं कर रही थी। तो उस दौरान जो वेबसाइट का एडमिन है या डेवलपर्स है वो नहीं चाहते कि जितने भी यूजर्स उस वक्त उस वेबसाइट पर आए उन्हें बैड एक्सपीरियंस मिले, है ना, वो नहीं चाहते कि उन्हें कोई बुरा एक्सपीरियंस मिले। तो वो क्या करेंगे, कुछ टाइम के लिए उन लोगों को कहीं और रीडायरेक्ट कर सकते हैं, कहीं और भेज सकते हैं, अपनी दूसरी वेबसाइट पे भेज सकते हैं। तो उनने क्या करा कि W S cube tech dot com पे जितने भी लोग आ रहे थे उस टाइम पे जब वेबसाइट में काम चल रहा था, उनने उन सभी लोगों को courses dot W S cube tech dot com नाम की वेबसाइट पे रीडायरेक्ट कर दिया। ऐसा करने पे क्या हुआ, लोगों को कोई ज़्यादा बुरा एक्सपीरियंस नहीं मिला, लोग दूसरी वेबसाइट पे गए जो अपने बेसिक काम करने थे वो करे, और नहीं भी करे तो कुछ खास लॉस नहीं हुआ। तो यहाँ पे क्या हुआ, हम जा कहीं और रहे थे, हमें कहीं और भेज दिया गया, रीडायरेक्ट कर दिया गया। ये रीडायरेक्शन सी नेम की मदद से भी पॉसिबल है। और ऐसा कहने के पीछे रीजन ये है कि रीडायरेक्शन अलग-अलग तरीकों से हो सकता है। फिलहाल सी नेम से भी पॉसिबल है। सी नेम का कहना है कि अगर आपने मेरे कॉलम में किसी भी डोमेन का नाम लिखा, Google dot com, courses dot W S cube tech dot com या किसी भी डोमेन का नाम लिखा, तो जब कोई आपके ओरिजिनल डोमेन पर आएगा जो कि डब्ल्यू एस डॉट कॉम था, तो मैं उस यूजर को उस डोमेन पे रीडायरेक्ट कर दूंगा जो आपने मेरे अंदर लिखा है, मेरे कॉलम के अंदर लिखा है। ये सी नेम का काम है, रीडायरेक्शन का सी नेम का काम है। आई होप समझ आ गया होगा सभी को। देन हमारे पास आता है एम एक्स रिकॉर्ड, जिसका फुल फॉर्म है मेल सर्वर रिकॉर्ड। यहाँ पे आप देख सकते हो direct mail to email server. अब होता क्या है, इस चीज को और अच्छे से एक्सप्लेन करने की कोशिश करेंगे हम, ध्यान से समझिएगा। होता यहाँ पे ये है कि सर जब भी आप एक डोमेन परचेज करते हैं तो वो डोमेन अपने साथ आपको कई सारे नए यूजर्स, ईमेल के यूजर्स, है ना, कौन से यूजर्स, मेलिंग के लिए जो हमारे ईमेल एड्रेसेस होते हैं, ईमेल अकाउंट्स होते हैं, वो कई सारे यूजर्स प्रोवाइड कर सकता है। आपने देखा होगा आपको अगर किसी भी कंपनी से मेल आता है तो उसका एक्सटेंशन जो है वो एट जी मेल डॉट कॉम नहीं होता। जैसे होगा, देखो कैसा होगा मेल आपका, H R at W S dot com. अब सर यहाँ पे जी मेल डॉट कॉम क्यों नहीं है, हमारी जो ईमेल एड्रेसेस है उनमें तो at the rate Gmail dot com आता है, एट जी मेल डॉट कॉम आता है। यहाँ पे H R at W S dot com क्यों लिखा हुआ है? क्योंकि सर ये जो नाम है, ये जो पूरा ईमेल एड्रेस है, ये जीमेल से नहीं मिला है हमें, ये नाम हमें हमारे डोमेन ने दिया। यानी एक डोमेन के पास ताकत होती है, पावर होती है कि वो खूब सारे यूजर्स क्रिएट करवा सकता है ईमेल के।
तो हमने क्या करा, जितने भी ईमेल बनाए, कैसे बनाए, डोमेन की मदद से बनाए, और उसके लिए डोमेन खुद का मेल सर्वर देता है। क्या देता है? खुद का मेल सर्वर। यानी हमारे पास एक मेल सर्वर है जिसके अंदर हम हमारे डोमेन से जुड़े हुए कई सारे ईमेल एड्रेसेस बना सकते हैं। लेकिन वो मेल सर्वर इतना अच्छा नहीं है, उसका जीयूआई इतना अच्छा नहीं है, उसकी वर्किंग इतनी अच्छी नहीं है। तो हम चाहेंगे कि फ्यूचर में अगर मुझे मेरे इस मेल के जरिए H R W S dot com के जरिए मुझे अगर किसी को मेल करना है तो इंटरफेस अच्छा मिले, एक ऐसा सॉफ्टवेयर मिले जो मेलिंग करने के लिए बेस्ट है या फिर बहुत अच्छा है। अब अगर यही क्वेश्चन मैं आपसे पूछना चाहूँ कि अगर आज के टाइम पे आप कोई मेल भेजना चाहो किसी को भी अपनी नॉर्मल आईडी से, तो कौन सा सॉफ्टवेयर यूज लेंगे? सर हम तो जीमेल यूज लेंगे। तो वैसे ही हम भी चाहते थे कि सर हमारे पास ईमेल तो है लेकिन हम उसको जीमेल के जरिए यूज लें, लेकिन इस काम को करने के लिए हमें हमारे डोमेन से परमिशन तो लेनी पड़ेगी। तो हम क्या करते हैं, एमएक्स रिकॉर्ड के अंदर जीमेल का एड्रेस डाल देते हैं, जीमेल का एक नाम है वो ऐड कर देते हैं, जिससे हम हमारे डोमेन से परमिशन ले रहे हैं, या जिसका मतलब ये है कि हम हमारे डोमेन से परमिशन ले रहे हैं कि हम फ्यूचर में जीमेल के जरिए भी मेल्स सेंड कर सकते हैं। आपके बनाए हुए नाम हम गूगल जैसे सॉफ्टवेयर के जरिए, जीमेल जैसे सॉफ्टवेयर के जरिए यूज ले सकते हैं। तो अप्रूवल के लिए हम एमएक्स रिकॉर्ड के अंदर जीमेल का जो नाम है वो मेंशन कर देते हैं, ताकि हमारा डोमेन अपने नाम हमें दूसरे सॉफ्टवेयर के जरिए, थर्ड पार्टी सॉफ्टवेयर के जरिए यूज लेने दे। आई होप सभी को क्लियर होगा। देन हमारे पास आता है टीएक्सटी रिकॉर्ड, जिसके अंदर लिखा हुआ है एनी टेक्स्ट बाय एडमिन। इसका मतलब कि हमारा जो डेवलपर है जिसका डोमेन था वो जो चाहे यहाँ पे लिख सकता है, कोई दिक्कत नहीं है, है ना। यानी जिसने नाम खरीदा था वो यहाँ जो चाहे लिख सकता है, वो कोई गाना भी लिख सकता है, वो अपने डोमेन के बारे में भी लिख सकता है, वो अपने बारे में भी लिख सकता है, या कोई बाउंडेशन नहीं है, ये कमेंट की तरह है, जो चाहे लिख सकते हो, कोई बाउंडेशन नहीं है कि आपको यही लिखना पड़ेगा। देन हमारे पास आता है एन एस रिकॉर्ड। अब एन एस के अंदर लिखा हुआ है नेम सर्वर। इन शॉर्ट अगर मैं आपको समझाऊं तो आपके डोमेन नेम को कुछ और दो छोटे नाम में डिवाइड कर दिया जाता है ताकि आपका जो डेटा है वो बहुत ही सही तरीके से सर्वर तक पहुंचे या डीएनएस जो है आपसे रिलेटेड कुछ डिटेल्स कलेक्ट कर सके। ये नेम सर्वर्स कैसे दिखते हैं, कुछ ऐसे N S one dot W S dot com, N S two dot W S dot com. तो यहाँ पे ये दो नेम सर्वर्स है जो हमारे डोमेन से जुड़े रहते हैं, है ना, जो हमें सर्वर तक पहुंचाएंगे। अब इसमें खास बात यह है कि ये हमारे लिए क्यों यूजफुल है, ये इन्फॉर्मेशन हमारे लिए क्यों काम की है। cybersecurity में हमें रिकमेंड करा जाता है कि सर आपके डोमेन के मिनिमम दो नेम सर्वर्स होने चाहिए, क्योंकि कुछ स्पेशल टाइप के डॉस अटैक्स है जिससे डेटा एक साथ बहुत सारा आता है तो आपके सिस्टम्स को इशू हो सकता है, आपके सर्वर्स को इशू हो सकता है, है ना, क्रैश हो सकते हैं, खराब हो सकते हैं, स्लो हो सकते हैं। तो उससे बचने के लिए अगर आप दो नेम सर्वर्स रखोगे तो डेटा डिवाइड हो जाएगा, जिससे उसकी पावर कम हो जाएगी। तो हमें at the end cyber security perspective से देखें तो रिकमेंड करा जाता है कि मिनिमम एक डोमेन के दो नेम सर्वर्स तो होने ही चाहिए, उससे ज़्यादा हो सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है।
आई होप ये पार्ट भी सभी को क्लियर होगा। देन हमारे पास आता है एस ओ ए रिकॉर्ड, और एस ओ ए रिकॉर्ड हमें क्या इन्फॉर्मेशन देता है, तो इसकी डेफिनेशन क्या रही है, admin information about a domain. इसका मतलब आपका जो डोमेन है उसके एडमिन की जो इन्फॉर्मेशन है वो एस ओ ए रिकॉर्ड के अंदर ऐड होती है। और ऐसा क्यों होता है कि सर अगर फ्यूचर में हमारे डोमेन में कोई भी इशू हुआ तो हम किससे कनेक्ट करेंगे, यानी अगर एक यूजर किसी वेबसाइट को चला रहा है और डोमेन में कनेक्शन नहीं बन रहा, डोमेन अच्छे से वर्क नहीं कर रहा है, तो एटलीस्ट किसी एडमिन का कोई ईमेल एड्रेस या कोई डिटेल होनी चाहिए ताकि उसे ये चीज़ रिपोर्ट करी जा सके, तो वो डिटेल एस ओ रिकॉर्ड के अंदर ऐड करी जाती है। उसके बाद सर हमारे पास आता है S R V. S R V की डेफिनेशन कहती है specific port for specific services, और ये बहुत काम का रिकॉर्ड है हमारे लिए, तो यहाँ पे ध्यान दीजिए। और ये रिकॉर्ड हमारे लिए बहुत यूजफुल रिकॉर्ड है, तो यहाँ पे फोकस करिएगा कि सर होता यह है, हमें पता है एक सिस्टम में बहुत सारी पोर्ट्स ओपन होती है और वो पोर्ट एक हैकर के लिए बहुत काम किया। अगर किसी हैकर को पता पड़ गया कि मेरे सिस्टम में एंटर होने के लिए कौन-कौन से रास्ते ओपन है, तो वो सिस्टम का मिसयूज लेके उसे हैक कर सकते है, ओपन पोस्ट के जरिए कमियां ढूंढ के सिस्टम को हैक कर सकता है। तो यहाँ पे ये डिटेल हमें एस आर वी रिकॉर्ड में कभी कभार देखने को मिल जाती है कि हमारे सर्वर पे कौन-कौन सी पोर्ट्स ओपन है और वहाँ पे क्या सॉफ्टवेयर रन कर रहे हैं। अगर इन्फॉर्मेशन दिख जाए तो फिर ये डेवलपर के लिए गलत है, उसके लिए हार्मफुल है, ये इन्फॉर्मेशन एक वल्नरेबिलिटी का रूप ले सकती है। तो उम्मीद है एस आर वी रिकॉर्ड भी क्लियर हो गया होगा कि इसके अंदर सर हमें ओपन पोस्ट और सर्विसेज की इन्फॉर्मेशन मिल सकती है जो कि हमारे सर्वर की, जो कि नहीं मिलनी चाहिए, है ना। देन हमारे पास आता है पीटीआर रिकॉर्ड, एक और इंटरेस्टिंग रिकॉर्ड। ये इंटरेस्टिंग क्यों है, इसकी डेफिनेशन कह रही है provides domain name in reverse lookup. अब सोचो अगर कैसा हो, एक अटैकर आए, है ना, तो ये एक अटैकर आया, अटैकर ने क्या करा, उसने डब्ल्यू एस डॉट कॉम को स्कैन करा, यानी डब्ल्यू एस डॉट कॉम के पास कुछ पैकेज भेजे जो यहाँ से इंफॉर्मेशन लेकर आएंगे। लेकिन जब ये पैकेज इंफॉर्मेशन लेकर आए तो यहाँ पे गूगल डॉट कॉम लिखा हुआ आया। ऐसे में क्या होगा, हमारा जो अटैकर था वो कंफ्यूज हो जाएगा, वो कहेगा मैंने तो डब्ल्यू एस डॉट कॉम से डेटा मांगा था, मेरे पास गूगल डॉट कॉम पर डेटा क्यों आ रहा है। तो ये जो कंफ्यूजन है ये क्रिएट करने में पीटीआर रिकॉर्ड हमारे काम आता है। पीटीआर का मतलब है पॉइंटर, वो किसी और की तरफ पॉइंट कर देता है, है ना। इसका मतलब ये है कि सर जैसे ही हमारा डेटा जा रहा होता है वो वहां पे नाम किसी और का दिखा देता है, बस इतना डिफरेंस है कि नाम किसी और का दिख रहा है, तो ये कंफ्यूजन क्रिएट करता है। सो आई होप स्टूडेंट्स ये कुछ डीएनएस रिकॉर्ड्स आप सभी को क्लियर हो गए होंगे। अब सवाल ये है कि डीएनएस असल में क्या है, हमें डोमेन की सेटिंग्स तो समझ आ गई, अब बात करते हैं डीएनएस के बारे में कि डीएनएस है क्या। डीएनएस का फुल फॉर्म है डोमेन नेम सिस्टम। इसको sir address book of internet भी कहा जाता है। ये क्या करता है सर, आप जितने भी डोमेन नेम लिखते हो ना, वो असल में डोमेन किस आईपी से जुड़ा हुआ है यही वो ट्रांसलेशन करता है। एंड यहाँ पे एक और लाइन लिखी हुई है, store all data in form of records in zone file. इस डेटा को मैं अभी एक्सप्लेन करता हूँ, इस पॉइंट को मैं अभी एक्सप्लेन करता हूँ आप सभी को। पहले डीएनएस का वर्क समझा देता हूँ। तो जितना हमने पढ़ा में ये समझ आया कि सर जब हम हमारे सिस्टम में किसी डोमेन का नाम लिखते हैं डब्ल्यू एस डॉट कॉम, तो वो डेटा सीधा जाता है डीएनएस के पास।
और डीएनएस बताता है कि सर ये आपका जो डोमेन है इसको क्या आईपी अलॉटेड है। इसका मतलब डोमेन को आईपी में ट्रांसलेट करता है। तो मान लेते हैं इसने ट्रांसलेट करा four dot four dot four dot four, वो था एड्रेस हमारे सर्वर का जिसके अंदर हमारी ये W S dot com website चल रही थी, है ना। जो डेवलपर ने सर्वर खरीदा था वो उसका एड्रेस था। सवाल ये है कि डीएनएस को ये पता कैसे पड़ा कि डोमेन इस आईपी से जुड़ा हुआ है? तो सर होता ये है कि डीएनएस एक्सेस करता है एक फाइल को, जोन फाइल को। इस फाइल का नाम क्या है? जोन फाइल। और ये फाइल क्या है इसको और अच्छे से समझाता हूँ। आप सभी को लास्ट एग्जांपल याद होगा कि हमारे डेवलपर ने क्या करा कि सर गो डैडी के जरिए एक डोमेन परचेस करा। गो डैडी ने इसको एक पेज दिया, रजिस्ट्रेशन और लॉगिन करने के बाद ये इस डोमेन मैनेजर के पेज में जाता है और वहां पे सारे रिकॉर्ड्स को सेटअप करता है, A M X T X T N S, इन सारे रिकॉर्ड्स की रिलेटेड सेटिंग्स करता है। जब डेवलपर ये सारी सेटिंग्स करता है तो ये सेटिंग्स एक टाइम पीरियड के गैप के बाद एक फाइल में जाके अपना अपडेट हो जाती है और इस फाइल का नाम है जोन फाइल। क्योंकि ये जो डेटा है ये प्राइवेट इंफॉर्मेशन है, ये सारी प्राइवेट इंफॉर्मेशन है, ये डीएनएस वीएनएस कोई भी रीड नहीं कर सकता, ये केवल मेरी इंफॉर्मेशन है यानी डेवलपर की इंफॉर्मेशन है जिसके पास क्रेडेंशियल्स थे। तो सर डोमेन को, डीएनएस को कैसे पता पड़ेगा कौन सा डोमेन कौन से आईपी से जुड़ा हुआ है? इसी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए जितनी इंफॉर्मेशन इस रिकॉर्ड में थी या इस पेज में थी उसकी कुछ इंफॉर्मेशन एक जोन फाइल में जाके अपडेट हो जाती है। ये फाइल एक पब्लिक फाइल है, इसको हर कोई एक्सेस कर सकता है। तो डीएनएस क्या करता है, सीधा इस फाइल को एक्सेस करता है, तो उसको पता पड़ जाता है कि अच्छा इस डोमेन का आईपी ये है क्योंकि इसमें ए रिकॉर्ड का डेटा आ चुका है। फिर हमें वो उस यूजर के पास रिडायरेक्ट कर देता है, यानी हमें हमारे सर्वर तक पहुंचा देता है। आई होप आप सभी को समझ आया होगा डीएनएस कैसे काम कर रहा है। और ये जो हमारी जोन फाइल है ये जुड़ी होती है नेम सर्वर से, N S one dot W S dot com, N S two dot W S dot com, इनमें से किसी भी एक नेम सर्वर से जुड़ी हुई होगी। तो डीएनएस जाएगा नेम सर्वर के पास, उससे पूछेगा जोन फाइल किसके पास है। जैसे एन एस वन ने कहा मेरे पास है, तो जोन फाइल को एक्सेस करेगा, उसे पता पड़ जाएगा कि ए रिकॉर्ड में ये आईपी लिखा हुआ है, तो हमारे डोमेन को वो आईपी में ट्रांसलेट करेगा और हमारा पैकेट सर्वर तक पहुंचा देगा। इस तरीके से हम पूरे इंटरनेट पे वेबसाइट एक्सेस कर पाते हैं। आई होप आप सभी को डोमेन, डीएनएस और जोन फाइल का कंसेप्ट भी क्लियर होगा। इसको और अच्छे से क्लियर करने के लिए हम यहाँ पे जोन फाइल की डेफिनेशन देख लेते हैं पॉइंटर्स के जरिए। तो जोन फाइल क्या है, एक टेक्स्ट फाइल है डीएनएस की, डोमेन नेम सिस्टम की एक टेक्स्ट फाइल है जिसके अंदर रिकॉर्ड्स होते हैं सारे के सारे डोमेन्स के। कौन से record sir? A record, M X record, T X T record, ये जो रिकॉर्ड्स हमने पढ़े थे इसका डेटा इसके अंदर अपडेट होता रहता है टाइम पीरियड के गैप से। ये आईपी मैपिंग में मदद करता है, यानी इसी की मदद से पता पड़ता है कौन सा डोमेन कौन से आईपी से जुड़ा हुआ है। And sir name server dot zone यहाँ पे इसलिए लिखा हुआ है क्योंकि ये किसी ना किसी नेम सर्वर से जुड़ी हुई होती है, कनेक्टेड होती है।
हम देखने वाले हैं OSI versus TCP/IP model. दोनों में क्या डिफरेंस है, नेटवर्किंग में क्या रोल प्ले कर रहे हैं, क्यों हमारे लिए जरूरी है, ये चीज आज हम समझने वाले हैं। तो हम क्या-क्या देखेंगे सर? सबसे पहले हम देखेंगे ओएसआई मॉडल क्या है, देन देखेंगे ये काम किस तरीके से करता है, फिर हम देखेंगे what is TCP/IP model and then देखेंगे OSI versus TCP/IP model, यानी दोनों में डिफरेंस क्या है। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखते हैं ओएसआई मॉडल क्या है। स्टूडेंट्स, ओएसआई का फुल फॉर्म है ओपन सोर्स इंटरकनेक्शन मॉडल। अभी मॉडल की जरूरत क्या पड़ी, पहले पॉइंटर्स देख लेते हैं फिर अच्छे से समझेंगे। तो सर यहाँ पे लिखा हुआ है कि कुछ फंक्शंस डिफाइन कर रखे हैं सेवन लेयर्स के अंदर, जिसकी मदद से स्टैंडर्डाइज तरीके से कम्युनिकेशन पॉसिबल हो सकता है। और जब इसे रीड करा जाता है तो बॉटम टू अप रीड करा जाता है। अब ये समझते हैं कि पॉइंटर हमसे क्या कहना चाह रहा है। असल में ओएसआई मॉडल और कुछ नहीं है सर, ये स्टैंडर्डाइज तरीका बनाया गया जिसकी मदद से हमें पता पड़े कि सही फॉर्मेट में एक स्टैंडर्डाइज तरीके से स्टेप बाय स्टेप तरीके से कम्युनिकेशन कैसे पॉसिबल हो सकता है। जिसमें हमें पता है अगर कोई यूजर कोई डेटा भेजेगा तो पहले हार्डवेयर के पास जाएगा, फिर डेटा को अरेंज करा जाएगा, सेट करा जाएगा, व्यू मोड में लाया जाएगा, यानी एक पूरा प्रोसेस बनाया गया कम्युनिकेशन का। तो इसी सिस्टमेटिक तरीके से जब हमने कम्युनिकेशन स्टार्ट करा तो इसी सिस्टमेटिक तरीके को हम ओएसआई मॉडल मानते हैं। ओएसआई मॉडल और कुछ नहीं है, एक तरीका है जिसके अंदर सेवन लेयर्स के जरिए हमें डिफाइन करा गया है कि आप स्टैंडर्डाइज तरीके से बात कैसे कर सकते हैं। अब इसको देखते हैं यहाँ पे कि सेवन लेयर्स क्या क्या है। तो यहाँ पे हमारे पास सबसे पहला लेयर है फिजिकल लेयर, देन आता है data layer, then network, then transport, then session, then presentation and then application. और जैसा मैंने कहा था इसे बॉटम टू अप रीड करा जाता है। अब कौन सी लेयर में क्या काम हो रहा है ये हम बहुत ही जल्द क्लियर कर लेंगे। बट हुआ यहाँ पे ये कि जो ओएसआई मॉडल था, जब इसको प्रैक्टिकली इंप्लीमेंट करा गया, इसको यूज लेने की कोशिश करी गई, प्रैक्टिकली बेसिकली फॉलो करा गया, तब देखा कि इसमें कुछ अपडेशंस की जरूरत है। तो वो अपडेशंस बन गए TCP/IP model. TCP/IP model क्या है सर? टीसीपी का फुल फॉर्म होता है ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल और आईपी का फुल फॉर्म होता है इंटरनेट प्रोटोकॉल। अब ये मॉडल क्या है? तो सर कुछ नहीं है, ये ओएसआई मॉडल का ही एक वर्जन है जिसको फोर या फाइव लेयर मॉडल्स में डिफाइन कर दिया गया है। और ये असल में एक प्रैक्टिकल मॉडल है, यानी प्रैक्टिकल इंप्लीमेंटेशन जब करा गया तो ओएसआई मॉडल को अपडेट करके TCP/IP मॉडल बना दिया गया, जिसमें फोर टू फाइव लेयर्स हमें देखने को मिलती है। और ये यूज होता है हमारे वाइड एरिया नेटवर्क में। जैसा मैंने कहा प्रैक्टिकली जब इसको वाइड एरिया नेटवर्क में यूज देने लगे तो ओएसआई में बेसिक मॉडिफिकेशंस करे गए। अब सर इसमें क्या है, TCP/IP में फोर और फाइव दो लेयर्स के मॉडल है और अगर आप इन दोनों को देखेंगे तो बहुत मेजर डिफरेंस नहीं है इनमें। फोर लेयर मॉडल को अगर आप देखते हैं तो इसमें नेटवर्क एक्सेस लेयर देखने को मिलेगा, इंटरनेट लेयर, ट्रांसपोर्ट लेयर और एप्लीकेशन लेयर, ठीक है। यही अगर हम फाइव लेयर मॉडल को देखें तो डिफरेंस बस इतना है कि एप्लीकेशन लेयर सेम है, ट्रांसपोर्ट लेयर सेम है, इंटरनेट लेयर भी सेम है, बस नेटवर्क एक्सेस जो लेयर है उसको दो पार्ट्स में डिवाइड कर दिया गया, जो कि है डेटा लिंक लेयर और फिजिकल लेयर। या हम ये कह सकते हैं कि डेटा लिंक लेयर और फिजिकल लेयर को कंबाइन करके एक लेयर बना दिया गया नेटवर्क एक्सेस लेयर।
तो फाइव लेयर को फोर लेयर में कन्वर्ट करा गया। और असल में अगर हम आगे देखें तो हमें पता पड़ेगा ओएसआई में भी यही डिफरेंस हुआ है कि ओएसआई मॉडल की कुछ लेयर्स को कंबाइन करके एक लेयर बना दिया गया। ये इसमें एक माइनर सा डिफरेंस हुआ है। प्रैक्टिकली जब फॉलो करने लगे तो लगा कि भाई इसको अलग डिफाइन करने की जरूरत नहीं है, इसके सारे काम इसी लेयर के अंदर हो जाएंगे, तो उन्हें कंबाइन कर दिया गया। और किस तरीके से कंबाइन करा गया तो यहाँ आप देख सकते हैं हमारे पास है टीसीपी/आईपी लेयर के मॉडल, जिसमें एप्लीकेशन, ट्रांसपोर्ट, इंटरनेट और नेटवर्क एक्सेस। ये कौन सा मॉडल है? फोर लेयर मॉडल है। और ये रहा हमारा ओएसआई लेयर का मॉडल, जिसमें हमारे पास application, presentation, session, transport, network, data link और फिजिकल लेयर है। साथ ही साथ इनको थोड़ा बहुत यहाँ पे एक्सप्लेन करने की भी कोशिश करी गई है, ऑल्दो अभी हम इसको बहुत ही डिटेल में समझ जाएंगे। फिजिकल लेयर कहता है कि सर जो फिजिकल बिट स्ट्रीमिंग होती है उसका जो ट्रांसमिशन हो रहा है वो मैं कंट्रोल करती हूँ। डेटा लिंक बोल रहा है कि फ्लो और एरर्स जो आते हैं उनको मैं मैनेज करता हूँ, यानी फिजिकल लिंक में कोई भी इशू हो रहा है, कोई चीज सही से काम नहीं कर रही है, स्लो वर्क कर रही है, कोई एरर आ रहा है, कोई ट्रबल शूट करना है, तो वहां पे डेटा लिंक लेयर काम आता है। नेटवर्क लेयर कह रहा है कि सर मैं मल्टी नोड राउटिंग करने का काम करता हूँ, बेसिकली राउटिंग सेट करने का कौन कहाँ से जाएगा और किसके पास क्या एड्रेस है ये डिफाइन करने का काम नेटवर्क लेयर कर रहा है। ट्रांसपोर्ट लेयर कह रहा है कि सर आपको जो मैसेज है उसे सही फॉर्मेट में सही तरीके से सेंड करने का काम मैं करूंगा और एक्नॉलेज आपको मिल जाए कि आपका मैसेज पहुंचा है कि नहीं पहुंचा है वो भी देख लूंगा, और रिलायबल तरीके से सारा काम हो, ये सारे काम ट्रांसपोर्ट लेयर देख लेगा। सेशन लेयर ने कहा कि ठीक है जो ऑथेंटिकेशन का काम है, सेशन यानी जो कनेक्शन बन गया उसको मैनेज करने का काम है, अगर उसमें डिफिकल्टीज आ रही है और रिकनेक्शन बनाना है तो ये जितने भी काम है ये सेशन लेयर खुद एंटरटेन कर देगा। देन आता है प्रेजेंटेशन लेयर, जिसने कहा कि सर जो डेटा की फॉर्मेटिंग है, बेसिकली डेटा रिसीव हो गया है तो किस तरीके का डेटा है, उसको कैसे रीड करना है, उसे कैसे दिखाना है, उसे कंप्रेस करना है, ये सारे जो ऑपरेशंस है ये मैं देख लूंगा। एप्लीकेशन ने कहा ठीक है जो भी हाई लेवल एपीआई वर्क है या रिसोर्स शेयरिंग का वर्क है, जो मेन ऊपर से सारा काम आप करते हो, पैकेट भेजना स्टार्ट करते हो, जो इंटरफेस आप देखते हो, वो सारी सर्विसेज, वो सारे इंटरफेसेस मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा। इस तरीके से ओएसआई के सेवन लेयर मॉडल्स को कंप्रेस करके फाइव या फोर लेयर मॉडल बनाया गया। अब कंप्रेशन क्या करा गया और इन लेयर्स में कौन-कौन से काम हो रहे हैं, जैसे हमने देखा कि सर ये फिजिकल बिट स्ट्रीमिंग को देख रहा है, लेकिन किसकी मदद से देख रहा है, कौन-कौन से प्रोटोकॉल्स यहाँ यूज होते हैं, ये हमारे लिए सबसे इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है। तो हम चलते हैं हमारे टीसीपी/आईपी और ओएसआई और प्रोटोकॉल्स के इस डेटा पे, जहां पे आप देख सकते हो हमारे पास one two three four, four layer का टीसीपी/आईपी मॉडल है और सेवन लेयर का हमारा ओएसआई मॉडल है, जिसके अंदर हम साफ-साफ समझ पा रहे हैं कि एप्लीकेशन लेयर और कुछ नहीं है, कॉम्बिनेशन है एप्लीकेशन, प्रेजेंटेशन और सेशन लेयर का। यानी ओएसआई की जो तीनों लेयर्स थी उसको कंबाइन कर दिया गया एप्लीकेशन लेयर के अंदर। होस्ट टू होस्ट लेयर जो हमारी यहाँ पे है टीसीपी/आईपी में, यहाँ पे क्या हो रहा है कि सर जो एज इट इज ट्रांसपोर्ट था उसी को रखा गया। देन नेटवर्क लेयर को क्या कर दिया गया, इंटरनेट लेयर बना दिया गया और नेटवर्क एक्सेस के अंदर डेटा लिंक और फिजिकल दोनों को कंबाइन कर दिया गया। बस इस हिसाब से हमारा सेवन लेयर मॉडल फाइव या फोर लेयर मॉडल में कन्वर्ट हो पाया।
अब सर इनमें काम क्या हो रहा था, तो अगर आप देखें फिजिकल जो बिट स्ट्रीमिंग का काम कर रहा था, जो फिजिकल जो भी हार्डवेयर के जरिए कम्युनिकेशन हो रहा था, वहां पे सारे प्रोटोकॉल यूज हो रहे हैं, यानी सारे हार्डवेयर डिवाइसेस मेंशन कर दिए गए हैं जो काम करते हैं, जैसे I S D N, D S L, SONET, है ना, इनमें से कुछ नाम आपने सुनेंगे, कुछ नहीं सुनेंगे, जैसे इथरनेट, तो वो सब यहाँ काउंट हो जाते हैं। उसके अलावा बात करें डेटा लिंक लेयर की, तो सर वहां पे हमारे पास आ गया हमारे वाईफाई नेटवर्क्स, ARP, ATM, ये कुछ टेक्नोलॉजी जो है जो स्विच और ब्रिजेस से रिलेटेड काम करते हैं, नेटवर्क डिवाइसेस होते हैं जो हमारे पास हार्डवेयर डिवाइसेस जो होते हैं, जो हमारे वाईफाई अडेप्टर्स हैं, ब्लूटूथ अडेप्टर्स हैं, वो टेक्नोलॉजीज यहाँ पे यूज ली जा रही है। फिर नेटवर्क लेयर की बात करें तो नेटवर्क लेयर में हमारे पास क्या क्या प्रोटोकॉल्स है सर, आईपी, आईपीसेक, आईसीएमपी जिसको हम इंटरनेट कंट्रोल मैनेजमेंट प्रोटोकॉल कहते हैं, आईजीएमपी, आरआईपी, डीएचसीपी, कुछ ऐसे प्रोटोकॉल जिनसे आप लोग धीरे धीरे अवेयर होने वाले हैं। और इन प्रोटोकॉल्स को हम पढ़ क्यों रहे हैं, मैं एक और चीज़ आपको क्लियर कर देता हूँ कि सर जब हम हैकिंग परफॉर्म करते हैं तो मान लेते हैं हमने डीएचसीपी में फ्लडिंग कर दी, डीएचसीपी को खराब करा, तो हमें पता पड़ जाएगा कि ये अटैक हमने कहाँ करा है, नेटवर्क लेयर में करा है। तो इसको पूरा पढ़ने के पीछे मेन रीजन ये है कि जब आप अटैकिंग कर रहे हैं, किसी प्रोटोकॉल को यूज ले रहे हैं या किसी प्रोटोकॉल में कमी ढूंढ रहे हैं, किसी प्रोटोकॉल को खराब कर रहे हैं, तो आपको पता पड़ेगा कि सर आप कौन सी लेयर में अटैक कर रहे हो, कौन सी लेयर का एक्सेस आपको मिला है, कौन सी लेयर का कंट्रोल आप ले पा रहे हैं। तो यहाँ पे आगे बढ़ते हैं और ट्रांसपोर्ट लेयर क्या बता रहा है, ट्रांसपोर्ट लेयर फॉलो करता है टीसीपी, यूडीपी, एसएसएल, टीएलएस जो इंक्रिप्शन के काम आते हैं, है ना, एसएसएच टू, ये सारे क्या है वो प्रोटोकॉल जो बेसिकली कोर कम्युनिकेशन या कम्युनिकेशन को स्ट्रॉन्ग करने में काम आते हैं, सिक्योर करने में काम आते हैं। देन आ रहा है सेशन लेयर जो सेशन मैनेज करता है, जिसमें हमारे पास सॉक्स के प्रोटोकॉल्स हैं, आरपीसी है, एनएफएस है, एसक्यूएल है, नेटबायोस है, इनमें से काफियों में हम आगे चल के अटैकिंग करने वाले हैं, यानी कमियां ढूंढने वाले हैं सिक्योर करने के पर्सपेक्टिव से। रेडियस, डीएनएस, एएसपी, सोप और डॉट नेट, ये सारे फ्रेमवर्क या ये सारी टेक्नोलॉजी जो है या प्रोटोकॉल्स जो है ये हमारे सेशन लेयर के अंदर यूज हो रहे हैं। प्रेजेंटेशन लेयर किस किस को यूज ले रहा है सर, ये फाइल के जो फॉर्मेट्स होते हैं, चाहे जीआईएफ हो, चाहे आस्की हो, चाहे जेपीजी हो, ये जितने भी फॉर्मेट्स हैं ये सारे के सारे प्रेजेंटेशन लेयर में आते हैं। इसका मतलब जब हम मिलिशियस प्रोग्राम बनाते हैं तब हम इसकी फंक्शनैलिटीज को यूज ले रहे होते हैं। फिर हमारे पास है एप्लीकेशन लेयर, जिसमें सबसे ज्यादा प्रोटोकॉल्स हैं जो जल्दी कॉम्प्रोमाइज हो जाते हैं, जैसे एसएमटीपी हो गया, एसएनएमपी हो गया, एचटीटीपी हो गया, एलडीपी, एफटीपी, टीएफटीपी, टेलनेट, पीओपी3, ये आधे से ज्यादा प्रोटोकॉल जो है हम इनमें खुद भी बग्स ढूंढ के देखेंगे, कमियां ढूंढ के देखेंगे, और इनमें कमियां ढूंढना बहुत आसान होता है। एप्लीकेशन लेयर को कॉम्प्रोमाइज करना बहुत ईजी होता है।
इस वीडियो में हम देखने वाले हैं एक ऐसे ऑपरेटिंग सिस्टम के बारे में जो हैकिंग में तो हमारे लिए यूजफुल है ही, साथ ही साथ इसके अंदर काफ़ी सारे ऐसे कूल फीचर्स हैं और सिक्योरिटी है जो कि इसे पर्सनली मेरा फेवरेट ऑपरेटिंग सिस्टम बनाती है। ये कौन सा टाइप है ऑपरेटिंग सिस्टम का? सो ये है लिनक्स। आज हम देखने वाले हैं लिनक्स के बारे में काफ़ी सारी चीज़ें। क्या क्या देखेंगे हम, तो सबसे पहले हम समझेंगे लिनक्स क्या है, देन हम देखेंगे उसके कुछ कूल फीचर्स, यानी कुछ ऐसी खास चीज़ें जो उसे बाकी ऑपरेटिंग सिस्टम से डिफरेंट बनाती है और अच्छा बनाती है।
उसके बाद हम देखेंगे basic file system of Linux. इसका मतलब ये है कि लिनक्स अपने जो फाइल फोल्डर्स हैं वो क्या-क्या रखता है, किस फोल्डर में किस तरीके का डेटा जाता है, यानी किस डायरेक्टरी में किस तरीके का डेटा स्टोर होता है। बिना देरी करते हुए चलते हैं पहले पॉइंटर की तरफ जो कहता है व्हाट इज लिनक्स, या जो हमें समझाएगा कि लिनक्स असल में क्या है। कुछ पॉइंट्स हैं यहाँ पे हमारे पास, टोटल सेवन पॉइंट्स हैं जो शायद हमें लिनक्स को अच्छे से एक्सप्लेन कर दे। तो पहले सारे पॉइंटर्स को देख लेते हैं, फिर इन्हें कनेक्ट करके समझते हैं कि क्या कहना चाह रहे हैं। तो पहला पॉइंटर कह रहा है कि सर एक ओपन सोर्स ऑपरेटिंग सिस्टम है। हमने कहा ठीक है, ये फ्री टू यूज भी है, यानी इसको यूज लेना फ्री है। इसके अलावा यहाँ पे लिखा हुआ है open source code to modify. हमने कहा ठीक है, शायद इसके सोर्स कोड जो है वो इजीली मॉडिफाई करे जा सकते हैं, सबके लिए ओपन है कि वो मॉडिफिकेशन कर सके। देन यहाँ पे एक पॉइंटर है जो कह रहा है बेस्ड ऑन लिनक्स कर्नल। हमने कहा ठीक है, और एक डेट यहाँ पे दे रखी है 17 सितंबर 1991। लिनक्स टोरवाल्ड्स एक नाम हमें देखने को मिल रहा है और कम्युनिटी नाम का एक वर्ड देखने को मिल रहा है। अब ये सातों पॉइंटर्स हमें क्या समझाना चाह रहा है, तो उसको बहुत अच्छे से समझने के लिए हम स्टार्ट करते हैं एक एग्जाम्पल से कि मान लेते हैं यहाँ पे एक डेवलपर है या एक प्रोग्रामर है। इसने क्या करा सर, इसने एक सॉफ्टवेयर बनाया। अब इस सॉफ्टवेयर में बेसिकली इसने कुछ ना कुछ फंक्शनिंग दी होगी। मान लेते हैं इसने कोई ऑपरेटिंग सिस्टम बनाया, कोई जूम सॉफ्टवेयर बनाया, व्हाट्सएप बनाया, फेसबुक बनाया, कोई भी एक टूल बनाया, एक प्रोग्रामिंग करके कोई काम करने के लिए, कोई प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए इसने एक सॉफ्टवेयर डिजाइन करा और डेवलप करा। यहाँ पे इस डेवलपर के पास, इस प्रोग्रामर के पास दो ऑप्शंस हैं। पहला ऑप्शन क्या है कि सर ये अपने प्रोग्राम को पहले तो सेफ और सिक्योर करेगा ताकि कोई भी उसको पढ़ के समझ ना पाए, ताकि कोई भी सॉफ्टवेयर का जो सोर्स कोड है उसे एक्सेस ना कर सके, उसके ओरिजिनल प्रोग्राम को एक्सेस ना कर सके, और फिर इस प्रोग्राम को ये क्या करेगा, सेल करेगा मार्केट में, लोग परचेस करेंगे इसके सॉफ्टवेयर को और यूज लेंगे। लेकिन इस सॉफ्टवेयर का जो सोर्स कोड है वो कोई भी एक्सेस नहीं कर पाएगा, ना ही इस सॉफ्टवेयर में मॉडिफिकेशन कर पाएगा। दूसरा ऑप्शन इसके पास ये है कि सर जो इसका ओरिजिनल सोर्स कोड था, सोर्स कोड का मतलब होता है जो प्रोग्राम उसने लिखा था वो एज इट इज वो किसी ओपन प्लेटफॉर्म पे शेयर कर दे, अपलोड कर दे, जहां पे हर कोई इसके पूरे के पूरे प्रोग्राम को एक्सेस कर सकता है। और जब हर कोई इसे एक्सेस करेगा और यूज लेगा तो अपने अपने हिसाब से क्या करता रहेगा, इसे मॉडिफाई करता रहेगा। यानी अगर आज आपको मैं अपना बनाया हुआ कोई सॉफ्टवेयर का ओरिजिनल प्रोग्राम दे दूं तो आप उसमें अपने हिसाब से मॉडिफिकेशन कर सकते हैं, अगर आपको प्रोग्रामिंग आती है उस केस में। तो हर किसी ने इसमें मॉडिफिकेशन करे अपने हिसाब से, क्यों? क्योंकि इसने अपना प्रोग्राम एक ओपन प्लेटफॉर्म पे, एक ऐसी जगह पे जहां पे बहुत सारे लोग हैं, फ्रीली अपडेट कर दिया था, अपलोड कर दिया था। मॉडिफिकेशन होता गया और इसका प्रोग्राम दिन ब दिन और भी बेहतर बनता गया। और एक टाइम आया जब इसका प्रोग्राम जो था वो बेस्ट बन चुका था, क्योंकि उसमें कंटिन्यूस लोगों ने अपने हिसाब से मॉडिफिकेशन करे और उसे अपने एक्सपीरियंस के हिसाब से बेहतर बनाया। ये दोनों ऑप्शंस ही सही है, इनमें से सही और गलत कुछ नहीं आएगा यहाँ पे। लेकिन ये जो सेकंड ऑप्शन परफॉर्म करा गया ये कहलाता है ओपन सोर्स। यानी सर जब भी किसी प्रोग्राम का, किसी सॉफ्टवेयर का original code, source code community welfare के फॉर्म में अगर हम ऐसा करते हैं, यानी किसी का हेल्प करने के लिए हम क्या कर रहे हैं, पूरा का पूरा प्रोग्राम फ्रीली दे रहे हैं, जिसको प्रोग्राम को यूज लेना है वो फ्री में यूज ले सकता है और अपने हिसाब से मॉडिफिकेशन भी कर सकता है। ये ओपन सोर्स का कंसेप्ट कहता है।
तो ये जितने भी ओपन सोर्स कोड है या पूरे के पूरे फ्रीली अवेलेबल सोर्स कोड है, इनमें लोग मॉडिफिकेशन करते हैं, इन्हें दिन ब दिन बेहतर बनाते रहते हैं और इस वजह से इनके टूल्स, ऑपरेटिंग सिस्टम या कोई भी चीज़ बेस्ट होती रहती है। तो यहाँ पे भी ये पॉइंटर हमें यही समझा रहा है कि जो लिनक्स है वो एक ओपन सोर्स ऑपरेटिंग सिस्टम है। इसका मतलब इस ऑपरेटिंग सिस्टम का जो सोर्स कोड है वो मार्केट में फ्रीली अवेलेबल है, कोई भी उसमें मॉडिफिकेशन कर सकता है और इसे दिन ब दिन बेहतर बना सकता है। और शायद इसी वजह से आगे चल के हम जो इसके फ्यूचर्स देखेंगे, जो इसके फंक्शनैलिटीज देखेंगे, हमें पता पड़ेगा कि आज ये कितना बेहतर बन चुका है। सेकंड पॉइंटर था ऑब्वियस है कि फ्री टू यूज हो गया, क्योंकि इस कंडीशन के हिसाब से अगर आपके पास किसी भी सॉफ्टवेयर का पूरा प्रोग्राम पड़ा है तो फिर आप उसे परचेज क्यों करेंगे, आप तो प्रोग्राम रन करेंगे और जो टास्क सॉफ्टवेयर करता था वो सारे टास्क होंगे। उसके अलावा यहाँ पे हमें बता रहा है open source code to modify, आप लोग कनेक्ट कर पा रहे होंगे कि सर सोर्स कोड अब हम मॉडिफाई कर पा रहे हैं ओपन सोर्स की वजह से। यहाँ से एक और पॉइंटर स्टार्ट होता है, एक अलग डेफिनेशन स्टार्ट होती है जो हमें कह रही है कि सर जो लिनक्स है वो असल में लिनक्स कर्नल पे बेस्ड था और इसको बनाया गया था 17 सितंबर 1991 में। किसने बनाया था सर? लिनस टोरवाल्ड्स ने बनाया था, इसीलिए इसका नाम लिनक्स रखा गया। और आज के टाइम पे इस पे कौन काम करता है? आज के टाइम पे इस पे वर्किंग सारी मॉडिफिकेशन, उसकी जो डेवलपमेंट है वो कम्युनिटीज करती है। और आई होप ये वर्ड आप समझ पा रहे होंगे, कम्युनिटी एक बहुत पावरफुल वर्ड है जो कि ग्रुप ऑफ पीपल से बनता है। जब सेम टाइप के, सेम कैटेगरी के, सेम फील्ड के लोग मिलते हैं, एक सेम मकसद के लिए कनेक्ट होते हैं, तो उस पूरे पार्ट को, उन सभी ग्रुप ऑफ पीपल्स को हम कम्युनिटी कहते हैं, जो कि एक बहुत बड़ा ग्रुप है, है ना। सो यहाँ पे कम्युनिटीज आज के टाइम पे लिनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम को मैनेज और मेंटेन कर रही है, जिसकी वजह से वो दिन ब दिन बेहतर होता जा रहा है। और क्यों बेहतर हो रहा है या क्या पॉइंटर्स है बेहतर होने के, वो हम देखेंगे कूल फ्यूचर्स ऑफ लिनक्स में। देखते हैं, सबसे पहला पॉइंटर बोल रहा है मल्टी यूजर कैपेबिलिटीज। इसका मतलब इस ऑपरेटिंग सिस्टम में सर मल्टीपल यूजर्स क्रिएट करे जाते हैं। अब हमने कहा एक काम करते हैं, इसको और अच्छे से समझने के लिए इसको विंडोज से कंपेयर कर लेते हैं। विंडोज भी एक ऑपरेटिंग सिस्टम है जो माइक्रोसॉफ्ट का है, है ना। तो हम ऐसे इसके जरिए, इसकी मदद से समझ पाएंगे कि इसमें क्या चीज़ें खास है और क्या नॉर्मल है। तो यहाँ हमारा पहला पॉइंटर ने हमें समझाया कि सर इसमें मल्टीपल यूजर रजिस्टर हो सकते हैं। अब क्या विंडोज में मल्टीपल यूजर रजिस्टर नहीं हो सकते? वहां भी हो सकते हैं। तो हम इसको कोई ऐसा फ्यूचर नहीं कहेंगे जो बाकी किसी ऑपरेटिंग सिस्टम में नहीं है। देन ये कह रहा है कि सर ये मल्टीटास्किंग है। अब क्या बाकी ऑपरेटिंग सिस्टम्स मल्टीटास्किंग नहीं होते? क्या विंडोज जो है वो मल्टीटास्किंग नहीं है? सर शायद सारे ऑपरेटिंग सिस्टम मल्टीटास्किंग होते हैं। अगर इसको हमें देखना है, इस चीज़ को प्रूफ करना है, तो मैं कंट्रोल शिफ्ट एस्केप बटन दबा के जब टास्क मैनेजर में जाऊंगा तो वो मुझे यहाँ शो करेगा कि एक टाइम पे कितने सारे टास्क रनिंग है, एक टाइम पे कितने सारे टास्क ये परफॉर्म कर रहा है, यानी मल्टीटास्किंग तो डेफिनेटली है। उसके अलावा अगर हम नेक्स्ट पॉइंट देखें तो वो हमें कहता है पोर्टेबिलिटी। अब ये एक फंक्शन है जो शायद दूसरे ऑपरेटिंग सिस्टम्स में ना देखने को मिले। सर हमारे लिनक्स में दो चीज़ें खास है, पहला कि ये हर एक डिवाइस के साथ पोर्टेबल है, दूसरा इसको एक छोटे से डिवाइस में रख के हम कहीं भी जा सकते हैं। यहाँ पे दो फीचर्स हैं, पहला ये कि सर इस ऑपरेटिंग सिस्टम को आप छोटी से छोटी पेन ड्राइव में इंस्टॉल करके यूज ले सकते हैं।
दूसरा फ्यूचर ये है कि सर जब भी आपको किसी भी आईओटी डिवाइस के साथ, किसी भी डिवाइस के साथ ऑपरेटिंग सिस्टम यूज लेना होता है, चाहे वो सीसीटीवी कैमरास के डिवाइस हो, चाहे वो हमारे एटीएम मशीन हो, चाहे वो ड्रोन्स हो, चाहे वो एंड्रॉयड डिवाइस हो, कुछ भी हो, सर इन डिवाइस में लिनक्स को यूज़ लेने के लिए कोई मेजर चेंजेस नहीं करने पड़ते। ये हर एक डिवाइस के साथ काफ़ी हद तक कंपैटिबल होता है। तो ये इसका एक बहुत ही कूल और बहुत ही शानदार फीचर है कि ये हर चीज़ के साथ पोर्टेबल है, वर्किंग में भी और उसके अंदर समाने के लिए भी, यानी एक छोटी से छोटी पेन ड्राइव हम इसे इंस्टॉल करके यूज़ ले सकते हैं। देन इसका एक पॉइंटर आता है सिक्योरिटी। इस पॉइंटर को हम बहुत अच्छे से समझेंगे आगे आने वाले किसी पॉइंटर की मदद से, तो कुछ देर के लिए हम इसको स्किप करते हैं। देन आता है फिफ्थ पॉइंट, जो कि पर्सनली मेरा फेवरेट पॉइंट है, जो कह रहा है लाइव सीडी या यूएसबी। ये ये समझा रहा है कि सर ये एक ऐसा ऑपरेटिंग सिस्टम है जो आप किसी पेन ड्राइव या किसी सीडी में बूट करके इसको इजीली कहीं भी यूज ले सकते हो बिना इंस्टॉल करे। यानी अगर मैंने इस ऑपरेटिंग सिस्टम को अपनी एक पेन ड्राइव में इंस्टॉल कर दिया और वो पेन ड्राइव में किसी भी डिवाइस में प्लग करता हूँ तो उस डिवाइस में मुझे ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल करने की जरूरत नहीं है, केवल डिवाइस रिस्टार्ट होगा और उसके बाद में वो सारे अपने ऑपरेशंस को इजीली परफॉर्म कर पाऊंगा। ये एक बहुत खास चीज़ है। अगर आप देखें विंडोज़ भी एक पेन ड्राइव में इंस्टॉल हो जाता है या बूट हो जाता है, लेकिन जब मैं इसे किसी डिवाइस में प्लग करता हूँ तो मुझे पूरा इंस्टॉलेशन का जो प्रोसेस है, पार्टीशन सेलेक्ट करना पड़ता है, यूजर क्रिएट करना पड़ता है, वो पूरा प्रोसेस करूंगा तो ही विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम को हम यूज़ ले पाएंगे, जो नाना करते हुए हमारे थर्टी टू फोर्टी फाइव मिनट्स ले लेता है। लेकिन अगर मैं बात करूँ लिनक्स की तो यहाँ पे मैं केवल पेन ड्राइव प्लग करूंगा, सिस्टम को रीस्टार्ट करूंगा और मैं अपने ऑपरेटिंग सिस्टम को डायरेक्टली यूज ले पाऊंगा लाइव बिना इंस्टॉलेशन प्रोसेस को करे। तो ये मेरे लिए एक बहुत ही काम की चीज़ है, कई जगहों पे हमारे लिए यूजफुल है, हैकिंग में भी, डेटा रिकवरी में भी और बहुत सारे अलग-अलग जगहों पे। सो आई होप ये पार्ट आपको क्लियर हुआ होगा। अब बात करते हैं सिक्स्थ पॉइंट की कि सर अब तक हमने जितने भी फंक्शंस और फीचर्स देखे, हमें ये समझ आया कि लिनक्स हर चीज़ में आगे और बेहतर हमें दिख रहा है विंडोज़ के कंपैरिजन में। लेकिन अगर ये इतना बेहतर है तो आज तक माइक्रोसॉफ्ट का विंडोज़ इतना ज़्यादा क्यों चल रहा था, लोग इसे ज़्यादा यूज़ क्यों ले रहे थे, इसके पीछे रीज़न क्या है? तो रीज़न ये है स्टूडेंट्स कि जब टेक्नोलॉजी स्टार्ट हुई थी, कंप्यूटर्स इंट्रोड्यूस हुए थे या फिर हम लोग कंप्यूटर या इन डिवाइसेस से फैमिलियर हो रहे थे, उस वक्त हमारे पास दोनों ऑपरेटिंग सिस्टम थे, लिनक्स भी था और विंडोज़ भी था। विंडोज़ में खास बात ये थी कि सर इसका जो यूज़र इंटरफेस है, यानी जब एक यूज़र इस ऑपरेटिंग सिस्टम को यूज़ लेता है वो बहुत ईजी था, हर कोई बहुत इजीली उससे फैमिलियर हो सकता था, यूज़र फ्रेंडली था इसका एनवायरनमेंट। और क्योंकि इसका जो ओवरऑल ग्राफिक्स हमें दिख रहा है वो बहुत ईजी टू यूज़ है, तो लोगों के लिए उस टेक्नोलॉजी को अडॉप्ट करना आसान हो गया। इस वजह से स्टार्टिंग डेज में लोगों ने माइक्रोसॉफ्ट को जल्दी सेलेक्ट करा, यानी विंडोज़ को जल्दी सेलेक्ट करा बिकॉज इजी टू यूज था। वहीं अगर हम बात करें उस टाइम के लिनक्स की तो वो ज़्यादातर टर्मिनल बेस्ड ही था, तो वहाँ पे हमें ज़्यादातर कमांड्स लिख के अपने सारे टास्क को परफॉर्म करना पड़ता था, एग्जीक्यूशन करना पड़ता था, हर एक काम के लिए कमांड्स लिखने पड़ते थे। और ऑब्वियस सी बात है सर, इतना सीखना, एक तो टेक्नोलॉजी भी अडॉप्ट करें और उसी वक्त एक और नई चैलेंज को फेस करना डिफिकल्ट होता था।
इस वजह से उस टाइम पे लिनक्स को इतना ज़्यादा अडॉप्ट नहीं करा गया। लेकिन अगर आज के टाइम पे हम बात करें, क्योंकि ओपन सोर्स होने का फ़ायदा है, इसमें कंटिन्यूसली मॉडिफिकेशंस होते गए बहुत फास्ट, तो आज के टाइम पे लिनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम्स में हर तरीके के बेस्ट और यूज़र फ्रेंडली इन्वायरमेंट जो है वो प्रोवाइड कराए जा रहे हैं। एक एग्जांपल और लेता हूँ आप सभी के सामने। आज के टाइम पे एक ऐसा डिवाइस है या एक ऐसा ऑपरेटिंग सिस्टम है जो आप लोग सबसे ज़्यादा यूज़ लेते हैं, जो कम्प्लीटली लिनक्स पे बेस्ड है। सबसे ज़्यादा यूज़ होने वाला ऑपरेटिंग सिस्टम कौन सा है? सबसे ज़्यादा यूज़ होता है एंड्रॉयड। और ये जो हमारा एंड्रॉयड है ये और कुछ नहीं, ये लिनक्स पे बेस्ड ऑपरेटिंग सिस्टम है जिसको गूगल मेंटेन और मैनेज करता है। तो ये हमारे लिए एक बहुत ही प्लस पॉइंट है कि हमारा लिनक्स का जीयूआई बहुत अच्छा हो चुका है। ऐसे बहुत सारे डिस्ट्रीब्यूशन है, चाहे वो फेडोरा हो, चाहे कोई भी डिस्ट्रीब्यूशन हो, गरुड़ा हो, चाहे उबंटू हो, इनका जीयूआई बहुत अच्छा हो चुका है। अब ये भी यूजर फ्रेंडली हो चुके हैं। तो नो डाउट लिनक्स की एक जो कमी थी वो भी अब सुधारी जा चुकी है। देन सेवन पॉइंट हमें बता रहा है एप्लीकेशन सपोर्ट। एप्लीकेशन सपोर्ट को भी हम अभी समझने वाले हैं, क्योंकि एप्लीकेशन सपोर्ट और ओपन सोर्स का पार्ट जो है वो जुड़ा हुआ है और ये दोनों ही जुड़े हुए हैं सिक्योरिटी वाले पार्ट से। ऐसा क्यों, समझते हैं। एट पॉइंटर हमें समझा रहा है कि सर ये फाइल सिस्टम पे बेस्ड है। इसका मतलब आपका लिनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम हर एक चीज को केवल और केवल एक नॉर्मल फाइल की तरह ट्रीट करता है। इसके लिए कोई भी एक्सटेंशन के कुछ खास इंपॉर्टेंस नहीं है, किसी भी फाइल को डायरेक्ट एग्जीक्यूट नहीं होने देता, एग्जीक्यूट परमिशन देता ही नहीं है किसी भी फाइल को। इसको एक्सटेंशन से कोई लेना देना नहीं है, जैसे Ashish dot T X T, Ashish dot J P G, Ashish dot E X E, Ashish dot B A T, इन एक्सटेंशन से फाइल के एंड में जो होता है इससे उनको कोई लेना देना नहीं है। इसके लिए हर एक चीज एक नॉर्मल सी फाइल है जो किसी भी मिलिशियस प्रोग्राम को डायरेक्ट एग्जीक्यूट होने के लिए, ऑटो रन होने के लिए खराब कर देती है, यानी वो चीज वर्क करेगी ही नहीं, तो हमारा Linux operating system automatically secure हो जाता है, क्योंकि हर चीज को एक नॉर्मल फाइल की तरह ट्रीट करता है। और बात करते हैं एप्लीकेशन सपोर्ट और ओपन सोर्स की, तो हमें एक छोटा सा डिस्कशन कम्युनिटी पे करना पड़ेगा। आप मुझे बताएं, अगर हम एक एग्जांपल लें, कम्युनिटीज हमें पता है ग्रुप ऑफ पीपल होता है, और इन ग्रुप ऑफ पीपल्स में कम्युनिटी कुछ भी हो सकता है, रिलीजियस कम्युनिटीज भी होती है, आईटी की भी कम्युनिटीज होती है, है ना, जैसे वेब डेवलपर्स की कम्युनिटी, हैकर्स की कम्युनिटी। तो अगर मैं बात करूं हैकर्स की कम्युनिटी का एग्जाम्पल लेके, तो आप लोगों के हिसाब से हमारे इस वर्ल्ड में हैकर्स कम्युनिटी में कितने लोग होंगे? सर काफी ज्यादा होंगे, है ना, मतलब मिलियंस में लोग इस कम्युनिटी में ऐड हो रहे हैं। अब यहाँ पे इसका एप्लीकेशन सपोर्ट अच्छा कैसे हुआ? क्योंकि सर कम्युनिटी बहुत बड़े ग्रुप्स होते हैं, ये कोई कंपनी नहीं है जिसके कुछ लिमिटेड एम्प्लॉयज या लिमिटेड स्टाफ होंगे। कम्युनिटी मतलब बहुत बड़े ग्रुप्स, है ना। तो जब भी हमें कोई प्रॉब्लम होती है, हमें कोई भी एरर मिलता है, हमें कोई भी चीज़ रिजॉल्व नहीं हो रही होती, हम उसे ओपन फॉर्म्स में जब जाके पुट करते हैं, यानी पब्लिकली जब उसे शेयर करते हैं, तो हमारे पास पूरी कम्युनिटी का सपोर्ट है, यानी बहुत सारे लोगों का सपोर्ट है जो उस एरर को बहुत जल्दी रिजॉल्व कर देते हैं। और इसी वजह से लिनक्स का एप्लीकेशन सपोर्ट भी बहुत अच्छा है और ओपन सोर्स होने की वजह से इसकी सिक्योरिटी प्लस बाकी के सारे पॉइंटर्स भी स्ट्रांग हो जाते हैं, क्योंकि उसमें पूरा सपोर्ट कम्युनिटी दे रही है, यानी लाखों करोड़ों लोग दे रहे हैं।
जो हमारे लिए एक बहुत अच्छी चीज़ है। आई होप स्टूडेंट्स आप सभी को कूल फ्यूचर्स भी समझ आया होगा, लिनक्स क्या है वो भी क्लियर हुआ होगा। अब हम देखते हैं इसका फाइल सिस्टम हमें क्या समझा रहा है। फाइल सिस्टम का मतलब क्या है मैं आपको अच्छे से क्लियर कर देता हूँ कि जब हम विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल करते हैं तो वो कहाँ पे सारा डेटा रखता है, सी ड्राइव में। सी ड्राइव में अगर आप जाओगे तो वहां पे आपको program files, program files 86, Windows 32, user, ऐसे कुछ फोल्डर्स देखने को मिलेंगे, है ना। सी फोल्डर के अंदर, सी ड्राइव के अंदर आपको ये सारे फोल्डर्स देखने को मिलेंगे। ये सारे फोल्डर्स हैं विंडोज के फाइल सिस्टम जो विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल करते हुए बनाए गए हैं, और इसमें विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम अपना डेटा जो है वो अपडेट करता रहता है या ऐड करता रहता है, डिपेंड करता है किस फोल्डर में क्या डेटा जाएगा। जैसे प्रोग्राम फाइल्स में आप जितने भी सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करते हो वो जाते हैं, यूजर्स में आप जितने भी यूजर्स क्रिएट करते हो वो जाते हैं। वैसे ही लिनक्स का भी एक फाइल सिस्टम है। जब लिनक्स इंस्टॉल करा जाता है तो वो अपना सारा डेटा रूट लोकेशन पर रखता है, जिसको हम डिफाइन करते हैं एक स्लैश से। ये स्लैश डिफाइन कर रहा है रूट लोकेशन, जहां से सारा डेटा ये अपना रखना स्टार्ट करेगा। जैसे सी ड्राइव था, विंडोज की बात करें तो वो क्या था सर, वो सी ड्राइव था, लेकिन यहाँ पे वो रूट लोकेशन है। और इस रूट लोकेशन के अंदर जो सबसे पहला फोल्डर हम देख रहे हैं, फोल्डर्स को डायरेक्टरी भी कहते हैं, वो है बिन फोल्डर। अब सवाल ये है कि सर इस बिन फोल्डर में किस तरीके का डेटा आता है, तो बिन फोल्डर में डेटा आता है बेसिक प्रोग्राम्स। बेसिक प्रोग्राम्स यानी सर हम जब कमांड्स लिखते हैं, अगर आपको कोई भी कमांड पता है, L S C D, I F config, M V, I F config, कोई भी कमांड अगर आपको पता है तो आप जो भी कमांड लिखते हैं, किस कमांड के लिखने पर क्या होना चाहिए एग्जैक्टली, क्या टास्क परफॉर्म होना चाहिए, वो डेटा बिन फोल्डर के अंदर रखा हुआ रहता है कि जब आप एक कमांड रन करोगे तो वो क्या टास्क परफॉर्म करेगा, वो डेटा हमें बिन डायरेक्टरी के अंदर देखने को मिलता है। उसके अलावा सर हमारे पास है एसबिन फोल्डर। रूट लोकेशन पे एसबिन फोल्डर यानी एसबिन डायरेक्टरी, इसमें किस तरीके का डेटा है, तो इसमें ऐसा सिस्टम प्रोग्राम्स यानी वो सॉफ्टवेयर्स, वो प्रोग्राम्स जो सीधा ऑपरेटिंग सिस्टम की मदद के लिए बनाए गए हैं। जैसे सर स्टोरेज मैनेज करने वाला, ड्राइवर मैनेज करने वाला टूल, ये जितने भी सॉफ्टवेयर हैं जो सीधा ऑपरेटिंग सिस्टम की हेल्प करते हैं, ट्रबल शूट जो है वो मैनेज करने का टूल, एरर्स मैनेज करने का टूल, इन सबको हम कहते हैं सिस्टम प्रोग्राम्स। और ये सारे सिस्टम प्रोग्राम स्टोर होते हैं एसबिन डायरेक्टरी में, यानी वो सॉफ्टवेयर जो ऑपरेटिंग सिस्टम की डायरेक्ट हेल्प के लिए बनाए गए हैं वो एसबिन डायरेक्टरीज में पड़े रहते हैं। देन उसके बाद हमारे पास आता है ईटीसी फोल्डर, एक बहुत ही इंटरेस्टिंग फोल्डर है, ध्यान से समझिएगा, ये आगे चल के बहुत काम आएगा हैकिंग में भी और साइबर सिक्योरिटी में भी। ईटीसी फोल्डर के आगे लिखा हुआ है कॉन्फ़िगरेशन फाइल्स, इसका मतलब सेटिंग्स की फाइल्स, यानी सर हम जितने भी सॉफ्टवेयर्स हमारे लिनक्स मशीन्स में इंस्टॉल करेंगे, हर एक सॉफ्टवेयर की जो सेटिंग्स की फाइल्स हैं वो ईटीसी फोल्डर में पड़ी रहेगी। और ये हमारे लिए काम का क्यों है, तो एक छोटा एग्जाम्पल लेते हैं। मान लेते हैं आपको किसी सॉफ्टवेयर का पासवर्ड आप भूल चुके हैं, आपको उसे चेंज करना है, मॉडिफाई करना है, उसकी पोर्ट चेंज करनी है, ऐसा कोई भी टास्क परफॉर्म करना है तो उसकी सेटिंग्स वाली फाइल्स ढूंढनी पड़ेगी। तो वो सारी सेटिंग्स फाइल्स ईटीसी डायरेक्टरी में पड़ी रहेगी, जहां पे जाकर हम बहुत सारे मॉडिफिकेशन अपने सॉफ्टवेयर में कर सकते हैं। तो ये नो डाउट हमारे लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट फोल्डर है और ये आगे चल के हमारे काफी काम आएगा।
देन उसके बाद हमारे पास है टेम्प फोल्डर स्लैश टेम्प, जिसकी फुल फॉर्म है टेम्परेरी फाइल्स, यानी इसके अंदर किस तरीके का डेटा आता है कि सर वो डेटा जो कुछ देर के लिए बनाया जाता है लेकिन नॉर्मली डिलीट नहीं होता, वो सारा डेटा टेम्प फोल्डर यानी टेम्प डायरेक्टरी के अंदर जाके सेव हो जाता है। इसका मतलब जब भी सर आप एक फाइल में मॉडिफिकेशन स्टार्ट करते हो, कुछ काम कर रहे होते हो, तो उस फाइल की एक क्लोन फाइल बन जाती है, कॉपी फाइल बन जाती है, कुछ देर के लिए होती है वो फाइल, है ना, ताकि वो उसका रिकॉर्ड रख सके कि आपने फाइल में क्या क्या टास्क परफॉर्म करें। उस फाइल को हम टेम्परेरी फाइल कहते हैं। जैसे आप अपना काम पूरा करते हो नॉर्मली ये फाइल्स डिलीट हो जाती है, और अगर नहीं हुई है तो ये टेम्प डायरेक्टरी में आपको देखने को मिलेगी। उसके बाद हमारे पास आता है यूजर बिन फोल्डर। अब इसमें किस तरीके का डेटा है, तो यूजर बिन डायरेक्टरी के अंदर हमारे पास है एप्लीकेशंस, यानी जितने भी सॉफ्टवेयर एक यूजर ने इंस्टॉल करे हैं, जितने भी सॉफ्टवेयर एक यूजर इंस्टॉल कर रहा है वो सारे के सारे सॉफ्टवेयर यूजर बिन डायरेक्टरी में पड़े रहते हैं, उनका जो डेटा है वो यूजर बिन डायरेक्टरी में पड़ा रहता है। देन आता है यूजर शेयर फोल्डर। इसमें क्या आएगा, ये भी थोड़ा इंटरेस्टिंग है, application support and data files. देखो काफी सारी ऐसी फाइल्स होती है जो एक सॉफ्टवेयर के लिए हेल्पफुल है, कभी ना कभी उसके काम आएगी, जब यूजर उस फंक्शन को यूज लेगा शायद तब काम आए। तो एक सॉफ्टवेयर की कुछ सपोर्टेबल फाइल्स, कुछ ऐसी फाइल जो उसके काम की फाइलें कभी ना कभी काम आ सकती है, वो फाइल्स यूजर शेयर डायरेक्टरी में पड़ी रहती है। एक सॉफ्टवेयर की काम की फाइल्स, कुछ सपोर्टेबल फाइल्स, कुछ data files user share directory में पड़ी रहती है। देन हमारे पास आता है होम फोल्डर। सर यहाँ पे किस तरीके का डेटा आता है, तो यहाँ साफ साफ लिखा हुआ है पर्सनल डायरेक्टरीज ऑफ यूजर्स। इसको और अच्छा करने के लिए मैं लिख देता हूँ गेस्ट यूजर्स। अब होता क्या है कि सर विंडोज की अगर हम बात करें तो वहाँ पे दो तरीके के यूजर्स होते हैं, एक होता है गेस्ट यूजर्स, एक होते हैं एडमिन यूजर्स। एडमिन यूजर्स वो होते हैं जिनके पास एडमिन ताकत होती है, एडमिन की परमिशन होती है, एडमिन प्रिविलेजेस होती है, जो अपने सिस्टम में जो चाहे कर सकते हैं। और गेस्ट यूजर्स वो होते हैं जिनके पास कुछ परमिशन होती है, वो बेसिक टास्क ही परफॉर्म कर सकते हैं। वैसा ही लिनक्स में भी है, बस फर्क इतना है कि लिनक्स में जो गेस्ट यूजर्स हैं उनको नॉर्मल यूजर माना जाता है और जो एडमिन यूजर्स हैं उन्हें रूट यूजर कहा जाता है। बस वर्ड का चेंज है कि एडमिन यूजर्स को रूट यूजर कहा जा रहा है। तो जितने भी गेस्ट यूजर्स हैं सर, जितने भी अपन गेस्ट यूजर्स क्रिएट करते हैं, उनका जो फोल्डर बनता है, उनका जितना भी डेटा स्टोर होता है वो होम फोल्डर के अंदर होता है। मान लेते हैं सर हमने WsCube नाम का यूजर बनाया, WsCube Tech नाम का, तो ये जो यूजर है ये होम फोल्डर के अंदर इसका फोल्डर बनेगा। देन इस फोल्डर के अंदर pictures, desktop, downloads, documents, videos जो आप अपने विंडोज में देखते हो, कुछ वैसे ही फाइल फोल्डर्स आपको यहाँ भी देखने को मिलेगी। क्यों? क्योंकि इस गेस्ट यूजर के सारा डेटा आपको यहाँ मिलेगा। फाइनली हमारे पास आता है रूट फोल्डर। देखो रूट लोकेशन यानी स्लैश था, उसके अंदर एक फोल्डर है रूट नाम का, जिसके अंदर स्टोर होता है एडमिन का सारा डेटा।
वीडियो में हम देखने वाले हैं बेसिक लिनक्स कमांड्स। असल में हमें ये पता है कि सर Ethical Hacking में, साइबर सिक्योरिटी में हम लिनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम का बहुत ज़्यादा यूज लेते हैं और अक्सर हमें यहाँ पे एडवांस ऑपरेशंस परफॉर्म करने होते हैं, यानी कुछ ऐसी चीज़ें जो एक नॉर्मल यूजर नहीं करता, जिसके लिए हमें इसके जो बेसिक कमांड्स हैं एटलीस्ट वो तो आने ही चाहिए। धीरे धीरे करके हम एडवांस कमांड्स भी सीखेंगे, बट बेसिक वर्किंग तो पता होनी चाहिए लिनक्स कैसे काम कर रहा है और उसमें हम क्या क्या कमांड लिख के क्या क्या एक्टिविटीज परफॉर्म कर सकते हैं। तो वही आज हम सीखने वाले हैं, बिना देरी करते हुए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे हमारे सामने कुछ कमांड्स दे रखे हैं, आप देख सकते हैं, जैसे help, man, L S, C D, P W D. हम इन सारे कमांड्स को एक साथ समझेंगे, पहले इनकी बेसिक डेफिनेशन देख लेते हैं। हेल्प कह रहा है so shows your basic commands and their use, यानी आपके बेसिक कमांड्स दिखाता है और उनका काम भी दिखाता है कि वो क्या और कैसे काम करेंगे। मैन क्या कर रहा है, shows your complete manual of that command और प्रोग्राम, यानी ये कह रहा है कि आपका कोई भी पर्टिकुलर एक कमांड या किसी टूल, किसी प्रोग्राम की कंप्लीट जो मैनुअल होती है वो आपको दिखा देता है। हमने कहा ठीक है। एलएस की डेफिनेशन कह रही है list all the folders and files of a directory, यानी एक फोल्डर के अंदर पड़े हुए सभी फोल्डर्स और फाइल्स हमें दिखा देता है एलएस कमांड। सीडी क्या कह रहा है, सीडी की डेफिनेशन कह रही है चेंज डायरेक्टरी, और इसके आगे लिखा हुआ है one folder to another folder, जिसका मतलब है कि सर आप एक फोल्डर से दूसरे फोल्डर में इजीली जंप कर सकते हैं, अपनी लोकेशन बदल सकते हैं। देन हमारे पास है पीडब्ल्यूडी कमांड, जिसकी डेफिनेशन कह रही है प्रिंट वर्किंग डायरेक्टरी, यानी सर ये क्या करता है कि आपकी जो करंट लोकेशन है, आप जिस करंटली फोल्डर पे फिलहाल एक्टिव है, यानी जिस फोल्डर पर भी आप बैठे हैं उस फोल्डर की लोकेशन बता देगा कि ये आपकी करंट वर्किंग डायरेक्टरी, आप इस जगह पे भी अपने टास्क को परफॉर्म कर रहे हो। तो ये कुछ कमांड्स की डेफिनेशन, आई होप आपको आइडिया लगा होगा। अब मजा तो तब आएगा जब इसे प्रैक्टिकल करके देखेंगे। तो हम एक काम करते हैं, चलते हैं हमारी काली मशीन की तरफ और वहां पे इन्हीं कमांड्स को प्रैक्टिकल करके देखेंगे। सो ये स्टूडेंट्स हमारी काली मशीन स्टार्ट हो चुकी है। यहाँ पे अगर आप देखें तो ये हमारा टर्मिनल है। टर्मिनल यानी सर एक ऐसा विंडो जिसके जरिए हम सारे कमांड्स रन करने वाले हैं, तो इससे हमें फेमिलियर होना पड़ेगा। ये हमारे काफ़ी काम आने वाला है। इसे थोड़ा जूम कर लेता हूँ, आप देख पा रहे हैं यहाँ पे। तो यहाँ मैं जो कमांड्स चाहूँ लिख सकता हूँ, क्या क्या कमांड्स है, कैसे लिखने हैं फिलहाल हम देख लेंगे। बट एक बहुत बेसिक सी चीज़ अगर हम समझे तो यहाँ पे जी यू आई भी है, ग्राफिकल यूजर इंटरफेस भी तो है, हम सारे काम ग्राफिकली कर सकते हैं। एग्जाम्पल के तौर पर अगर ये थर्ड ऑप्शन को आप देखो तो ये क्या है, ये फाइल मैनेजर है, है ना, जिसके जरिए हम फाइल्स और फोल्डर्स में जाके देखते हैं क्या क्या डेटा पड़ा है। जैसे दिस पीसी हमें देखने को मिलता है विंडोज में, तो कुछ वैसे ही है ये, या माई पीसी आप कह सकते हैं। तो मैं इस फोल्डर में ओपन फोल्डर पर क्लिक करूंगा तो आप देख सकते हैं ये मुझे सारे फोल्डर्स, उसके अंदर पड़ी हुई डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स की फाइल्स, उनके नाम, उनके एक्सटेंशन सब दिखा रहा है। यहाँ पे भी डेस्कटॉप, डॉक्यूमेंट्स, डाउनलोड्स, पिक्चर्स, वो सारे डायरेक्टरीज यानी फोल्डर्स हैं। ये जो एक्टिविटीज अभी मैं कर रहा हूँ ये ग्राफिकली कर रहा हूँ। अब सर यहाँ पे अगर मैं काली फोल्डर में जाता हूँ और अपनी करंट लोकेशन देखना चाहता हूँ कि मैं अभी किस फोल्डर पे बैठा हूँ, तो मैं क्या करूँगा, यहाँ ऊपर क्लिक करूँगा। आप देख सकते हैं ये बता रहा है कि सर होम फोल्डर के अंदर काली नाम का फोल्डर है, वो आपके अभी करंट लोकेशन है और इस फोल्डर में ये सारे फाइल्स और फोल्डर्स पड़े हैं।
अब ये सेम चीज़ सर अगर हम टर्मिनल के जरिए देखना चाहें तो कैसे पॉसिबल है? तो पहला हमारा टास्क है टर्मिनल के जरिए ये देखें कि मेरी करंट लोकेशन क्या है। तो जैसा हमने देखा था सर पीडब्ल्यूडी नाम का एक कमांड है, वो बता देता है कि आपकी करंट लोकेशन क्या है। हमने एंटर प्रेस करा तो ये भी बता रहा है कि सर आप होम के अंदर काली नाम का फोल्डर है, उसी जगह पे आप अभी बैठे हैं, ये आपकी करंट लोकेशन है, एक्टिव लोकेशन है। तो सर अगर हम फाइल मैनेजर में देखें, इस जगह पे तो बहुत सारे फाइल्स और फोल्डर्स पड़े, हमें क्यों नहीं शो हो रहे? तो शायद उसके लिए हमें कोई कमांड लिखना पड़ेगा जो एक फोल्डर में पड़े हुए सभी फाइल्स और फोल्डर्स हमें दिखाता है, और वो कमांड एलएस कमांड है। एलएस क्या कह रहा था? एलएस कह रहा था कि सर एक फोल्डर के अंदर जो भी डेटा पड़ा है, फाइल्स फोल्डर्स जो भी चीजें पड़ी है, मैं आपको सारी शो कर दूंगा। तो हमने एलएस लिख के एंटर प्रेस करा और आप देख सकते हो यहाँ पे हमें यही डेस्कटॉप, डाउनलोड्स, डॉक्यूमेंट्स, ये सारे फाइल फोल्डर्स विजिबल है जो कि ग्राफिकली भी विजिबल थे। Amit, desktop, downloads, documents, I hope clear visible होगा आप सभी को। हम इसे क्लोज कर देते हैं। हाँ, सो सारे फोल्डर्स हमें यहाँ पे विजिबल है। इसका मतलब एलएस की मदद से हम एक फोल्डर में पड़े हुए सभी फाइल्स और फोल्डर्स देख सकते हैं। अब सवाल ये है कि सर अगर मैं यहाँ पे देखना चाहूँ डाउनलोड फोल्डर में क्या पड़ा है, तो ग्राफिकली क्या करेंगे सर, डबल क्लिक करेंगे, उस फोल्डर के अंदर चले जाएंगे और इसके अंदर पड़ा हुआ सारा डेटा हम देख सकते हैं। अब मेरी करंट लोकेशन क्या है, तो सर अगर हम यहाँ क्लिक करें तो आप देख सकते हैं होम, काली एंड डाउनलोड्स आपकी जो है वो करंट लोकेशन है। सेम चीज अगर हम टर्मिनल पे करना चाहें, यानी यहाँ पे हम डाउनलोड्स फोल्डर में जाना चाहें, तो उसके लिए हम कमांड यूज लेते हैं सीडी कमांड। सीडी का मतलब है एक फोल्डर से दूसरे फोल्डर में जंप करना, एक जगह से दूसरी जगह पे पहुंचना। आपको बस बताना पड़ेगा कि आपको जाना कहाँ है। तो मैंने यहाँ पे लिखा डाउनलोड्स एंड एंटर प्रेस कर दिया। अब अगर मुझे अपनी करंट लोकेशन देखना है, वेरी गुड स्टूडेंट्स, हम पीडब्ल्यूडी कमांड का यूज लेंगे, एंटर प्रेस करेंगे तो मेरी करंट लोकेशन डाउनलोड हो चुकी है, सेम वही लोकेशन जो मेरे फाइल मैनेजर में थी। इसके अंदर पड़ा हुआ डेटा देखना चाहते हैं सर, एलएस कमांड का यूज लेंगे और हम सारे फाइल्स और फोल्डर्स देख सकते हैं जो डाउनलोड्स के अंदर पड़े थे। तो यहाँ पे हमने सीडी के जरिए एक फोल्डर से दूसरे फोल्डर में जाना समझा, एलएस के जरिए उसके अंदर पड़ा हुआ कंटेंट जो है, जो डेटा पड़ा है वो देखना सीखा। अब ऐसा अगर हम करना चाहें कि सर हमारी करंट लोकेशन तो डाउनलोड्स है, लेकिन अगर मैं देखना चाहूँ कि डेस्कटॉप पे क्या डेटा पड़ा है, जो मैं यहाँ पे एक क्लिक में देख पाया, क्या यहाँ भी वो पॉसिबल है? क्या एक कमांड से हम देख सकते हैं कि डेस्कटॉप में क्या डेटा पड़ा है? तो हाँ, ये पॉसिबल है। सर अगर आप एलएस के आगे किसी भी फोल्डर का पूरा लोकेशन लिख दो, एड्रेस लिख दो, कोई भी जगह बताओ इसको, तो ये उस फोल्डर के अंदर का डेटा आपको दिखाएगा। जैसे अगर मैं यहाँ पे लिखूँ home Kali and then desktop, तो ये मुझे डेस्कटॉप के अंदर पड़ा हुआ जितना भी फाइल्स और फोल्डर्स हैं, जो भी डेटा पड़ा है यहाँ पे, वो सब दिखा देगा। हमने कहा देखते हैं, एंटर प्रेस करते हैं, तो आप देख सकते हो डेस्कटॉप में जो डेटा पड़ा था मुझे दिखा रहा है। कैसे चेक करें, तो सर यहाँ पे कैम्फिश नाम का फोल्डर है, स्टॉर्म ब्रेकर नाम का फोल्डर है, जो ब्लू कलर में आपको सारी चीजें दिख रही है, सब फोल्डर्स को डिफाइन करती है। और अच्छे से धीरे धीरे आप समझ जाओगे क्या फाइल है क्या फोल्डर है।
बट अगर आप यहाँ पे देखो अपने सेम फाइल मैनेजर में, तो आप देख सकते हो यहाँ पे भी कैमफिश, स्टॉर्म बेकर टेस्ट नाम के डायरेक्टरीज है। इसका मतलब हम दोनों सेम लोकेशन पे हैं, इसका मतलब हम दोनों सेम लोकेशन पे है। या फिर इसको और करेक्ट करूँ अगर मैं, तो मैंने अपनी लोकेशन बिना चेंज करे एलएस की मदद से देख लिया कि डेस्कटॉप फोल्डर में क्या पड़ा है, क्योंकि अगर मैं पीडब्ल्यूडी लिखता हूँ तो मेरी करंट लोकेशन तो डाउनलोड्स है, लेकिन सर हम ये कैसे देख पाए कि डेस्कटॉप में क्या पड़ा है, क्योंकि मैंने एलएस को लोकेशन दे दी कि बिना अपनी पोजीशन चेंज करे, बिना उस फोल्डर में जाए मुझे बता दो उस फोल्डर पे क्या क्या डेटा पड़ा है। आई होप आप सभी को एल एस सी डी का काम क्लियर हुआ होगा। अब यहाँ पे ऐसे ही कमांड लिखते लिखते हमने एल एस हाइफन एल लिखा और एंटर प्रेस कर दिया, तो हमने देखा कि हमारे पास जो आउटपुट आया वो बहुत डिफरेंट आया है पहले से। आप देखोगे यहाँ पे जो आउटपुट आया वो बहुत डिटेल में आया है, जिसका मतलब हमारे पास फाइल का नाम है, उसकी last modification date and time है, उसकी साइज हमें बताई जा रही है, किस यूजर ने उस फाइल को बनाया था वो भी बताया जा रहा है, और उस फाइल की परमिशंस भी बताई जा रही है कि उस फाइल के पास क्या-क्या परमिशंस है। तो इतना ज़्यादा डिटेल में डेटा हमें कैसे दिखा? सर शायद एल एस हाइफन एल लिखने से दिखा, लेकिन हमें कैसे पता पड़ेगा कि हाइफन एल क्या है, क्या काम कर रहा है और ऐसे कितने फंक्शंस एल एस के पास है। तो इसके लिए सर हम यूज लेंगे हेल्प कमांड को। जैसा हमने देखा हमारे पास दो कमांड्स हैं जो अक्सर आपके काम आएंगे, हमारे लिए बहुत यूजफुल कमांड्स हैं। पहला तो है हेल्प, दूसरा है मैन। हेल्प को यूज लेने का तरीका क्या है कि सर पहले आप कमांड लिखो और उसके बाद हेल्प लिख दो, या हाइफन हेल्प लिख दो, हाइफन हाइफन हेल्प लिख दो। तो अगर मैं ऐसा लिख के एंटर प्रेस करता हूँ तो आप देख सकते हैं मेरे पास एल एस की हेल्प आ चुकी है, जिसका फॉर्मेट अभी थोड़ा बिगड़ा है। मैं इसको जूम आउट करता हूँ ताकि आपको अच्छे फॉर्मेट में दिखे ये। ठीक है, आई थिंक अब आप समझ पाएंगे इसको इजीली। हम इसको अगर स्टार्टिंग से देखें तो यहाँ पे इसके यूजेज में बता रखा है कि सर एल एस के आगे आप फोल्डर्स और ऑप्शंस बता सकते हैं। एल एस की डेफिनेशन बता रही है कि list information about the files, एक फाइल से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन देती है, फाइल्स और फोल्डर्स दिखाती है उसके अंदर पड़े हुए। ये भी लिखा हुआ है कि बाय डिफॉल्ट जब एल एस के आगे आप कुछ नहीं लिखते हो तो आपकी जो करंट लोकेशन है ये उसी का डेटा दिखाती है जो हमारे साथ हुआ था। अब यहाँ पे काफी सारे ऑप्शन है जो आप धीरे-धीरे समझ जाएंगे, जैसे हाइफन ए का मतलब है ऑल, हाइफन कैपिटल ए का मतलब है लगभग सब कुछ, जिसके अंदर हिडन फाइल जो है वो भी दिखा दी जाती है, है ना। हमने स्क्रॉल डाउन करा, हमने देखना चाहा कि सर हाइफन एल का मतलब क्या है, तो यहाँ पे ये रहा हाइफन एल जो बता रहा है use a long listing format. ये क्या बता रहा है कि सर ज्यादा डिटेल में, ज्यादा डिटेल्ड फॉर्मेट में आपको आउटपुट दिया जाएगा, जिससे आपको पता पड़ जाएगा कि वो फाइल क्या है, किसने बनाई, कब बनाई, फाइल की साइज क्या है, एक्स वाई जेड जो डिटेल्स है वो मिल जाएगी। तो ऐसे ही हर एक कमांड में मल्टीपल फंक्शंस होते हैं या फिर हर एक कमांड का डिफरेंट वर्क होता है। तो अगर आप कहीं भी कंफ्यूज होंगे तो आप हेल्प या मैन का यूज ले सकते हैं। अब मैन का यूज कैसे लिया जाए, तो मैन को यूज लेने का तरीका थोड़ा सा डिफरेंट है। हेल्प कैसे यूज ले लेते हैं, पहले कमांड लिखो फिर हेल्प लिखो। मैन को यूज लेने का तरीका यह है कि पहले मैन लिखो फिर कमांड लिखो। अब अगर मैं एंटर प्रेस करता हूं तो मेरे पास एल एस की जो मैनुअल है वो आ जाएगी। और ये मैनुअल नॉर्मली क्या होता है, जब भी हम कोई डिवाइस खरीद के लाते हैं, जब भी हम कोई चीज़ परचेस करते हैं, उसके साथ एक मैनुअल बुक आती है जो बहुत अच्छे से कोशिश करती है सिस्टमेटिक तरीके से हमें चीज़ें समझा दे कि वो चीज़ कैसे काम करती है। तो वही चीज़ मैनुअल यहाँ पे करेगा। आप देखोगे तो हेल्प के कंपैरिजन में मैनुअल जो है वो हमें अच्छी ग्राफिक्स या अच्छे फॉर्मेट में समझाएगा कि हमारा कमांड क्या है और कितना और क्या-क्या काम कर सकता है।
तो आप देख सकते हो यहाँ पे नेम में इसका नाम बताया, इसका फुल फॉर्म बताया, लिस्ट डायरेक्टरी कंटेंट, इसको यूज लेने का तरीका बताया। उसके बाद इसके सभी कमांड्स को इसने हाईलाइट कर दिया और उसकी डेफिनेशन को अच्छे तरीके से यहाँ पे लिख दिया। अगर यहाँ पे इसको किसी चीज़ पे ज़्यादा फोकस करना होगा तो ये कलर्स भी ऐड कर देगा, डिपेंड करता है कि उसको क्या चीज़ दिखानी है ना। बट बहुत अच्छे फॉर्मेट में सारी इन्फॉर्मेशन हमें यहाँ पे दिखा रहा है, जो कि हमारे लिए काफ़ी काम की साबित होगी आगे चल के अगर हमें कहीं भी कोई कॉम्प्लिकेशंस होती है तो कमांड्स को यूज लेने में। आई होप स्टूडेंट्स ये जो हमारे कमांड्स थे help, man, L S, C D, P W D, इन सब का काम क्लियर हुआ होगा। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट कमांड्स की तरफ, जहां पे हमारे पास है डी I R command. एक सेम कमांड एल एस की तरह, एल एस क्या कर रहा था, फाइल फोल्डर्स दिखा रहा था, डी I R भी दिखाता है। खास बात यह है कि डी I R sir Windows का जो सी एम डी होता है, जिसको हम कमांड प्रॉम्प्ट कहते हैं, वहां भी सपोर्ट करता है, एल एस नहीं करता, डी I R करता है। Then M K D I R क्या काम आता है सर, एक फोल्डर बनाने के काम आता है। सी पी क्या काम आता है, कॉपी करने के काम। मूव, एक जगह से किसी फाइल को दूसरी जगह मूव करने के काम। आर एम क्या करता है, किसी फाइल या फोल्डर को डिलीट करने का काम करता है। अब इन चीजों को भी प्रैक्टिस करके देखते हैं कि असल में वर्क करते कैसे हैं। तो हम फिर से चलेंगे हमारी काली मशीन पे और हमारी इस मैनुअल को एग्जिट करने के लिए हम क्यू बटन प्रेस करेंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे क्यू टू क्विट लिखा हुआ है, तो हम क्यू प्रेस कर रहे हैं, क्विट हो चुके हैं हम। अब सर हमारे जो बाकी के कमांड्स थे, जिसमें हमारा सबसे पहला कमांड था डी I R, अगर मैं लिख के एंटर प्रेस करता हूँ तो आप देख सकते हैं ये सभी फाइल और फोल्डर्स हमें यहाँ पे दिखा रहा है। ये सेम कमांड विंडोज में भी काम करता है। इसका मतलब अगर आप अपने विंडोज में सी एम डी यानी कमांड प्रॉम्प्ट लिखते हैं और उसमें जाते हैं तो ये विंडोज का टर्मिनल है, आप कह सकते हैं। और यहाँ डी I R लिखोगे तो यहाँ भी आपको सारे फाइल और फोल्डर्स ये दिखाएगा, लेकिन अगर एल एस लिखोगे तो कोई आउटपुट नहीं आएगा। आई होप सभी को विजिबल होगा ये। सो, अब हम इसको बंद करते हैं। डी I R का काम समझ आ गया होगा, ये बिल्कुल एल एस की तरह ही फाइल फोल्डर्स दिखाता है हमें। हम डिस्प्ले को थोड़ा क्लीन कर देते हैं और नेक्स्ट कमांड की तरफ बढ़ते हैं कि सर अगर हम हमारी करंट लोकेशन में एक फोल्डर बनाना चाहें, जैसे एग्जांपल के तौर पे मैं यहाँ पे आशीष नाम का एक फोल्डर बनाना चाहूँ, तो क्या अभी यहाँ पे कोई फोल्डर है आशीष नाम का? नहीं। तो कैसे फोल्डर क्रिएट करा जाएगा? तो सर इसके लिए हम कमांड लिखेंगे M K D I R. M K D I R का फुल फॉर्म है मेक डायरेक्टरी, यानी फोल्डर बनाओ। मुझे बस करना ये है कि कौन सा फोल्डर बनाना है और कहाँ बनाना है वो बताना है। यानी अगर मैं केवल आशीष लिख देता हूँ तो ये आशीष नाम का फोल्डर सेम लोकेशन पे बना देगा, और अगर मैं इसे कोई लोकेशन देता हूँ कि इस जगह पे जाके फोल्डर बनाओ तो वहां वो फोल्डर क्रिएट कर देगा। फिलहाल मैंने एंटर प्रेस करा और अब अगर मैं एल एस लिखता हूँ तो मैं देख सकता हूँ कि सर यहाँ पे आशीष नाम का फोल्डर क्रिएट हो चुका है, जो ऑब्वियसली फिलहाल एम्प्टी फोल्डर है, इसमें अभी कोई भी डेटा नहीं है। यानी अगर मैं यहाँ पे सी डी आशीष लिखूं और एल एस करूं तो इसके अंदर कोई भी डेटा नहीं है और मेरी करंट लोकेशन क्या है, home Kali downloads and Ashish. I hope आपको समझ आ गया होगा कि फोल्डर क्रिएट कैसे हो रहा है। अब सवाल यह है कि क्या सर हम किसी फोल्डर को एक जगह से दूसरी जगह कॉपी कर सकते हैं, यानी उसकी एक फाइल तो हमारी जगह पे भी रहे, उसका एक और क्लोन फाइल क्या मैं किसी और जगह पे बना सकता हूँ? तो सर ये शायद सीपी कमांड के जरिए पॉसिबल हो सकता है। सीपी का मतलब था कॉपी करना, और कॉपी करने का प्रोसेस बहुत ईजी है। किसको कॉपी करना है और कहाँ कॉपी करना है हमें बस इतना बताना है। जैसे सर हमारे पास आशीष नाम का फोल्डर था तो हमने वो यहाँ पे लिख दिया। अब उसको कॉपी कहाँ पे करना है तो उसकी लोकेशन लिख दो। जैसे हमने लिखा होम काली एंड डेस्कटॉप। तो यानी यहाँ पे मैं चाहता हूँ कि मेरा जो आशीष नाम का फोल्डर है वो डेस्कटॉप फोल्डर में जाकर कॉपी हो जाए, एक फाइल यहाँ भी रहे और उसकी एक फाइल वहां भी क्रिएट हो जाए। मैंने एंटर प्रेस करा तो अब ये बोल रहा है यहाँ पे एक ऑप्शन हमें शो कर रहा है कि हाइफन आर नॉट स्पेसिफाइड. एक चीज याद रखिएगा, कभी भी अगर आपको ऐसी एरर दिखे तो उसे अच्छे से पढ़ना, वो एरर हमेशा आपको सॉल्यूशन बताती है कि आप क्या कर सकते हो। यहाँ पे ये कह रहा है कि सर आपने हाइफन आर को यूज नहीं लिया है और आप एक डायरेक्टरी को कॉपी करने की कोशिश कर रहे हो जो शायद डायरेक्टली पॉसिबल नहीं है। हाइफन आर क्या काम करता है, तो हमने कहा सर हम C P hyphen hyphen help लिख के देख सकते हैं, है ना। तो यहाँ पे हाइफन आर का काम देख लेते हैं क्या वर्क कर रहा है। हाइफन आर के आगे लिखा हुआ है रिकर्सिव, और रिकर्सिव की डेफिनेशन कह रही है कि सर जो फोल्डर्स होते हैं उन्हें रिकर्सिवली कॉपी करने में आप कह सकते हो एक तरीके से फोर्सफुली, या फिर आप कह सकते हो कि किसी रूल को बाईपास करके कि भाई फोल्डर हम फिर भी इसको कॉपी करना चाहेंगे, वो यहाँ पे हाइफन आर ऑप्शन कर रहा है। तो इसका मतलब सर हमें हमारे कमांड में जो लास्ट हमने लिखा था सीपी आशीष और उसको कहाँ पे कॉपी करना है, उसके साथ हमें बस हाइफन आर लिखना है। कहीं भी लिख सकते हो, स्टार्टिंग में भी लिख सकते हो, एंडिंग में भी लिख सकते हो, यानी सीपी के बाद भी लिख सकते हो और फोल्डर्स के बाद भी लिख सकते हो। मैंने एंटर प्रेस करा, सर कोई एरर तो नहीं आया। अब अगर मैं देखना चाहूँ कि डेस्कटॉप लोकेशन पे हमारा ये फोल्डर की कॉपी बनी है या नहीं, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, L S home Kali desktop enter press करा तो सर हम देख सकते हैं यहाँ पे आशीष नाम का फोल्डर क्रिएट हो चुका है। इसका मतलब सीपी ने अपना काम बहुत अच्छे से करा। अब सवाल यह है कि सर अगर मैं इस फोल्डर को यहाँ से उठाकर डॉक्यूमेंट्स फोल्डर में रखना चाहूँ, यानी मूव करना चाहूँ, कॉपी नहीं बनाना, मुझे मूव करना है, इसको यहाँ से कट करना है और कहीं और पे पेस्ट करना है, यानी मूव करना है, तो कैसे पॉसिबल है? शायद ये एमवी कमांड के जरिए पॉसिबल होगा। एमवी का भी वर्क करने का तरीका बहुत आसान है, किसको मूव करना है और कहाँ मूव करना है। तो मैंने इसे बताया कि होम फोल्डर में काली नाम का फोल्डर है, उसमें डेस्कटॉप नाम का फोल्डर है और वहां पे आशीष नाम का फोल्डर है। इस पर्टिकुलर फोल्डर को, आशीष फोल्डर को हमें मूव करना है, कहाँ करना है, तो मैंने उसकी भी लोकेशन दे दी होम काली डॉक्यूमेंट्स में। अब अगर मैं एंटर प्रेस करता हूँ और फिर से डेस्कटॉप फोल्डर के अंदर क्या-क्या डेटा पड़ा है वो देखता हूँ, तो आप देख सकते हो यहाँ से आशीष फोल्डर जो था वो डिलीट हो चुका है, हट चुका है, डिलीट तो नहीं, कट हो चुका है। और अगर मैं डॉक्यूमेंट्स फोल्डर में जाके देखूं, यानी अगर मैं लिखूं L S space home Kali documents और एंटर प्रेस करूं, तो आप देख सकते हो यहाँ पे वो फोल्डर पेस्ट हो चुका है। इसका मतलब कट पेस्ट भी सक्सेसफुली हुआ। अब सर अगर हम इस फोल्डर को डिलीट करना चाहें तो कैसे होगा, तो उसके लिए हम आरएम कमांड का यूज ले सकते हैं। आरएम डीआईआर से भी डिलीट होगा और आरएम से हर तरीके के फाइल फोल्डर डिलीट हो जाते हैं, है ना। तो हमने आरएम स्पेस आशीष लिखा और एंटर प्रेस करा, लेकिन सर हमारी करंट लोकेशन पे तो ऐसा फोल्डर है ही नहीं, क्योंकि वो तो हमने डेस्कटॉप फोल्डर पर, डॉक्यूमेंट्स में रखा हुआ है। तो हमने यहाँ पे लिखा होम काली डॉक्यूमेंट्स, यानी हमने हमारी लोकेशन चेंज करी। पहले एल एस लिख के देखा कि यहाँ पे आशीष नाम का फोल्डर है। फिर से हमने आर एम वाला कमांड लिखा, ऑल्दो पुरानी लोकेशन पे भी था, लेकिन हमें डिलीट कौन सा करना था, डॉक्यूमेंट्स वाला करना था। हमने आर एम आशीष लिखा, इसने मुझे एरर दिया। अब एरर को वापस देखेंगे, एरर सेम है, लेकिन हमें डॉक्यूमेंट्स के आशीष को डिलीट करना था, इसलिए हम इस फोल्डर में आए। यहाँ पे लिखा हुआ है can not remove Ashish is a directory. Sir ये तो एक फोल्डर है, हम इसे रिमूव नहीं कर सकते। अब क्या करें सर, शायद आर एम की हेल्प देखकर हमें एक ऑप्शन मिले जो हम पहले भी यूज दे चुके हैं और वो हमारे लिए काम का हो। तो हमने स्क्रॉल अप करा, यहाँ पे हमें हाइफन आर दिखा, जिसने कहा कि सर इसकी मदद से आप फोल्डर्स को डिलीट कर सकते हो। तो हमने कहा ठीक है, हमने लास्ट टाइम भी हाइफन आर को यूज लिया था सीपी के साथ, कॉपी के साथ, तो हमने अपना कमांड फिर से लिखा और इसके साथ हाइफन आर लिख दिया और एंटर प्रेस करा। अब अगर मैं एल एस लिखता हूँ तो क्या हमें यहाँ पे आशीष नाम का फोल्डर दिख रहा है? नहीं दिख रहा। इसका मतलब हम सक्सेसफुली कॉपी पेस्ट मूव या डिलीट जो है वो ऑपरेशन परफॉर्म कर पाए, फोल्डर क्रिएट करने का जो ऑपरेशन है वो परफॉर्म कर पाए। सो अब स्टूडेंट्स देखते हैं कुछ और कमांड जो शायद हमें थोड़ा और अपडेट कर दे, लिनक्स के बारे में कुछ और चीजें भी सिखा दे। तो यहाँ पे हमारे पास अब जो कमांड है उसमें सबसे पहला कमांड है सूडो su। क्या कह रहा है, ग्रांट रूट प्रिविलेजेस, यानी सर इसकी मदद से हमें एडमिन की ताकत मिलती है, एडमिन की परमिशन मिलती है। क्या है, कैसे काम करेगा अभी देखेंगे। देन कैट ये क्या करता है सर, एक फाइल के अंदर जो भी डेटा लिखा हुआ है ये टर्मिनल पे दिखा देता है हमें कि उसके अंदर क्या क्या डेटा लिखा हुआ है। देन आता है नैनो, ये क्या है सर, एक फाइल एडिटर है, एक कमांड लाइन फाइल एडिटर है जिसकी मदद से मैं किसी भी फाइल्स में डेटा लिख सकता हूँ, डिलीट कर सकता हूँ। देन जी एडिट, सर ये ग्राफिकल फाइल एडिटर है, ये भी एक सॉफ्टवेयर है जिसकी मदद से फाइल एडिटिंग पॉसिबल हो पाती है। जैसे अगर मैं बात करूँ हमारी विंडोज मशीन की तो वहाँ पे नोटपैड यूज होता है, कुछ वैसा ही। उसके अलावा हमारे पास सी एच एम ओ डी यानी चेंज मोड नाम का एक कमांड है जो फाइल की परमिशन चेंज करने में हमारी मदद करता है। सो स्टार्ट करते हैं और देखते हैं ये कमांड्स क्या वर्क कर रहे हैं और कितना ज्यादा यूजफुल है हमारे लिए। सो स्टूडेंट, सबसे पहला कमांड जो सूडो su था वो रूट परमिशन का काम करता है, यानी आपको एडमिन की ताकत देना। इसका मतलब आप कोई ऐसा वर्क कर रहे हैं जिसकी परमिशन है गेस्ट यूजर को नहीं है, क्योंकि अभी हमें गेस्ट यूजर है और वो काम करने की परमिशन हमारे पास नहीं है, तो मैं एडमिन की परमिशन लेनी पड़ेगी। एग्जाम्पल के तौर पे अगर मैं मेन लोकेशंस में जाऊं यानी रूट लोकेशंस में जाऊं जहाँ पे लिनक्स का सारा डेटा पड़ा है, सारे डायरेक्टरीज पड़े हैं, और यहाँ पे मैं किसी फोल्डर को डिलीट करने की कोशिश करूं, जैसे मैंने यहाँ पे लिख दिया एग्जाम्पल के तौर पे आर एम बिन, है ना, और एंटर प्रेस करा, तो ये क्या बोल रहा है, परमिशन डिनाइड का एरर दे रहा है। इसका मतलब सर आपके पास परमिशन नहीं है इस टास्क को करने की, ऑल्दो हम फिर भी इस फोल्डर को डिलीट नहीं करेंगे, लेकिन परमिशन तो नहीं है काम करने की। तो सर क्या होता है ऐसे केसेस में हमें एडमिन से परमिशन लेनी होती है, जिसके लिए हम सूडो कमांड का यूज लेते हैं। अब मेरे पास दो तरीके हैं। सूडो कमांड क्या करता है सर, किसी भी कमांड को एडमिन की परमिशन दे देता है, यानी अगर मैं सूडो के बाद में लिखता आर एम हाइफन बिन तो ये मुझसे पासवर्ड मांगता है, जिसमें मैं अपने गेस्ट यूजर का ही पासवर्ड लिखता जो कि काली है, के ए एल आई, लेकिन ये केवल इस पर्टिकुलर कमांड को एडमिन की ताकत देता। तो जितनी बार मैं कोई ऐसा ऑपरेशन परफॉर्म करता हूँ जहाँ पे मुझे एडमिन ताकत की जरूरत है, एडमिन परमिशंस की जरूरत है, मुझे हर बार स्टार्टिंग में सूडो लिखना पड़ता है, जो कि एक कंफर्टेबल चीज नहीं है, है ना, जो हमारा टाइम और बढ़ा रही है या फिर कई बार एरर्स भी क्रिएट कर देती है।
तो मैं ये नॉर्मली रिकमेंड करता हूँ कि क्यों ना सुडो एसयू के जरिए पूरे के पूरे टर्मिनल को, पूरे के पूरे शेल को ही एडमिन ताकत दे दी जाए। तो जब आप ये कमांड लिख के एंटर प्रेस करेंगे तो ये आपसे पासवर्ड मांगेगा जिसमें आपको के ए एल आई लिखना है और एंटर प्रेस करना है। अब अगर आप यहाँ पे चेंज देखें तो पहले यहाँ पे गेस्ट यूजर का नाम लिखा हुआ आ रहा था, लेकिन अब यहाँ पे रूट यूजर का नाम लिखा हुआ आ रहा है। पहले यहाँ पे डॉलर सिंबल आ रहा था और अब यहाँ पे हैश सिंबल आ रहा है जो डिफाइन करता है रूट परमिशन को। इस जगह पे टर्मिनल में अगर हैश लिखा आ रहा है इसका मतलब वो रूट परमिशन को डिफाइन कर रहा है। तो अब मेरे पास एडमिन की पावर है, अब मैं जो कमांड चाहूँ रन कर सकता हूँ, ऑल्दो मैं बिन फोल्डर को डिलीट अभी भी नहीं करूंगा, अदरवाइज मेरा लिनक्स करप्ट हो जाएगा। तो अब हम क्या करेंगे सर, अब बाकी की कमांड्स को प्रैक्टिस करते हैं, जैसे फाइल्स में एडिटिंग करना जो कि हम नैनो के जरिए कर सकते हैं, जी एडिट के जरिए कर सकते हैं। तो अगर मैं अपनी मेन लोकेशन पे चला जाऊं एक बार और वहां पे जाके एक फाइल क्रिएट करना चाहूँ, एग्जाम्पल के तौर पे मैंने एल एस लिखा या ऑलरेडी काफ़ी सारी फाइल्स पड़ी है, मैं कोई न्यू फाइल क्रिएट करना चाहूँगा तो मैंने पहले डिस्प्ले क्लियर करी और लिखा नैनो स्पेस किसी भी फाइल का नाम। मैंने यहाँ पे लिख दिया youtube.txt, जो चाहे फाइल का नाम रख सकते हैं आप। जब मैं एंटर प्रेस करूँगा तो अगर इस नाम की फाइल पहले से बनी हुई होती तो ये उसे ओपन कर देता, और अगर नहीं होगी तो नई फाइल क्रिएट कर देगा। इसने क्रिएट कर दी। अब ये कमांड लाइन एडिटर है तो कर्सर का यहाँ पे कोई रोल नहीं है, मुझे सब कुछ एरो कीज या कीबोर्ड के जरिए ही करना पड़ेगा। तो मैंने यहाँ पे लिखा है दिस इज आशीष, और इसके बाद में हमने यहाँ पे लिखा ई सी एच ओ, और ये क्या काम करता है कि सर इसके अंदर आप जो भी डेटा लिखोगे, जैसे यहाँ पे लिखा मैंने हाउ आर यू, तो हमने यहाँ पे एक कमांड लिखा या हमने इस ई सी एच ओ के अंदर एक सेंटेंस लिखा। ये क्या करेगा कि सर इसके अंदर आपने जो भी डेटा लिखा ये टर्मिनल पे प्रिंट कर देगा। इसका मतलब ये एक कमांड है, ये एक फंक्शन है। हमने यहाँ क्यों लिखा ये मैं आपको समझाता हूँ। मैं फिलहाल इस फाइल को सेव करूंगा और क्लोज कर दूंगा कंट्रोल एक्स के जरिए। सेव करने के लिए हमने कंट्रोल एस कमांड का यूज लिया और एग्जिट करने के लिए कंट्रोल एक्स कमांड का यूज लेंगे। आप देख सकते हो यहाँ पे ये एग्जिट के लिए कंट्रोल एक्स बताया जा रहा है। तो मैंने सेव कर लिया है, रोट टू लाइंस लिखा हुआ आ रहा है, इसका मतलब दो लाइन सेव हो चुकी है। कंट्रोल एक्स करा, फाइल एग्जिट हो चुकी है। अब सर अगर आप फाइल के अंदर का डेटा अभी भी देखना चाहते हैं तो कैट कमांड के जरिए देखा जा सकता है। अगर आप कैट youtube.txt लिखते हैं, वो फाइल जो पहले से बन चुकी है यानी अभी अभी हमने क्रिएट करी है, और एंटर प्रेस करते हैं तो इसके अंदर लिखा हुआ डेटा ही आपको यहाँ पे शो कर देगा कि इस फाइल में क्या-क्या चीजें लिखी हुई है। सर अगर मैं ग्राफिकली एडिटिंग करना चाहता तो, यानी अगर मैं नैनो एडिटर से कंफर्टेबल नहीं हूँ तो मैं क्या करूँ, तो उसके लिए हम जी एडिट कमांड का यूज लेंगे जिसका मतलब है ग्राफिकल एडिट, और यहाँ पे हम अपनी फाइल का नाम बता देंगे यूट्यूब। एंटर प्रेस करा तो आप देख सकते हैं यहाँ पे एक फाइल एडिटर ओपन हो चुका है जिसमें मैं ग्राफिकली जो चाहे कर सकता हूँ यहाँ पे। तो फिलहाल हमें कुछ मॉडिफिकेशन तो नहीं करनी है, चाहे तो कर सकते हैं। मैं इसको ऐसे ही सेव करके क्लोज कर दूंगा। ये सारे टास्क जो मैं कर रहा हूँ रूट परमिशन में कर रहा हूँ, आई होप सभी को विजिबल होगा। अब अक्सर होता यह है कि सर जब भी आप लिनक्स में एक फाइल क्रिएट करते हो तो जब आपको याद होगा मैं कूल फीचर्स जब पढ़ा रहा था तो मैंने बताया था लिनक्स हर एक फाइल को नॉर्मल ट्रीट करता है, किसी के पास भी एक्स्ट्रा कुछ परमिशंस नहीं होती डायरेक्ट रन होने की। एक फाइल के पास असल में तीन परमिशंस होती है, इस पर भी हम डिस्कशन कर लेते हैं। सो स्टूडेंट्स, असल में जब हम लिनक्स के जरिए कोई भी फाइल क्रिएट करते हैं तो उस फाइल के पास तीन ही परमिशंस हो सकती है, जरूरी नहीं है हर बार होगी, लेकिन एक फाइल के अंदर तीन ही चीजें हम परफॉर्म करते हैं। एक यूजर को फाइल से तीन चार चीजें ही परमिशन देते हैं। जैसे सर, या तो एक फाइल के अंदर जो लिखा है हम उस डेटा को रीड करेंगे, जिसको हम आर से डिफाइन करते हैं, आर का मतलब रीड है, उसके अंदर जो भी डेटा लिखा हम उसे पढ़ेंगे। या फिर हम क्या करेंगे, उस फाइल के अंदर कुछ ना कुछ मॉडिफिकेशन करेंगे, कुछ डेटा लिखेंगे, अपडेट करेंगे। तो ये हम क्या कर रहे हैं, यहाँ पे राइट कर रहे हैं, तो दूसरी परमिशन राइट की हो जाएगी। तीसरा हो सकता है कि सर इस फाइल में नॉर्मल डेटा नहीं, कोई प्रोग्राम लिखा हुआ है, तो अगर यहाँ पे कोई प्रोग्राम लिखा हुआ है इसका मतलब क्या होगा, ये एग्जीक्यूट होगा, रन होगा। जैसे आपकी डॉट ई एक्स ई फाइल्स होती है, वो क्या होती है, सीधा एग्जीक्यूट होती है, रन होती है। तो यहाँ पे एग्जीक्यूटेबल परमिशन तीसरी परमिशन है जो एक फाइल के पास हो सकती है। अब खास बात यह है कि सर जब आप लिनक्स में एक फाइल क्रिएट करते हो तो वो उस फाइल को केवल और केवल दो परमिशन देता है। कौन कौन सी सर, केवल रीड और राइट की, एग्जीक्यूटेबल परमिशन नहीं देता। तो इसका मतलब कोई भी मिलिशियस प्रोग्राम या सिस्टम में डायरेक्ट रन हो ही नहीं सकता, बिकॉज उसके पास एग्जीक्यूट होने की परमिशन नहीं है। लेकिन सर हम किसी भी फाइल को चाहें तो कोई परमिशन दे भी सकते हैं और उससे चाहें तो कोई परमिशन छीन भी सकते हैं। कैसे, उसके लिए हम कमांड यूज लेते हैं C H M O D, change mode. अगर इसके साथ मैं प्लस का यूज लेता हूँ यानी मैं कोई परमिशन दे रहा हूँ, और अगर मैं इसके साथ माइनस का यूज लेता हूँ इसका मतलब मैं कोई परमिशन ले रहा हूँ। अब ये कैसे काम करेगा तो इसको यूज लेकर देखते हैं। तो पहले तो हम हमारी फाइल की परमिशन देख लेते हैं। तो हमने यहाँ पे लिखा एल एस हाइफन एल, जो लॉन्ग लिस्टिंग फॉर्मेट में यानी डिटेल में सारी फाइल फोल्डर्स दिखाएगा। और हमने यहाँ पे ढूंढी यूट्यूब नाम की फाइल, ये रही यूट्यूब डॉट टी एक्स टी नाम की फाइल। ये कब क्रिएट करी गई, इसकी साइज क्या है, इसको किस यूजर ने बनाया, सब बता रहा है। और इसके पास क्या परमिशन है फिलहाल, केवल और केवल रीड और राइट की परमिशन है सर, एग्जीक्यूटेबल परमिशन नहीं है। अब हमें अगर इसे कोई भी परमिशन देना हो या लेना हो, दोनों ही चीजें पॉसिबल है। कैसे है तो सर उसके लिए हम C H M O D command का यूज लेते हैं। और अगर मैंने इसके साथ लिखा प्लस एक्स यानी एग्जीक्यूट और फाइल का नाम, जैसे कि हमारा फाइल का नाम है यूट्यूब डॉट टी एक्स टी, और एंटर प्रेस करा तो उस फाइल को ये एग्जीक्यूटेबल परमिशन दे देगा। एल एस हाइफन एल के जरिए आप सभी को दिखा देता हूँ। अब इस फाइल के पास एग्जीक्यूटेबल परमिशन भी आ चुकी है, इसका कलर भी ग्रीन हो चुका है, जिसका मतलब इसके पास रन होने की पावर्स है। और अगर सर हम इससे कोई परमिशन छीनना चाहें तो, यानी सर अगर हम यहाँ पे कमांड लिखते हैं C H M O D minus read write और एग्जीक्यूट, या केवल राइट और एग्जीक्यूट, जो भी चाहे हम कर सकते हैं, है ना। और एंटर प्रेस करता और फिर से एल एस लिख के देखता या फिर एल एस हाइफन एल लिख के देखता, तो हम देख सकते हैं इसके पास केवल और केवल रीड की परमिशन ही बची है।
फिलहाल वापस तीनों परमिशन इसको लौटा देते हैं। तो हमने यहाँ पे प्लस लिखा, फिर से रीड राइट और एग्जीक्यूट की परमिशन यहाँ पे ऐड कर दी गई है। फिर से एल एस हाइफन एल लिखते हैं तो अब इसके पास वापस से तीनों परमिशन आ चुकी है। आई होप आपको ये तो क्लियर होगा कि इस फाइल को परमिशन दी कैसे जाती है, ली कैसे जाती है किसी भी फाइल के साथ। अब ये समझेंगे कि फाइल को अगर परमिशन दी है तो वो रन भी तो हो सकती है, एग्जीक्यूट भी तो हो सकती है, वो कैसे पॉसिबल है। तो किसी भी फाइल को जिसके पास एग्जीक्यूटेबल परमिशन है अगर आपको रन करना है तो हम एक डिफॉल्ट कमांड यूज ले सकते हैं। कई बार ऐसा होगा कि डिफॉल्ट कमांड वर्क ना करे, हमें पर्टिकुलर वही टूल यूज लेना पड़े जो उस फाइल को रन कर सकता है, ऐसे भी चांसेस हैं। बट एक जो डिफॉल्ट कमांड है जो अक्सर हमारे काम आ जाता है वो है डॉट स्लैश। आपको डॉट स्लैश और बिना स्पेस दिए फाइल का नाम लिखना है, जैसे youtube.txt। जब आप ये लिख के एंटर प्रेस करेंगे तो ये समझेगा कि इस फाइल में प्रोग्रामिंग लिखी हुई है और उसे रन करने की कोशिश करेगा। तो मैंने एंटर प्रेस करा। अब इसने क्या करा, पहली लाइन को जब रीड करा तो उसको जो सबसे पहला वर्ड दिखा वो था हाई, जो कि ऑब्वियस सी बात है एक नॉर्मल ह्यूमन लैंग्वेज का वर्ड है, कोई कमांड या कोई प्रोग्राम नहीं है। तो उसने बोला सर ऐसा तो हमें कुछ भी नहीं मिला कोड या कमांड। लेकिन सेकंड लाइन में इसने क्या करा, हाउ आर यू जो था वो प्रिंट कर दिया। और क्यों करा, क्योंकि वहां पे हमने एक ऐसा फंक्शन यूज लिया था जिसके अंदर आप अगर कुछ भी लिखोगे तो वो टर्मिनल पे प्रिंट कर देगा। और वो कब करेगा, जब वो एग्जीक्यूट होगा, जब वो रन होगा। एक बार अगर आप देखना चाहें कि इस फाइल में क्या क्या लिखा था हमने, तो यहाँ लिखा था हाय दिस इज आशीष. तो जब पहली लाइन रन हुई, पहली लाइन को रन करने की कोशिश करी गई, तो यहाँ पे हाई वर्ड सबसे पहला आया, जो कि ऑब्वियस सी बात है कोई भी कमांड या प्रोग्राम का हिस्सा नहीं है। तो उस केस में हमारे पास पहली लाइन को लेकर एरर आ गया। सेकंड लाइन को जब रीड करा गया तो ये कमांड का हिस्सा है जिसकी वजह से इसके अंदर लिखा हुआ कंटेंट जो था वो प्रिंट हो गया। इस वीडियो में हम लिनक्स कॉन्फ़िगरेशन करने वाले हैं, यानी हमारे पास लिनक्स सिस्टम तो है, वर्चुअल बॉक्स या वीएमवेयर दोनों में से किसी भी टूल के अंदर आपने लिनक्स को इंस्टॉल कराओ या उसकी वर्चुअल फाइल ओपन करी हो। हम चाहेंगे कि हमारा लिनक्स बेस्ट कॉन्फ़िगर रहे ताकि वो अच्छे से अपने सारे टास्क परफॉर्म कर सके और हमें कई सारे एरर से बचा सके। सो, सबसे पहला कॉन्फ़िगरेशन हम हमारे मशीन के रिसोर्सेज का करेंगे, यानी हमें क्या करना है, हम अपनी काली मशीन पे गए, एडिट वर्चुअल मशीन सेटिंग्स पर हम क्लिक करेंगे और यहाँ से इसको जो जो रिसोर्सेज अलॉट कर रखे हैं, जैसे रैम हो गया, हार्ड डिस्क हो गया या कुछ भी एक्स्ट्रा डिवाइस हो गया, उसको हम मैनेज करेंगे यहाँ पे। तो जैसे आप देख सकते हैं सबसे पहले रैम का ऑप्शन शो कर रहा है। अब रैम किस बेसिस पर अलॉट करनी है यहाँ पे, तो जो ग्रीन एरो है ये हमें डिफाइन कर रहा है कि आपका ऑपरेटिंग सिस्टम टू जीबी में भी वर्क कर सकता है, ठीक है। लेकिन मेरे पास टोटल सिक्सटीन जीबी की रैम पड़ी है, तो मैं वहां क्या कर सकता हूँ सर, मैं उसको फोर जीबी के अप्रॉक्स की रैम अलॉट कर सकता हूँ। सर अगर हमारे पास आठ जीबी रैम होती तो, तो मैं फोर से थोड़ा कम आप कह सकते हो थ्री पॉइंट फाइव या फोर के कुछ आसपास का रैम ही अलॉट करता, या थ्री जीबी रैम जो है उतना ही अलॉट करता। जरूरी नहीं है वो टू के मल्टीपल में ही हो, है ना। तो मैं यहाँ पे थ्री जीबी रैम अलॉट करता अगर मेरे पास एट जीबी रैम होती, बिकॉज आगे चल के मुझे और भी ऑपरेटिंग सिस्टम्स को रैम अलॉट करने की जरूरत पड़ सकती है। और अगर एक टाइम पे दो तीन ऑपरेटिंग सिस्टम हमें यूज लेने की जरूरत पड़ी तब वहाँ सिस्टम ज्यादा लैग करेगा, यानी हैंग हो सकता है।
तो हमने यहाँ पे थ्री जीबी के अप्रॉक्स रैम कब देंगे, जब एट जीबी और अगर फोर जीबी रैम है तब हम टू जीबी रैम ही अलॉट करेंगे, ठीक है। बट क्योंकि अभी हमारे पास सिक्सटीन जीबी रैम है तो मैं यहाँ पे से फोर जीबी रैम जो है अलॉट कर रहा हूँ। उसके अलावा अगर हम बात करें प्रोसेसर्स की, तो मैंने यहाँ पे नंबर ऑफ प्रोसेसर्स में टू सिलेक्ट करा है एंड कोर्स पर प्रोसेसर्स में टू सिलेक्ट करा है, जिसके बाद मेरे पास टोटल कोर्स जो है प्रोसेसर्स की वो चार हो चुकी है। और यहाँ पे इसके जस्ट नीचे हार्ड डिस्क की अगर हम बात करें तो एटी जीबी का बाय डिफॉल्ट इसके पास है, जिसमें फिलहाल हम कोई भी मॉडिफिकेशन नहीं करेंगे, ठीक है। इसके बाद सी डी डी का ऑप्शन है, यहाँ भी हमें कोई मॉडिफिकेशन नहीं करना है। लेकिन नेटवर्क अडेप्टर की अगर हम बात करें तो आपको ये ध्यान रखना है कि चाहे कुछ भी हो जाए आपका नेटवर्क अडेप्टर नेट ही रहना चाहिए यहाँ पे, ताकि आगे के लैब्स में हम जो एक्टिविटीज परफॉर्म करेंगे वहाँ आपको कोई भी कॉम्प्लिकेशंस फेस करने को ना मिले, ठीक है। नेट और कुछ नहीं है, हमारे वर्चुअल मशीन का एक प्राइवेट नेटवर्क है जिसकी मदद से इस वर्चुअल मशीन में जितने भी ऑपरेटिंग सिस्टम बनेंगे वो सब एक लोकल एरिया नेटवर्क में आ पाएंगे और सब आपस में कम्युनिकेट कर पाएंगे। लेकिन वो वर्चुअल मशीन बाहर किसी भी मशीन से, विंडोज से या हमारे आसपास के सिस्टम से कम्युनिकेशन नहीं करेगा, जो हमें सेफ भी बनाता है, ठीक है। उसके बाद हमारे पास यूएसबी कंट्रोलर का ऑप्शन है, जहां पे हम ध्यान रखेंगे कि ये जो यूएसबी के ऑप्शन है ये टिक रहे हैं, क्योंकि आगे चल के अगर हम वाईफाई हैकिंग जैसी चीजें अप्लाई करते हैं तो उस केस में वाईफाई अडेप्टर प्लग करने पर वो शो होना चाहिए और वो तभी होगा जब ये जो ऑप्शन है ये टिक रहे, यानी हम यूएसबी डिवाइसेस को एंटरटेन करें, यानी उसे ऐड करें। Sound cards by default setting सही है, डिस्प्ले की सेटिंग्स भी बाय डिफॉल्ट सही है, फिलहाल इसमें कोई भी मॉडिफिकेशन हम नहीं करेंगे। ओके बटन पे क्लिक करेंगे तो बेसिक कॉन्फ़िगरेशंस हम यहाँ पे कर चुके हैं। अब हम हमारी मशीन को स्टार्ट करेंगे। आप में से काफी लोग काली मशीन को पहली बार स्टार्ट कर रहे होंगे और अगर पहले से यूज ले भी रहे हैं तो एक बार चेक कर लीजिएगा मेरे साथ कि अब हम जो मशीन के अंदर की कॉन्फ़िगरेशंस कर रहे हैं ताकि वो हमें एरर से बचाए, अच्छे से वर्क करे, सॉफ्टवेयर लेटेस्ट से लेटेस्ट लाके दे, उसके लिए जो जो सेटिंग्स अभी मैं करके बताने वाला हूँ वो सब आप लोग भी क्रॉस चेक कर लीजिएगा। अगर पहली बार यूज ले रहे हो तो उसको अप्लाई कर लेना। सो, यहाँ पे हमारे पास लॉगिन पेज आ चुका है जिसके बाय डिफॉल्ट क्रेडेंशियल्स काली काली रहेगा, यानी यूजर नेम भी काली होगा, पासवर्ड भी काली ही रहेगा। हमने एंटर प्रेस करा, हम लॉगिन हो चुके हैं हमारी काली मशीन के अंदर। हमने बेसिक टर्मिनल का जो इंटरफेस था वो देख लिया था, यानी हमें कुछ बेसिक कमांड समझ आ गए थे। अब वहीं पे जाकर हम मॉडिफिकेशन करेंगे। सबसे पहले हमें ये चेक करना होता है अपनी काली मशीन में उसे अच्छा कॉन्फ़िगर करने के लिए कि वहाँ इंटरनेट सर्विसेज यानी कम्युनिकेशन से रिलेटेड हमें जो नेटवर्क चाहिए वो सही से वर्क कर रहा है कि नहीं कर रहा है। तो इसके लिए हम बेसिक टेस्ट क्या करते हैं, सबसे पहले सर अपने टर्मिनल को स्टार्ट करेंगे। हम इसे जूम कर लेते हैं और रूट परमिशंस दे देते हैं यहाँ पे सुडो एसयू कमांड के जरिए, और कमांड लिखेंगे हम ping space google dot com. ऐसा करने पे क्या होगा कि सर हमारे सिस्टम से कुछ पैकेज जाएंगे गूगल तक और वहां से रिप्लाई लेके आएंगे, जिससे हमें ये कंफर्म हो जाएगा कि इस सिस्टम में नेटवर्क सर्विसेज अच्छे से काम कर रही है, यानी इंटरनेट अच्छे से वर्क कर रहा है। तो हमने एंटर प्रेस करा, अब देखते हैं क्या रिप्लाई लेके आते हैं। तो आप देख सकते हो यहाँ पे रिप्लाई लेकर आ रहा है। कंट्रोल सी के जरिए इस रनिंग प्रोसेस को मैं रोक दूंगा। एक और चीज आप सभी को बता देता हूं कि अगर कोई भी प्रोसेस चल रहा है, आप उसे बीच में रोकना चाहते हैं, स्टॉप करना चाहते हैं, तो उसके लिए आप कंट्रोल सी शॉर्टकट का यूज लेते हैं। जैसे आप कंट्रोल सी दबाओगे उसका मतलब है एक चलते हुए प्रोसेस को बीच में रोक दिया जाए, ठीक है। तो हमने यहाँ पे इस प्रोसेस को रोक दिया और इस प्रोसेस ने हमें ये बताया, देखो ping Google dot com, Google का आईपी दिखाया, और बोला कि सर आपके सिस्टम से पैकेज जा रहे हैं, इसका मतलब हमें कंफर्म हो गया कि यहाँ पे कम्युनिकेशन हो रहा है, इसका मतलब मेरे सिस्टम के पास इंटरनेट सर्विसेज है। इन केस सर यहाँ पे अगर ये वर्क नहीं कर रहा होता, यानी अगर हम पिंग नहीं कर पाते तो हम क्या करते हैं, पहले तो जाके यहाँ पे राइट हैंड साइड में चेक करते हैं कि हम इंटरनेट से जुड़े हुए हैं या नहीं। फिर भी नहीं करता तो हमें कमांड रन करते हैं, मैं डिस्प्ले को क्लियर कर देता हूँ। अगर सर नेटवर्क सर्विसेज वर्क नहीं कर रही है तो हम यहाँ पे कमांड लिखेंगे सर्विस नेटवर्क मैनेजर रीस्टार्ट। इसकी मदद से क्या होगा कि सर हमारा जो ओवरऑल नेटवर्क मैनेजमेंट का पूरा प्रोसेस है वो रीस्टार्ट हो जाएगा, रिबूट हो जाएगा, जिससे कोई अगर कॉम्प्लिकेशंस आ भी रहे हैं, कोई इश्यूज हो भी रहे हैं तो वो अपना रिजॉल्व हो जाएंगे। अगर सर इसके बाद भी रिजॉल्व ना हो तो हमें वापस हमारी वर्चुअल मशीन सेटिंग्स में जाकर, यानी काली की सेटिंग्स में जाकर देखना पड़ेगा कि उसका जो नेटवर्क अडेप्टर है वो एन ए टी नेट ही सिलेक्टेड हो। तो यहाँ पे सर हमने ये कंफर्म कर लिया नेटवर्क सर्विसेज वर्क कर रही है कि नहीं कर रही। इसके बाद आपका इंटरनेट सर्विस चालू हो जाएगा, इंटरनेट वर्क कर रहा होगा। इसके बाद किस बात का ध्यान रखना पड़ता है कि सर हमें नॉर्मली सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करने की जरूरत पड़ती है, सॉफ्टवेयर को अपडेट करने की जरूरत पड़ती है, जिसके लिए हम एपीटी का यूज लेते हैं। एपीटी क्या है? एपीटी सर काली लिनक्स का या लिनक्स का प्ले स्टोर है। जैसे हमारे एंड्रॉइड में प्ले स्टोर होता है जो हमें लेटेस्ट से लेटेस्ट सॉफ्टवेयर लाने में मदद करता है, इंस्टॉल करने में मदद करता है, अपडेट करने में मदद करता है और अनइंस्टॉल करने में भी हेल्प कर सकता है। तो वैसे ही हमारे लिनक्स के पास भी खुद का प्ले स्टोर है जिसका नाम एपीटी है। इसकी मदद से हम हमारे लिनक्स के टूल्स जो है डाउनलोड कर सकते हैं, पैकेजेस जो है डाउनलोड और इंस्टॉल कर सकते हैं और अनइंस्टॉल भी कर सकते हैं और अपडेट भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे सर एपीटी को यूज लेने से पहले अक्सर होता यह है कि हमारे पास इसकी एक कॉन्फ़िगरेशन यानी सेटिंग फाइल होती है जो अपडेटेड नहीं होती, जिसकी वजह से जब भी हम कोई सॉफ्टवेयर डाउनलोड इंस्टॉल करने की कोशिश करते हैं वो हमें एरर दिखा देता है कि हमारे पास ये टूल नहीं है। तो हमें सबसे पहले हमारे एपीटी को अपडेट करना पड़ेगा या एपीटी की सेटिंग्स अपडेट करनी पड़ेगी, जिसके लिए मैं लिखूंगा C D slash E T C slash A P T. हम जानते हैं ई टी सी का मतलब है एक ऐसा फोल्डर जो हर एक सॉफ्टवेयर की कॉन्फ़िगरेशन फाइल यानी सेटिंग्स की फाइल अपने पास रखता है। तो मैं ई टी सी फोल्डर में एपीटी के अंदर गया, यानी मैं एपीटी की सेटिंग्स फाइल्स को एक्सेस करना चाहता हूं। एंटर प्रेस करा, एलएस लिखा, तो यहाँ पे कुछ फाइल्स मेरे सामने पड़ी है जिनमें से sources.list नाम की जो फाइल है मुझे इसमें मॉडिफिकेशन करना है और केवल पहली बार करना है, यानी आप में से जितने लोग पहली बार लिनक्स मशीन्स को यूज ले रहे हैं वहां पे उन लोगों को इस फाइल में जाना है और कुछ मॉडिफिकेशन करने हैं। तो हमने लिखा gedit space sources.list और एंटर प्रेस कर दिया। तो यहाँ पे स्टूडेंट्स आपको कुछ ऐसी फाइल विजिबल होगी, आपके सामने कुछ ऐसा डेटा आ रहा होगा। आपको बस ये ध्यान रखना है कि आप सही लोकेशन पे जाके इस फाइल को ओपन करें, है ना, यानी ईटीसी एपीटी के अंदर जाने के बाद ही sources.list को ओपन करें और रूट परमिशन में रन करें। तो जब हमने इसे ओपन करा हमने देखा कि लाइन नंबर टू इकलौती ऐसी लाइन है जिसके आगे हैश नहीं लिखा हुआ, बाकी सभी लाइंस के आगे हैश लिखा हुआ है और ये हैश क्या कर रहे हैं, इन लाइंस को कमेंट बना रहे हैं, यानी ये लाइन अभी वर्क नहीं कर रही। जिस भी लाइन के आगे हैश लिखा हुआ दिखे आपको किसी फाइल के अंदर, तो नॉर्मली उस हैश का मतलब होता है कि हम इस लाइन को एक कमेंट बना रहे हैं, एक नॉर्मल टेक्स्ट बना रहे हैं, चाहे वो कोई कोड हो या फिर कोई यूआरएल हो या फिर कोई अच्छा खासा फंक्शन हो।
हैश लगाने से वो काम करना बंद हो जाता है क्योंकि वो एक कमेंट बन जाता है। तो हमें यहाँ पे एक नॉर्मल सा मॉडिफिकेशन करना है, एक नॉर्मल सा चेंज करना है कि जो लाइन नंबर फाइव है, जहाँ पे डैब एस आर सी आप सभी को लिखा हुआ विजिबल होगा, हमें वहां पे जाना है और उसके आगे से ये स्पेस और हैश को हटाना है ताकि हम इस लाइन को एक्टिवेट कर सके। ये हमारा दूसरा सोर्स है, आप कह सकते हो एड्रेस है, जिसकी मदद से हमारा प्ले स्टोर यानी एपीटी मुझे लेटेस्ट से लेटेस्ट सॉफ्टवेयर लाके दे सकता है। तो हमने क्या करा, यहाँ पे इसके आगे से हैश हटाया, फाइल को सेव करा कंट्रोल एस के जरिए या फिर इस बटन पे क्लिक करके भी सेव कर सकते हैं, और मैंने इसे क्लोज कर दिया। तो अब हमारी जो सोर्सेज डॉट लिस्ट थी यानी प्ले स्टोर की फाइल थी वो अपडेट हो चुकी है ताकि वो मुझे नए से नए सॉफ्टवेयर लाके दे सके। इसको यूज लेते ही हमारी एक ड्यूटी है कि हम एपीटी अपडेट कमांड जरूर रन करें ताकि हमारा प्ले स्टोर अपने सारे यूआरएल्स को रीड कर ले जहां से वो मुझे सॉफ्टवेयर लाके दे सकता है। यानी इसकी मदद से मैं मेरे प्ले स्टोर को अपडेट कर रहा हूँ। अभी अभी मैंने क्या करा था, प्ले स्टोर की सेटिंग सही करी थी। अब मैं प्ले स्टोर को कह रहा हूँ कि अपनी सेटिंग्स जो है वो अडॉप्ट कर लो, यानी अपडेट हो जाओ। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे अपडेट हो रहा है। हम इसे थोड़ा जूम आउट करते हैं ताकि आपको और अच्छे से विजिबल हो। तो 98% जो है अपडेट हो चुका है और आई थिंक कंप्लीट हो ही गया है इसका अपडेट का वर्क। ऐसा करने के बाद आप जो भी सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करना चाहें बहुत इजीली कर सकते हैं। कैसे होंगे सॉफ्टवेयर इंस्टॉल, ये हम नेक्स्ट वीडियो में देखने वाले हैं कि हम कितने तरीकों से सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल कर सकते हैं। इस कॉन्फ़िगरेशन के अलावा और क्या नॉर्मल प्रॉब्लम्स हमें फेस करने को मिलती है और क्या क्या इश्यूज हमें देखने को मिल सकते हैं, स्टार्टिंग में क्या कॉन्फ़िगरेशंस करनी चाहिए। तो सर हम यहाँ पे एक और चीज़ का ध्यान रखते हैं कि हमारे पास कुछ फाइल्स हैं। जैसे अगर मैं यहाँ पे लिखूँ gedit slash E T C slash H O S T name, है ना, पहले होस्ट नेम में चलते हैं और एंटर प्रेस करता हूँ। तो यहाँ पे आपको ध्यान रखना है कि बाय डिफॉल्ट जो नेम होता है काली वो ही रहे। आपने मेरे कुछ वीडियोस देखे होंगे पहले जहाँ पे मैंने विंडोज अप्लाई करा था अनोनिमस रहने के लिए, जो गलत नहीं है, सही है, बट जब अनोनिमस रहने की जरूरत हो केवल तब ही यहाँ पे वो मॉडिफिकेशन करना चाहिए, फिर वापस अपने नॉर्मल यूजर का नाम जो पहले लिखा हुआ था वो लिख देना चाहिए। बिकॉज अगर हम ऐसा नहीं करते हैं तो इंटरनली काली के कुछ ऑपरेशंस में धीरे धीरे करके एरर्स आने स्टार्ट हो जाते हैं और ऐसा भी हो सकता है इस वजह से कि आप लोग अपनी काली मशीन को लॉगिन ना कर पाए। तो ध्यान रखिएगा आपका जो होस्ट नेम है वहां पे बाय डिफॉल्ट अगर काली लिखा हुआ था तो काली ही रहे। अगर आपको कभी अनोनिमस रहना है तो उस वक्त आप यहाँ पे विंडोज या एक नॉर्मल होस्ट का नाम लिख सकते हो, लेकिन उसे वापस अपना काम कंप्लीट होते ही, अपना टास्क पूरा होते ही चेंज कर दीजिएगा। पुराना जो टेक्स्ट लिखा हुआ था, पुराना जो डेटा था वो वापस ले आइएगा। हमने इसे सेव करा, क्लोज कर दिया। यहाँ पे कॉन्फ़िगरेशन फिलहाल बिल्कुल सही है। इसके अलावा एच ओ एस टी एस नाम की एक फाइल होती है, हमें वहां भी जाके देखना है कि बेसिक कॉन्फ़िगरेशंस क्या कह रही है। यानी यहाँ पे हमारे डोमेन्स के नेम और उनके आईपी एड्रेसेस हमें लिखे हुए दिख जाते हैं। तो फिलहाल यहाँ पे सब कुछ सही है, सब कुछ वेल कॉन्फ़िगर्ड है। आप अगर अपनी मशीन ओपन कर रहे हैं तो आपको ये देखना है कि सारी चीजें बिल्कुल सेम दिख रही हो। अगेन मैं इसे सेव करूंगा और क्लोज कर दूंगा तो हमारी जो बेसिक लिनक्स कॉन्फ़िगरेशंस थी वो कंप्लीट हो चुकी है।
स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि हम अपनी लिनक्स मशीन्स में कोई भी टूल कैसे इंस्टॉल कर सकते हैं या कितने सोर्सेज हैं, कितने तरीके हैं हमारे सिस्टम्स में सॉफ्टवेयर्स को या टूल्स को इंस्टॉल करने के। तो बिना देरी करते हुए स्टार्ट करते हैं। एक बहुत बेसिक अगर हम इसका ओवरव्यू लें तो हमें ये समझ आ जाएगा कि एक सिस्टम में सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करने के तीन तरीके होते हैं। पहला, प्ले स्टोर के जरिए, चाहे आप एंड्रॉइड की बात करें, चाहे आप विंडोज की बात करें, जहाँ पे माइक्रोसॉफ्ट स्टोर होता है हमारे पास, यानी एक पर्सनल स्टोर है उस पर्टिकुलर कंपनी का जिसके जरिए हम काफी सारे टूल सॉफ्टवेयर इंस्टॉल कर सकते हैं। और ऐसे ही लिनक्स में हमारे पास एपीटी होता है जिसको हम लिनक्स का प्ले स्टोर कहते हैं। पहला सोर्स ये है, यहाँ से हम सॉफ्टवेयर इंस्टॉल कर सकते हैं। दूसरा सोर्स हमारे पास आता है उस सॉफ्टवेयर की जो ऑफिशियल वेबसाइट है वहां से उस सॉफ्टवेयर को लेकर आना, है ना। यानी जिस भी कंपनी का सॉफ्टवेयर है या जो भी सॉफ्टवेयर का नाम है वो उसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके डाउनलोड करके इंस्टॉल करा जाए। एग्जाम्पल के तौर पे अगर मुझे गूगल क्रोम चाहिए तो मैं गूगल क्रोम की वेबसाइट पे जाऊंगा, वहां से उसे डाउनलोड करूंगा। ये उसका प्रोफेशनल प्लेटफॉर्म है, ऑफिशियल प्लेटफॉर्म है जहां से मैं उस टूल को ले सकता हूँ। थर्ड सोर्स आता है थर्ड पार्टी सर्विसेज का। थर्ड पार्टी सर्विसेज यानी सर हर वो वेबसाइट या हर वो सोर्स जो आपको सॉफ्टवेयर लाके दे सकता है, जिसमें हम ज्यादातर यूज लेते हैं गिटहब जैसे प्लेटफॉर्म को, एक ओपन सोर्स प्लेटफॉर्म जहां पे सर हमें क्या होता है मल्टीपल टूल्स ऐसे ही मिल जाते हैं, लेकिन हम इन पर बहुत ज्यादा ट्रस्ट नहीं कर सकते। क्यों नहीं कर सकते? बिकॉज सर यहाँ पे कोई भी आके अपने टूल्स, अपने पैकेजेस, अपने सॉफ्टवेयर जो है वो अपलोड कर सकता है। अब उन सॉफ्टवेयर के अंदर सारी प्रोग्रामिंग जेन्युइन है कि नहीं, कहीं कोई मिलिशियस कोड तो नहीं लिखा हुआ, कहीं कोई वो मिलिशियस सॉफ्टवेयर तो नहीं है जो हमारा डेटा चुराए या हमें नुकसान करे, तो इस चीज़ की अश्योरिटी हमें डायरेक्टली नहीं मिल सकती। इस वजह से हम उस पर थोड़ा कम ट्रस्ट करते हैं। बट ऑल्दो हम इन तीनों सोर्सेज को यूज लेते हैं अपने सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल करने के लिए, डिपेंड करता है कि हमें क्या सॉफ्टवेयर या क्या टूल या क्या पैकेज चाहिए। फिलहाल स्टार्ट करते हैं एपीटी के जरिए। तो यहाँ पे स्टूडेंट्स हम रूट परमिशन दे देंगे सबसे पहले, और एक चीज याद रखिएगा, कभी भी अगर आपको एपीटी को यूज लेना हो तो उससे पहले एक बार एपीटी अपडेट कमांड जरूर रन कर लीजिएगा, ताकि एपीटी जो है वो खुद को अपडेट कर सके, है ना। अपडेट की स्पेलिंग करेक्ट कर देते हैं यहाँ पे अपडेट। तो एपीटी क्या करेगा सर, खुद को अपडेट कर देगा, यानी हम प्ले स्टोर को अपडेट करें ताकि वो हमें लेटेस्ट सॉफ्टवेयर लाके दे सके। प्रोसेस कंप्लीट हो चुका है, ऑलरेडी अपडेटेड था, इस वजह से इसने टाइम बिल्कुल नहीं लिया। अब मैं यहाँ पे कमांड रन करूंगा एपीटी इंस्टॉल। सर अगर आपको कोई भी टूल चाहिए आप एपीटी लिखो, इंस्टॉल लिखो, बाद में उस टूल का नाम लिख दो। एग्जाम्पल के तौर पे अगर मुझे बाइट कोड व्यूअर टूल चाहिए तो मैं इसका नाम लिख दूंगा और एंटर प्रेस करूंगा तो इसका इंस्टॉलेशन स्टार्ट हो जाएगा। बट सर ऐसे टूल्स के नाम हमें थोड़ी याद रहेंगे, हमें थोड़ी पता है कि यहाँ पे इसके बीच में जो डैश लगा हुआ है, हाइफन लगा हुआ है, यहाँ पे होना ही चाहिए। तो उन केसेस में भी हम कुछ चीज़ें कर सकते हैं, जैसे टैब बटन जब हम प्रेस करते हैं तो ये हमें खुद भी सजेस्ट करता है कि आप क्या टूल कहना चाह रहे होंगे, यानी इसके पास क्या क्या टूल्स अवेलेबल है। एग्जाम्पल के तौर पे मैंने बस बाइट कोड लिखा, उसके आगे कुछ नहीं लिखा, है ना।
तो मैं अगर टैब बटन प्रेस करता हूं तो या तो ये उसका पूरा नाम फिल कर देगा, या फिर अगर इससे रिलेटेड इसके पास कुछ और टूल्स है, जैसे मैं थोड़ा और कम लिख देता हूँ, मैंने केवल बाइट लिखा तो ये मुझे बता रहा है इससे रिलेटेड इसके पास दो टूल्स है, एक बाइट कोड व्यूअर और एक बाइट सर्कल। अब इन दोनों में से कौन सा टूल इंस्टॉल करना है ये मैं सिलेक्ट कर सकता हूँ। इसका मतलब ये भी मुझे लिस्ट ऑफ टूल शो करता है जो इसके पास अवेलेबल है। हमें बस टैब बटन को प्रेस करना होता है। टैब बटन से क्या होता है, हम इससे कहते हैं कि भाई इससे आगे हमें याद नहीं आ रहा क्या होता है, तो आप हमें सजेस्ट करें आपके पास क्या क्या टूल्स पड़े हैं। तो जैसे ही मैं एंटर प्रेस करूंगा या टैब फिर से प्रेस करूंगा, नाम को फिल कर देगा। और अब अगर एंटर प्रेस करता हूँ तो ये मेरे लिए उस टूल को इंस्टॉल कर देगा। लेकिन इन केस अगर आपके पास वो टूल पहले से पड़ा है तो ये क्या करेगा, उस टूल को अपडेट करने की कोशिश करेगा। लेकिन सर अगर पहले से अपडेटेड है तो ये आपको कंफर्म कर देगा। यहाँ पे आप देख सकते हो byte code viewer is already the newest version, यानी ये कह रहा है कि आपके पास एक तो टूल पहले से पड़ा है और ऊपर से लेटेस्ट वर्जन पड़ा है, तो मैं इसमें आपको क्या ही सपोर्ट दूंगा, आपके पास सब कुछ परफेक्ट है, है ना। लेकिन अगर सर ये सॉफ्टवेयर पुराना होता तो ये उसे अपडेट कर देता, नहीं होता तो इंस्टॉल कर देता। तो एपीटी के जरिए सॉफ्टवेयर कैसे इंस्टॉल होगा, उम्मीद आपको क्लियर हो गया हो। कई बार ऐसा भी होता है कि सर हमसे एक सॉफ्टवेयर सही से इंस्टॉल नहीं हुआ, है ना, कोई एरर आ गई या सही से वर्क नहीं कर रहा है, तो उस केस में हम क्या करते हैं, हम यहाँ पे कमांड रन करते हैं री इंस्टॉल। कभी भी किसी भी सॉफ्टवेयर को रिमूव या ऑटो रिमूव के जरिए आपको अनइंस्टॉल नहीं करना चाहिए, नहीं हटाना चाहिए, बिकॉज ऐसा करते हुए आपका जो एपीटी है वो कई सारे और ऐसे टूल्स और पैकेजेस को हटा देता है जो आपके लिए बहुत काम के हैं। तो मैं ये रिकमेंड करूंगा कि ऑटो रिमूव और रिमूव कमांड्स जो है एपीटी के अंदर यूज ना लिए जाए। आप री इंस्टॉल को यूज ले सकते हैं अगर आपको किसी भी टूल में कोई इशू हो रहा है तो। तो हमने लिखा एपीटी री इंस्टॉल बाइट कोड व्यूअर और एंटर प्रेस करा, तो अब आप देख सकते हैं इसका जो री इंस्टॉलेशन का प्रोसेस है वो स्टार्ट हो चुका है। सॉफ्टवेयर को अनइंस्टॉल करके फिर से इंस्टॉल करा जा रहा है। तो अगर कोई कहीं पे इशू हो भी रहा था, कोई चीज़ वर्क नहीं भी कर रही थी, तो वो अब रिजॉल्व हो जाएगी। सर ये करने के अलावा एक और चीज़ है, डायरेक्ट सॉफ्टवेयर इंस्टॉलेशन की तो नहीं है, लेकिन हम एंड्रॉयड का एग्जाम्पल ले रहे हैं फिलहाल हम। तो हमारे पास जितने भी टूल्स वहाँ पे इंस्टॉल थे हम उन सबको एक साथ अपडेट करते हैं अपडेट ऑल के जरिए, करेक्ट। तो यहाँ पे भी तो हमें वो करने की जरूरत पड़ सकती है और करना भी चाहिए। यानी एक टाइम पीरियड के गैप से आप कह सकते हैं वन मंथ के गैप से, टू वीक्स के गैप से आपको अपने लिनक्स में जितने भी टूल्स हैं सबको एक बार अपडेट कर देना चाहिए, जिसके लिए आप कमांड रन कर सकते हैं एपीटी अपग्रेड। याद रखिएगा अपडेट और अपग्रेड में फर्क है। अपडेट का मतलब है मैं प्ले स्टोर को अपडेट कर रहा हूँ और अपग्रेड का मतलब है कि जितने भी टूल्स इंस्टॉल है मैं सबको अपडेट कर रहा हूँ। मैंने एंटर प्रेस करा तो ये मुझसे पूछेगा कि सर हमारे पास बहुत सारे टूल्स हैं, इतनी जगह लेंगे, तो क्या आप चाहते हैं हम इसे इंस्टॉल करें। अगर मैं यस लिखूंगा तो इंस्टॉलेशन प्रोसेस जो है या अपडेशन प्रोसेस जो है वो स्टार्ट हो जाएगा। फिलहाल मैं नहीं कर रहा हूँ, ये काफी टाइम टेकिंग प्रोसेस है, बट आप सभी को रिकमेंड करूंगा आप वाई लिख के जैसे एंटर प्रेस करेंगे अपडेटिंग का प्रोसेस जो है स्टार्ट हो जाएगा। एंड बाय चांस अगर ये प्रोसेस रुक जाए, जैसे आप देख सकते हैं फिलहाल नाइन परसेंट टेन परसेंट कंप्लीट हो चुका है, थोड़ा जूम आउट कर लेता हूँ ताकि आपको क्लियर विजिबल हो। ये फिफ्टीन परसेंट सिक्सटीन परसेंट हो चुका है। अगर मैं गलती से इसे बीच में रोक भी दूं, नाइनटीन परसेंट पे मैंने रोका था और फिर से सेम कमांड रन करूं तो ये वहीं से स्टार्ट होगा। तो ये अगर आपसे गलती से रुक जाए, आपका नेटवर्क बंद हो जाए, सिस्टम बंद हो जाए, तो आप वापस उस कमांड को वहीं से स्टार्ट कर देंगे तो सारी चीज़ें रिजॉल्व हो जाएगी। फिलहाल मैं इसे अगेन बंद कर देता हूँ, है ना।
सो स्टूडेंट्स, ये तो था एपीटी के जरिए यानी अपने लिनक्स के प्ले स्टोर के जरिए टूल्स कैसे इंस्टॉल करे जाए। अब दूसरा क्वेश्चन होता है कि सर इसके अलावा सेकंड सोर्स जो है ऑफिशियल वेबसाइट वहां से कैसे करा जाए, तो ये बहुत ईजी प्रोसेस है। हम ब्राउजर पे जाएंगे, यहाँ पे एक न्यू टैब ओपन कर लेते हैं और अब हम यहाँ पे सर्च करेंगे कोई भी एक टूल जो हम इंस्टॉल करना चाहते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे मैं गूगल क्रोम इंस्टॉल करना चाहता हूँ, तो मैंने यहाँ पे लिखा Google Chrome and enter press कर दिया। तो मेरे पास इसकी ऑफिशियल वेबसाइट आ चुकी है जहाँ पे डाउनलोड नाउ का एक बटन मेरे सामने विजिबल है। मैं उस पर क्लिक करूंगा और यहाँ पे स्टूडेंट्स डाउनलोड क्रोम का बटन मेरे सामने आ चुका है, मैं उस पर क्लिक करूंगा। और एक चीज खास आप देखेंगे यहाँ पे कि हमारे पास सीधा लिनक्स का पेज ओपन हुआ है, यानी हमारे पास डाउनलोड टूल के जो ऑप्शंस आए हैं या जो टूल हमें दिखाया गया है वो केवल लिनक्स के लिए दिखाया गया है। अब हमने तो सिलेक्ट नहीं करा, हमने तो गूगल को नहीं बताया कि हम विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम के लिए टूल चाहते हैं या लिनक्स के लिए चाहते हैं या एंड्रॉइड के लिए चाहते हैं, तो उसने लिनक्स का ही टूल हमें क्यों ला के दिया। तो सर यहाँ पे जैसा हमने रिक्वेस्ट और रिस्पॉन्स के बारे में पढ़ा था, तो हमें पता है हमारी रिक्वेस्ट में एक हेडर होता है, यूजर एजेंट हेडर, जो डिटेल लेके जाता है कि आप कौन से ब्राउजर को और कौन से ऑपरेटिंग सिस्टम को यूज ले रहे हो। वही डिटेल गूगल ने रीड करी तो उसे पता पड़ा कि मैं लिनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम के जरिए ये पैकेट भेज रहा हूँ, तो उसने मुझे सॉफ्टवेयर भी लिनक्स के दिखाए। तो आपको समझ आ गया होगा यूजर एजेंट आपकी जो डिटेल ले जाता है वो ये यूज लेते हैं। फिलहाल अगर आपके पास कभी भी लिनक्स का कोई टूल आता है तो आपके पास दो एक्सटेंशन यहाँ देखने को मिल रही है, एक डॉट डी बी एक डॉट आर पी एम। क्योंकि हम डेबियन बेस्ड ऑपरेटिंग सिस्टम्स को यूज ले रहे हैं तो हम हमेशा डॉट डी बी फाइल को ही डाउनलोड करेंगे अपनी काली लिनक्स के लिए। तो मैंने एक्सेप्ट एंड इंस्टॉल पे क्लिक करा है, फाइल जल्द ही डाउनलोड हो जाएगी। इंस्टॉलेशन ऑटो स्टार्ट नहीं होगा, वो मैं मैन्युअली स्टार्ट करना पड़ेगा और बहुत ईजी प्रोसेस है। तो यहाँ पे फाइल जो है वो डाउनलोड हो चुकी है, ठीक है। इस फाइल का नाम नंबर फोर है, तो मैं काम करता हूँ इसे अपने डेस्कटॉप पे कॉपी कर लेता हूँ या किसी दूसरी लोकेशन पे इसे क्या करता हूँ ड्रैग एंड ड्रॉप करके कॉपी कर लेता हूँ। तो मैंने इसे डॉक्यूमेंट्स में कॉपी कर लिया, आप देख सकते हैं डॉक्यूमेंट्स में गूगल क्रोम नाम की एक फाइल मेरे पास आ चुकी है। अब हम यहाँ पे राइट क्लिक करके ओपन टर्मिनल हेयर कर देते हैं, यानी इस लोकेशन पे टर्मिनल को स्टार्ट कर देते हैं। रूट परमिशन दे देते हैं, पासवर्ड में के एल आई यानी काली लिखना है और एंटर प्रेस कर दिया हमने। अब अगर मैं पीडब्ल्यूडी लिखूं तो ये बता रहा है कि सर आप होम के अंदर काली के अंदर डॉक्यूमेंट्स नाम की डायरेक्टरी में हो, और एलएस लिखूं तो आप देख सकते हो गूगल क्रोम की अभी अभी जो मैंने फाइल डाउनलोड करी थी वो यहाँ पे विजिबल है, जिसका एक्सटेंशन जो है वो डॉट डी ई बी है। अब इस डॉट डी ई बी फाइल को हम कैसे इंस्टॉल कर सकते हैं, तो सर इसके लिए हम एक टूल यूज लेते हैं जिसका नाम है डीपीकेजी। डीपीकेजी का मतलब है डेबियन पैकेज किट्स को मैनेज करने वाला एक टूल, यानी जितने भी डेबियन पैकेजेस होते हैं, डॉट डीबी पैकेजेस होते हैं, उनको मैनेज कर सकता है। तो इसके जरिए हम हमारे टूल को इंस्टॉल करना चाहेंगे तो हमने लिखा हाइफन आई, और ये जो आप, आप कम हाईलाइटेड वे में आप आगे लिखा हुआ टेक्स्ट दिख रहे हो, क्या हो रहा है, हमारा टर्मिनल हमें सजेस्ट कर रहा है कि शायद आप ये लिखना चाह रहे होंगे। तो मैंने यहाँ पे जी डबल ओ लिखा और टैब बटन दबा दिया, इसका मतलब स्टार्टिंग का कुछ फेज लिखा और उसके बाद टैब दबा दिया ताकि वो उस पूरे नेम को सही फिल कर दे।
अब अगर मैं एंटर प्रेस करता हूँ तो आप देखेंगे गूगल क्रोम का इंस्टॉलेशन प्रोसेस जो है वो स्टार्ट हो चुका है। तो इस तरीके से मैं ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके मुझे जो भी फाइल्स मिलती है उन्हें इंस्टॉल कर सकता हूँ अपनी लिनक्स मशीन में। ये था हमारा सेकंड सोर्स। अब सवाल ये है कि सर थर्ड सोर्स क्या और कैसे काम करेगा? तो थर्ड सोर्स में हमारे पास थर्ड पार्टी सर्विसेज आती है, यानी ऑफिशियल वेबसाइट के अलावा कोई भी वेबसाइट से आप अगर सॉफ्टवेयर लेके आते हो किसी भी तरीके से और वहां समझते हो कि उसे कैसे इंस्टॉल करना है, वो थर्ड पार्टी सर्विस है। हर एक जगह से सॉफ्टवेयर आके उसे इंस्टॉल करने का तरीका थोड़ा बहुत डिफरेंट हो सकता है। तो अभी हम किस थर्ड पार्टी सॉफ्टवेयर को यूज लेंगे? हम यूज लेंगे गिटहब को। तो मान लेते हैं हमें यहाँ पे एक सॉफ्टवेयर चाहिए था, कोई भी सॉफ्टवेयर हम एज एग्जांपल ले सकते हैं। फिलहाल मैं ले लेता हूँ टी बॉम्ब नाम का एक सॉफ्टवेयर, है ना। क्या काम करता है इससे फिलहाल फर्क नहीं पड़ेगा, मेरे को बस एक सॉफ्टवेयर चाहिए था। तो मैंने टी बॉम्ब स्पेस गिटहब लिख दिया एंड एंटर प्रेस करा, तो ये ऑटोमेटिकली मुझे कुछ यूआरएल्स ला के देगा जिसकी मदद से मैं टी बॉम्ब सॉफ्टवेयर को अपने सिस्टम में डाउनलोड कर सकता हूँ। हमने इस पर क्लिक करा। गिटहब क्या है, एक ओपन सोर्स प्लेटफॉर्म है जहाँ पे हमें हर तरीके की फाइल्स, टूल्स, पैकेजेस और बहुत डेटा मिल सकता है। हमारे लिए काफी काम की जगह भी है ये। अब यहाँ पे ये रही टी बॉम्ब की सारी फाइल्स, बट हमें नहीं पता ये क्या है और कैसे यूज होगा। तो अगर आप इसे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो इसकी रीडमी फाइल को नॉर्मली यहाँ पे शो करा जाता है, जो हमें गाइड करती है, यूजर को गाइड करती है कि टूल क्या है, कैसे काम करेगा, कैसे इंस्टॉल करना है, कोई प्रॉब्लम आए तो कैसे उसे रिजॉल्व करा जा सकता है। ऐसे कुछ स्टेप्स हमें यहाँ देखने को मिलते हैं। जैसे आप यूजेस देख सकते हैं, यूज लेने का तरीका बता रहा है, इंस्टॉलेशन प्रोसेस अगर आप टर्मक्स में करना चाहते हैं वो भी बता रहा है, आईएसएस में करना चाहते हैं वो भी, और Debian based Linux operating system जो कि हम यूज ले रहे हैं अगर वहां करना चाहते हैं तो उसके भी स्टेप्स बता रहा है। आपको बस इन स्टेप्स को फॉलो करना है और आपका जो टूल है वो स्टार्ट हो चुका होगा या इंस्टॉल हो चुका होगा। तो ये प्रोसेस क्या बोल रहा है कि सबसे पहले गिट नाम के टूल को इंस्टॉल करो, जो बाय डिफॉल्ट हमारे लिनक्स में हमें मिलेगा, बट फिर भी कंफर्म करने के लिए अगर इसने हमें सजेस्ट करा है तो हम इस कमांड को रन कर देंगे। बस हम क्या करेंगे, जो सूडो कमांड है स्टार्टिंग में उसको कॉपी नहीं करेंगे। ऐसा क्यों? बिकॉज सर हम ऑलरेडी हमारे टर्मिनल को रूट परमिशन दे चुके हैं, तो हमारे टर्मिनल के पास अगर पहले से ही रूट परमिशन है तो सूडो कमांड की वहां पे जरूरत नहीं है। तो मैंने पहला कमांड रन करा एपीटी इंस्टॉल गिट। अभी मेरे पास टूल इंस्टॉल नहीं था या अपडेटेड नहीं था या कुछ पैकेज मिसिंग थे, तो मुझे बोल रहा है क्या आप वो टूल्स और पैकेजेस भी इंस्टॉल करना चाहोगे। हमने येस लिख दिया। अब ये गिटहब गिट से रिलेटेड जो भी टूल्स है मेरे पास इंस्टॉल कर देगा, जिसकी मदद से मैं गिट के टूल्स को इंस्टॉल कर सकता हूँ और अच्छे से यूज ले सकता हूँ। अगर इसके बाद हम नेक्स्ट कमांड देखें यानी सेकंड कमांड देखें तो यहाँ पे गिट क्लोन का कमांड दिया। अगर ये नहीं भी दिया हो तो गिट क्लोन का मतलब मैं बता देता हूँ, इसकी मदद से आप कोई भी दिए हुए यूआरएल को, जो गिटहब का यूआरएल होगा उस फाइल को क्लोन कर सकते हो यानी डाउनलोड कर सकते हो। लेकिन अगर ये यूआरएल यहाँ पे गलत लगे आपको तो कोई दिक्कत नहीं है। अगर आप स्क्रॉल अप करेंगे तो कोड नाम का यहाँ एक बटन है ग्रीन कलर का, जब आप इस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ हमें वो यूआरएल मिल जाता है। मैंने यूआरएल कॉपी करा, अपने टर्मिनल पे गया, जैसा मुझे सजेस्ट करा गया था मैं वही एक्टिविटीज कर रहा हूँ। मैं यहाँ पे कमांड लिखूंगा git space clone and then हमारा जो यूआरएल था वो पेस्ट कर दूंगा। एंटर प्रेस करूंगा तो ये टूल डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। अभी मुझे एक एरर दिखा रहा है, वो एरर कह रहा है कि सर आपने जो फाइल डाउनलोड करने का कहा है वो आपके पास ऑलरेडी एग्जिस्ट है, यानी पहले से पड़ी है। तो हमने कहा देख लेते हैं, एलएस लिखा, यहाँ पे आप देख सकते हो टी बॉम्ब नाम का फोल्डर पहले से पड़ा है। तो अगर हम इसे डिलीट कर दे आर एम हाइफन आर के जरिए और फिर से लास्ट कमांड जो हमने लिखा था वो रन करें तो आप देख सकते हैं अब यहाँ पे टीबॉम नाम का जो फोल्डर है, जो फाइल है, वो मेरे पास डाउनलोड हो रही है। इंस्टॉलेशन प्रोसेस क्या है, अगर आपको नहीं भी पता या मान के चल रहे हमें नहीं पता, तो यहाँ पे हम स्टेप्स को देख सकते हैं कि इसके बाद जो स्टेप था वो हमें क्या गाइड कर रहा था। वो कह रहा था फोल्डर के अंदर जाओ सीडी कमांड के जरिए और बैश tbomb.sh लिखो। इसे और जूम कर लेता हूँ, आपको क्लियर विजिबल हो, थोड़ा सा जूम आउट और कर लेते हैं। हाँ, तो यहाँ पे इसने हमें बताया कि सर आप बैश tbomb.sh लिख कर इस फाइल को रन कर सकते हैं। हमने कहा ठीक है। हम फिर से गए हमारे टर्मिनल में, हमने लिखा C D tbomb and L S लिखा। यहाँ पे हमारे पास tbomb.sh नाम की फाइल पड़ी है, हम लिखेंगे बैश tbomb.sh और एंटर प्रेस करेंगे तो आप देख सकते हैं हमारा टूल स्टार्ट हो चुका है। हम देखने वाले हैं कि हमारे एपीटी के जरिए जब भी हम सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करते हैं तो अक्सर एरर आ सकते हैं, बहुत कॉमन चीज़ है। लेकिन मैं आपको बताने वाला हूं कुछ टॉप ऐसे फाइव कमांड्स जिसके जरिए हमारे आधे से ज्यादा एपीटी के एरर्स रिजॉल्व हो जाएंगे, या आप कह सकते हैं 95% एपीटी के जो एरर्स आते हैं या सॉफ्टवेयर जब आप इंस्टॉल करते हैं तब जो एरर्स आते हैं वो रिजॉल्व हो जाएंगे। और वो एक्सेप्शन हमें कभी भी फेस करने को मिल सकते हैं, बट I hope धीरे धीरे आप लोग उनको भी क्लियर करना सीख लेंगे इन्हीं सेशंस के जरिए। तो सवाल है ये कमांड्स है क्या और एपीटी में एरर्स नॉर्मली आते क्यों हैं, है ना। पहली चीज हमें ये चेक करनी होती है कि सर जब भी हम एपीटी के जरिए वर्क कर रहे हैं, आप लोगों ने मेरे पुराने कॉन्फ़िगरेशन वाले वीडियो देखा होगा जहां पे हम ये ध्यान रखते हैं कि सोर्सेज डॉट लिस्ट में, यानी अगर मैं यहाँ पे लिखूं gedit slash E T C slash A P T slash sources dot list और एंटर प्रेस करूं तो मेरे सामने एक फाइल ओपन होती है। हमें ये ध्यान रखना है सबसे पहली चीज कि इस फाइल में जो लाइन नंबर फाइव है उसके आगे हैश ना हो, ना स्पेस हो ना हैश हो, ठीक है। ये मेरी लास्ट वीडियो में भी हमने कॉन्फ़िगरेशन करी थी। हमें पहला तो इसे क्रॉस चेक कर लेना है, दूसरा हमें ये देखना है कि इंटरनेट सर्विस वर्क कर रही हो, तो हमने उसके लिए पिंग गूगल डॉट कॉम लिख के देख लिया कि हाँ से इंटरनेट सर्विस वर्क कर रही है, हमारे पैकेज जो है वो यहाँ पे सक्सेसफुली ट्रांसफर हो रहे हैं और रिप्लाई भी आ रहा है। तो इंटरनेट सर्विस भी वर्क कर रही है, सोर्सेज डॉट लिस्ट भी सही है। अब इसके बाद जो एपीटी के एरर्स आते हैं उनको रिजॉल्व करने के लिए पहली कोशिश क्या रहती है सर, जैसा हमने देखा था एक बार एपीटी अपडेट कमांड रन कर लेना चाहिए। ये मेरे फाइव कमांड्स में नहीं फिलहाल आ रहा है, ये एक बेसिक प्रोसेस है जो हम पहले चेक कर लेते हैं। ये सब करने के बाद भी अगर सर हमारे पास एरर आ रहा है तो अब हम अप्लाई करेंगे सबसे पहला कमांड एरर रिजॉल्व करने के लिए, जो कि है apt install hyphen hyphen fix hyphen broken. इस कमांड के जरिए स्टूडेंट्स अगर आपके पास कोई भी ब्रोकन पैकेज है, कोई भी चीज सही से वर्क नहीं कर रही है, तो ये उसे मैनेज कर लेगा, उसे सही कर देगा। तो कुछ एपीटी के एरर्स इससे रिजॉल्व हो जाते हैं, जिसका मतलब है कि आपको कोई सॉफ्टवेयर अधूरा इंस्टॉल हुआ, अधूरा डाउनलोड हुआ, जिसकी वजह से वो सही से वर्क नहीं कर रहा और आपके एपीटी में एरर्स आ रहे हैं, तो उसको रिजॉल्व करने के लिए ये कमांड हमारी मदद कर देता है। हमने इस कमांड को रन कर दिया। इस कमांड को रन करने के बाद मैं फिर से किसी सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल करने की कोशिश करूंगा और अगर अभी भी एरर आ रहा है तो हमें जरूरत है हमारे सेकंड कमांड। सेकंड कमांड है apt install hyphen hyphen fix hyphen missing.
कोई भी सर मिसिंग पैकेज है तो उसे इंस्टॉल करके भी चीज़ों को रिजॉल्व करा जा सकता है। तो हम इस कमांड को वहां पे यूज लेते हैं। पहला था apt install hyphen hyphen fix hyphen broken, then hyphen hyphen fix hyphen missing हमारा सेकंड कमांड था सर। लेकिन अगर इन दोनों कमांड्स को रन करने के बाद भी एरर रिजॉल्व नहीं हुआ तब क्या करें? तो ऐसा हो सकता है कि हमारे एपीटी में जो बेसिक कैशे फाइल्स होती है, जो हैशेस से रिलेटेड डेटा रिकॉर्ड करती है, शायद उसकी वजह से एरर आ रहा हो, है ना। तो उन कैशे डेटा को क्लियर करने के लिए हम कमांड लिखते हैं एपीटी क्लीन। बस यहाँ पे हमें एक बात का ध्यान रखना है कि जब आप इस कमांड को रन कर रहे हैं तो उसके बाद आपको एपीटी अपडेट कमांड एक बार जरूर रन करना है। और ये करने के बाद, यानी थर्ड कमांड को फॉलो करने के बाद भी अगर हमारा एरर रिजॉल्व नहीं हुआ, नॉर्मली हो जाता है बट फिर भी हम मान के चल रहे हैं कि सर वर्स्ट कंडीशन है, अभी भी एरर रिजॉल्व नहीं हुआ, तो अब हम अप्लाई करते हैं एक बहुत ही अच्छा कमांड जो ज़्यादातर एपीटी के एरर रिजॉल्व कर देता है। ये कमांड है R M hyphen R F slash V A R slash L I B slash A P T and then L I S T S और उसके बाद एक एस्ट्रिक। इसका मतलब क्या है मैं आपको क्लियर कर देता हूँ यहाँ पे। तो आर एम के जरिए यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, मैनुअली जो हैशेस का डेटा स्टोर होता है, जो कैशे डेटा होता है, उसे मैनुअली पूरा डिलीट कर रहे हैं ताकि एपीटी सारा work as a fresh user start करे, as a fresh software start करे और आधी से ज़्यादा प्रॉब्लम ऐसे ही रिजॉल्व हो जाएगी। नॉर्मली हमारे सिस्टम में भी इशू आता है, एंड्रॉइड में इशू आता है, तो हम क्या करते हैं, बहुत ज़्यादा इशू आ रहा होता है तो एक बार फॉर्मेट कर देते हैं, सारा डेटा क्लीन कर देते हैं ताकि वो अच्छे से काम करे। यहाँ पे भी हम कुछ ऐसा कर रहे हैं लेकिन इससे हमारा कोई डेटा डिलीट नहीं होगा, ठीक है। हमने यहाँ पे कमांड लिखा आरएम, जिसका मतलब है फाइल को रिमूव करा जाए। आरएफ का मतलब है रिकर्सिवली एंड फोर्सफुली, ताकि हमें कोई भी ना रोके, ठीक है। और ये काम हम रूट परमिशन में कर रहे हैं, ये याद रखिएगा। फिर हमने लोकेशन दी एपीटी के उस लोकेशन की जहां पे सारे के सारे कैशे या हैशेस से रिलेटेड डेटा होता है। एस्ट्रिक का मतलब है सब कुछ, यानी L I S T S folder में जो भी डेटा है सब डिलीट कर दिया जाए। हमने एंटर प्रेस करा है, हमसे पूछ रहा है क्या आप रियलिटी में डेटा डिलीट करना चाहते हैं, वाई लिखेंगे और डेटा डिलीट हो जाएगा, ठीक है। इसकी भी एक रिक्वायरमेंट है कि इसको रन करने के बाद आपको एक बार एपीटी अपडेट कमांड रन करना होता है, जिसमें आप देखोगे वो सारी यूआरएल्स को फिर से रीड करेगा, यानी एपीटी को सही में वापस से अपडेट करेगा, क्योंकि इसके लिए ये बिल्कुल फ्रेश एपीटी है। और ऐसा करने पर सर हमारे 90% एरर्स रिजॉल्व हो जाते हैं। अब वो 5% एरर्स क्या, जैसा मैंने कहा था 95% एरर रिजॉल्व होने के चांसेस है इन कमांड्स के जरिए। तो जो लास्ट कमांड है हमारा, अगर इन सबसे वर्क नहीं हो रहा है तो लास्ट कमांड हमारे वर्क आ जाता है। क्या है वो? डिस्प्ले को क्लियर करते हुए यहाँ पे कमांड लिखते हैं, वो है D P K G hyphen A hyphen hyphen configure, ठीक है। सो जब हम इस कमांड को रन करेंगे तो हमारा dpkg क्या करेगा, सारी चीजों को, सारे टूल्स को जो मिसकॉन्फिगर्ड हो चुके हैं, या इश्यूज आ रहे हैं, उनको कॉन्फ़िगर कर देगा, ठीक है। सो इसकी मदद से हमारा लास्ट 5% एरर भी रिजॉल्व हो जाएगा। ऑल्दो मेरे पास अभी कोई एरर था नहीं तो इसने रिजॉल्व भी नहीं करा, लेकिन अगर इसको रन करते हो या इन पांचों कमांड्स को एक बार आप प्रैक्टिस करोगे तो आपके एपीटी के ये सारे एरर्स तो रिजॉल्व हो जाएंगे।
हम देखने वाले हैं कि कोई भी मशीन या कोई भी सर्वर, चाहे वो विंडोज़ या माइक्रोसॉफ्ट का सर्वर हो, चाहे वो हमारे लिनक्स के सर्वर्स हो, उन पे वेबसाइट होस्टिंग होती कैसे है, बेसिकली कौन से टूल्स काम आते हैं, वो क्या काम करते हैं। तो इसका एक बेसिक अगर हम कंपैरिजन देखें तो हमारे पास एक तरफ तो है हमारा विंडोज़ जो कि माइक्रोसॉफ्ट का ऑपरेटिंग सिस्टम है, और दूसरी तरफ है हमारा लिनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम। अब इन दोनों ही केसेस में ये दोनों ही सॉफ्टवेयर्स अपनी अपनी कुछ सर्विसेज का यूज लेते हैं या फिर अपने कुछ सॉफ्टवेयर्स का यूज लेते हैं ताकि ये लोगों तक अपनी सर्विसेज पहुंचा सके, जिसका मतलब है वेबसाइट होस्टिंग कर सके, लोग इनसे बात कर सके। उसके लिए ये क्या करते हैं, अपने कुछ टूल्स का यूज लेते हैं जिसे हम सर्विस प्रोवाइडर्स भी कहते हैं। तो नॉर्मली अगर हम बात करें माइक्रोसॉफ्ट की, तो सर माइक्रोसॉफ्ट यूज लेता है आईआईएस को, इंटरनेट इंफॉर्मेशन सर्विस को। इससे क्या होता है सर, इसकी मदद से ये अपने एक सिस्टम को सर्वर में कन्वर्ट कर पाता है, यानी सिस्टम की पोर्ट्स ओपन कर पाता है, वहां पे डिफरेंट डिफरेंट तरीके के फंक्शंस प्रोवाइड कर पाता है, जैसे वेबसाइट एक्सेस करने की पावर, फाइल शेयरिंग की पावर, ये सारी चीजें हमारा माइक्रोसॉफ्ट आईआईएस के जरिए परफॉर्म करता है। लेकिन अगर हम बात करें लिनक्स की, तो लिनक्स अपनी वेबसाइट्स को होस्ट करने के लिए, अपने डेटा को लोगों तक शेयर करने के लिए, अपनी सर्विसेज को लोगों तक शेयर करने के लिए जिस टूल का यूज लेता है वो है अपाचे, जिसका करंटली जो वर्जन वर्क कर रहा है वो है अपाचे 2। लिनक्स यूज ले रहा है अपाचे 2 को, माइक्रोसॉफ्ट यूज ले रहा है आईआईएस को। और आज हम देखने वाले हैं कि अपाचे 2 टूल जो है वो असल में क्या है और कैसे काम कर रहा है। इसको और डिटेल में मैं आप सभी को समझा देता हूँ अपाचे 2 क्या होता है। सर ये एक ऐसा टूल है जो आपकी मदद करेगा आपके सिस्टम में एचटीटीपी सर्विस को ओपन करने के लिए। अब एचटीटीपी का फुल फॉर्म है हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल, और आई थिंक हम सब जानते हैं कि ये बाय डिफॉल्ट कौन से रास्ते पे अपने डेटा को शेयर करता है, पोर्ट नंबर 80 पे। यानी अपाचे को जब हम यूज लेते हैं या स्टार्ट करते हैं, वो क्या करता है सर, वो एचटीटीपी सर्विस को स्टार्ट कर देता है वेबसाइट शेयर करने के लिए, जिसका मतलब है एक सिस्टम की पोर्ट 80 जो है वो ओपन हो जाती है। यानी सर हमने अपाचे 2 को अगर इस सिस्टम में स्टार्ट करा तो वो इस सिस्टम का एक रास्ता ओपन कर देगा पोर्ट नंबर 80, जहां पे एचटीटीपी सर्विस वर्क कर रही है, और उसकी मदद से ये अपनी वेबसाइट को होस्ट कर पाएगा, अपनी वेबसाइट को शेयर कर पाएगा। लेकिन सर वेबसाइट कौन सी जगह से शेयर करेगा, उसकी कोई डायरेक्टरी होनी चाहिए, कोई फोल्डर होना चाहिए। तो ये सारा डेटा जो ये शेयर करेगा, ये शेयर करता है अपने एक डायरेक्टरी के अंदर पड़े हुए डेटा को, यानी इसका एक फिक्स लोकेशन है, उस लोकेशन पे जो भी डेटा पड़ा होगा अपाचे उस डेटा को एचटीटीपी सर्विस की मदद से पोर्ट 80 पे शेयर कर देता है। अब उस डायरेक्टरी की लोकेशन क्या है, तो डायरेक्टरी की लोकेशन है var www HTML। HTML folder के अंदर जो भी डेटा पड़ा है, एस्ट्रिक का मतलब है सब कुछ, वो सारा डेटा अपाचे 2 शेयर कर देता है पोर्ट 80 पे।
अब ये बात कितनी सही है और कैसे वर्क कर रही है, इसको एक बार हम प्रैक्टिकल करके देख लेते हैं। तो अब हम चलते हैं हमारे काली लिनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम पे और यहाँ पे सबसे पहले हम देखना चाहेंगे कि क्या अभी करंट सिनेरियो में मेरे सिस्टम की पोर्ट 80 पे कोई भी चीज चल रही है या नहीं, पर वो कैसे देखेंगे सर? बिना आईपी के तो आप बात नहीं कर सकते अपने सिस्टम से भी। तो हमारे सिस्टम के पास फिलहाल क्या-क्या आईपी डिटेल्स हैं ये देखने के लिए, या मेरे सिस्टम के पास करंटली क्या-क्या आईपी एड्रेसेस हैं ये चेक करने के लिए मैं कमांड रन करूंगा ifconfig। If config या ifconfig ये जो कमांड है ये मेरे सिस्टम की नेटवर्किंग डिटेल्स और उनसे जुड़े हुए हार्डवेयर की कुछ डिटेल्स दिखा देता है। एग्जाम्पल के तौर पे आप देख सकते हैं, मैं इसे थोड़ा जूम आउट करके फिर से रन करता हूं ताकि आपको अच्छे से क्लियर विजिबल हो, है ना। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं सबसे पहला जो डिवाइस का नाम मुझे लिखा हुआ दिखा रहा है वो है ई टी एच जीरो, जिसका मतलब है इथरनेट, जो हमारा VMware अपने नेट NAT जो हमने नेटवर्क अडेप्टर सेलेक्ट करा था उसके अंदर प्रोवाइड करता है, जिसमें वो हमें दिखाता है कि आप केबल से नेट चला रहे हो, फिर चाहे आप वाईफाई से क्यों ना जुड़े हुए हो, हमारा VMware ऐसा ही दिखाता है एक पर्सनल नेटवर्क बनाने के लिए कि आप केबल से जुड़े हुए हो, ये एक वर्चुअल नेटवर्क है। खास बात यह है कि यहाँ पे हमें हमारी प्राइवेट आईपी शो कर रहा है, यानी हमारे VMware ने हमें जो आईपी एड्रेस अलॉट करा है वो है one nine two one six eight two one six dot one sixty one. ये क्या है सर? ये मेरे सिस्टम का प्राइवेट आईपी एड्रेस है जो लोकल एरिया नेटवर्क में बात करने में मेरी हेल्प करेगा। उसके अलावा स्क्रॉल डाउन करूं तो यहाँ पे आपको LO लिखा हुआ है, जिसका मतलब है लोकल होस्ट। और आई होप आप सभी को पता होगा लोकल होस्ट क्या होगा। सर एक ऐसा एड्रेस जो हर सिस्टम के पास होता है, जो उसके मन की तरह होता है, जिसके मतलब वो खुद से कम्युनिकेशन कर रहा है। तो यहाँ पे उसका आईपी एड्रेस भी दिखा रहा है जो कि है one two seven dot zero dot zero dot one. आप सभी से मेरा एक क्वेश्चन भी है कि इस one two seven dot zero dot zero dot one ये जो आईपी एड्रेस है इसका एक डोमेन नेम भी होता है, वो क्या है? वेरी गुड, वो है लोकल होस्ट। तो अगर मैं यहाँ पे अपने ब्राउजर पे जाऊं और देखना चाहूं कि मेरे इन आईपी एड्रेसेस पे क्या कोई सर्विस चल रही है पोर्ट नंबर 80 पे, यानी अगर मैं लिखूं लोकल होस्ट कॉलन और पोर्ट नंबर 80, ऐसा लिखने पे क्या करेगा, ये देखेगा कि हमारे सिस्टम की, क्योंकि लोकल होस्ट मेरा एड्रेस है, पोर्ट 80 पे कुछ चल रहा है कि नहीं। एंटर प्रेस करूंगा, कुछ नहीं दिखा रहा, कुछ नहीं चल रहा सर। मैंने न्यू टैब ओपन करा, यहाँ पे मैंने आईपी एड्रेस लिख के देखने की कोशिश करी one two seven dot zero dot zero dot one colon eighty, है ना, क्योंकि अपाचे बाय डिफॉल्ट पोर्ट 80 पे डेटा शेयर करता है। मैं देख रहा हूँ कि अभी कोई डेटा शेयर हो रहा है या नहीं। एंटर प्रेस करा, कुछ भी नहीं चल रहा। हमने सोचा अपनी प्राइवेट आईपी लिख के देख लेते हैं, तो ये रही मेरी प्राइवेट आईपी जिसको मैंने कॉपी कर लिया कंट्रोल शिफ्ट सी कमांड के जरिए और यहाँ पे पेस्ट कर दिया कंट्रोल we के जरिए, कॉलन 80 लिखा और एंटर प्रेस करा। सर तीनों ही हमारे जो एड्रेसेस हैं उनमें कहीं पे भी पोर्ट 80 पे कोई भी सर्विस वर्क नहीं कर रही है, कुछ भी नहीं चल रहा है। तो हमने कहा अब क्या करें, अब हम एक काम करते हैं, हमारी जो अपाचे सर्विस थी जो कहती है कि मैं पोर्ट 80 को ओपन कर दूंगी, उसको जाके चेक करते हैं। तो उसके लिए हम कमांड लिखेंगे सर्विस
अपाचे टू स्टार्ट, ऐसा लिखने पे अपाचे सॉफ्टवेयर स्टार्ट हो जाएगा जो एचटीटीपी सर्विस को चालू करेगा, पोर्ट 80 को ओपन करेगा और जो एचटीएमएल फोल्डर के अंदर पड़ा हुआ डेटा है उसको शेयर कर देगा। अब ये बात कैसे चेक करें, तो हमने कहा फिर से हमारे ब्राउजर पे चलते हैं और वापस से सारे एड्रेसेस लिख के देखते हैं। तो हमने यहाँ पे लिखा लोकल होस्ट कॉलन 80। एक बार आप फिर से एड्रेस पूरा लिखिएगा ताकि वो एचटीटीपी में ही वेबसाइट को कॉल करे। मैंने एंटर प्रेस करा तो आप देख सकते हो अब यहाँ पे एक पेज आ रहा है, एक ऐसा पेज जो मैंने बनाया है, है ना, या मैंने लिखा है थोड़ा बहुत। आप लोगों के केसेस में पेज थोड़ा डिफरेंट दिखेगा, आपको अपाचे लिखा हुआ दिखेगा क्योंकि बाय डिफॉल्ट जो पेज होता है वो अलग होता है। मैंने थोड़े मॉडिफिकेशन कर रखे हैं, बस इतना सा फर्क है। नेक्स्ट पेज पे आऊँ तो यहाँ पे मैंने आईपी एड्रेस लिख के भी बात करने की कोशिश करी one two seven dot zero dot zero dot one colon eighty, तो सर सेम पेज एक्सेस कर पा रहा हूँ। और सर अगर मैं अपना प्राइवेट आईपी से चीज़ ट्राई करूँ, यानी अगर हम अपने प्राइवेट आईपी को कॉपी कर लें, फिर से कंट्रोल सी और इसको कंप्लीट रिमूव करके कंट्रोल वी कॉलन 80 लिखें और एंटर प्रेस करें, तो आप देख सकते हो प्राइवेट आईपी से भी मैं इस वेबसाइट को एक्सेस कर पा रहा हूँ। खास बात यह है कि सर जितने भी लोग मेरे इस रेंज में हैं, लोकल एरिया नेटवर्क की रेंज में, वो सब लोग इस वेबसाइट को फिलहाल एक्सेस कर सकते हैं। अपाचे को आईपी से कोई लेना देना नहीं है, आईपी का रूल वैसा ही रहेगा। अगर मेरे सिस्टम के पास प्राइवेट आईपी है तो केवल मेरी लोकल एरिया नेटवर्क के जो लोग होते हैं वो इस वेबसाइट को एक्सेस कर सकते हैं। अगर इसके पास पब्लिक आईपी होता जो हमारे सर्वर्स के पास होता है तो वाइड एरिया नेटवर्क के लोग इस वेबसाइट से बात कर पाएंगे। अपाचे को कोई फर्क नहीं पड़ेगा, उसने तो पोर्ट 80 ओपन कर दी है। अब आपके पास जो आईपी एड्रेस है उस रेंज के लोग आपसे बात कर सकते हैं। I hope आपको अपाचे का इतना तो क्लियर हो गया होगा। अब हमें ये देखना है कि ये जो डेटा हमें यहाँ पे देखने को मिल रहा है ये कहाँ से आया, वो जो एचटीएमएल फोल्डर था वो सही में वहीं से आ रहा है या नहीं। तो इसके लिए हम यहाँ पे कमांड लिखेंगे cd और उस लोकेशन पे जाएंगे var www HTML, enter press करा और ls लिखा तो आप देख सकते हो यहाँ पे index.html नाम की एक फाइल रखी हुई है। आप सबके केस में फाइल यहाँ पे होगी, इसके अंदर कोडिंग अलग हो सकती है, अलग डेटा लिखा हुआ हो सकता है क्योंकि मैंने ये ऑलरेडी मॉडिफाई कर रखा है। तो मैं यहाँ पे लिखूंगा gedit index.html और एंटर प्रेस करूंगा तो मेरे सामने फाइल ओपन हो चुकी है। आप लोगों के केस में भी एक फाइल ओपन होगी जिसमें कंटेंट थोड़ा ज्यादा होगा, जैसा मैंने कहा यहाँ मैंने मॉडिफिकेशन कर रखा है, बट फिर भी चेक करने के लिए मैंने ऑल हैक के बाद बैड लिख दिया है ना, और इसे सेव कर दिया। अगर आप पुराना पेज देखोगे तो यहाँ पे केवल ऑल हैक लिखा हुआ है और ऑल हैक गुड लिखा हुआ है, लेकिन अगर मैं इस पेज को रीलोड करूं क्योंकि मैंने चेंजेस कर दिए उस फाइल में, तो आप देख सकते हो यहाँ पे भी ऑल हैक्ड बैड लिखा हुआ आ रहा है। यानी ये बात कंफर्म होती है कि अपाचे ने इस ही डेटा को शेयर करा था। और केवल वेबसाइट की बात नहीं है, आप अपनी फाइल्स और फोल्डर्स भी शेयर कर सकते हैं। कैसे कर सकते हैं, तो सर अगर मैं इस फोल्डर में जाता हूं
यहाँ पे कंट्रोल सी करके बाहर आता हूँ, एल एस लिखता हूँ, तो अगर यहाँ कोई फोल्डर पड़ा होता है, जैसे मैंने यहाँ पे लिखा M K D I R test, है ना, और उसके बाद मैं इस फोल्डर में गया सी डी टेस्ट, और मैंने यहाँ पे एक और फोल्डर बना दिया, एक फाइल रख दी M K D I R Rahul लिख देते हैं और एंटर प्रेस करा। तो इसका मतलब सर हमने एक टेस्ट नाम का फोल्डर बनाया है जिसमें राहुल नाम का एक फोल्डर पड़ा हुआ है या कोई फाइल भी पड़ी होती है। और आप इसे अगर शेयर करना चाहते हैं तो हम क्या करेंगे, बस अपने ब्राउजर में जाएंगे, इस एड्रेस के बाद हम लिख देंगे स्लैश टेस्ट, एंटर प्रेस करेंगे तो इसके अंदर रखा हुआ फोल्डर जो है वो हमें यहाँ पे देखने को मिल रहा है। हम देखने वाले हैं layers of internet. Basically anonymous रहने के इस कंसेप्ट में हमें लेयर्स ऑफ इंटरनेट को समझना होगा, बिकॉज वहां पे कुछ ऐसी लेयर्स है जैसे डार्क वेब के जरिए हम समझ सकते हैं कि खुद को अनोनिमस कैसे रखा जाए अच्छे लेवल पे। सो स्टूडेंट्स बिना देरी करते हुए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमें यह समझना होगा कि एक यूआरएल क्या होती है, बिकॉज ये कनेक्टेड है हमारी लेयर्स ऑफ इंटरनेट से। कैसे कनेक्टेड है आइए देखते हैं। पहले देख लेते हैं यूआरएल होता क्या है। यूआरएल का full form students uniform resource locator होता है, जैसा कि इसका नाम है। शायद सर हर एक चीज का, हर एक रिसोर्स का, हर एक एसेट का या फाइल का जो इंटरनेट पर अपलोडेड है उसके एड्रेस को शायद यूआरएल कहा जाता है। ये क्या है? वेब रिसोर्सेज की यूनिक आइडेंटिफायर है। हर एक वेब रिसोर्स को, रिसोर्स का मतलब है वेब पे अपलोडेड कोई भी कंटेंट, उसको यूनिकली आइडेंटिफाई करने में ये काम आता है। कैसा दिखता है तो सर इसका फॉर्मेट बताता है कि इसमें सबसे पहले प्रोटोकॉल्स आए जाते हैं जैसे H T T P, H T T P S या T C P, then colon slash slash के बाद डोमेन नेम आता है नॉर्मली, जैसे WsCube Tech dot com. अक्सर यहाँ पे पोर्ट भी देखी जा सकती है, नॉर्मली दिखती नहीं है, बट अदरवाइज 443 या 80 पोर्ट पे ये बातचीत करते हैं। उसके अलावा सर हमारे पास किसी फोल्डर का नाम आ सकता है। एग्जाम्पल के तौर पर मान लेते हैं इमेजेस नाम का फोल्डर हो, एंड देन फाइल आ सकता है, जैसे इमेजेस नाम के फोल्डर में लोगो डॉट पी एन जी नाम की कोई फाइल पड़ी है। कभी कभार सर यहाँ पे पैरामीटर्स भी देखने को मिल सकते हैं, जैसे I D equals to one, I D equals to two. तो ये एक यूआरएल का फॉर्मेट है। और अगर आप यहाँ पे देखें तो एग्जाम्पल के तौर पे एक यूआरएल लिखी भी गई है जो कि है H T T P colon slash slash W S dot com colon eighty slash auth जो फोल्डर का नाम है, slash login dot A S H X and उसके बाद U I D equals to one twenty nine नाम का ये पैरामीटर है और उसके अंदर वैल्यू जो है वो 129 है। तो कुछ ऐसा दिखता है हमारा यूआरएल, और हमने देखे हैं ऐसे बहुत सारे यूआरएल्स। यानी आज के टाइम पे सर हम जो भी वेबसाइट एक्सेस करते हैं वहाँ यूआरएल्स तो होते ही हैं, बिना यूआरएल के तो वेबसाइट एक्सेस नहीं कर सकते। एक और चीज कि सर यूआरएल को यूआरआई भी कहा जाता है, उससे सिमिलर ही है। इसका फुल फॉर्म है uniform resource identifier. Basically URL जो है वो हर एक रिसोर्स को यूनिकली आइडेंटिफाई करने का काम करता है, तो इसे यूआरआई भी कहा जाता है, यूनिफॉर्म रिसोर्स आइडेंटिफायर भी कहा जाता है। ये इसकी वर्किंग है। तो यूआरएल तो अब आप सभी को क्लियर हुआ, अब हमने यूआरएल पढ़ा क्यों है स्टूडेंट्स, इसके पीछे रीजन ये है, जिस तरीके से हमने आईपी को पढ़ा था, आईपी के कुछ रूल्स थे, पोर्ट्स को पढ़ा था उनके कुछ रूल्स थे, प्रोटोकॉल्स खुद रूल्स थे, वैसे ही यहाँ पे हमारा जो इंटरनेट है उसका भी खुद का एक रूल है जो बहुत इंपॉर्टेंट रूल है। इंटरनेट का कहना यह है कि सर आपको मेरा अगर कोई भी डेटा एक्सेस करना है, कोई वेबसाइट एक्सेस करनी है, वेबसाइट की कोई फाइल एक्सेस करनी है, कोई वीडियो एक्सेस करनी है, कुछ भी एक्सेस करना है, इंटरनेट का कहना है कि बिना उसके कंप्लीट एड्रेस के, यानी बिना उस फाइल के एड्रेस के आप उस कंटेंट को एक्सेस नहीं कर सकते। अब सर फाइल का एड्रेस क्या होगा? तो फाइल का एड्रेस होता है यूआरएल। इसका मतलब हमारा इंटरनेट हमें बता रहा है कि सर आप किसी भी चीज को अगर एक्सेस करना चाहते हैं, इंटरनेट की किसी भी फाइल को एक्सेस करना चाहते हैं, तो बिना यूआरएल के नहीं कर सकते। यानी आपको कोई भी पेज एक्सेस करने के लिए यूआरएल पता होना चाहिए। अब सवाल यह है कि सर हम ह्यूमंस को तो आईपी एड्रेस भी याद नहीं हो रहे थे, तभी उनका डोमेन नेम रखा गया है ना, तो यूआरएल कैसे याद रख सकता है? क्या आपके लिए पॉसिबल है इस यूआरएल को याद रखना, या ऐसे जितने भी वेबसाइट्स आप एक्सेस करते हो उनके पूरे यूआरएल को याद रखना, क्या ये पॉसिबल है? सर ये तो पॉसिबल नहीं है। हम इंटरनेट पे कितनी फाइल्स ढूंढते हैं, कितनी फाइल्स एक्सेस करते हैं, हमें तो उनका यूआरएल याद नहीं है। और अगर यूआरएल याद नहीं है तो आज तक हम इंटरनेट का डेटा एक्सेस कैसे कर पा रहे हैं? तो वहां पे हमारी मदद कर रहे हैं हमारे सर्च इंजन, जैसे सर जैसे Google, Yahoo, Bing and X Y Z, यानी डकडकगो और उसके अलावा और भी कुछ सर्च इंजन है। ये सब क्या है? सर्च इंजन है। तो हम इनके सर्च टैब में जाते हैं और कोई ना कोई कीवर्ड लिखते हैं और उस कीवर्ड से रिलेटेड सारे यूआरएल्स हमें आज के टाइम पे हमारे सर्च इंजन लाके देते हैं। बिकॉज अगर हमारे पास यूआरएल नहीं होता तो हम उस रिसोर्स को, हम उस कंटेंट को कभी एक्सेस कर ही नहीं पाते। एक एग्जांपल यहाँ पे देख लेते हैं इसी से रिलेटेड कि हम चलते हैं हमारे ब्राउजर में। सो यहाँ पे स्टूडेंट्स हमारे ब्राउजर पे चलते ही हमने लिखा, मान लेते हैं डब्ल्यू एस क्यूब हैकिंग। अब अगर आप सबसे मैं पूछूं कि क्या आप सभी को WsCube Tech के हैकिंग पेज का एड्रेस पता है, याद है? नहीं याद होगा। लेकिन अगर मैं डब्ल्यू एस क्यूब हैकिंग लिख के एंटर प्रेस करता हूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हो हमारे पास WsCube Tech के ethical hacking पेज का यूआरएल आ चुका है। अगर आप इस पर क्लिक करेंगे, आपने बस एक कीवर्ड सर्च करा, अगर आप इस पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं ये रहा इस पेज का कंप्लीट एड्रेस, जो सर अगर आपके पास नहीं होता तो आप कभी भी इस पेज को एक्सेस नहीं कर पाते। इसका मतलब अगर मैं यहाँ से कुछ भी चेंजेस करूँ, अगर मैं यहाँ पे थोड़े माइनर चेंजेस भी करूँ तो आप देखोगे ऐसा कोई पेज हमें नहीं दिखाएगा, बिकॉज हमारा यूआरएल गलत हो चुका है। और जब तक सही एड्रेस नहीं डालेंगे सर पेज एक्सेस नहीं होगा, ये इंटरनेट का रूल है, ये चेंज नहीं होगा। तो आज तक हम पेज कैसे एक्सेस कर पा रहे हैं? सर्च इंजन की मदद से एक्सेस कर पा रहे हैं। तो आई होप आप सभी को अब ये क्लियर हो गया होगा कि इंटरनेट का रूल क्या है, यूआरएल उसमें कितना इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा है और हमारे सर्च इंजन कितना ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहे हैं। अब बात करते हैं लेयर्स ऑफ इंटरनेट की। स्टूडेंट्स एक बात हमने जरूर सुनी होगी कि आज के टाइम पे हम हमारे इंटरनेट का केवल और केवल पांच परसेंट डेटा एक्सेस कर पा रहे हैं। हमारे इंटरनेट पे इतना सारा डेटा पड़ा है जिसमें से हम केवल पांच परसेंट डेटा एक्सेस कर पा रहे हैं। क्या ये बात सच है कि नहीं, और अगर है तो इसका मतलब क्या है, ये अब हम समझेंगे। सो, असल में हमारी जो सबसे पहले लेयर है ना, सरफेस वेब, वो ये पाँच परसेंट डेटा के बारे में डिस्कशन कर रही है, वो हमें इस पाँच परसेंट डेटा के बारे में बता रही है जो आज हम एक्सेस कर पा रहे हैं इंटरनेट पे। उसके अलावा सर 95% डेटा ऐसा है जो आप एक्सेस नहीं कर पा रहे। तो पहले फोकस इस पाँच परसेंट पे करते हैं कि ये पाँच परसेंट क्या है और हम क्यों इतना ही एक्सेस कर पा रहे हैं।
तो असल में इस पाँच परसेंट को हम कहते हैं सरफेस वेब। और सरफेस वेब की डेफिनेशन हमें क्या समझाती है, सरफेस वेब का मतलब क्या है? तो सर ये इंटरनेट की एक कैटेगरी है, कोई हिस्सा नहीं है, कोई टुकड़ा नहीं है, है ना, या कोई जगह नहीं है। ये एक कैटेगरी है जो हमें ये बताती है कि सर इंटरनेट के वो सारे एड्रेसेस, वो सारे यूआरएल्स, वो सारे पेजेस जो आपका सर्च इंजन, आपका सर्च इंजन जैसे गूगल या कोई भी डकडकगो, बिंग, याहू, कोई भी सर्च इंजन अपने इंडेक्स में यानी अपने आउटपुट में आपको दिखा सकता है, वो सारा डेटा सरफेस वेब की कैटेगरी में काउंट होगा। यानी वो सारे यूआरएल्स, वो सारे पेजेस, वो सारे एड्रेसेस या वो सारा डेटा जो एक सर्च इंजन आपको अपने आउटपुट में दिखा सकता है, अपने इंडेक्स पे दिखा सकता है, जब आप कोई कीवर्ड सर्च करते हैं तब वो एड्रेस दिखा सकता है, वो डेटा सरफेस वेब के कैटेगरी में काउंट होता है। वो डेटा पाँच परसेंट डेटा है केवल। एग्जाम्पल के तौर पे हमारे सोशल अकाउंट है, मान लेते हैं हमारे इंस्टाग्राम अकाउंट पे अगर आप लोग खुद के इंस्टाग्राम प्रोफाइल पे विजिट करते हो तो वहां पे आपको पासवर्ड अपडेट करने का ऑप्शन मिलता है, आपकी प्रोफाइल देखने का ऑप्शन मिलता है, आपकी जो बायोस डिटेल्स या फिर आपने जो पर्सनल डिटेल्स अपडेट कर रखी है, प्राइवेट इन्फॉर्मेशन, वो देखने का मौका मिलता है। एग्जाम्पल के तौर पे आपकी डेट ऑफ बर्थ हो गई, कॉन्टैक्ट डिटेल्स हो गई, ईमेल एड्रेस हो गया, ये सारी चीजें केवल आपको विजिबल है, लोगों को विजिबल नहीं है। अब क्या ये पॉसिबल है कि अगर मैं इंटरनेट पे जाके सर्च इंजन पे जाके सर्च करूं, एग्जाम्पल के तौर पे अपनी प्रोफाइल देखना चाहूँ, मैं सर्च करूं कि भाई आशीष कुमार का जो इंस्टाग्राम प्रोफाइल है मुझे उनके कॉन्टैक्ट नंबर दिखाओ या फिर ईमेल एड्रेस दिखाओ या उस पेज पे ले जाओ जहां पे सारी डिटेल दिखाता है, क्योंकि उस पेज का यूआरएल तो है, लेकिन क्या मैं वो पेज एक्सेस कर सकता हूँ? नहीं कर सकता, वो प्राइवेट डेटा है। वो सर्च इंजन अपने आउटपुट में, अपने इंडेक्स में उसका यूआरएल कभी नहीं दिखाएगा। और ऐसे ही बहुत सारा डेटा, अगर आप कोई कोर्स परचेस करते हैं, अगर आपने WsCube Tech से कोई कोर्स परचेस करा है, तो क्या कोई ऐसा यूजर जिसने कोर्स परचेज नहीं करा ये ब्राउजर पे सर्च करके इस कोर्स को एक्सेस कर सकता है या आपकी प्रोफाइल को एक्सेस कर सकता है? नहीं कर सकता। तो ऐसा इतना सारा डेटा है जो हमारा सर्च इंजन अपने आउटपुट में नहीं दिखा सकता, अपने इस इंडेक्स में नहीं शो कर सकता। उस पूरे डेटा को ये 95% में काउंट करा जाता है और जितना डेटा वो सर्च इंजन दिखा सकता है अपने आउटपुट में, चाहे वो कोई भी सर्च इंजन हो, जितना भी डेटा वो अपने इंडेक्सिंग में दिखा सकता है उसको हम पाँच परसेंट डेटा कहते हैं या सरफेस वेब कहते हैं। आई होप सभी को क्लियर हो गया होगा कि सरफेस वेब क्या है। सर इंटरनेट का वो हिस्सा जो हमारा सर्च इंजन हमें अपने आउटपुट में दिखा सकता है, यानी जिसका यूआरएल हमें हमारा सर्च इंजन लाके दे सकता है। अब बात आती है इस 95% डेटा की, ये क्या है? तो ये 95% डेटा है हमारा deep web. Deep web internet का वो हिस्सा है, हिस्सा भी नहीं कहेंगे, ये वो कैटेगरी है जिसके अंदर पूरा का पूरा वो डेटा जो बिना यूआरएल के एक्सेस नहीं करा जा सकता और जो सर्च इंजन अपना आउटपुट में नहीं दिखा सकता, वो सारा डेटा डीप वेब की कैटेगरी में काउंट होता है। इसका मतलब सर आपका गूगल, याहू, डकडकगो, बिंग जो भी सर्च इंजन है, अगर ये आपको कोई यूआरएल नहीं लाके दे पा रहा है तो वो पूरा डेटा किसी भी रीजन से नहीं लाके दे रहा हूँ, यानी अगर आपको कोई भी यूआरएल नहीं मिलता है, कोई एड्रेस नहीं मिलता है किसी पेज का, किसी डेटा का, अब उसके पीछे चाहे रीजन कुछ भी रहा हो, वो पूरा डेटा डीप वेब की कैटेगरी में काउंट होता है। वो पूरा डेटा 95% जो है वो डीप वेब माना जाएगा, जो सर्च इंजन अपने आउटपुट में नहीं दिखा रहा है। आई होप आप सभी को क्लियर हो गया होगा। अब सवाल ये है कि सर जो डार्क वेब है ये क्या है? तो इसी डीप वेब में एक छोटा सा पार्ट और है, जहां पे हम पार्ट तो नहीं कहेंगे, एक कैटेगरी और है कि सर इस डीप वेब में 95% में बहुत सारी यूआरएल्स है जो अलग-अलग रीजन से सर्च इंजन नहीं शो कर रहा है। उन यूआरएल्स में से कुछ ऐसी वेबसाइट्स हैं, कुछ ऐसी जगह है जहां पे इलीगल एक्टिविटीज हो रही है, तो वो सारी वेबसाइट जहां पे इलीगल एक्टिविटीज परफॉर्म करी जा रही है वो सारी वेबसाइट्स काउंट होती है डार्क वेब की कैटेगरी में। इसका मतलब कि इस 95% डेटा में से जितना भी डेटा इलीगल एक्टिविटीज कर रहा है, जितनी भी वेबसाइट इलीगल एक्टिविटीज कर रही है, वो सारी की सारी वेबसाइट डार्क वेब की कैटेगरी में ऑटोमेटिकली काउंट हो जाती है। आई होप आप सभी को क्लियर हो गया होगा। लेकिन यहाँ पे एक लेयर और बची हुई है और इस लेयर का नाम है हिडन वेब। अब सवाल ये है कि हिडन वेब क्या है? तो सर हमारे इस 95% इंटरनेट में हमें पता है जहां इलीगल वेबसाइट वर्क कर रही है, जो इलीगल एक्टिविटीज हो रही है, वो डार्क वेब की कैटेगरी में काउंट होगा। लेकिन इसके अलावा वो सारा डेटा जो अभी तक डिस्कवर ही नहीं करा गया है, जो अभी तक लोगों को मिला ही नहीं है, जिसके यूआरएल, जिसके एड्रेस लोगों तक बिल्कुल नहीं पहुंचे हैं, वो पूरा का पूरा इंटरनेट कहलाता है हिडन वेब, या वो पूरा का पूरा डेटा कहलाता है हिडन वेब की कैटेगरी में, उसको काउंट करा जाता है, हम ये कह सकते हैं। और इसी पार्ट को समझने के लिए एक एग्जाम्पल लेते हैं। सो स्टूडेंट्स, यहाँ पे हुआ ये कि मैंने एक वेबसाइट बनाई, ठीक है, मैंने ध्यान रखा कि ये वेबसाइट गलती से भी सर्च इंजन पे इंडेक्स ना हो। इस वेबसाइट का जो एक्सेस है वो मेरे पास है, मेरे एक फ्रेंड के पास है, ठीक है, और एक और फ्रेंड के पास है, यानी हमारे दो, हम तीनों के पास इस वेबसाइट का एक्सेस है, हम तीनों ही इस वेबसाइट को एक्सेस करते हैं, हमारे अलावा कोई नहीं कर सकता, किसी को इसका एड्रेस नहीं पता है। अब मेरा सवाल आप सभी से ये है कि ये किस कैटेगरी में काउंट होगी? वेरी गुड स्टूडेंट्स, ये काउंट होगी हिडन वेब में। क्यों? क्योंकि सर अभी तक लोगों को नहीं मिली है, ऐसा तो है नहीं किसी ने बनाई नहीं है, बनाई है और जिसने बनाई है उसके पास उसका एड्रेस होगा, लेकिन उस यूजर के अलावा बाकी किसी के पास उसका एड्रेस नहीं है, या फिर तीन चार जनों के अलावा, एक छोटे से ग्रुप के अलावा किसी के पास वो यूआरएल नहीं है इतने बड़े वर्ल्ड में, तो उस केस में उसको हम हिडन वेब मानेंगे। उस केस में हम इसको हिडन वेब की कैटेगरी में काउंट करेंगे। अब सर हुआ ये कि इसने अपने एक फ्रेंड को बताया, जिसके भी खुद के तीन फ्रेंड्स थे, और ऐसे ही करते करते बात शेयर होती गई। और एक टाइम आया जब किसी वेबसाइट में या किसी ब्लॉग में एक यूजर ने इसका लिंक अपलोड कर दिया जो कि अभी सर्च इंजन पे इंडेक्स नहीं हुआ है, या फिर मान लेते हैं चलो इंडेक्स हो गया है, है ना। तो अब ये जो ब्लॉग है सर्च इंजन पे दिख रहा है और वहां पे हमारा यूआरएल भी है। तो मुझे बताओ अब ये कौन सी कैटेगरी में काउंट होगी, अब ये वेबसाइट जो है कौन सी कैटेगरी में गिनी जाएगी। वेरी गुड, अब ये सरफेस वेब माना जाएगा, क्यों? क्योंकि सर ये सर्च इंजन पे इंडेक्स हो चुकी है। अब पता पड़ा कि सर यहाँ पे तो इलीगल एक्टिविटीज हो रही थी, तो अब क्योंकि यहाँ पे कोई क्राइम हो रहा था तो सर्च इंजन ने क्या करा, इसे ब्लॉक कर दिया, इसे हटा दिया अपने इंडेक्सिंग से। सर्च इंजन ने इसे अपने इंडेक्सिंग से हटा दिया, किसी भी रीजन से हटाया हो, एग्जाम्पल ले रहे हैं हम बस। तो अब ये काउंट होगी हमारे डार्क वेब की कैटेगरी में, क्योंकि सर यहाँ पे इलीगल एक्टिविटीज हो रही थी, ये सर्च इंजन पे इंडेक्स नहीं है, तो इसको डार्क वेब की कैटेगरी में काउंट करा जाएगा। इस वीडियो में हम देखने वाले हैं how dark web makes you anonymous. Basically dark web की मदद से एक जो यूजर है जो डार्क वेब पे ले जाके अपनी वेबसाइट होस्ट कर रहा है, डार्क वेब उसे अनोनिमस कैसे बना पाता है, वहाँ क्या क्या टेक्नोलॉजी यूज हो रही होती है, और, और वो यूजर या वो एडमिन जिसने डार्क वेब पे अपनी वेबसाइट होस्ट करी है उसको पकड़ना मुश्किल किन केसेस में हो पाता है या क्यों हो पाता है। तो ये आज हम यहाँ पे देखेंगे। सबसे पहला पार्ट, हम सब डार्क वेब के बारे में थोड़ा बहुत अवेयर है कि सर इसे एक्सेस करने के लिए हमें चाहिए एक स्पेशल ब्राउजर। तो आप लेयर्स ऑफ सिक्योरिटी देखिएगा, यहाँ पे पहली सिक्योरिटी बता रही है कि आपके पास एक स्पेशल ब्राउजर होना चाहिए जैसे टॉर ब्राउजर, उसी की मदद से आप डार्क वेब की किसी भी वेबसाइट को एक्सेस कर सकते हैं। दूसरा पार्ट जो बहुत इंपॉर्टेंट है कि सर किसी भी वेबसाइट को एक्सेस करने के लिए हमें चाहिए यूआरएल यानी उसका डोमेन नेम। अब खास बात यह है कि डार्क वेब की जो वेबसाइट है वो होस्ट करी जाती है टॉर के जरिए, जिसकी वजह से उनका जो लिंक है, उनका जो डोमेन नेम है वो कुछ ऐसा होता है जिसका एक्सटेंशन आप देख सकते हो डॉट ऑनियन है, और ये याद रखना किसी के लिए भी पॉसिबल नहीं है। खैर सर हम याद क्यों रखेंगे, हम कॉपी पेस्ट कर लेंगे, लेकिन कॉपी पेस्ट करने के बाद भी एक डिफिकल्टी और आ जाती है, यानी थर्ड लेयर ऑफ सिक्योरिटी आ जाती है कि आपके पास जो डोमेन नेम दिया गया है वो डायनामिक है, यानी एक एडमिन के पास जो डोमेन नेम है वो हर एक टाइम पीरियड के गैप से चेंज हो जाएगा, या फिर जब एडमिन चाहता है तब चेंज हो जाएगा। और ऐसा करने पर या ऐसा करने की वजह से अगर किसी सिक्योरिटी एक्सपर्ट के पास ये एड्रेस चला भी गया है ना, तो वो क्या होगा, कुछ देर बाद चेंज हो जाएगा, तो वो सिक्योरिटी एक्सपर्ट उस वेबसाइट तक नहीं पहुंच पाएगा, वो एड्रेस इनवैलिड हो जाएगा, बिकॉज कुछ देर बाद एक नया एड्रेस बन चुका है। तो ये यहाँ पे जो थर्ड लेयर ऑफ सिक्योरिटी और दे रहा है, यानी आपको डायनेमिक डोमेन नेम्स दे रहा है जो कि कंटिन्यूस चेंज होते जाते हैं, तो ये उन यूजर्स को और ज्यादा सेव कर देता है। हम साथ साथ ये भी समझेंगे कि वो किस केस में पकड़े जा सकते हैं और कैसे पकड़ना चाहिए, है ना। देन हम बात करते हैं फोर्थ लेयर ऑफ सिक्योरिटी की, जो बहुत ही ज्यादा स्ट्रॉन्ग लेयर है, वो ये है कि सर यहाँ पे layers of IP addresses provide कराई जाती है। कि सर तीन लेयर्स ऑफ आईपी एड्रेस यहाँ पे प्रोवाइड कराई जाती है और इनमें भी कुछ पॉइंटर्स है जो उसको बहुत ज्यादा सिक्योर बना देते हैं। तो यहाँ पे तीन लेयर्स का मतलब क्या है, किस तरीके से वर्क करता है कि मान लेते हैं यूजर ए को फेसबुक एक्सेस करना था, लेकिन वो अपनी आईपी से एक्सेस नहीं करना चाहता था, वो उस वेबसाइट को अनोनिमसली एक्सेस करना चाहता था और उसके लिए उसने टॉर सर्विस का यूज लिया। तो उसने अपने सिस्टम में टॉर को स्टार्ट करा, चाहे टॉर ब्राउजर हो या टॉर का कोई भी सॉफ्टवेयर हो जिसके बारे में आप आगे चल के देखेंगे। जब उसने इसे स्टार्ट करा तो ये वर्क किस तरीके से करता है, अब उसका जो पैकेट था जो पहले डायरेक्ट फेसबुक तक पहुंच रहा था, जिसमें फेसबुक के पास उसका आईपी एड्रेस जा रहा था, जो भी था, एग्जांपल के तौर पे इसका आईपी मान लो 4.4.4.4 था, तो फेसबुक को पता पड़ रहा था कि इस आईपी से मेरे पास पैकेट आया है। लेकिन जब इसने टॉर को स्टार्ट करा तब क्या होगा, इसके सिस्टम से सर पैकेट जाएगा सिस्टम नंबर ए पे, या आप कह सकते हो बी पे, क्योंकि ए तो हमने इसको अलॉट कर दिया था। सिस्टम नंबर बी पे जाएगा, सिस्टम नंबर बी उस पैकेट को भेजेगा सिस्टम नंबर सी पे जो किसी अलग कंट्री में होगा, सिस्टम नंबर बी भी किसी अलग कंट्री में किसी अलग जगह पे है, है ना। देन सिस्टम सी पे जाएगा, सिस्टम सी क्या करेगा, उसे सिस्टम डी पे भेजेगा। अब सिस्टम डी जो कि एक अलग कंट्री में है वो उस पैकेट को फेसबुक के पास भेजेगा। तो फेसबुक के पास आईपी किसका जाएगा सर, सिस्टम डी का। और फेसबुक रिप्लाई किसको करेगा, सिस्टम डी को ही करेगा। सिस्टम डी के पास रिप्लाई आएगा, वो उस रिप्लाई को सिस्टम सी को भेजेगा, सिस्टम सी उस रिप्लाई बी को भेजेगा और सिस्टम बी उस रिप्लाई को सिस्टम ए के पास सेंड करेगा। तब जाके यूजर ए को फेसबुक का एक्सेस मिल जाएगा और फेसबुक को आईपी दिखेगा तो केवल और केवल सिस्टम डी का, यानी यूजर ए की कोई भी डिटेल शेयर नहीं हुई और फेसबुक का जो डेटा था, फेसबुक का जो पेज उसको एक्सेस करना था, इंटरनेट का कोई भी चीज जो उसे एक्सेस करनी थी वो उस तक पहुंच चुकी है। और यही एक रीजन भी है कि हमारा टॉर का नेटवर्क जो है या टॉर ब्राउजर जो है वो इतना स्लो चलता है। असल में वो स्लो नहीं है, वो अपना काम बहुत अच्छे से कर रहा है। इशू बस ये है यहाँ पे, या फिर एक समझने वाला पार्ट ये है कि अब हमारा एक पैकेट डायरेक्ट ना जाकर तीन सिस्टम से होते हुए जा रहा है, तो ऑब्वियसली वो टाइम लेगा और तीन सिस्टम से होते हुए उसका रिप्लाई आ रहा है, तो वहां पे टाइम लगना लाजमी है, टाइम लगेगा। तो हमें उस चीज को समझना पड़ता है, चाहे इंटरनेट कनेक्शन कितना ही अच्छा हो, ये चीज स्लो वर्क करेगी, है ना। लॉजिकली देखा जाए तो करनी भी चाहिए, तीन सिस्टम से होता हुआ पैकेज जा रहा है। और केवल ही सिक्योरिटी इतनी ही नहीं है, यानी इतना नहीं कि आपको तीन आईपी एड्रेस दे दिए अलग अलग लेयर्स के, वो भी कुछ टाइम बाद चेंज हो जाएंगे। ये एक और पार्ट है कि सर ये आईपी एड्रेस भी डायनामिक है, आपको ये जो लेयर ऑफ आईपी एड्रेस दिए हैं जरूरी नहीं है कि यही आपके पास रहेंगे, ये सर्किट कंटिन्यूस चेंज होता रहेगा। एंड एक सबसे अच्छी बात कि सर चाहे कितनी बार भी आपका सर्किट चेंज हो, जो आपको पहला सिस्टम अलॉट करा जाता है उस सिस्टम पे एक और सिक्योरिटी रहती है कि सर वहां पे एक गार्ड होता है, आपको लिखा हुआ दिखेगा गार्ड, जिसका मतलब है यहाँ पे एक्स्ट्रा फायरवॉल कॉन्फ़िगरेशन यानी एक्स्ट्रा सिक्योरिटी अप्लाई कर रखी है ताकि कोई भी जो मेन यूजर है वहां तक ना पहुंच पाए, यानी इसको कॉम्प्रोमाइज ना कर पाए, इसमें से डेटा एक्सट्रैक्ट ना कर पाए। तो कुछ इस तरीके से Tor multiple layers of IP address के जरिए, या आप कह सकते हो three layers of IP address के जरिए, एक ऑनियन की तरह, एक प्याज की तरह, कुछ वैसी लेयर्स हमें आईपी एड्रेस की देता है और सिक्योरिटी की देता है ताकि हम कंप्लीट अनोनिमस रह सके। अब सर इस पूरी कंडीशन में ये जो डार्क वेब का एडमिन था जिसने अपनी वेबसाइट बनाई थी और उस वेबसाइट से रिलेटेड इसको डोमेन नेम मिला था, ये यूजर पकड़े कैसे जाते हैं? तो सर एक बार भी अगर किसी के हाथ में डोमेन लग जाए तो डोमेन के जरिए आईपी तो नहीं मिलेगी, क्योंकि यही तीन लेयर्स ऑफ आईपी इन डोमेन्स को भी दे रखी है। तो डोमेन से हम सर्वर की आईपी नहीं निकाल सकते, लेकिन डोमेन की मदद से सर हम वेबसाइट एक्सेस कर सकते हैं। और वेबसाइट में हमें पता है अगर आप कोई भी फॉर्म फिल करते हो, अपनी कोई भी डिटेल फिल करते हो, तो चाहे वो दस सिस्टम से होकर जाए या तीन सिस्टम से होकर जाए, वो एंड में एडमिन के पास ही पहुंचेगी, तभी एडमिन उन डेटा को स्टडी करेगा और देखेगा कि हाँ भाई इस यूजर ने मुझसे ये प्रोडक्ट खरीदा है या ये ये चीजें करी है। इसका मतलब हमारा जो डेटा है उसकी जो एंड डेस्टिनेशन है वो ये एडमिन ही है। तो हम इस डेटा में कई बार वेबसाइट में बग्स ढूंढ के malicious scripts, malicious code inject कर देते हैं, जिसकी वजह से जब ये यहाँ पे जाते हैं और एडमिन इसे एक्सेस करता है तो उसकी सारी डिटेल हमारे पास आ जाती है, एक सिक्योरिटी एक्सपर्ट के पास आ जाती है। हम देखने वाले हैं बीइंग अनोनिमस के इस कंसेप्ट में कि अपना यूजर एजेंट चेंज करके हम खुद को कितना ज्यादा अनोनिमस रख सकते हैं, कितना सेफ रख सकते हैं। आई होप स्टूडेंट्स आप सभी को याद होगा जब हम एच टी टी पी रिक्वेस्ट और रिस्पॉन्स को पढ़ रहे थे तो वहां पे हमारे पास एक रिक्वेस्ट हेडर था जिसका नाम यूजर एजेंट था, जो सर हमारी काफी सारी इंफॉर्मेशन ले जाकर सर्वर को बता देता है, जैसे कौन से ब्राउजर के जरिए वो पैकेट भेजा गया है, ब्राउजर का वर्जन क्या था, कौन से ऑपरेटिंग सिस्टम में ब्राउजर चल रहा था, उस ऑपरेटिंग सिस्टम का वर्जन क्या था, वो कितने बिट का था, ऐसी काफी सारी डिटेल्स एक यूजर एजेंट हेडर हमारी हर रिक्वेस्ट के साथ हर सर्वर को ले जाकर बताता है। और हम ऑब्वियसली नहीं चाहेंगे कहीं भी हमारी ऐसी कोई भी डिटेल जो है शेयर हो जहां पे हम अनोनिमस रहने से खुद को बचाए, या फिर हमारी नॉर्मल डिटेल भी शेयर नहीं होनी चाहिए। तो उसको सेफ रखने के लिए हम क्या कर सकते हैं, यानी आज हम देखने वाले हैं यूजर एजेंट को चेंज कैसे करा जाए। तो बिफोर स्टार्टिंग पहले देख लेते हैं यूजर एजेंट असल में कितनी इन्फॉर्मेशन लेके जा रहा है हमारी। तो हम हमारे ब्राउजर को ओपन करेंगे एंड यहाँ पे हम लिखेंगे व्हाट्स माय ब्राउजर। जब हम ये लिखेंगे तो हमारे पास कुछ वेबसाइट आएगी जो हमें हमारा ब्राउजर डिटेल देगी, वो भी यूजर एजेंट हेडर को रीड करके ही हमें डिटेल देती है। तो उससे हमें आइडिया लग जाएगा हमारा यूजर एजेंट कितनी इन्फॉर्मेशन लेके जा रहा है। मैं यहाँ पे जिस वेबसाइट को ओपन कर रहा हूँ वो है what's my browser dot O R G. तो हमने इसे ओपन करा कंट्रोल के साथ एंड यहाँ पे हमारा एक टैब ओपन हो चुका है जो बता रहा है कि सर आपने जो रिक्वेस्ट सेंड करी है ये गूगल क्रोम के 120 वर्जन से जो है सेंड करी है, यानी मेरे ब्राउजर का वर्जन बता रहा है। इतना ही नहीं, अगर मैं स्क्रॉल डाउन करूँ तो यहाँ पे आपको ऑपरेटिंग सिस्टम का नाम, आईपी भी दिख रहा है, लेकिन उस आईपी में यूजर एजेंट का कोई रोल नहीं है। वो आईपी रिक्वेस्ट जिसने भेजा उसका दिखा रहा है, तो यहाँ पे यूजर एजेंट का कोई रोल प्ले नहीं होगा। बट अगर आप इसे स्क्रॉल डाउन करें तो यहाँ आप देख सकते हैं आपको साफ-साफ हमारा ऑपरेटिंग सिस्टम यानी मेरा ऑपरेटिंग सिस्टम, उसका वर्जन, कितने बिट का ऑपरेटिंग सिस्टम है, देन हमारे सॉफ्टवेयर जो कि गूगल क्रोम था उसका क्या वर्जन में यूज ले रहा था, ये सारी डिटेल हमारे इस यूजर एजेंट ने इस सर्वर को बताई, जिसने हमें वापस लाकर भी दिखा दी कि उसको क्या-क्या इन्फॉर्मेशन देखने को मिले। अब ऑब्वियस सी बात है सर, हम नहीं चाहेंगे ऐसी कोई भी डिटेल हमारे इंटरनेट पे शेयर हो, तो इसके लिए हम जाएंगे वेब स्टोर पे। वेब स्टोर क्या है सर? वेब स्टोर हमारे ब्राउजर का प्ले स्टोर है, है ना, ताकि हम ब्राउजर के टूल्स जिन्हें हम एक्सटेंशंस कहते हैं वो यहाँ पे इंस्टॉल कर सकें। क्रोम के केस में, गूगल क्रोम के केस में हम इन्हें एक्सटेंशंस कहते हैं, और अगर फायरफॉक्स की बात करूँ तो वहाँ हम उन्हें एड ऑन्स कहते हैं।
तो फिलहाल मैं क्रोम वेब स्टोर पे जाऊंगा और यहाँ से मैं एक टूल, एक एक्सटेंशन डाउनलोड करूंगा जिसका नाम है रैंडम यूजर एजेंट और एंटर प्रेस करूंगा। जैसे ही मैंने लिखा तो आपको यहाँ पे कुछ टूल्स दिखा रहा है। हम इसमें रैंडम यूजर एजेंट स्विचर जो है ये मैं ऑलरेडी इंस्टॉल कर चुका हूँ और मुझे इसका वर्क नॉर्मली अच्छा लगा, है ना। तो हमने क्या करा, इस पर क्लिक करा और ऐड टू क्रोम का यहाँ पे बटन आएगा, हम उस पर क्लिक कर देंगे। जस्ट बिकॉज मेरे पास पहले से एक्सटेंशन पड़ा है, इस वजह से यहाँ पे रिमूव फ्रॉम क्रोम का ऑप्शन आ रहा है। अदरवाइज यहाँ पे ऐड टू क्रोम का ऑप्शन आप सभी को विजिबल होगा। जब आप इस पर क्लिक करेंगे आपसे ज्यादा से ज्यादा एक कंफर्मेशन मांगेगा। चलो हम फिर से करके देख लेते हैं। मैं एक बार अपने क्रोम से हटा देता हूँ और आप देख सकते हैं जब आप लोग ओपन करेंगे तो आपको कुछ ऐसा दिखाएगा। हमने ऐड टू क्रोम पे क्लिक करा, उसके बाद ऐड एक्सटेंशन का हमसे परमिशन मांगा गया, हमने क्लिक करा और अब हमारा एक्सटेंशन, ये जो पजल का आपको छोटा सा एक पीस विजिबल है, यहाँ पे आप अपने एक्सटेंशन को देख पाएंगे। रैंडम यूजर एजेंट स्विचर यहाँ पे विजिबल है। हम पहले इस पे जाते हैं और एक बार के लिए इसे बंद कर देते हैं, पॉज कर देते हैं, है ना। तो हमने यहाँ पे क्या कर दिया, इसे पॉज कर दिया है। और अब अगर मैं अपने ब्राउजर पे जाऊं, यानी व्हाट्स माय ब्राउजर वाले वेबसाइट पे जाऊं, तो फिलहाल तो ये विंडोज 10 और बेसिक जो मेरी रियल डिटेल थी वो दिखा रहा था। तो हमने कहा क्यों ना अब हम डिटेल चेंज करके देखें। तो यहाँ पे हम चलते हैं रैंडम यूजर एजेंट स्विचर पे और हम चाहते हैं कि हमें एक नई आईडी दी जाए, हमें दिखाया जाए एक मैक यूजर, ठीक है। तो हमने क्या करा, इसको स्टार्ट कर दिया और इस पेज को रीलोड कर दिया। ये ऑटो रीलोड भी हो जाएगा, ठीक है। और क्रोम भी नहीं चाहते, हम चाहते हैं सफारी दिखे। फिर से इसको रीलोड करेंगे पेज को, तो अब आप देख सकते हैं यहाँ पे ये बता रहा है कि सर आप सफारी 13 ब्राउजर यूज ले रहे हैं। स्क्रॉल डाउन करोगे अगर आप तो ये बता रहा है आप ओ एस एक्स 10.7, यानी मुझे एप्पल का डिवाइस शो कर रहा है, बेसिकली मैकबुक जो होता है वो शो कर रहा है। मैंने और स्क्रॉल डाउन करा तो यहाँ पे कोई भी ऐसी डिटेल नहीं है जो मेरी रियल डिटेल है। आप देख सकते हो यहाँ पे Macintosh Intel Mac O S X 10.7 show कर रहा है। ब्राउजर के नाम की बात करें तो यहाँ पे वर्जन 13.5 जो हमारे सफारी का है 617.34 वो यहाँ पे शो कर रहा है। तो ये क्या थी, ये सर हमारे यूजर एजेंट की डिटेल्स थी जो हमने चेंज कर दी खुद को अनोनिमस रखने के लिए। अब मैं कोई भी वेबसाइट एक्सेस करूं, कोई भी पेज पे विजिट करूं, वो यही समझेगा कि मैं सफारी ब्राउजर से उस वेबसाइट को एक्सेस कर रहा हूं, बिकॉज यूजर एजेंट अब मेरी रियल डिटेल नहीं लेकर जाएगा। हम देखने वाले हैं कि मैक एड्रेस कैसे चेंज करा जाए। बेसिकली एक ऐसा एड्रेस जो कि एक हार्डवेयर एड्रेस माना जाता है और इसके बारे में एक बात और कही जाती है कि सर ये हमेशा के लिए परमानेंट बेसिस पे कभी भी चेंज नहीं हो सकता। तो आज हम इसी थ्योरी को थोड़ा सा गलत प्रूफ करेंगे और हम हमारे मैक एड्रेस को चेंज करना भी सीखेंगे और हमेशा के लिए चेंज करना भी सीखेंगे। सो बिना देरी करते हुए स्टूडेंट स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम जाएंगे हमारी काली मशीन पर एंड यहाँ पे हमारे टर्मिनल को स्टार्ट कर देते हैं। स्टूडेंट्स मैक एड्रेस को चेंज करने के बेसिकली दो प्रोसेस है।
पहला ऑटोमेशन तरीका है और दूसरा मैनुअल तरीका है। तो पहले हम मैनुअल तरीके को अप्लाई करके इसकी वर्किंग समझ लेते हैं, ताकि फ्यूचर में अगर कोई ऑटोमेशन टूल ना भी हो हमारे पास तो अभी हम मैनुअली मैक एड्रेस चेंज कर सकें। देन हम एक ऑटोमेशन तरीके की मदद से अपने मैक एड्रेस को चेंज भी करेंगे और उस रूल में मॉडिफिकेशंस भी करेंगे। तो हमने यहाँ पे रूट परमिशन दे दी है सुडो एसयू के जरिए, पासवर्ड में हमने काली लिखा है, डिस्प्ले हम जूम कर चुके हैं और अब हम यहाँ पे कमांड लिखेंगे I F config. ये लिखने पे सर हमारे सभी इंटरफेसेस और उनकी नेटवर्किंग से रिलेटेड डिटेल्स हमारे सामने आ जाती है। जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पे ई टी एच जीरो लिखा हुआ दिखा रहा है, जिसका मतलब इथरनेट है, और चाहे यहाँ पे ई टी एच जीरो हो, डब्ल्यू लैन जीरो हो या कोई भी डिवाइस हो, प्रोसेस बिल्कुल सेम रहेगा। अब अगर आप इस इथरनेट की इंफॉर्मेशन में इस वेरिएबल पे ध्यान दें जिसका नाम है इथर, ई टी एच ई आर, इस वेरिएबल के अंदर आपको आपका मैक एड्रेस लिखा हुआ दिखेगा और ये मैक एड्रेस हम चेंज करना चाहेंगे। ऑब्वियसली बात है, एक हार्डवेयर एड्रेस और हार्डवेयर का नाम है ई टी एच जीरो। तो हम क्या करेंगे सर, हमें अक्सर ऐसा रिकमेंड करा जाता है कि कभी भी अगर आप किसी हार्डवेयर में चेंजेस करते हैं तो पहले उस हार्डवेयर को बंद करेंगे, देन उसमें मॉडिफिकेशन करेंगे। एक चलते हुए हम हार्डवेयर में कभी भी चेंजेस नहीं करते। लाइक हम कभी भी ऐसा नहीं करते कि हमारे चलते हुए कंप्यूटर में हम, अ, रैम या हार्ड डिस्क जो है उसको निकाल रहे हैं और वहाँ पे दूसरी हार्ड डिस्क या रैम या कोई भी डिवाइस लगा रहे हैं, ऐसा हम नहीं करते। तो वही सेम पॉलिसी हमें यहाँ पे फॉलो करनी है। हम क्या करेंगे, सबसे पहले डिवाइस को बंद करेंगे, उसके लिए कमांड लिखेंगे I F config, device का नाम चाहे वो कुछ भी हो, डब्ल्यू लैन जीरो तो डब्ल्यू लैन जीरो, मॉन जीरो तो मॉन जीरो, ई टी एच जीरो तो E T H zero, and then down. इसका मतलब हम डिवाइस को बंद करना चाह रहे हैं। आप देखेंगे कुछ ही देर में जो डिवाइस है यहाँ पे डिस्कनेक्ट हुआ हुआ दिख जाएगा, है ना, पॉपअप आ जाएगा कि डिस्कनेक्ट हो चुका है, आ चुका है। अब हम क्या करेंगे, मॉडिफिकेशन करेंगे, यानी सेटिंग्स में चेंजेस करेंगे। इसका मतलब मैक एड्रेस को चेंज करेंगे। तो हमने यहाँ पे कमांड लिखा I F config E T H zero and क्या चाहते हैं सर, हम इसमें हार्डवेयर में चेंजेस करना चाहते हैं, तो हमने लिखा एच डब्ल्यू एंड उसके बाद लिखा कि हार्डवेयर चेंजेस में करना क्या है कि सर इथर नाम का वेरिएबल है, उस वेरिएबल के आगे जो मैक एड्रेस है हमें वो चेंज करना है। बाय डिफॉल्ट मैक एड्रेस लिखा हुआ नहीं आएगा, हमें लिखना है, ये कमांड लिखना है, और जो मैक एड्रेस चाहे हम रख सकते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे मैंने कहा डबल ए डबल ए रख दो, यानी मैंने यहाँ पे एंडिंग पेज में फोर टाइम्स ए लिख दिया है और मैं चाहता हूँ ऐसा मेरा मैक एड्रेस शो हो। मैंने एंटर प्रेस करा। आई थिंक एक बार फिर से हम कमांड लिख देते हैं I F config E T H zero S W and double A double A. अब एंटर प्रेस करते हैं तो आप देख सकते हैं हमारे पास कोई भी एरर नहीं है। अब करना क्या है कि डिवाइस को वापस स्टार्ट करना पड़ेगा, तो हम यहाँ पे कमांड लिखेंगे I F config E T H zero up, उसको स्टार्ट करने के लिए एंटर प्रेस करा। सो आई थिंक स्टूडेंट्स हमारी तरफ से सारी कॉन्फ़िगरेशन हो चुकी है। अब हम I F config command लिखेंगे और देखना चाहेंगे कि क्या हमारा मैक एड्रेस चेंज हुआ है या नहीं। सो आप देख सकते हैं ई टी एच जीरो के अंदर जो इथर में अब एड्रेस है वहां पे लास्ट में फोर टाइम्स ए शो हो रहा है। इसका मतलब हमारा मैक एड्रेस सक्सेसफुली चेंज हो चुका है। ये मैनुअल तरीका था मैक एड्रेस को चेंज करने का, ठीक है। अब बात करते हैं ऑटोमेशन तरीके की, लेकिन इससे पहले कि हम ऑटोमेशन तरीके पे डिस्कशन करें, ऑटोमेशन तरीका क्या है उसको समझे, आपको मैक एड्रेस के बारे में एक और चीज मैं बताना चाहूंगा। सो स्टूडेंट्स, असल में हमारे इस मैक एड्रेस को चेंज करने के प्रोसेस में
हमें एक पार्ट और समझना है कि हमारे सिस्टम में हमारा जो मैक एड्रेस है वो तीन लेयर्स में रखा हुआ होता है। बेसिकली इसके लिए तीन लेयर्स बना रखी है। सबसे पहली लेयर का नाम होता है परमानेंट लेयर, ठीक है। अभी जो परमानेंट लेयर है इसमें सर हमारा जो ओरिजिनल मैक एड्रेस है वो ही रहता है और ये चेंज नहीं होता, ये बात बिल्कुल सच है, ठीक है। लेकिन सर जब भी हम किसी से कम्युनिकेशन करते हैं तो हर एक यूजर को जो मैक एड्रेस विजिबल होता है वो परमानेंट लेयर का विजिबल नहीं होता है, वो उसको मैक एड्रेस विजिबल होता है करंट लेयर का। यानी हमारे पास अभी यहाँ पे दो लेयर्स हमें शो हो रही है, एक करंट लेयर और एक परमानेंट मैक एड्रेस की लेयर। अब करंट हो चाहे परमानेंट हो, बाय डिफॉल्ट दोनों में ही पहले तो मैक एड्रेस ओरिजिनल वाला ही लिखा हुआ होता है, यानी जो आपका ओरिजिनल मैक एड्रेस है वही आप परमानेंट लेयर में भी लिखा हुआ दिखेगा। बस फर्क इतना है कि आप जितने भी ऑपरेशंस परफॉर्म करेंगे, आपका सिस्टम जितने भी ऑपरेशंस परफॉर्म करेगा सब जगह जो मैक एड्रेस जाएगा वो करंट लेयर का ही जाएगा बाय डिफॉल्ट। सर एक और लेयर यहाँ पे होती है जिसको हम कहते हैं न्यू लेयर, या आप कह सकते हो न्यू मैक एड्रेस, है ना। फिलहाल न्यू लेयर लिख देता हूँ, आपके लिए समझना ज्यादा आसान होगा। तो अभी जो न्यू लेयर है ये बाय डिफॉल्ट वैसे तो खाली ही है और लोगों को दिखती नहीं है, लेकिन अगर इसमें डेटा है तो सबसे पहले ये दिखेगी। देन अगर कोई और एक्स्ट्रा एफर्ट्स डाले भी तो ज्यादा से ज्यादा ये वाली लेयर दिखेगी, यानी करंट लेयर दिखेगी। परमानेंट मैक एड्रेस की जो लेयर है वो लोगों को नहीं दिखती, जिससे भी हम कम्युनिकेशन करते हैं उन यूजर्स को परमानेंट मैक एड्रेस की लेयर नहीं दिखती। अब सर बाय डिफॉल्ट तो करंट में भी ओरिजिनल मैक एड्रेस है और न्यू में कोई मैक एड्रेस नहीं है, तो हम क्या करते हैं, मैक एड्रेस चेंज करते हैं। सर जब पहली बार आप मैक एड्रेस चेंज करोगे तो आपको क्या होगा, नया मैक एड्रेस मिलेगा। जैसे मान लेते हैं हमें मिला न्यू मैक वन, है ना, नया मैक एड्रेस मिला, पहला नया मैक एड्रेस मिला। तो जब आपको नया, पहला नया मैक एड्रेस मिलेगा तो ये मैक एड्रेस सीधा चला जाएगा आपकी न्यू लेयर में। इसका मतलब आपकी न्यू लेयर में अब एक मैक एड्रेस आ चुका है जो कि है न्यू मैक वन। अब होगा सर यहाँ पे ये कि आप जब भी किसी से कम्युनिकेशन करेंगे तो न्यू लेयर का ही मैक एड्रेस उनके पास जाएगा, लेकिन कहीं ना कहीं चांसेस हैं कि वो शायद करंट लेयर का भी मैक एड्रेस देख सके, और अगर ऐसे चांसेस हैं और अगर उनको करंट एड्रेस में मेरा ओरिजिनल मैक एड्रेस दिख गया तो ये सेफ तो नहीं माना जाएगा। और अगर मैं करंट लेयर के मैक एड्रेस को चेंज कर सकता हूँ तो क्यों ना चेंज कर दिया जाए। तो हम क्या करते हैं सर, हम फिर से, यानी हमने यहाँ पे क्या करा था, पहले टाइम में जब मैक एड्रेस चेंज करा तो हमारे पास आया न्यू मैक एड्रेस वन जो कि पहुंच गया न्यू लेयर के अंदर। लेकिन सर जब हम second time MAC address change करेंगे, सेम कमांड रन करके मैक एड्रेस चेंज करेंगे, लेकिन जब सेकंड टाइम इस काम को करेंगे तो हमारे पास आएगा न्यू मैक टू। और ये जो न्यू मैक टू है, अब यहाँ डिफरेंस ये होगा, यहाँ पे फर्क ये आएगा कि सर जो एड्रेस पहले न्यू मैक एड्रेस के पास था वो ट्रांसफर कर दिया जाएगा हमारे करंट मैक एड्रेस में, और आपने जो न्यू मैक टू एड्रेस नया जनरेट करा है वो आ जाएगा आपकी न्यू लेयर के पास। इसका मतलब न्यू लेयर में आपके पास आ चुका है न्यू मैक टू। एंड सर हमारी ये जो करंट लेयर थी, इस करंट लेयर में हमारे पास कौन सा मैक एड्रेस आ जाएगा, इसमें आ जाएगा न्यू मैक वन जो पहले न्यू लेयर में था, यानी न्यू में जो डेटा था वो करंट में ट्रांसफर हो जाएगा और जो भी हम नया डेटा लिखेंगे वो न्यू के अंदर ऐड हो जाएगा। अब आप जितनी बार भी ये करोगे प्रोसेस सेम रिपीट होगा, परमानेंट में कोई भी चेंजेस नहीं होंगे, लेकिन ये लोगों को विजिबल भी नहीं होगा। विजिबल कौन सा होगा सर? करंट लेयर और new layer only. I hope students इतना आप सभी को क्लियर हुआ होगा और इसी चीज को एक बार प्रैक्टिकल करके और अच्छे से कंफर्म कर लेते हैं। तो हम चलेंगे हमारे टर्मिनल पे और इस बार हम मैक एड्रेस चेंज करेंगे ऑटोमेशन तरीके से, जिसमें हम एक टूल यूज लेने वाले हैं जिसका नाम है मैक चेंजर। तो हमने यहाँ पे लिखा मैक चेंजर और हमें इसका यूज लेने, हमें इसको यूज लेने के बारे में आइडिया नहीं है कि कैसे वर्क करेगा, है ना, स्पेलिंग सही कर देते हैं इसकी। हमने यहाँ पे लिख दिया हाइफन एच, यानी इसकी हेल्प शो हो जाए। एंटर प्रेस करा तो इसकी हेल्प हमारे सामने आ चुकी है, जिसमें स्टार्टिंग का तो हेल्प बता रहा है, देन वर्जन बता रहा है, देन बोल रहा है आपके जो मैक एड्रेस है हम दिखाने में भी हेल्प कर सकते हैं, यानी आपके पास करंटली कौन सी लेयर में क्या मैक एड्रेस है ये हाइफन एस के जरिए आप देख सकते हैं शो के जरिए। ई का मतलब है कि जो आपके लास्ट के तीन पेयर्स होते हैं जिसको हम डिवाइस आईडी कहते हैं, ये वो लास्ट के तीन पेयर्स चेंज कर देगा। और ऐसे ही हमारे पास एक ऑप्शन है हाइफन पी, जिसका मतलब है कि ये आपको वापस आपके ओरिजिनल मैक एड्रेस लाकर दे देगा, है ना। इसका मतलब अगर आप कभी चाहते हैं कि मैं अपना मैक एड्रेस चेंज नहीं करना चाहता और उसे वापस ओरिजिनल वैल्यू में लाना चाहता हूं, तो वहां पे हाइफन पी आपके लिए यूजफुल है। उसके अलावा हाइफन आर में रैंडम मैक एड्रेस मिल जाएंगे, हाइफन एम के जरिए आप मैनुअल मैक एड्रेस सेट कर सकते हैं जो चाहे वैसा, जैसे हमने कुछ देर पहले करा था। और हाइफन एल के जरिए आप बहुत ही अच्छा डेटा देख सकते हैं, वो ये है कि आप सारे वेंडर्स और उनको क्या मैक एड्रेस दे रखा है वो देख सकते हैं। हमें पता है मैक एड्रेस के स्टार्टिंग के जो तीन पेयर्स होते हैं वो वेंडर के होते हैं, यानी उस मैन्युफैक्चरर के जिसने डिवाइस बनाया, जैसे एप्पल, गूगल, सैमसंग, याहू, कोई भी कंपनी हो, तो उनके जो स्टार्टिंग के तीन पेयर्स हैं वो उनको क्या दे रखे हैं वो हम हाइफन एल के जरिए देख सकते हैं। अगर इसे आप देखना चाहें एक बार तो हम यहाँ पे फिर से लिखेंगे Mac changer and hyphen L और एंटर प्रेस कर देंगे। हाइफन एल का मतलब है लिस्ट बताओ, तो आप देख सकते हो यहाँ पे सारे वेंडर्स और उनको अलॉट करे गए जो मैक एड्रेस के स्टार्टिंग के तीन पेज होते हैं वो यहाँ पे हमें बताए जा रहे हैं। अब चाहे वो हमारा सैमसंग हो, एप्पल हो, सिस्को हो या कोई भी कंपनी हो, चाहे ये देखो सैमसंग आपको विजिबल होगा, है ना, यहाँ पे नोकिया आपको विजिबल होगा, तो आप जो डिवाइस चाहें उसको बना सकते हैं। तो हम चाहेंगे कि हम अपने डिवाइस को एक बार नोकिया के डिवाइस में कन्वर्ट करके देखें, यानी जो भी हमारा मैक एड्रेस देखे उसे ये लगे कि हम एक नोकिया का डिवाइस यूज ले रहे हैं। तो हमने इसे कॉपी करा, देन उसके बाद डिस्प्ले को करते हैं हम क्लियर, और अब हम लिखेंगे मैक चेंजर। यूज लेने का तरीका बहुत ईजी है, मैक चेंजर लिखो और उसके अलावा आपके डिवाइस का नाम लिख दो, जैसे ई टी एच जीरो जिसका आप मैक एड्रेस चेंज करना चाहते हो, हाइफन एम लिख दिया मैनुअल के लिए, और इसके आगे मैंने स्टार्टिंग के तीन पेयर तो पेस्ट कर दिया, एंडिंग के तीन पेयर्स भी पेस्ट कर देता हूँ, जो कुछ भी रख सकते हैं। तो five four A five A five. And अब अगर हम एंटर प्रेस करते हैं तो सर हम यहाँ पे देख पा रहे हैं हमारे पास एक लेयर है परमानेंट मैक एड्रेस की जिसमें हमारा ओरिजिनल मैक एड्रेस लिखा हुआ दिखेगा, ठीक है। दूसरी लेयर है करंट मैक एड्रेस की जिसके अंदर सर हमारा जो लास्ट मैक एड्रेस था वो विजिबल है जो हमने मैन्युअली ऐड करा था।
और तीसरी जो हमारी लेयर है वो न्यू लेयर की है जो अभी अभी हमने ऐड करा है, जिसमें स्टार्टिंग के जो तीन पेयर है वो बता रहे हैं कि सर आप एक नोकिया का डिवाइस यूज ले रहे हैं। सेम कमांड को सर अगर हम फिर से रन करेंगे तो जो मैक एड्रेस हमारी न्यू लेयर में था वो करंट लेयर में ट्रांसफर हो जाएगा और नया वाला मैक एड्रेस न्यू लेयर में आ जाएगा। तो हमने फिर से एंटर प्रेस करो, आप देख सकते हैं कि अब हमारी न्यू लेयर में भी सेम एड्रेस है और हमारी करंट लेयर में भी सेम एड्रेस है। यानी अब अगर मैं कोई भी एक्टिविटी करता हूँ, किसी से भी कम्युनिकेशन करता हूँ, तो सबको मेरा नया मैक एड्रेस ही दिखेगा जो कि नोकिया डिवाइस का है। किसी को भी मेरा ओरिजिनल मैक एड्रेस विजिबल नहीं होगा क्योंकि परमानेंट लेयर तक केवल एक यूजर पहुंच सकता है, वो मैं खुद हूँ, यानी रूट यूजर। और अगर किसी यूजर के पास मेरे सिस्टम का कंट्रोल आ चुका है, उसने मेरे सिस्टम को कॉम्प्रोमाइज कर लिया है और वो परमानेंट लेयर देखने तक पहुंच चुका है, तो वहां पे फिर अनोनिमस रहने का सेंस ही नहीं बचता। यानी सिस्टम भी कॉम्प्रोमाइज हो चुका है तो उसका मैक एड्रेस चेंज करके हमें कोई फायदा नहीं होने वाला। लेकिन तब तक सबको हमारा न्यू या करंट लेयर ही विजिबल होगा जो हम चेंज कर चुके हैं। अब यहाँ भी एक प्रॉब्लम है स्टूडेंट्स, प्रॉब्लम क्या है इसको समझने की कोशिश करते हैं। तो हुआ ये कि सर हमने मैक एड्रेस तो चेंज कर दिया, लेकिन साथ साथ हमने ये भी पढ़ा था कि हमारे मैक एड्रेस का एक रूल है और वो ये है कि मैक एड्रेस हमेशा के लिए कभी चेंज नहीं होता। इसका मतलब कि सर आपके पास था पहले एक ओरिजिनल मैक एड्रेस, आपने क्या करा, चेंज करा उसको न्यू मैक एड्रेस में कर दिया, हमने करंट और न्यू दोनों लेयर्स में चेंज कर दिया, न्यू मैक एड्रेस ऐड कर दिया। लेकिन रूल ये कहता है मैक एड्रेस में होता असल में ये है कि जब सिस्टम रिबूट होता है, इसका मतलब रीस्टार्ट होता है, चाहे किसी भी तरीके से हो, चाहे बटन से हो, फोर्सफुली हो या आप मैन्युअली इसको रीस्टार्ट करें, किसी भी तरीके से आप रिबूट करें बेसिकली सिस्टम को, तो जब सिस्टम रीस्टार्ट हो रहा होता है यानी फिर से स्टार्ट हो रहा होता है, देन वहां पे वो ऑटोमेटिकली अपना ओरिजिनल मैक एड्रेस वापस लेकर आ जाता है। इसका मतलब सर हमने नया मैक एड्रेस चेंज करा और अगर किसी भी रीजन से मेरा वो डिवाइस या वो सिस्टम रिबूट हुआ यानी रीस्टार्ट हुआ तो वापस ओरिजिनल मैक एड्रेस आ जाता है। इसका मतलब सिस्टम रिबूट होते ही हमारा नया मैक एड्रेस चला गया। यानी लाइफ टाइम के लिए जितनी बार भी सिस्टम रीस्टार्ट होगा या वो डिवाइस रीस्टार्ट होगा, मुझे हर बार मैक एड्रेस फिर से ऐड करना पड़ेगा। तो आई थिंक कहीं ना कहीं ये रूल सही था कि मैक एड्रेस हमेशा के लिए चेंज नहीं हो सकता, एक बार तो चेंज हो गया। लेकिन हमने यहाँ पे सोचा कि क्यों ना अगर हम ऐसा करें कि हम बनाएं एक प्रोग्राम, एक ऐसा प्रोग्राम जो मैक एड्रेस चेंज करने का काम करता है, है ना। तो यहाँ पे मैक एड्रेस चेंज करने वाले प्रोग्राम को अगर हम सिस्टम के स्टार्ट होने वाली सर्विसेज के साथ रन कर दें, यानी सिस्टम के रिबूट पे इसको भी एग्जीक्यूट कराएं, तो कैसा हो? यानी ऐसा होगा कि सर आपने एक नया मैक एड्रेस रखा, आपका सिस्टम रीस्टार्ट हुआ, आपके पास ओरिजिनल मैक एड्रेस वापस आ गया, लेकिन बीच में आपने क्या करा, एक और प्रोग्राम रन कर दिया जो मैक चेंजर का था, यानी मैक चेंजिंग के लिए आपने एक प्रोग्राम रन करा जिसने वापस आपको न्यू मैक दे दिया, और जैसे ही सिस्टम स्टार्ट हुआ आपके सामने वापस आपका न्यू मैक एड्रेस आ चुका था।
इसका मतलब अब सिस्टम कितनी बार भी रिबूट हो वो अपने ओरिजिनल लेयर में जाएगा, ओरिजिनल मैक एड्रेस में कन्वर्ट होगा, लेकिन जैसे ही मेरा प्रोग्राम फिर से रन होगा, जो मैंने सिस्टम बूट पर रन करा दिया है यानी सिस्टम के रीस्टार्ट होने पर उसको भी एग्जीक्यूट करा दिया है, तो जितनी बार ओरिजिनल मैक एड्रेस आएगा वापस न्यू मैक एड्रेस आ जाएगा और हर एक को, हर यूजर को या पूरे लाइफ टाइम जितनी बार भी सिस्टम रीस्टार्ट हो सबको मेरा न्यू मैक एड्रेस ही विजिबल होगा। आई होप आप सभी को एक कंसेप्ट बहुत अच्छे से क्लियर हो गया होगा। अब हम इसी चीज को प्रैक्टिकल करके देखना चाहेंगे कि पहली बात ये प्रोग्राम कैसे बनाए, फिर इस प्रोग्राम को टेस्ट करेंगे कि रन हो रहा है कि नहीं हो रहा है, देन इसको हम सिस्टम की रिबूट सर्विसेज में ऐड कर देंगे। तो चलते हैं हमारी काली मशीन की तरफ और यहाँ पे हम लिखेंगे जी एडिट और एक फाइल बनाएंगे मैक चेंज करने के लिए। तो हमने यहाँ पे लिखा चेंज मैक डॉट एस एच, इस फाइल का एक्सटेंशन डॉट एस एच रख रहे हैं। मैंने एंटर प्रेस करा, एक बिल्कुल न्यू फाइल क्रिएट हमने यहाँ पे करी है। तो कोई बहुत ज्यादा हाई लेवल की प्रोग्रामिंग या कोडिंग हमें यहाँ नहीं करनी है, हमें बस अपने जो कमांड्स थे वो यहाँ पे एज इट इज पेस्ट करने हैं जो हम इससे रन करवाना चाहते हैं। यही शायद प्रोग्रामिंग की खास बात है, बिकॉज एक ऐसी प्रोग्रामिंग है जो हमारे टर्मिनल कमांड्स को रन करने में हमारी मदद करती है। तो हमने क्या करा, हमारा जो लास्ट कमांड था जो हमें रन करना था उसे कॉपी कर लिया, ठीक है। एंड यहाँ पे हमारी इस फाइल में फिर से हम एंटर हुए और इस फाइल में उस कमांड को एज इट इज मैंने पेस्ट कर दिया। एक बार पेस्ट किया, दो बार पेस्ट किया, तीन बार पेस्ट किया। तीन बार पेस्ट करने का मतलब ये है कि ये कमांड जो है ये तीन बार एग्जीक्यूट होगा। पहली बार में न्यू लेयर में पहुंच जाएगा, दूसरे में करंट लेयर में पहुंच जाएगा, और फिर भी क्रॉस वेरिफिकेशन के लिए मैं कह रहा हूँ प्रॉपर हमें कंफर्म हो जाए कि कहीं कोई गैप ना आ गया हो, कोई इशू ना हो गया हो, तो मैंने तीन बार रन कर दिया अपनी सिक्योरिटी के लिए ताकि मैं कंफर्म हो जाऊं कि न्यू लेयर और करंट लेयर में मैक एड्रेस हंड्रेड परसेंट और सक्सेसफुल चेंज हो चुका है। मैंने इस फाइल को सेव करा और क्लोज करा। अब हमें पता है कि सर अगर हम एल एस हाइफन एल लिखकर इस देखें तो हम ये देख सकते हैं कि हमारी जो मैक चेंजर वाली फाइल है या चेंज मैक एड्रेस वाली फाइल है, ये रही change mac address dot S H वाली फाइल। ये एक ऐसी फाइल है जो लिनक्स ने अभी भी बनाई है और लिनक्स किसी भी फाइल को बाय डिफॉल्ट एग्जीक्यूटेबल परमिशन नहीं देता, तो यहाँ इसके पास केवल रीड और राइट की परमिशन है। अब हम ये चाहेंगे कि इसके पास एग्जीक्यूटेबल परमिशन आ जाए, जिसके लिए हम कमांड यूज लेंगे C H M O D plus X and then change mac dot S H file का नाम, एंटर प्रेस करा। अगर फिर से एल एस हाइफन एल लिखेंगे तो हम देख सकते हैं कि इस बार हमारी चेंज मैक डॉट एस एच के पास रीड, राइट और एग्जीक्यूट तीनों परमिशंस अवेलेबल है। अब हम इस फाइल को रन कर सकते हैं। तो पहले रन करके देखेंगे सही से काम कर रही है या नहीं, उसके बाद इसको हम उन सर्विसेज में ऐड करेंगे कि सिस्टम के रिबूट होते ये भी रन हो जाए। तो हम डिस्प्ले को क्लियर करते हैं और यहाँ पे लिखते हैं dot slash change mac dot S H, file का नाम लिखा, एंटर प्रेस करा। आप देख सकते हो यहाँ पे इसने पहली बार कमांड को एग्जीक्यूट करा सक्सेसफुली, दूसरी बार कमांड को एग्जीक्यूट करा एंड तीसरी बार कमांड को एग्जीक्यूट करा। यानी ये अपना काम बहुत अच्छे से कर रही है, ये फाइल बिल्कुल से अपना वर्क कर रही है। इस फाइल की लोकेशन देख लेते हैं, तो इसकी लोकेशन है होम काली और फाइल का नाम है चेंज मैक डॉट एस एच, जिसको मैं कॉपी कर लेता हूँ।
अब हम क्या करेंगे सर, तो इसको हम चाहते हैं कि सिस्टम रिबूट सर्विसेज पे रन हो जाए। सबसे पहला कमांड हम लिखेंगे इसके लिए क्रॉन टैब हाइफन ई यानी एडिटिंग। क्रॉन टैब वो टूल है जिसको मैं गाइड कर सकता हूँ कि सिस्टम के रिबूट होती सबसे पहले क्या रन करना है, है ना, या कब क्या टास्क परफॉर्म करना है। तो जब आप पहली बार इस फाइल को ओपन करेंगे तो आपको ये फाइल कुछ ऐसी विजिबल होगी। ये फाइल नैनो एडिटर के जरिए ओपन हुई है, जिसका मतलब है यहाँ पे हमारे कर्सर्स वर्क नहीं करेंगे, हमें थोड़ा बहुत काम कमांड लाइन के जरिए करना होगा। मैं एंटर प्रेस करूंगा, न्यू लाइन मिल गई, अपर एरो के जरिए मैं फ्रेश लाइन में गया और यहाँ पे मैंने लिखा at the rate reboot slash home slash Kali and then change mac dot S H. So यहाँ पे हमने क्या करा है, हमने बोला कि सिस्टम के रीस्टार्ट होते ही एक फाइल को रन करना है और उस फाइल का लोकेशन दे दिया कि होम फोल्डर में काली फोल्डर में चेंज मैक डॉट एस एच नाम की फाइल है, इसको आपको एग्जीक्यूट यानी रन करना है। कंट्रोल एस के जरिए मैं सेव करूंगा, रोड 24 लाइंस लिखा हुआ रहा है यानी सेव हो चुका है। कंट्रोल एक्स के जरिए एग्जिट कर दूंगा। ये कमांड रन करते ही हमें एक दो कमांड्स और रन करने हैं सर्विस को एक डिफॉल्ट सर्विस बनाने के लिए, ताकि हर बार सिस्टम के रिबूट होते ही क्रॉन टैब स्टार्ट हो जाए और वो अपना काम करना चालू कर दे। तो हम पहला कमांड लिखेंगे सर्विस क्रॉन स्टार्ट, दूसरा कमांड लिखेंगे सिस्टम सीटीएल स्टार्ट क्रॉन, तीसरा कमांड लिखेंगे update RC dot D cron defaults and finally अब जो लास्ट कमांड हम यहाँ पे लिखेंगे वो है रिबूट, यानी हम सिस्टम को रीस्टार्ट करेंगे ये देखने के लिए कि क्या हमारा क्रॉन हमारा मैक एड्रेस चेंज कर रहा है कि नहीं कर रहा है। तो अगर सर सिस्टम को रिबूट करने के बाद यानी रीस्टार्ट करने के बाद हमारे पास ओरिजिनल मैक एड्रेस ही दिखा हमें, इसका मतलब फाइल वर्क नहीं कर रही, हमसे कहीं कोई गलती हुई है। ध्यान रखना है पूरा प्रोसेस मैंने रूट परमिशन में करा है, तो आप लोग भी जब इस ऑपरेशन को परफॉर्म करें तो रूट परमिशन में ही परफॉर्म करें। अब हमें देखना है कि ये काम कर रहा है कि नहीं, अगर नहीं करेगा यानी कहीं ना कहीं कोई मिस्टेक तो होगी, हम उसे सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। यूजर नेम लिख दिया काली, पासवर्ड लिख दिया काली, लॉगिन कर दिया और अब हम चलते हैं हमारे टर्मिनल में और I F config command को रन करके देखते हैं। तो यहाँ हम हमारे टर्मिनल में पहुंच चुके हैं, हमने इसे जूम करा और सीधा ही I F config लिख दिया। तो आप देख सकते हैं हमारा जो मैक एड्रेस है वो ए फाइव ए फाइव है, बिल्कुल वही मैक एड्रेस है जो हमने चेंज करने की कोशिश करी थी, यानी नोकिया का डिवाइस जिसका मैक एड्रेस एंडिंग जो है वो ए फाइव ए फाइव है। स्टूडेंट्स, बीइंग अनोनिमस के हमारे इस प्रोसेस में आज हम देखने वाले हैं कि आईपी एड्रेस के जरिए हम अनोनिमस कैसे रह सकते हैं। और इसी आईपी एड्रेस के जरिए अनोनिमस रहने में हमारे पास नॉर्मली दो टर्म्स आती है और एक कंफ्यूजन भी आता है कि सर वीपीएन या प्रॉक्सी दोनों में से बेस्ट कौन है अनोनिमस रहने के लिए, या फिर अच्छे लेवल पर अनोनिमस रहने के लिए दोनों में से बेस्ट किसे माना जाए।
सो बिना देरी करते हुए स्टार्ट करते हैं स्टूडेंट। सबसे पहले समझते हैं वीपीएन के बारे में। वीपीएन का full form students virtual private network होता है और जैसा कि इसका नाम है, मैं यहाँ पे होता यह है कि आपको एक प्राइवेट नेटवर्क प्रोवाइड कर दिया जाता है, यानी एक सिस्टम प्रोवाइड कर दिया जाता है जो एक मीडिएटर का वर्क करेगा। इसका मतलब कि सर ये एक नॉर्मल यूजर है, उसने अपने सिस्टम में वीपीएन सर्विस को स्टार्ट करा। जब वीपीएन सर्विस को स्टार्ट करा तो उस सिस्टम को एक नया सिस्टम अलॉट हो चुका है, एक वीपीएन सिस्टम अलॉट हो चुका है। और इसमें खास बात यह है कि सर ये जो सिस्टम है इसके पास एक पब्लिक आईपी एड्रेस है, एग्जांपल के तौर पे one dot one dot one dot one, and इसका एक पोर्ट ओपन है, मान लेते हैं पोर्ट नंबर 81। तो यहाँ पे हमारे सिस्टम ए ने यानी यूजर ने अपने वीपीएन सिस्टम से कनेक्ट कर लिया है उसकी पोर्ट नंबर 81 पे। अब अगर ये यूजर अपने ब्राउजर में जाके कहता है कि इसे फेसबुक एक्सेस करना है, तो उस केस में ये पैकेट सीधा जाएगा हमारे वीपीएन सिस्टम के पास, एंड then ये वीपीएन सिस्टम जो फेसबुक का सर्वर होगा उस फेसबुक सर्वर को ये पैकेट सेंड करेगा। फेसबुक का सर्वर इस पैकेट को रीड करेगा, देखेगा सारी रिक्वेस्ट जो है वो एक जेन्युइन रिक्वेस्ट है, तो वो उसका रिप्लाई देगा, लेकिन किसको देगा? या फिर सवाल यह है कि फेसबुक के सर्वर को किसका आईपी एड्रेस दिखा होगा, ये पैकेट जो है ये किस आईपी एड्रेस से आता हुआ दिखा होगा। तो सर फेसबुक को दिखेगा कि पैकेट आया है one dot one dot one IP से, है ना, one dot one dot one dot one IP से। तो यहाँ पे फेसबुक ने रिप्लाई करा उसी सिस्टम को जहां से उसके पास रिक्वेस्ट आई थी, और इस वीपीएन सिस्टम ने उस रिक्वेस्ट को फॉरवर्ड कर दिया हमारे यूजर के पास, एक बेसिक सिस्टम के पास या फिर क्लाइंट के पास। तो अब इस पूरे प्रोसेस में ये वीपीएन सिस्टम हमारे लिए एक मीडिएटर बन गया जो हमारे हर एक पैकेट को इंटरनेट तक भेजेगा और वहां से आए हुए हर एक रिस्पॉन्स को या आप कह सकते हो रिप्लाई को हमें लाकर शेयर कर देगा। और जितने भी यूजर्स हम कम्युनिकेट करेंगे इस वीपीएन की मदद से, सभी यूजर्स के पास जो आईपी एड्रेस जाएगा वो इस वीपीएन का आईपी एड्रेस जाएगा। अब एक बार इसको टेस्ट करके देखते हैं क्या ये इसी तरीके से वर्क कर रहा है या नहीं। देन हम देखेंगे कि इसके अंदर लूपहोल्स क्या है, कमियां क्या है, तभी हमें पता पड़ेगा कि वीपीएन बेस्ट ऑप्शन है या नहीं अनोनिमस रहने के लिए, या सिक्योर ऑप्शन है या नहीं अनोनिमस रहने के लिए। तो हम चलते हैं हमारे ब्राउजर पे एंड यहाँ पे स्टूडेंट्स हम लिखेंगे व्हाट्स माय आईपी। जब मैं कमांड लिख के एंटर प्रेस करूंगा तो ये मुझे मेरी करंट आईपी शो करेगा, है ना, जो कि मेरी रियल आईपी एड्रेस है और मैं नहीं चाहता ये रियल आईपी एड्रेस कहीं भी जाए। अब हम वीपीएन कैसे यूज ले सकते हैं? वीपीएन यूज लेने के बहुत सारे तरीके हैं। मैं अपने सिस्टम में टूल भी डाउनलोड कर सकता था, यानी एक सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करके उसके जरिए भी वीपीएन जो है यूज ले सकता था, वीपीएन सर्विसेज यूज ले सकता था। एंड साथ ही साथ ब्राउजर के टूल्स भी इंस्टॉल कर सकते हैं जिन्हें हम एक्सटेंशंस कहते हैं। तो फिलहाल हम यहाँ पे लिखेंगे वेब स्टोर और हमारी वेब स्टोर यानी ब्राउजर की प्ले स्टोर पर जाकर हम वहां से एक एक्सटेंशन डाउनलोड कर लेंगे जो वीपीएन चेंज करने में हमारी मदद करेगा। ऐसे बहुत सारे एक्सटेंशन स्टूडेंट्स हमें देखने को मिल सकते हैं। तो फिलहाल मैंने यहाँ पे लिखा वीपीएन या फिर हमने लिख दिया free VPN and enter press करा। तो हमारे पास काफ़ी सारे सर्विसेज या एक्सटेंशन आप कह सकते हो यहाँ पे शो हो रही है, जिनमें से एक मैं ऑलरेडी यूज ले रहा हूँ जिसका वर्क मुझे अच्छा लगता है, ठीक है। तो ये है फ्री वीपीएन फॉर क्रोम, हमने इस पर क्लिक करा और यहाँ पे ऐड टू क्रोम का बटन आएगा जो फिलहाल मेरे विजिबल नहीं है बिकॉज ऑलरेडी ये एक्सटेंशन मेरे पास है, बट आप लोगों के ऐड टू क्रोम का ऑप्शन आएगा, आप उस पर क्लिक करेंगे एंड ये एक्सटेंशन यहाँ पे इस पजल सिंबल में हमारे पास ऐड हो जाएगा।
आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारे पास फ्री वीपीएन फॉर क्रोम का ऑप्शन विजिबल है। एंड अब हम क्या करेंगे, अब हम जाएंगे हमारे पहले टैब पे जो हमें एक आईपी एड्रेस दिखा रहा था, जो मेरा करंट आईपी एड्रेस है। मैं नहीं चाहता ऑब्वियसली आईपी एड्रेस किसी को भी दिखे, तो हम एक्सटेंशन पे क्लिक करेंगे, फ्री वीपीएन पे क्लिक करेंगे और अब मैं इसे स्टार्ट कर रहा हूँ। आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे फिलहाल पेरिस का सर्वर सेलेक्ट कर रखा है, वीपीएन को बोल रखा है कि आप मुझे पेरिस का कोई भी एक वीपीएन सिस्टम अलॉट कर दो जो आपके पास अवेलेबल है। फिलहाल स्टार्ट हो चुका है, तो हमें इस पेज को रीलोड करना है और देखते हैं क्या हमारा आईपी एड्रेस चेंज हुआ या नहीं। तो आप देख सकते हैं स्टूडेंट्स यहाँ पे हमारा जो आईपी है वो चेंज हो चुका है। पेरिस का हमें आईपी एड्रेस शो कर रहा है जो कि बिल्कुल ही डिफरेंट है मेरे पुराने आईपी एड्रेस से। अब मैं कोई भी एक्टिविटी करूं तो हर एक यूजर को यही आईपी एड्रेस विजिबल होगा। सो आप सभी को इस वीपीएन की वर्किंग तो दिख गई। सो आई होप स्टूडेंट्स आप सभी को इसकी वर्किंग तो समझ आ गई। अब हमें ये देखना है कि क्या ये एक सिक्योर ऑप्शन है या नहीं, या इसमें क्या क्या लूपहोल्स और कमियां हैं। तो स्टूडेंट्स यहाँ पे जैसा हम देख पा रहे हैं, मुझे यहाँ पे तीन बड़ी कमियां दिख रही हैं। सबसे पहली कमी जो है इस वीपीएन के लिए वो ये है कि सर हमारे पास एक लंबे समय तक केवल एक ही वीपीएन सिस्टम हमें अलॉट करा गया है। इसका मतलब अगर ये यूजर, यूजर ए कोई भी एक्टिविटी कर रहा है और लंबे समय तक इसके पास यही सिस्टम है, मान लेते हैं ये एक सिक्योरिटी एक्सपर्ट है जो एक हैकर को पकड़ने की कोशिश कर रहा है वीपीएन के जरिए, तो जब ये इस वीपीएन सिस्टम के जरिए कंटिन्यूअसली हैकर को पैकेज भेजेगा ताकि उसकी डिटेल कलेक्ट कर सके, उसको हैक कर सके, तो इस हैकर को एटलीस्ट ये आईपी एड्रेस तो दिखेगा कि इस आईपी से इस पर अटैक होने की कोशिश हो रही है, ये बात तो हैकर को पता पड़ जाएगी। और अगर सर हैकर ने यहाँ पे रिवर्स हैकिंग परफॉर्म कर दी हमारे इस सिस्टम पे, तो एक टाइम पीरियड के गैप के बाद तो ये सिस्टम कॉम्प्रोमाइज हो जाएगा। और अगर ये सिस्टम कॉम्प्रोमाइज हो गया सर, तो इससे जुड़ा हुआ सिस्टम यानी हमारी डिटेल भी लीक हो जाएगी, सिक्योरिटी एक्सपर्ट की डिटेल भी लीक हो जाएगी। सो इस केस में हमें एक बहुत बड़ा लूपहोल दिखा कि सर आपके पास लंबे समय तक केवल एक ही मीडिएटर है, एक ही सिस्टम दे रखा है जो आपकी सारी एक्टिविटीज परफॉर्म कर रहा है। अगर कोई भी यूजर उस सिस्टम तक पहुंच जाता है, कोई अटैकर उस सिस्टम तक पहुंच जाता है, तो आप तक पहुंचना डिफिकल्ट बिल्कुल नहीं रहेगा। तो ये एक बड़ा लूपहोल हमें लग रहा है कि लंबे समय तक हमारे पास एक ही वीपीएन सिस्टम या एक ही मीडिएटर हमें अलॉट कर रखा है। देन सेकंड पॉइंट जो यहाँ पे है वो ये है कि सर हर एक वीपीएन डिवाइस में यानी सिस्टम में एक लूपहोल होने की, एक कमी होने की, एक वल्नरेबिलिटी होने के चांसेस रहते हैं, जिसका नाम है डीएनएस लीक। अब ये डीएनएस लीक क्या है? तो सर डीएनएस लीक एक वल्नरेबिलिटी है जिसका कहना यह है कि आपका जो वीपीएन सिस्टम है उस पर कुछ स्कैन्स रन करने की वजह से हो सकता है कि वो अपने साथी वीपीएन सिस्टम्स का या अपने सर्वर वीपीएन सिस्टम का या फिर अपने क्लाइंट का जो आईपी एड्रेस है वो लीक कर दे। यानी आपको वीपीएन ने एक आईपी अलॉट करा जो कि था 1.1.1.1 एग्जांपल के तौर पे। अब अगर आप यहाँ पे स्कैनिंग करते हैं और ये आपको कोई भी दूसरा आईपी शो कर रहा है उस स्कैन में,
एक डिटेल्ड स्कैन में जिसको हम डीएनएस लीक टेस्ट कहते हैं, अगर वहाँ पे ये कोई भी दूसरा आईपी एड्रेस आपके लीक कर रहा है, कोई भी दूसरा आईपी एड्रेस आपको शो कर रहा है, तो उसको हम सिक्योर नहीं मानेंगे। हो सकता है वो इसके एडमिन का आईपी हो जिसके जरिए हम तक पहुंचना डिफिकल्ट ना रहे, हो सकता है वो हमारा ही आईपी लीक कर दे, दोनों ही केसेस पॉसिबल है डीएनएस लीक की वजह से। सो ऑब्वियसली हम नहीं चाहेंगे कि यहाँ पे डीएनएस लीक पॉसिबल हो, बट अक्सर किसी भी सिस्टम में, किसी वीपीएन सिस्टम में, मैं सर्विस का नहीं कह रहा, चाहे वो नॉट वीपीएन या किसी भी वीपीएन की सर्विस हो, उनके द्वारा दिए गए किसी भी वीपीएन सिस्टम में ये कमी होने के चांसेस हो सकते हैं। तो हम क्या करेंगे, एक टेस्ट करके देखेंगे क्या हमें जो फिलहाल वीपीएन अलॉटेड है वहां पे डीएनएस लीक की कमी तो नहीं है। तो हम फिर से जाएंगे हमारे ब्राउजर में एंड यहाँ हम लिखेंगे डीएनएस लीक टेस्ट और एंटर प्रेस करेंगे। हमारे पास जो सबसे पहली वेबसाइट है आप देख सकते हैं DNS leak test dot com, हम उस पर क्लिक करेंगे और वो हमारा बाय डिफॉल्ट आईपी जो अभी हमारे वीपीएन के जरिए हमें अलॉटेड है वो ग्रैब कर लेगा। एंड then हम वहाँ पे दो तरीके के टेस्ट रन करेंगे। पहला टेस्ट जो है वो एक स्टैंडर्ड टेस्ट है, एक नॉर्मल टेस्ट है जिससे हमें एक ओवरऑल आइडिया लग जाएगा। और अगर हम चाहें तो एक एक्सटेंडेड टेस्ट यानी एक बड़ा टेस्ट भी रन कर सकते हैं ताकि हमें हंड्रेड परसेंट अश्योरिटी मिल जाए कि ये जो आईपी मुझे करंटली अलॉटेड है क्या इसमें डीएनएस लीक की कमी है या नहीं। तो हमने कहा स्टैंडर्ड टेस्ट पर क्लिक करके देखते हैं। सो आप देख सकते हैं स्टूडेंट्स, यहाँ पे इसने कोई भी दूसरा जो आईपी है या दूसरा कोई डोमेन है वो लीक नहीं करा है, लेकिन इसने अपना जो सर्वर का डोमेन था वो लीक कर दिया है, जिसके जरिए हम सर्वर तक पहुंच सकते हैं और वहां से इंफॉर्मेशन ले सकते हैं। हालांकि इतना डिफिकल्ट नहीं है, ये ऐसे भी पॉसिबल हो पाता, बट अच्छी बात यह है कि इसने कोई भी दूसरा आईपी डोमेन लीक नहीं करा। अब हम चाहेंगे कि इसको और अच्छे से कंफर्म करने के लिए एक एक्सटेंडेड टेस्ट यानी एक बड़ा टेस्ट रन कर दे ताकि हमें हंड्रेड परसेंट अश्योरिटी हो जाए कि यहाँ पे किसी भी तरीके से दूसरा आईपी एड्रेस लीक नहीं हो रहा। इसका आउटपुट आने में थोड़ा टाइम लगेगा, तब तक हम वेट करेंगे। सो स्टूडेंट्स, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमारा एक्सटेंडेड टेस्ट का आउटपुट आ चुका है और इसने किसी भी आईपी एड्रेस को लीक नहीं करा है। बट इसका मतलब ये नहीं है कि वीपीएन सर्विस के जरिए में जो भी सिस्टम्स मिलते हैं वो सब सिक्योर होते हैं। हमें हर एक सिस्टम को एक बार टेस्ट करना पड़ता है कि वहाँ पे डीएनएस लीक टेस्ट की वल्नरेबिलिटी, डीएनएस लीक की वल्नरेबिलिटी ना हो। आई होप स्टूडेंट्स ये दो पॉइंटर्स तो आपको क्लियर हो गए होंगे। अब बात आती है तीसरा लूप होल पॉइंट क्या है या मुझे तीसरा ऐसा सिक्योरिटी इशू क्या लगता है, वो ये है स्टूडेंट्स कि रिसेंटली हमारे गवर्नमेंट ने जितने भी वीपीएन सर्विस प्रोवाइडर्स हैं उन्हें बाउंड कर दिया है कि आपके जो भी यूजर्स है, अगर हमें किसी यूजर की इन्फॉर्मेशन की जरूरत पड़ती है, उनके लॉग्स डेटा जो उन्होंने एक्टिविटीज जो परफॉर्म करी है उसके लॉग्स की जरूरत पड़ती है, तो आपको वो इन्फॉर्मेशन वो लॉग्स हमें प्रोवाइड करने पड़ेंगे। और नो डाउट काफ़ी सारी वीपीएन सर्विसेज के लिए एग्री हो गई है, तभी वो अपनी सर्विसेज को यहाँ पे यूज़ ले पाएगी इंडिया में। सो स्टूडेंट्स देखा जाए तो अगेन प्राइवेसी फैक्टर के हिसाब से हम वीपीएन को एक सेफ ऑप्शन नहीं मानेंगे बिकॉज हमारी जो डेटा है वो उतना भी ज़्यादा प्राइवेट नहीं रहा। आई होप आप सभी को वीपीएन का पार्ट क्लियर हो गया होगा। वीपीएन में होने वाले लूपहोल समझ आ गए होंगे, जिससे हमें एक पार्ट क्लियर हुआ। किसी भी लॉन्ग टर्म एक्टिविटी या बड़े एक्टिविटी किसी क्रिमिनल को पकड़ने के लिए भी एक लंबे अटैक के लिए हम वीपीएन पे ट्रस्ट नहीं कर सकते। सो देन हमारे पास आता है प्रॉक्सी नाम का ऑप्शन। अब ये प्रॉक्सी नाम का ऑप्शन क्या और किस तरीके से वर्क कर रहा है इसको हम बहुत अच्छे से यहाँ पे समझते हैं।
हो सकता है प्रॉक्सी जो वीपीएन के लूपहोल्स थे उनको हटा दे। पहला पार्ट ये है, प्रॉक्सी को यूज लेने के दो तरीके हैं, एक तरीका है मैनुअल एंड एक तरीका है ऑटोमेशन। लेकिन सर जब हम मैनुअल तरीके को अप्लाई करते हैं तो ये वर्क कैसे करता है या प्रॉक्सी वर्क कैसे करता है, जो प्रॉक्सी सिस्टम्स को यूज लेना चाहता है। तो प्रॉक्सी में क्या होता है सर, प्रॉक्सी में एक लिस्ट होती है जिसको हम प्रॉक्सी लिस्ट कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे सर हम बनाते हैं एक प्रॉक्सी लिस्ट। प्रॉक्सी लिस्ट का मतलब है कि एक आपके पास लिस्ट होगी जिसमें कई सारे आईपी एड्रेसेस और उनके ओपन पोर्ट्स होंगे और हो सकता है उनके यूजर नेम और पासवर्ड भी हो अगर उस पर्टिकुलर पोर्ट पे पासवर्ड लगा रखे हैं उस केस में। अदरवाइज आप क्या करेंगे, आईपीओ पोर्ट की ओपन आईपीओ पोर्ट्स की एक लिस्ट बना लेंगे, वो सिस्टम जो आपके लिए एज अ प्रॉक्सी वर्क करने को रेडी है। तो आप जैसे ही यहाँ पे लिस्ट बनाएंगे आप अपना वर्क स्टार्ट कर सकते हैं। इसका मतलब आप अपने सिस्टम को इस प्रॉक्सी लिस्ट से जोड़ देंगे या आपके सिस्टम के अंदर ये प्रॉक्सी लिस्ट कॉन्फ़िगर करेंगे। अब अगर मैं कहता हूँ मुझे फेसबुक एक्सेस करना है तो मेरे सिस्टम के कुछ पैकेज, हो सकता है इसका जो पहला आईपी था मान लेते हैं 1.4, उसके जरिए जा रहे हैं, कुछ देर बाद वो चेंज हो जाएंगे, दूसरे आईपी से जाने लग जाएंगे, कुछ देर बाद वो तीसरी से, देन फोर्थ से। तो हमारे वीपीएन में जो एक लूपहोल था कि लंबे समय तक आपको एक ही सिस्टम अलॉट कराया गया है, वो यहाँ पे नहीं है। यहाँ पे हमारे पास एक रेंज ऑफ सिस्टम्स है, जित-, जितनी बड़ी लिस्ट आप बनाएंगे उतने ज्यादा सिस्टम्स आपके पास अवेलेबल होंगे और अब एक ही सिस्टम आपके पैकेट्स लेकर नहीं जाएगा इंटरनेट तक। कुछ देर तक हो सकता है सिस्टम 1 ले जाए, देन सिस्टम 2 की बारी आ जाए, देन सिस्टम 4 की बारी आ जाए। तो इस तरीके से आपकी आईपी जो है वो स्विच होती जाएगी, यानी आप जिस भी यूजर से बातचीत कर रहे हैं उसके पास ये पैकेट्स अलग-अलग आईपी एड्रेसेस से जाते रहेंगे, हर एक टाइम पीरियड के गैप से डायनेमिकली आईपी चेंज होती रहेगी। तो पहले लूप होल से जो वीपीएन का पहला कमी था लंबे समय तक एक सिस्टम अलॉट करना, वो यहाँ पे रिजॉल्व हो जाता है, वो यहाँ पे सेफ हो जाता है। बट सर यहाँ पे एक इशू हमें फेस करने को मिलता है कि ये जो प्रॉक्सी लिस्ट का मैनुअल तरीका है, मैनुअल तरीके में हमें ये प्रॉक्सी यानी आईपी और पोर्ट्स को ढूंढ के लाने पड़ते हैं, जो कि एक सही ऑप्शन नहीं रहता। बिकॉज हम क्या करते हैं सर, हम फ्री वेबसाइट पे जाते हैं, जैसे एग्जांपल के तौर पे हम क्या करेंगे सर, हम ब्राउजर पे जाएंगे और सर्च करेंगे प्रॉक्सी लिस्ट और एंटर प्रेस करेंगे। तो अब मेरे पास कुछ वेबसाइट आएगी जो कहेगी कि मैं आपको आईपी और पोर्ट्स और प्रोटोकॉल्स बता रहा हूँ ताकि आप अपने प्रॉक्सीज को यूज ले सकें, है ना। हमने स्क्रॉल डाउन करा, आप देख सकते हैं हमारे पास यहाँ पे कुछ आईपी और पोर्ट्स आ चुके हैं। हालांकि यहाँ प्रोटोकॉल मेंशन नहीं करे गए, आई थिंक दूसरी वेबसाइट में प्रोटोकॉल्स भी बता दिए जाए। बट ऑल द स्टूडेंट्स, ये जो सोर्सेज हैं ये ओपन सोर्स है, यानी ये सबके लिए विजिबल है, हर कोई इन आईपीज को, इन पोर्ट्स को देख सकता है। और अगर कोई पहले से ही इन आईपीज पे एज अ अटैकर या as a listener, as a monitor या स्नाइपर बन के बैठा है, तो उस केस में वो हमारे लिए काफ़ी ज़्यादा हार्मफुल हो सकता है। हमारे सिस्टम पे रिवर्स हैकिंग भी हो सकती है और हमारी इन्फॉर्मेशन, हमारा डेटा, हमारी प्राइवेसी भी शायद सेफ ना रहे। तो ये एक ऑप्शन जो है मैनुअल प्रॉक्सी कॉन्फ़िगरेशन का, हम इसको बहुत ज़्यादा बेस्ट नहीं मान पाते बिकॉज इसके अंदर हमारे लिए इतने सारे आईपी एड्रेसेस और पोर्ट लाकर उनमें से फिल्टर करके या फिर बेस्ट क्वालिटी के आईपीज निकालना इतना ज़्यादा फिजिबल नहीं हो पाता या हम इतना एफर्ट्स नहीं डाल पाते। तो अब इसी काम को बहुत ही परफेक्ट लेवल पे करने के लिए हमने सोचा क्यों ना ऑटोमेशन प्रोसेस का यूज लिया जाए।
अब हम कहाँ कहाँ सोर्सेज पे जाकर एक एक आईपी पोर्ट लेकर आएंगे और उनमें भी हम अश्योर नहीं कर पाएंगे कि कौन सा कितना सेफ, तो क्यों ना हम ऑटोमेशन प्रोसेस को यूज लें यहाँ पे जो शायद हमें इस चीज की अश्योरिटी दे। बिकॉज स्टूडेंट जब हम बात करते हैं ऑटोमेशन प्रोसेस की, तो प्रॉक्सी के अंदर ऑटोमेशन प्रोसेस का नाम आते ही एक बहुत ही फेमस और एक बहुत ही अच्छी सर्विस का नाम आ जाता है, एक प्रोजेक्ट का नाम आ जाता है जो कि है टॉर प्रोजेक्ट। टॉर प्रोजेक्ट क्या है सर? टॉर एक ऐसा प्रोजेक्ट है जो केवल और केवल कंप्लीट अनोनिमस रहने के लिए बनाया गया प्रोजेक्ट है। इसका पूरा फोकस रहता है बेस्ट लेवल पे अनोनिमस कैसे रहा जाए। अगर आप टॉर के बारे में बात करें तो टॉर का खुद का ऑपरेटिंग सिस्टम है जिसका नाम है टेल्स। एक ऐसा ऑपरेटिंग सिस्टम जो केवल और केवल अनोनिमस रहने के लिए बनाया गया है। ऐसे ही इसका खुद का ब्राउजर भी है जिसके जरिए आप लोग डार्क वेब जैसी चीजों को एक्सेस कर पाते हैं, जिसका नाम है टॉर ब्राउजर। और इसके कुछ टूल्स भी है जिसका नाम टॉर या एक्स वाई जेड कुछ एक्स्ट्रा टूल्स हैं जो हमें अच्छे लेवल पे अनोनिमस रहने में हेल्प करते हैं। तो हमने सोचा क्यों ना एक ऐसा प्रोजेक्ट जिसका पूरा मोटिव, पूरा फोकस ही अनोनिमस रहने पर है, जो अपनी सर्विसेज को दिन ब दिन बेस्ट करता जा रहा है अनोनिमस रहने के लिए, हम उसी की उन सर्विसेज को यूज लेके खुद को अनोनिमस रखें। तो यहाँ पे बात आ जाती है कि टॉर के जरिए अनोनिमस रहने में हमें क्या-क्या प्रॉफिट्स है। इससे पहले कि हम उन सारे प्रॉफिट्स को देखिए, एक बार टॉर के जरिए अनोनिमस रहने के प्रोसेस को प्रैक्टिकल देख लेते हैं। हम चाहें तो हमारी विंडोज मशीन को भी यूज ले सकते हैं, हम चाहें तो लिनक्स मशीन को भी यूज ले सकते हैं, हमें बस वहाँ पे टॉर ब्राउजर को यूज लेने की जरूरत है, यानी डाउनलोड करने की जरूरत है। तो फिलहाल आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे टॉर ब्राउजर को डाउनलोड करके इंस्टॉल कर रखा है। हम इसे ओपन करेंगे और देखते हैं हमें किस लेवल की सिक्योरिटी प्रोवाइड करता है। और अगर ये क्वेश्चन है कि सर हम टॉर ब्राउजर कहाँ से डाउनलोड या इंस्टॉल कर सकते हैं, तो बहुत इजी प्रोसेस है। हम अपने ब्राउजर पे जाएंगे और वहाँ पे जाके लिख देंगे टॉर ब्राउजर, और जैसे आप एंटर प्रेस करेंगे यहाँ पे डाउनलोड टॉर ब्राउजर का ऑप्शन आ चुका है टॉर प्रोजेक्ट की वेबसाइट में। और जब हम यहाँ जाएंगे सर तो हमारे पास ये रहा डाउनलोड टॉर ब्राउजर का ऑप्शन। हम किसी भी ऑपरेटिंग सिस्टम के लिए, चाहे एंड्रॉयड हो, चाहे लिनक्स हो, चाहे मैक हो, चाहे विंडोज हो, किसी के लिए भी टॉर को डाउनलोड कर सकते हैं और फिर इंस्टॉल कर लेंगे। अब इसको यूज लेके देखते हैं सर, तो यहाँ पे ऑलवेज कनेक्ट ऑटोमेटिकली ऑप्शन को मैंने टिक कर दिया है और कनेक्ट बटन पर क्लिक कर रहा हूँ ताकि अपने सर्किट से कनेक्ट कर सके। इसके जरिए आपको बहुत डिटेल में समझ आ जाएगा कि क्यों टॉर के नेटवर्क को, टॉर के इस प्रॉक्सी नेटवर्क को ऑनियन लेयर्स कहा जाता है या मल्टीपल लेयर्स की सिक्योरिटी कहा जाता है, ये किस तरीके से वर्क कर रहा है। तो आई थिंक हमारा सर्किट जल्द ही क्रिएट हो जाएगा और उसके बाद हम किसी भी वेबसाइट को विजिट करेंगे और देखेंगे काम कैसे कर रहा है। अब किस वेबसाइट को विजिट करा जाए तो हमने कहा WsCube Tech पे ही चलते हैं। तो हमने यहाँ पे लिखा WsCube tech dot com और एंटर प्रेस कर दिया। अब सर टॉर स्लो क्यों चलता है, इसके पीछे का रीजन भी आप सभी को बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएगा यहाँ पे। फिलहाल आप देख सकते हैं WsCube tech dot com की वेबसाइट ओपन हो रही है एंड इसको ओपन होने में एक बेसिक टाइम जो है या उससे ज़्यादा टाइम जो है वो लग रहा है, नॉर्मली नहीं लगता इतना टाइम। इसके पीछे भी एक रीज़न है। फिलहाल वेबसाइट ओपन आई थिंक करीब करीब हो ही चुकी है। अगर आप यहाँ पे ध्यान से देखें इसके यूआरएल वाले एड्रेस बार में, तो यहाँ पे इस लॉक बटन के पास में आपके पास एक बटन है, आपके पास एक आइकन यहाँ पे आपको शो हो रहा है, जिस पर अगर आप होवर करें तो आप देखेंगे टॉर सर्किट लिखा हुआ दिख रहा है। अब सर अगर हम इस पर क्लिक करें तो ये मुझे बताएगा कि मेरा पैकेट किस तरीके से सर्वर तक पहुंच रहा है WsCube Tech के। तो आप देखेंगे मेरे ब्राउजर से निकलते ही वो एक यूनाइटेड किंगडम के सर्वर के जरिए पहुंचा स्वीडन के सर्वर के पास, देन फिर से स्वीडन के सर्वर के पास जो कि डिफरेंट सर्वर है, एंड then WsCube Tech के पास। यानी आपके और WsCube Tech के बीच में आपको तीन मीडिएटर्स प्रोवाइड कराए जा रहे हैं एक ही टाइम पे, जो आपके पैकेट को WsCube Tech के सर्वर तक पहुंचा रहे हैं और वहां से रिप्लाई लाकर आपको दे रहे हैं। तो ऑब्वियसली बात है स्टूडेंट्स, ये उस प्रोसेस को स्लो तो करेगी, यानी हमारी इंटरनेट सर्विसेज जो है या वेबसाइट लोडिंग टाइम जो है वो स्लो तो डेफिनेटली होगा, बट ये एक बहुत अच्छे लेवल की सिक्योरिटी दे रहा है। और इसमें अगर हम ध्यान से देखें तो जो सबसे पहला सिस्टम हमें अलॉट करा गया है, आप चाहें तो सर्किट चेंज कर सकते हैं। आप देखें मैंने यहाँ पे क्लिक करके सर्किट फिर से चेंज करा है। जितनी बार भी आप सर्किट चेंज करेंगे एक बात आप डेफिनेटली देखेंगे, जो भी आपको पहला सिस्टम अलॉट करा जाएगा उस पहले सिस्टम में आपको एक गार्ड जरूर मिलेगा। जरूरी नहीं हर बार यूनाइटेड किंगडम का ही हो, फिलहाल कोइंसिडेंस ऐसा है कि हमें उसी का मिल रहा है, बट सर हमें एक जो भी पहला सिस्टम मिलेगा वहां पे हमें एक गार्ड प्रोवाइड कराया जाएगा। इस गार्ड का मतलब है कि सिस्टम को एक्स्ट्रा सिक्योर कर रखा है, फायरवॉल कॉन्फ़िगरेशंस कर रखी है ताकि इसको हैक करना या इस तक पहुंचना डिफिकल्ट हो जाए। अब इसकी ओवरऑल वर्किंग को अगर हम बहुत ध्यान से समझें तो हमें टॉर किस तरीके से अनोनिमस रख रहा है देखते हैं। सो सर टॉर क्या कर रहा है, ये यूजर है, यूजर ए है ना। अब यूजर ए ने टॉर सर्विसेज को स्टार्ट कर दिया अपने सिस्टम में, तो टॉर क्या करेगा सर, उसे एक सिस्टम अलॉट करेगा, देन एक और सिस्टम अलॉट करेगा एंड एक और सिस्टम अलॉट करेगा, यानी लेयर्स ऑफ सिस्टम्स अलॉट कर रहे हैं, वो भी डिफरेंट कंट्रीज के और अलग अलग जगहों के, है ना। और फाइनली हमारा पैकेट पहुंचता है एक सर्वर तक। अब अगर इसने लिखा कि इसे फेसबुक से बात करनी है, यूजर ए ने कहा फेसबुक कम्युनिकेट करना है, तो इसके सिस्टम से पैकेट जाएगा हमारे टॉर के पहले सिस्टम के पास, जिसका नाम हम बी रख देते हैं। बी से ये जाएगा सी यूजर के पास, सी से जाएगा डी के पास एंड डी से जाएगा ये सीधा हमारे फेसबुक के सर्वर के पास। फेसबुक को किसका आईपी दिखेगा सर? ऑब्वियसली बात है जो डी यूजर था, जो हमारा टॉर का थर्ड सिस्टम था, केवल उसका आईपी एड्रेस विजिबल होगा। फेसबुक उसको रिप्लाई करेगा, वो उस रिप्लाई को फॉरवर्ड करेगा सी के पास, सी करेगा बी को एंड बी लाएगा हमारे मेन यूजर यानी ए के पास। अब इस प्रोसेस में ऑब्वियसली बात है मेरे पास तीन लेयर्स ऑफ आईपी एड्रेस है अलग अलग कंट्रीज के। जो सेकंड जो एंड जो पहली लेयर है आईपी की, वहां पे सर स्पेशल गार्ड और लगा हुआ है जो एक्स्ट्रा सिक्योरिटी प्रोवाइड कर रहा है ताकि कोई भी इसको कॉम्प्रोमाइज ना कर पाए या इसमें मिलिशियस पैकेज सेंड ना कर पाए। एंड इसी वजह से हमारे जो पैकेट्स हैं हमारे पास लेट आते हैं, वो डिले लेते हैं, टाइम लेते हैं, बिकॉज सर अब हमारा पैकेट डायरेक्ट सर्वर तक नहीं जा रहा है या एक मीडिएटर के जरिए सर्वर तक नहीं जा रहा है, वो तीन सिस्टम से होकर सर्वर तक जाएगा और सर्वर से जब रिप्लाई लाएगा तो वो भी तीन सिस्टम से होते हुए आएगा, तो ऑब्वियसली बात है वो टाइम लेगा। लेकिन स्टूडेंट्स ये जो लेयर्स ऑफ आईपी एड्रेसेस हमें मिल रही है एक ऑनियन की तरह, वो हमें एक बहुत अच्छे लेवल पे अनोनिमस रखने में मदद कर रही है। मेरी कोई भी डिटेल गलती से भी यहाँ पे आईपी की तो शेयर नहीं हो सकती। आई होप आप सभी को कंसेप्ट समझ आ गया होगा कि प्रॉक्सी के अंदर हम बहुत ट्रस्ट करते हैं ऑटोमेशन में टॉर सर्विस पे, और इसकी मदद से हम बहुत अच्छे लेवल पे अनोनिमस भी रह सकते हैं। सो स्टूडेंट्स आई होप आप सभी को आज का हमारा कंसेप्ट क्लियर होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching this video.